चलिए मैं श्टार्ट कर रहा हूं सेल्वर मैनुफैक्चरिंग से सेल्वर मैनुफैक्चरिंग जेटी का एक हिस्सा है जेटी में हम लोग एक कॉंसेप पढ़ते हैं जेटी प्रोडक्शन से जुड़ा हुआ जिसमें ये सिखाया जा रहा है कि internal movement time को कम कैसे किया जाए जिसमें ये सिखाया जा रहा है कि problems को easily identify कैसे किया जाए problems to be easily identified इसके पहले क्या होता था पुराने जमाने में जैसे एक department है उसमें जो machinery होती थी वो बहुत सारी होती थी और उस department का एक head होता था जो कहीं एक जगा खड़े होकर उसको supervise करता था जो कहीं एक जगा खड़े होकर इसे supervise करता था ठीक है तो अगर कल को इस machine में problem आ जाए किसी कारण से तो वो बाकियों को भी affect कर जाएगा तो इसको ये identify करने में बड़ा समय लग जाता था क्योंकि यहां से यहां जाने में भी समय लगेगा दिखता नहीं था problems were not so easy to identify कि कहां पर क्या neck आ गया जिसके कारण पूरा system चोक हो गया और अगर मान लीजिए कभी कभी ऐसा भी होता था कि कुछ machine यहां पर नहीं होती थी तो कुछ machine यहां पर आपके होते थे तो एक machine में कभी होता है कि एक product में यहां पर काम कराने के बाद सीधा यहां पर काम कराना है ऐसा भी हो सकता है तो यहां से यहां ले जाने में लाने में बड़ा दिक्कत होता था और कभी-कभी ऐसा भी होता था कि cross department भी यहां पे हम लोगों को जाना पड़ता था जबकि इस machine का ज़्यादा काम यहीं पे आता है तो भी Japanese लोगों ने क्या सुचा कि चलो इस काम को असान करते हैं इस काम को आसान करते हैं कैसे पहले सारा similar machines या similar activities से जुड़ा हुआ machine को इकठा करते हैं और एक ही जगा पे लेके आते हैं department ऐसे vertical या horizontal में नहीं बनाकर जो सजाएंगे वो छोटा जगा पे सजाएंगे और जित्ते machinery होंगे उसको ऐसे U-shape में सजा देंगे ठीक है यहाँ पे U-shape formation होता है U-shape क्या होता है U-shape machine का layout design होता है U-shape layout What is it? It is a U-shape layout यहाँ पे सारा machines का layout U-shape में रहता है ध्यान रहेगा यह U-shape में रहने का फायदा का है कि इस department का head है वो यहाँ पर खड़ा होके अब सारा machines को देख सकता है एक साथ he can oversee सारा machine he doesn't need to travel a lot इसका supervision बहुत easy हो जाता है जगा भी कम लगता है और यहाँ पर जो भी machine आएंगी वो similar activity को करने वाली machine आएंगी similar activities या फिर related machines कोई related machine है कि जिसके बाद एक के बाद यह काम होता है वैसा कुछ आ जाएगा related machines इसको एक समझने के लिए एक example आप ऐसे सोचो जैसे मैं CA firm का एक example दे रहा हूं आपको कि समझे वहाँ पे एक accounts department एक audit department एक टेक्स डिपार्टमेंट है तीनों में जिरॉक्स मशीन का जरूरत है या प्रिंट आउट लेने का मशीन का जरूरत है तो तीन मशीन ला दिया हम लगने बट पता चलता है तीन मशीन होने के बावजूद भी कभी जिरॉक्स वगरा करने के लिए मशीन खाली नहीं रहते हैं आपकी audit और आपका खाली भी पढ़ा रहता है तो इसका solution क्या है कि आप similar activity को करने वाले मशीन को एक ठा कर लो एक जगा ले आओ तो आपको सारा मशीन सारा एक जगा लेयाना पड़ेगा और सारा सबका Xerox का काम एक ही जनद को एक ही department में थॉप दो तो ये आदमी भी एक ही चीज को सुपरवाईज कर रहा है एक ही तरह का activity को देख रहा है खाली Xerox का काम अब Xerox के बाद हो सकता है और भी बना लेते हैं कई में एक मशीन होता है जिससे उसको ट्रेश कर देता है पुरा कच्रा कर देता है उसको चूरा चूरा पेपर को करके फिर हम लोग उसको डिस्पोस करते हैं तो वो सब मशीन भी है So there are lot of machines which are connected to Xerox Xerox से बाद spiral ए, stapling है और उसी के बाद एक trash machine भी है जिससे हम लोग पेपर को scrap कर लेते हैं तो ये सारा machine आप यहीं पे एक साथ U-shape में लगा दीजे न और इससे फाइदा क्या होगा जो भी आदमी, मान लीजे कोई operator है इसको चला रहा है, कोई operator इसको चला रहा है तो इनको कोई problem होगा तो supervisor से इसली पूछ लेगा, supervisor भी इसली देख लेगा ये बात ज़रूर है कि आपका सारा Xerox एकी जगा हो रहा है तो इस department वाले को कभी-कभी issue हो सकता है कि अरे यार Xerox कराने वहाँ जाओ मैनुफेक्टरिंग सिस्टम सेलर मैनुफेक्टरिंग सिस्टम में सेल का मतलब वही है कि जो group बनाते हो आप जिसमें similar activities होती है और related machines रहते हैं उसी को हम लोग sell बुलाते हैं कोई ज़रूरी नहीं कि इसमें बहुत ज़्यादा automation होना है आप ऐसा भी सोच सकते हैं कि for instance एक छोटा सा कोई दुकान में आप सोच लीजे जैसे मैं example बोलता हूँ कभी यह stall होते हैं ने डोसा वोसा जो बनाते हैं उनका जो अपना जगा होता है जहां पर वो काम करते हैं उसको लोग work cell बोल सकते हैं वो एक तरह का cell ही है जिसमें आप देखिए वो सामबर भी गरम कर पा रहा है तो वहाँ पर डोसा भी उतार पा रहा है तो वहाँ पर वो सर्व भी कर पा रहा है और उसी के नीचे में वो प्लेट प्लेट को धो भी पा रहा है तो सिमिलर एक्टिविटीज को ग्रूप करके चोटा सा जगा में लिया है चोटा स्टॉल की बात कर रहा हूं मैं आप बड़े को डिपार्टमेंट की कलपना मत करें तो वहाँ पर मल्टिपल एक्टिविटीज हो रहा है उस तरह से उसको उसने डिजाइन कराया हूँ है उसका ठेला को उस तरह से डिजाइन किया हूँ है वैसे ही हम लोगों कि बंगॉल में मोडी वाला लोग बहुत फेमस है तो मोडी वाला लोग का एक स्टॉल अलग टाइप का ही बनाया होता है कुछ बनाया होता है उसमें बहुत सारे खन होते हैं इसमें सबजी रखता है तो इसमें चनाचुर इसमें बदाम ऐसा करके और बड़े वाले में मुड़ी रखता है और इस तरह से उसको डिजाइन करता है कि उसमें वो एक जगा पर ही सारा काम कर सके ठीक है एक जगा पर ही को सारा काम को कर सके easily movement हो सके कहीं पर भी कुछ कमी आ गया तो दिख जाए कहीं पर भी काम रुके नहीं ओके सो इस तरह से हम लोग सेल सेल जब और्गनाइज करके manufacturing कर रहे हैं तो उसको cellular manufacturing बोल रहे हैं cellular manufacturing में हम लोग जेनरली similar products ही बना पाते हैं ध्यान रखना similar products ही बना पाते हैं हम लोग यहां पर waste reduction कर पाते हैं waste बहुत कम होता है limited waste होता है जितना बड़ा जगा जितना फैला के काम करोगे उतना ज्यादा waste जितना कम जगा में काम करोगे उतना कम waste होता है इसको implement करने के कुछ criteria है कि आपका एक और चकर है कि यहां पर similar type of activity होता है न तो similar type of activity में कभी कभी ऐसा होता है कि एक नया तरह का भी job आ जाता है जो पहले इनका नहीं किया हुआ हो तो यह एक problem create कर देता है यहां पर कि यहां पर अगर आप एक ही तरह का activity setup कर दिए और वही ही वो करेगा for example जैसे आप print out का system set कर दिए ठीक है print out के निकलेगा यहां पर बस hard drive या pen drive लेकिया हो या फिर network में डाल दो तो वो print करके देगा बस उतना ही काम हो सकता है अगर कोई नया तरह का job आ जाए तो वो कर पाएगा कि नहीं यह challenge होता है तो यहां पर जो worker है वो सारे के सारे multi skilled होने चाहिए कि वो जल्दी से कोई नया काम को adopt कर पाए और सीख ले ठीक है वरना फिर वो सेल है ना restricted हो जाता है वो सेल को हम लोग realign कर पाए हम लोग को ऐसा employee चाहिए होता है employee कैसा चाहिए होता है कि जल्दी से जल्द हम cell को realign कर पाए और फिर यहां पर अगर ज़रत पड़े ना कभी लगा कि इस पूरा department का अब उतना काम ही नहीं है तो ज़रत पड़े तो हम इस cell को realign करके कुछ और काम भी यहां पर करा पाए तो efficient change over होना चाहिए मतलब change over माने वही पूरा setup वगयरा पूरा change कर पाए कितना फटा-फट उसके उपर है वरना cell में ब limited variety का काम कर पाते हैं और limited variety हम करते रहेंगे अगर बड़ा investment लेकर limited variety करेंगे तो हम लोग कभी भी investment को justify नहीं कर पाएंगे और next आपको हमेशा यहां पर ध्यान क्या रखना है कि cell बनाने से कभी कभी क्या होता है काम बहुत scattered हो जाता है तो पिछले दिन मैंने आपको एक concept सिखाया था तक्त टाइम का TAKT तक्त टाइम तो तक्त टाइम क्या होता है desired cycle time जैसे अगर customer ने order दिया हफते का 10 unit बना के दो हफते का 10 unit बना के दो तो 10 unit हफते में 40 गंटा यदि तो 10 unit आपका 4 गंटा करके एक unit पे बन जाना चाहिए तो that is तक्त टाइम customer के order के इसाफ से आपको कितने समय में एक unit बना लेना है के तो यह मैंने आपको समझाया था कि चार घंटा customer अलाव करता आपको और जल्दी बनाना पड़ेगा और जल्दी बनाना पड़ेगा कि machine में कुछ issues भी आई सकते हैं correct तो और जल्दी बनाना पड़ेगा इसी को बोलते हैं हम लोग leveling करना पड़ेगा you need to continuously do leveling जिसको हम होता है जुनका में और डिमांड लेवलिंग भी होता है डिमांड लेवलिंग मैंने आपको बताया ना टोयोटा यूज किया था कैसे कि क्योंकि कस्टमर लोग मान लीजी कस्टमर लोग मान लीजी हमारे ऐसे होते हैं जो सीजन पे ज्यादा order करते हैं तो sales department of Toyota क्या करता था ऐसे ऐसे offer ऐसे से off time पे निकाल देता था कि जो sales festival में ज्यादा होने वाले थे वो पहले हो जाते थे तो इस तरह से वो sales leveling करते थे और फिर production का leveling मतलब कि जो desired cycle time है उसी के अंदर-अंदर हमेशा production हो पाए तो वो सब criteria आपको fulfill करना पड़ेगा in order to get success from seller manufacturing okay तो criteria में एक और आता है कि U-shape production line होना चाहिए U-shape production line होना चाहिए that is only यहाँ पर importance है U-shape production line होना चाहिए next benefits अगर हम बात करें तो benefits क्या है seller manufacturing का it easily resolve the problems, quickly identify the problems, quickly resolves the problems, quickly identify and resolves the problem, quickly identifies and resolve the problems then इसमें एक फाइदा क्या होता है कि since सारे employees आपस में आस पास हो जाते है न देखो यह supervisor भी और यह सारे भी तो group में एक team spirit बहुत अच्छा जागता है there is high level of team spirit in this kind of system there is high level of team spirit in this kind of system और एक फाइदा क्या है कि यह आपका space reduction करने में help करता है आपको बहुत जादा बड़ा जगर नहीं चाहिए यह थोड़ा सा flexible है, flexible as compared to other layouts flexible as compared to other layouts but it is not very flexible to produce all kind of products ओके और सबसे बढ़ियां चीज क्या है कि यहाँ पर investment बहुत कम होते हैं तो आपको ज़्यादा headache नहीं लगता है कि मैं कभी retooling करूँ तो मेरे को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, मतलब अगर पूरा चीज को भी change कर दूँ उस जगा पे कुछ और ही काम करा हूँ, तो बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, ऐसा नहीं रहता cost क्या है, इसका disadvantage क्या है, कि थोड़ा सा production में flexibility कम रहता है less production flexibility, less production flexibility, less production flexibility in terms of varieties and volume, in terms of varieties and volumes, less production facilities in terms of varieties and volume, volume भी ज़्यादा नहीं आ पाएगा, तो varieties भी ज़्यादा नहीं आ पाएगा, बस यही आपको ध्यान रखना है lens production flexibility in terms of varieties and volume, अगर आपको ज़्यादा flexibility चाहिए, तो फिर पूरा retooling करना पड़ेगा, और retooling करने से फिर cost भढ़ जाता है तो यह ही है seller manufacturing, इसमें वो तक time को लेके discussion पिछला दिन हो गया था आपके साथ, उसको आप follow करेंगे, इतना सही बात है और कुछ नहीं है, seller manufacturing खतम हो गया, जैसे for instance सोचे ना कि आप सोचे आपका एक restaurant है, और एक case study सोचे यह restaurant है, जिसमें एक जगा पे Chinese food बनता है, एक जगा पे North Indian food बनता है, एक जगा पे South Indian food बनता है, multi cuisine है, तो सब में vegetables cutting का activity है, तो वो अपना vegetable काटता है, वो अपना काटता है, ठीक है, तो what you can do is, vegetable cutting, vegetable cutting, vegetable cutting, vegetable cutting, सब लेके एक जगा ले आए, तो एक expert को रखेंगे, जो vegetable cutting का सारा machinery, सारा layout वैसा ही बना रखा है, उसी पर ही vegetable cutting और जिसको जिसको देना है, वहाँ पे दे दीजे, so when you are doing this, this is, you know, cellular manufacturing, you are creating a cell where similar activity would be done and that similar activity would help other activities to function also, okay, हे जुनका एक बार रिपीट करिए, हे जुनका is basically an approach whereby you try to achieve your production schedule, okay, जो आपका customer का order आया है, उसके हिसाब से, आपको एक एक युनित कित किता है, आपको इतना समय में बना लेना चाहिए, वो बना लेना का समय होता है, जैसे मैंने बोलाना, 40 गंटा में 10 उनित बना आया है, customer का order के एसाब से, तो चार गंटा में एक उनिनित बनना चाहिए, उससे पहले बन जाए, उसके लिए आपको अंदर में जो जो arrangement करने है, उसको ह जो उनका बोलते हैं तो production leveling बोलते हैं दूसरा होता है sales leveling sales leveling में sales promotions ऐसा ऐसा करो कि off season में भी demand equally आए ना कि सिर्फ peak season में demand आए क्यों peak season में ज़्यादा demand आ जाता है और हम लोग के पास ऐसा छोटा छोटा cellular based manufacturing system है जहां पर हम ज़्यादा volume बना नहीं सकते और फिर अगर हम demand fulfill नहीं कर पाएंगे तो कहीं न कहीं dissatisfaction आजएगा customer में इसलिए हम चाहते हैं कि वो demand सब पहले ही convert हो जाए तो उसके लिए sales वाले promotion वगरा दे दे कर घर जा कर ऐसा ऐसा offer ऐसे ऐसे time पे निकालते हैं जिससे कि जो लोग सिर्फ festival का ही वेट करता है वो पहले ही खरीर ले correct so वो offer देना थोड़ा सा loss होता है बट उससे customer का dissatisfaction तो नहीं आता है तो हम लोग का minimum investment में भी हम लोग कमनी को चला पाते हैं okay so cellular manufacturing खतम हो गया very good Anu Jagarwal is saying that someone has said someone has shared a link of U-shaped manufacturing in our group so you can refer that and you can always google anything whatever I am teaching here you can always google anything you will get everything in google now let us come to once again target costing का एक point पे आते हैं बिछले दिन मेरे से student पूछ रहे थे कि इसा थोड़ा सा cost control और cost reduction एक बार फिर से समझा दीजी तो मैं target costing में एक बार वापस आ रहा हूँ जल्दी से आप आजाएगे target costing में please come fast या देगे cost control और cost reduction क्या है यह हम लोग वैसे तो intermediate level से ही आपको पढ़ाते हैं बट होता है कभी कभी आपको final level में ऐसा लग रहा है कि एक बार और अच्छा से clear हो जाता तो बढ़िया होता तो control actually क्या होता है हम लोग preventive way में करते रहते हैं जैसे कि हम लोग अपना एक standard बनाते हैं फिर उसका हम लोग communication अपने organization में सब को करते हैं उसको follow कर पाए उसके लिए सारा policies बनाते हैं और फिर actual का जब incidents हो जाता है तो फिर हम उसका details को लेकर standard से compare करते हैं और उससे हमारा जो department का manager होता उसका performance analysis भी करते हैं पर performance analysis की बात ना करें हम लोग यह सुच रहें कि हम उनके उपर control लगा रहे हैं कि आप कहीं हमारे define किए वे standard से deviate तो नहीं हो रहे ना तो deviation आ रहे तो correction करेंगे this is called as control control activity में चार part आता है one standard, दूसरा actual, तीसरा deviation measure करो, चौथा उसको correct करो ठीक है और यह ongoing process है यह standard एक बर set होता है no doubt in that बहुत ज़्यादा frequently हम लोग standard से reset नहीं करते हैं but actual को standard से match कराना, deviation खुझना, correct करना यह ongoing process है इससी को बुलाते है cost control what is cost control and ongoing process to match your actual with standard so अगर आप continuously cost control करते रहते हो तो एक न एक दिन cost reduction भी होता है, तो cost reduction क्या होता है इससे आपका standard का cost आपने सोचा वो आपका अपने आप नीचे आ जाता है by keeping all quality same quality same होने के बावजूद आपका cost कम हो जाता है it may be due to learning effect of workers also, it may be due to increased efficiency, it may be due to a discipline also so continuously cost control करते है तो cost reduce हो जाता है continuously cost control करते है तो cost reduce होता है, but cost reduction करने का अपना और भी तरीका है, नाकि सिर्फ cost control करने से cost reduce होता है cost reduction करने का कि आपको नीचे में दिया ओ 필요 scope of cost reduction कि आप product ka design change कर सकते हो तो उससे क्या होता है, फिर standard का जो amount आपने set किया, वो और कम हो जाएगा, आप organization में better culture, better management, roles, better cooperation ले आईए, factory layout बदल लिए, production plan methods के उपर काम करिए, other functions को strong बनाईए, और या फिर JIT यूज़ करिए, BPR यूज़ करिए, kaizen यूज़ करिए, target costing यूज़ करिए, यह सब भी तरीक इस लेवल पर चलाना है, cost control में जो भी savings आता है, हम लोग उसको temporary बोलते हैं, यहाँ पर जो savings है, वो permanent है, मतलब आपका standard कम हो गया, ऐसे फटाक से standard कम नहीं करते हैं, हम लोग बहुत सारा सोच समझ लगा कि सब तरह से confirm होके standard को reset कर देते हैं, तो फिर वो standard हो जाता है, उसस कि यहाँ पर जो भी काम होता है, यह नोट कर लो, preventive function है, this is a preventive function, preventive function का मतलब होता है, की आप पहले से करते रहते हैं, मतलब की standard पहले set कर देते हैं, फिर actual पहले, फिर आप actual cost को स्टेंडर से मैच करते हो फिर डिवेशन देखते हो फिर एक्षन लेते हो फिर प्रिवेंटिव फंक्षन है प्रिवेंटिव फंक्षन क्यों है इट मेजर्स कॉस्ट बिफोर एक्च्वल इंकरेंस बिफोर एक्च्वल एक्च्वल होने के पहले यदि आपने अपने कॉस्ट के बारे में सोचा तो अपने preventive action लिया ना कि मेरा इतना ही cost लगना है और cost reduction क्या है यह आपका corrective function है corrective function मतलब अब जब मेरा actual cost देख रहा हूं मैं इतना लग रहा है वो भले cost is dependent on the number of users participating in the life class okay so now there is a variable cost based on the number of students and there is a fixed cost that we have already incurred initial cost अब बात आता है obviously हम लोगों को पहले तो मिंटें करना है अपना एक target target कैसे हमने आपसे एक फीस लिया है हम चाहरे कि उसी फीस मेरा variable cost कम हो जाए जितने भी students आया उसी मेरा variable cost का काम हो जाए तो यह मैंने cost control का planning किया है ठीक ह अब cost reduction कब होगा जब मेरा पूरा यह batch खतम हो जाएगा फिर मैं अपने developer लोग के साथ बैटूंगा कि अब बताओ क्या तरीका follow करें जिससे कि यह cost और भी कम हो पाए तो वो कब होता है वो आपका सारा incidence खतम होने के बाद अब next period के लिए आप कुछ सोचते हो यदी तो वो corrective action माना जाता है तो cost reduction is a corrective action एक और चीज़ बता देते हैं cost control में हम लोग focus करते हैं decrease करो कैसे total cost को ठीक है total cost पे काम करो individually per unit पे नहीं बट यहाँ पे हम लोग काम करते हैं decrease करते हैं cost per unit को याद रखना यहाँ पे हम लोग decrease करते हैं cost per unit को जैसे यह सब understanding के लिए मैंने बता दिया कि क्या चीज़ total cost पे काम करेगा क्या चीज़ cost per unit पे काम करेगा okay cost reduction is about a science which will help you to reduce cost per unit okay and cost control is about just to maintain the total cost okay so these are basic ideological difference इसमें यह वाला point बहुत important होता यह एकदम relate नहीं होता आपको कभी कभी इसलिए मैंने आपको समझा दिया अब आप इसके base पर target costing का जो quiz quiz दिया वादा उसको जरूर करिएगा आज का discussion जो हो गया उसके base पर target costing का quiz जरूर करेगा जो मैं आज pick up नहीं कर रहा हूं मैं अगला दिन pick up करूंगा okay so there are some comments cost control is efficiency reduction is doing something change in the way what we are doing Ajay Patidar has saying cost control is efficiency reduction समझ नहीं आपकी बात very good मोहित अगरवाल का बहुत गजब का example आया है वो कह रहे हैं कि सर दिखी घर में मैं tube light यदि on करके छोड़ आया और फिर किसी की डाट खाके उसको बंद करके आया तो that is cost control okay और अगर यदि मैं घर में अपना जो करेंट ट्यूब लाइट है वो पुराना टेकनलोजी गया उसके जगा LED लाइट ही लगा दिया तो वो है cost reduction very good super big example उसके बाद भी एक और advance आ गया LED लाइट के पास sensor लग जाता है आजकल कि यदि कोई नहीं है रूम में वो sense कर लेगा को human object नहीं है लाइट में sensor लगते हैं तो फिर वो अपने आप off हो जाएगा ऐसा भी होता है चलो anyways हम लोग अब आगे बढ़ रहे हैं दोस्तों आज का chapter में अब आगे घुसते हैं seller manufacturing में ने पढ़ा दिया अब दूसरा next chapter में आज चलते हैं life cycle costing चली let's come to life cycle costing JKLMNOPQR तो L में आना हम लोगो को John Wick is saying I always felt that costing is mostly based on common sense I did not understand your context anyways EY में ऐसा ही system में चली आपका clarity तो ही अब final level पर थोड़ी समझाना पड़ता है कि what is cost control and cost reduction आपका clarity है यह मुझे समझ में आता है बट क्या कुछ terminologies होते हैं न ऐसे वो ध्यान ने रहते हैं लोग का एक आदत होता है कि हम generally चीजों को समझ के जाते हैं तो general और keywords के साथ समझने में फरक्या हो जाता है कि थोड़ा सा marks में averaging हो जाता है general से average marks मिलता है और exact keywords पगड़के बाक्चित करने से आपको अच्छा marks मिलता है यही main फाइदा है चल्याओ we have come to life cycle costing we have come to life cycle costing इसको दो तरह से सीखना चाहिए एक अपने लिए और एक कंपनी के लिए दो तरह से सीखेंगे एक अपने लिए और दूसरा कंपनियों के लिए जब हम अपने लिए सीखर है तो हम कैसे सोचेंगे एक बार understanding develop करते हैं लाइफ सैकल कॉस्टिंग इस अबाउट कि जब तक प्रोड़क्ट हम ऐसे कंजूमर सोच रहे हैं हम एक प्रोड़क्ट को जब तक यूज करेंगे तब तक उसका कितना तरह का कॉस्ट है और वो हमें भुगताएगा कि नहीं मतलब हमें क्या कहते हैं हमें पुसाएगा कि नहीं हम लोग यहां का भाषा में लोकल भाषा में पूसाएगा कि नहीं तो उसका evaluation life cycle costing करता है जैसे for instance अपने सूचते हैं कि चल एक mobile phone ले ले फिर गया अपने सोचते हैं चलो एक mobile phone ले लो ओके अब उस mobile phone में initial cost होता है 10 से 12 जार रुपया एक एक्जाम्पल इन जेनरल वो initial cost बस एक initial cost है वो उस product का life cycle cost नहीं है life cycle cost सोचना है यदि तो आपको सोचना होगा कि उसको लेने जाएंगे उसका खर्चा घर लेके आएंगे उसका खर्चा daily daily उसको charge करेंगे उसका खर्चा फिर उसका cover लेके आएंगे screen guard लेके आएंगे during the life cycle आप कितना बार screen guard लाओगे और कितना बार आप उसका cover चेंज करोगे fascia चेंज करोगे राइट फिर बीच में अगर खराबी आए तो repairing cost या repair कैसे होगा और end में उसका resale value क्या है जब आप इतना पूरा चीत सोचते हो then आप life cycle सोच रहे हो ठीक है जैसे for instance एक example यह revision class for example जिन्होंने recorded लिया उसके लिए 1500 fees है जिन्होंने हमारे existing student है और live लिया तो उसके लिए 100 rupees भी इस है तो 100 रुपया क्या एक खाली price tag है छोटा सा price tag जो आपको डिखता है और वो attract भी करता है कभी कभी अरे 100 रुपय तो चलो बट यह आपने सिर्फ initial cost देखा भविशे का cost भी देखना चाहिए कैसे everyday जिस mobile में class कर रहे जिस laptop में class कर रहे वो use हो रहा है उसका result value कम हो रहा है depreciation हो रहा है उसका data consumption हो रहा है correct सर एक PDF देंगे उसको print out कराना पड़ेगा उसका cost लगेगा right pen use होगा pencil use होगा paper use होगा उसका cost लगेगा so इस तरह से एक scenario से जुड़ा हुआ यदि आप सारा future cost को सोचने लग जाते हैं okay और in fact initial cost के पहले भी क्या-क्या cost लग रहे हैं जैसे मैंने आपको example दिया न कोई सामान को हम लेने जा रहे है mobile phone को तो लेने जाने का भी तो खर्चा है उन सब को जब पुरा package बनाते है तो वो life cycle cost बनता है interesting हलाक ही हम लोग life cycle costing generally capital budgeting में करते हैं कोई machinery ले रहे हैं कोई project कर रहे हैं but individual level पर नहीं करते हैं individual level पर अपने initial cost initial price टागी देखते हैं now flip this viewpoint from company's view एक company है जो एक product बना कर बेचता है तो in general उससे अगर भी पूछा जाए आपके product का cost क्या है तो वो एक unit को बनाने का जो चला के लगने वाला cost है वही सोच पाता है generally वो variable cost ही सोच पाता है कि इसमें ये user है ये user है ये user है उसके लावा उस unit को बनाने का जो fixed cost है वो absorption costing जानता है तो वो उसको उसमें charge कर लेगा नहीं तो वो सोचता नहीं उसके बाद उस unit के पहले जो उसका R&D का cost लगा वो उसको नहीं ध्याना था वो R&D cost वो दूसरे दूसरे product में charge करके write off कर देता है या फिर अपने PL में अपने profit से minus करता है किसी product को भी charge नहीं करता फिर उस product को बनाने के लिए माल लीजिए कितना तरह का license cost है यह अपका overheads अगर आप ठीक से measure नहीं कि जितना non production items होते हैं वो सब cost है वो भी उसको दिमाग में नहीं आता एक और cost होता है कि बीच बीच में प्रोड़क्ट को और मजबूत बनाने के लिए मार्केट में differentiate करने के लिए हम लोगों को उस product पे फिर से R&D करते रहना पड़ता है तो वो R&D करना बुद्धी लगाना brainstorming करना उसका भी cost होता है जो हम लोग कभी नहीं जोड़ते हैं और many times हम एक product को जब बंद कर देते हैं पूरा completely market से निकाल लेते हैं तो उस market से निकालना का मतलब है कि उसके जो machinery हैं उसको dispose करना होगा या फिर उसको resell करेंगे या फिर उसको कोई और काम मिलेंगे और हो सकता है कि हम पूरा factory बंद कर देंगे तो उसका cost भी हम नहीं सुसते हैं life cycle costing कहता है कि आप सिर्फ product का manufacturing cost मत सोचो उस product का पूरा life में right before the launch of the product right the time you start thinking about the product वहां से लेकर जब तक वो product पूरा dead नहीं हो जाएगा तब तक या post death भी उसका कोई cost है यदी तो तब तक आपको जितना cost मिलता है वो सब को लेके picture में डालिए और फिर costing करिए फिर आप profitability देखे कि product आपको over the life profitability देगा कि नहीं देगा don't get just attracted by the initial cost और margin of the product okay so आप यहां पर please disturb करें PDF की याद दिलाओ ना sir को मुहमद शिराज आपको PDF एकदम भी नहीं देंगे किसी भी कीमत पर नहीं देंगे मर जाएंगे लेकिन आपको PDF नहीं देंगे आप company angle हो गया तो company angle से जब हम life cycle costing सोच रहे हैं कि इस पूरे inception से लेकर death के बाद तक उस पूरे inception से लेकर पूरे death के बाद तक जितना भी जितना भी cost हमारा लग रहा है उसको समझने के लिए हमारे scholars लोगों ने क्या किया इस पूरे समय को अलग-अलग phase में बाद दिया और वो phase आप लोगों को यादी है first is introduction phase, second is growth phase, third is maturity phase and fourth is decline phase there are how many phases, four phases, introduction, growth, maturity and decline तो ये चारो phase में यदि आप individually अपना cost revenue सोचेंगे तो आपको हर एक phase का अपना कुछ characteristics दिखेगा, कुछ strategies यादा आएगा कि आपको हमको क्या उसमें होता है और क्या करना चाहिए जिससे कि और ज़्यादा profit आपाए उसका पूरा planning को हम लोग life cycle costing कहते है इसका सबसे बड़ा फाइदा कहा life cycle costing का कि in general कुछ cost हमारे traditional costing में कभी product से जो related भी थे वो trace ही नहीं होते थे, product पे charge नहीं होते थे life cycle costing उस product का सारा cost को उसके उपर trace करके डाल देता है traditionally हम लोग क्या करते थे, आप follow करिएगा मेरे screen पर traditionally हम लोग क्या करते थे traditionally what we were doing, traditionally what we were doing कि हम लोग अपना product का profitability यदि जानना है तो हम बस उसका एक product का period fix करते थे, maybe monthly, maybe yearly, maybe quarterly उसका फिर volume और फिर volume से उसका volume पे जितना identify हो सकता था cost वो और उसका revenue से profit आ जाता था cycle costing में आते हैं तो यहां पर profit over the life, life is maybe 10 years, maybe 20 years, maybe one year, whatever be the life, profitability will be ascertained throughout the life traditionally कुछ cost identify नहीं होते थे, product related ध्यान ही नहीं देते थे, तो वो general में चले जाते थे, सब पे चार्ज हो जाते थे और अभी आपका product related सारा cost trace होता है और charge होता है, ठीक है, traditional costing आपको भविश्य में product को कैसे उठाना है, कल को वो product कहीं market में जाके, कहीं फस जाए यानि कि उसका sale कम हो जाए, तो उसको कैसे उठाना है, वो सब पर धियान नहीं दिलवाता था, life cycle costing, since आपको चार फेज में जबूर करेगा, तो आप जान सकते हो कि इस stage पे मेरा इस product का ये हालत खराब हो सकता है, तो मेरे को आज सी उसके प्रती ये action ले लेना चाहिए, ठीक है, तो ये traditional life cycle का difference है, now quickly let us go through, meaning में it involves identifying the cost and revenue over a product's life, as a product progresses through its life cycle, it faces different challenges and opportunities which require changes in the strategies, जैसे जैसे product अपने life cycle में अलग-अलग समय पे जाता है, उसके उपर अलग challenges आते हैं, और उसके प्रती अलग-अलग action लेने पड़ते हैं, जिसे हम लोग इनसान के जिन्दगी में भी ऐसा ही है, बच्पन में थे तो अलग ही characteristic था आपने बच्पन का और अलग उस समय चैल अलग हैं, और यहां पर अपने goal को fulfill करने के लिए अलग-अलग strategies लगाना पड़ता है, फिर next stage जैसे मेरे जैसे age पर आप आ जाओगे, तो फिर आपका यहां का life का characteristic अलग हो जाएगा, और फिर अपने goal को fulfill करने के लिए कुछ और तरीके अपनाने पड़ेंगे, तो यही कह objective is, it aims to maximize the profit generated by product over its life, इसका main aim क्या है, maximize करो profit over its life, it helps to suggest which strategies the organization needs to order to compete, in order to, to order to, not in order to compete successfully, in order to compete successfully, it helps to suggest which strategy the organization needs in order to compete successfully, कैसे हम compete करवा है, उसका strategies भी यह बताता है, एक तो profit भी generate करता है, और दूसरा यह strategy में भी help करता है, जैसे target costing को भी हमने बताया था कि वो एक strategy जैसा है, life cycle costing भी strategy planner है, it's not just costing, यह सब modern costing techniques सिर्फ cost calculation में help नहीं करते, traditional versus life में difference क्या है, कि यहां पे profitability हम लोग annual basis में ज्यादा compute करत है, assessed on annual basis, life of a product is comprised of series of periods होगा, ठीक है, series of periods, यहां पे एक word डाल दीजे, periods, यह छुप गया, actually अंदर में गुसरा दिया है, इसको, series of periods, यहां पर profitability assessed over the entire life of the product, यहां पर जो भी profitability ascertain हो रहा है, वो पूरा life में ascertain हो रहा है, treat all non-production cost as period cost, treat all non-production cost as period cost, period cost का मतलब होता है कि वो product पे charge नहीं हो रहा, जितना भी identify नहीं हो पा है, production के बाद जितना भी cost है, वो सब product पे charge ही नहीं होता, traditional system में, यहां पर सारा cost individual product को assign होता है, over life cycle, यहां पर R&D cost क्या होता है, revenue में charge हो जाता है, यहां फिर existing product में charge कर देते है existing product seems less profitable because you are doing R&D on new products, बट यहां पर क्या system में है कि R&D is always allocated to that specific product on which R&D is going on, so that existing product doesn't seem unprofitable because of your research going on on new products, ठीक है, so traditional और life cycle का फर्क यही है basic में, now product life cycle के phases आपको पते हैं, introduction, growth, maturity and decline, now maturity and decline enough है, saturation बोलने का ज़रूरत नहीं है, यह कट दीजे, introduction, growth, maturity and decline बोलने से काम हो जाएगा, introduction, growth, maturity and decline, now annual sales volume अगर मैं यहां पर डाल दूँ और यहां पर time डाल दूँ, तो समय के हिसाब से sales मेरा बढ़ेगा, एक level पर जाके constant होके फिर गिरना शुरू होगा, ठीक हैं, यह sales का graph मैंने दिखाया आपको, ओके, और हर stage में अलग-अलग characteristics होते हैं, और अलग-अलग strategy होती है, जिसका मैंने यहां पर कोई discussion नहीं किया है, बट मैं अभी आपको थोड़ा-थोड़ा सा यहां पर बताऊंगा, आप अगर लिखना चाहें, I will suggest कि what you can do is make a table, what you can do is make a table, यह institute mat में भी दिया हुआ है, और हमारे SJC के latest mat में तो आपको मिली जाएगा, आप क्या कर सकते हो, columns बना सकते हो, introduction, फिर यहां पर next है आपका growth, फिर यहां पर है maturity, और फिर lastly है decline, lastly it is decline, ऐसे आप चार column बना लीजिए, और यहां पर हम लोग पहले लिखेंगे इसके characteristics के बारे में और फिर उसके basis पर हम लोग strategies लिखेंगे, characteristic मतलब क्या दिखने को मिलता है वहां पर, और strategies मतलब हमें क्या action लेने चाहिए, strategies का मतलब है हमें क्या action लेने चाहिए चलिए आप इसको बनाईए, फिर हम लोग साथ में चलते हैं, लिखेंगे एक बार, यह लिखना जरूरी है, वरना exam का कोई भी theory question अदि आ गया, तो आप handle नहीं कर पाएंगे और exam एकदम conceptual theory question इसमें बनाता है इसमें बनाता है ठीक है सजल का question है shall we take R&D phase as introduction phase yes you can say that I say R&D maturity phase में भी होता है कभी कभी कुछ कमनी में R&D throughout the life cycle भी चलते रहता है ऐसा भी होता है ठीक है तो आई यह characteristics में चल रहे है introduction stage का कुछ characteristics है basic characteristics कि यहाँ पर हम लोग decision ले रहे होते हैं कि product का identity क्या होगा product identity कैसा होगा मतलब कैसा उसको market में बना के launch करेंगे branding, packaging, labeling, designing ओके यहाँ पर हम लोग high distribution cost incur कर रहे होते हैं promotional cost बहुत जादा लग रहा होता है high distribution and promotion cost ठीक है यहाँ पर हम लोग generally अगर वो exclusive product है ध्यान रखना अगर वो exclusive product है तो pricing में skimming करना पसंद करते हैं skimming कब करते हैं जब वो exclusive product है ठीक है मतलब innovative product है और यदि अगर वो exclusive किया introduction में penetrate करने का कोशिश किया अगर वो market में entry चाता है तो penetrate करेगा अगर उसके पास कोई exclusive product नहीं है तो ठीक है यहाँ पर competitors भी आपका basic version of product बनाने लग जाते हैं competitors start copying competitors start copying basic product आपका बनाने शुरू कर देते हैं वो लोग competitors will start copying your product ओके इसको हम लोग एक concept बोलते हैं reverse engineering reverse engineering क्या होता है कि हमारे competitors हमारा product बनाते हैं और मंगाते हैं और देखते हैं कि कैसे हमने बनाया होगा और उसके basis पर वो अपना भी similar product बनाने का कोशिश करते हैं हमारा main aim होता है कि हम यहां पर focus करें आपके उसी बायर पर उसी बायर पर जो हमारे को premium देने रेडी है ठीक है rich class consumer पर focus करते हो rich class consumers पर focus करते हो जो आपको premium price देने रेडी आप हर एक consumer यहां पर time spend नहीं करते हो यदि आप skimming कर रहे हो तो और अगर आप skimming नहीं कर रहे हो तो आपका objective होता है कि मैं कैसे जादा से जादा consumer तक पहुंच हूँ ठीक है तो यह basic characteristic मैंने आपको बताया अब इस particular इस particular phase का अपना strategies है strategies यानि कि plan of action दो तिन लाइन चोड़के लिखें अपना इसका कुछ strategies है जिसको अपने क्या बुलाते plan of actions बुलाते हैं strategies को हम लोग plan of action बुलाते हैं कि हमें क्या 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 करना चाहिए हमें क्या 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 करना चाहिए हम लोग को सबसे पहला अपना supply chain को strong करना चाहिए strengthen supply chain supply chain क्या होता है basically हम लोग जहां से raw material खरीदेंगे और जहां पर बेचेंगे finished goods को वो पूरा एक network होता है उसको आपको strong बनाना है supply chain बाद में अलग से भी बढ़ाऊंगा दूसरा आपको हमेशा visibility और make more visibility जहां जहां हो सके अपना product को visible बनाई है चाहे tv आड के थूँ चाहे news paper के थूँ या कोई campaigns के थूँ या digital promotion के थूँ price set करना चाहिए as per reality as per market reality ऐसा नहीं कि आपने बहुत ज़्यादा exclusive कोई product बनाया तो आप अपना मन से कोई भी price रख लें जो market effort कर सकता है उसके हिसाब से ही आपको price रखना चाहिए ठीक है आपको customers को ज़्यादा यहाँ पर यह नहीं बोलना कि आप product को buy करो आप उनको यह बोलना है कि try करो induce customers to first try पहले इस्तमाल करें फिर क्या बोलते हैं फिर विश्वास करें induce customer to first try मतलब आप यहीं बोलेंगे कि चलो आप try तो करके देखो ओके so these are the strategies and characteristics of introduction phase now comes growth phase growth phase में हम लोग थोड़ा सा अपना sale को बढ़ा लेते हैं अब हमारा product थोड़ा सा market में पैचाना पैचाना सा हो गया है तो यहाँ पर characteristic क्या है कि आपको high volume मिलेगा थोड़ा सा volume बढ़ेगा तो competition भी बढ़ेगा increased competition increased competition ठीक है now आपका यहाँ पर आपको थोड़ा सा price reduction करना पढ़ेगा price reduction करना पढ़ेगा to get more volume to get market share ज्यादा share लेना है तो price थोड़ा सा reduce करो ओके और यहाँ पर आप और भी channels create करते हो new channels और भी channels मतलब जैसे कि distributors अलग-अलग zone के बनाते हो और भी areas explore करते हो कि कहां-कहां हम goods बेच सकते हैं to handle additional volume to handle new markets या new volume new markets और volume और extra volume के लिए आपको channel को और बनाना पड़ेगा improving और जैसे channel में for example क्या होता ना जैसे कभी देखुआ iPhone का selling के लिए लोग Amazon से tie-up करते हैं तो फिर अपना iStore में भी बेचते हैं तो अब iStore जब ही सारा तो फिर Amazon से tie-up क्यों करते हैं कि उनको पता है खाली iStore के base पे मेरा काम चलेगा ने तो मेरे को और भी अपने channel बनाने पड़ेगा चैनल बनाना मतलब नया नया way of distribution खोजना पड़ेगा तो फिर कभी यह लोग जीओ से partnership कर लेते हैं कि आप भी मेरा फोन पर जो कभी एड़ेल से partnership कर लेते हैं तो इस आर न्यू चैनल स्टू सेल जो growth phase में हम लोग सोचते हैं और इसमें हम लोग थोड़ा सा new features भी add करने का कोशिश करते हैं अगर मान लीजिए previously हमने कोई product launch किया था पहला version तो उसके बाद अगर वापस से नया production हो रहा है तो new features भी add करने का कोशिश करते हैं क्योंकि competitor ने हमारा basic version बनाना शुरू कर दिया है तो competitor अपना basic version का marketing अभी यहां पर करी रहा है कि हम अपना product को थोड़ा सा upgrade कर देते हैं कि competitor से हम differentiated रहें ठीक है new features added to the product strategies क्या होनी चाहिए growth phase की अब आपको अब आपको थोड़ा सा कोशिश करना चाहिए कि अब आपका sale हो ठीक है PayPal को बुलना है now buy don't just try now focus on sell focus on selling not just allowing your customer to try okay next जितना ज्यादा ज्यादा 公cem क्या डिक अब deploy प्रोड़ाब्या हो ऊफनशा make availability in all your channelsoplaya हमेशा बना हारेणा चाहिए availability of products in all channels availability of products in all channels availability of products in all channels availability हमेशा insure करना है ठीक है next आपको यहां पर क्या follow करना है आपको अपना relationship with long term relationship maintain करना है long term relationship with customers and partners अगर आपके यहां पर customer partner गरबड हो जाएंगे relation गरबड हो जाएगा तो फिर आपको वो आगे जाके support नहीं करेंगे ओके यहां पर हम लोग market position को और strong बनाते हैं by promoting the differentiation, promote differentiation कि हम लोग अलग से क्या क्या कर रहे हैं जिसे कि हमने और ज़्यादा market का attention मिले promote differentiation features जो आपका अपने डाला added features उसको promote करिए ठीक है next third stage आ जाता है maturity stage next third stage है maturity stage maturity stage में maturity stage में हम आ जाते हैं तो यहां पर in general high intensity of competition हो जाता है ठीक है, fears competition सब कोई आप जैसा product ले के आ गए fears competition आपका added features भी copy हो गया और आप भी अपना same चीज आप देख रहे हो कि market में मिलने लगे आप जैसा और सब के पास है तो फिर ultimately आपके पास ही लोग क्यों आएंगे वो depend करता है कि आपने growth stage में कैसा relationship बनाया है अपने partners के साथ अपने customers के साथ और अपनी identity कैसे create किये majority stage is more like reaping the fruits of the efforts that you have done in introduction and growth stage okay but anyhow there are some other characteristics here here because of too many players over capacity हो गया industry में वोलब सब का माल बिखने रहा आप जैसा बहुत जन आ गए है consumer खुद confused हो रहा है कि मैं किस से पहले लूँ तो यहाँ पर आपका sale price further reduces selling price और कम हो रहा है because आपको competition match करना है no new distribution channel to create no new channels left अब सारा channels तक आप भी पहुंच चुके हैं अब जो होना है जितना कर लिया उसी से ही होना है यहाँ पर आप customer को भी देखोगे तो वो confused हो रहा है customers start moving to other products also वो हो सकता है कोई substitute भी खोज ले start moving to other products customer आपके साथ जुडा रहना नहीं चाहता वो कोई और भी घुसना चाहता है okay strategies क्या होनी चाहिए यहाँ पर आपका marketing efforts और strong होना होगा strong marketing efforts strong marketing efforts okay next आपको और ज्यादा price reduce करना पड़ेगा reduce price further reduce price to attract price sensitive buyers reduce price to attract price sensitive buyers okay reduce price to attract price sensitive buyers next यहाँ पर आपका sales promotion और भी करना पड़ेगा basically अपने partners को साथ में रप्चल लेके चलने के लिए huge incentives to distributors यानि channel partners बोलते हैं लोग इसको कि वो आप ही का product बेचे ना कि दूसरा किसी competitor का यहाँ पर distributors का role सबसे जादा important हो जाता है now यहाँ पर एक और strategy करना चाहिए कि start researching start R&D how life can be increased how life can be increased maturity stage में एक और strategy होनी चाहिए कि हम कैसे इस product का और life बढ़ा सके और वो कैसे होता है by introducing more utilities, more features by making your audience यानि customers, users को more dependent on your product so you should keep doing R&D as in how life can be increased how product life can be increased you should keep doing this research and development okay तो maturity stage में जाके फिर से एक research हम लोग करते हैं जैसे for example smartphone में क्या हुआ था कि आप लोगों का use नौकी जस्ट रह गया कि आप phone का features उसमें use करें अब उसमें browser वगरा आने से आप उसको एक तरह से छोटा office भी मान सकते हैं आपका laptop का भी utility वो कर देता है बहुत सारी companies अपना app web बना ली तो उनका भी सारा काम app के थुरू होने लगया तो as a consequence वो छोटा एक mini office जैसा बन जाता है इसलिए लोग कहते हैं कि smartphone में हमेशा अच्छा investment करना चाहिए नोट कि जस्ट एक मामूली सा smartphone लेना है अगर आप educated हो अगर आप career oriented हो अगर आपको लगता है कि आपके लिए काम भी important है तो आपका smartphone is like an office और office अच्छा ही होना चाहिए office जिस्ट काम चला हो नहीं होना चाहिए so it is a general observation ठीक है next decline phase का characteristic अलग होता है थोड़ा सा उसमें आ जाते हैं हम लोग कि यहाँ पर sales will drop to zero also sales may drop significantly sales may drop significantly sales may drop significantly next यहाँ पर profit negative भी हो सकता है loss भी हो सकता है profit can be negative profit can be negative ओके और यहाँ पर other competition भी कम हो जाते हैं competition also reduces competition also reduces because बाक्यों को फाइदा नहीं दिखा रहा होता तो कोई रहना नहीं चाहता वो भी अपना factory यह सब प्रोड़क का बंद कर देते हैं वो दूसरा चीज में switch हो जाते हैं ठीक है consumer taste has completely changed consumer taste has completely changed why because there are other better products available in the market consumer taste has completely changed now these are some of the characteristics in decline phase strategies यहाँ पर क्या करना चाहिए यहाँ पर आपको पहले एक decision लेना है to revive the product और to discontinue either you have to revive और you have to discontinue ठीक है या फिर आप हो सकता है बस branding purpose के लिए continue भी कर सकते हो कि चलो चलने दो मेरा एक नाम तो है एक समाच का एक ऐसा ऐसा community है जो मेरा product को लेने आता तो है मैं वहाँ तक भी रहूं जैसे for example Samsung का आप देगे अभी भी वह 800 रुपया का फोन आता है छोटा सा इसमें वही पुराना कुछ भी स्मार्ट फोन का फीचर नहीं है नॉर्मल फोन तो वह आज भी उसको continue कर है जबकि मुझे नहीं लगता कि Samsung जैसी कंपनी को बेच के को बहुत जादा फाइदा होता होगा तो क्यों continue करता है reason being वह सुचता है कि चलो समाच के हर तरह के लोगों के साथ मैं हूँ Samsung को जानता है इसलिए वह continue करता है okay so यहाँ पर यहाँ पर आपका price जो है मतलब और कोई यहाँ पर कोई strategy मुझे नहीं समझ में आता क्या तो आप revive करेंगे या तो discontinue करेंगे या फिर आप continue करेंगे यही हो सकता और कुछ नहीं है यहाँ पर decline stage का और कोई strategy नहीं है और हाँ कभी कभी यह होता है use this product to replace it with a new product use this product as a replacement as a replacement for a new product replacement to launch a new product to launch a new product जैसे कई बार होता है न हम लोग new product का प्रचार करने के लिए यह बोलते हैं कि अगर आपके पास यह वाला product है तो आप ले आईए हम आप उसका exchange value दे देंगे और यह नया product इतना रुपया extra पे करके ले जाए तो नया product का प्रचार करने के लिए हम लोग पूराना को withdraw करते हैं इस तरह से कि customer को बोलता है पूराना buy कर लो कहीं आप यह आपका buy किया हुआ है तो आप ले के आओ मैं exchange में आपको बदल दूगा होता है जैसे mobile mobile में आप लोग देखते हैं exchange offer आता है कि अगर जैसे iPhone में त उसको उसका एक resale value वो बता देंगे as per the date and use or something and उसके बाद आपको extra रुपय देके नया phone दे देंगे so जो phone उनके पास आजाता है वो actually उसको recycle में डाल देते है कि उसके कोई-कोई parts जदी उनके refurbish करके usable है तो वो use कर लेंगे नहीं तो वो phone को scrap ही कर देंगे उनको उतना फरक नहीं पड़ता just ये promotional expenditure के तरह वो लोग अपना cost में absorb कर लेते है फिर जो भी discount हो लोग replacement के लिए द दिमाग में है तो सारा life cycle costing clear है now let us come back to this part benefits क्या है product life cycle costing का benefits यह है कि आपको product wise profitability बहुत अच्छे से जानने को मिलता है आपको feedback बहुत बढ़िया मिलता है accurate मिलता है because आपके पास जो traceability of cost है वो बहुत अच्छा है cost reduction and revenue expansion का opportunities आपको ज्यादा दिखा दिखा दिता है non production cost का visibility बढ करने से obviously सब कुछ better होने लग जाता है planning में और long term rewarding को promote करता है in contrast to short term because यहां पर benefits का जो planning होगा यानी profitability का जो planning होगा from a product over the life होगा ना कि just सिर्फ आप profit planning करोगे for for you know for just कि मेरा इस साल profit हो जाए आप सुझो कि पूरा life में मुझे उस product से कमाना है in general मैं हमेशा सम्जाता हूँ students क अपने class में regular class में जो भी कमनी जैसे बहुत ही कोई you know सस्ता कोई चीज को शुरुआत में बेचती है जैसे जीओ का example ले लीजे तो जीओ को कभी भी ऐसा नहीं था कि मेरे को first day से कमाना था first day से कमाना था उनका यह theory था ही नहीं कि किसी किसी कमनी बिजनस्मेंन का theory होता है कि मैं एक भी unit बेचूंगा तो उसमें मैं क्या कमाऊंगा जब तक मैं नहीं कमाऊंगा मैं नहीं काम करूंगा ठीके तो वो concept अब बाहर आ गया अब बोला जा रहा है कि आप एक एक unit से कमाने का सोचो अच्छा है कि पूरा साल में क्या कमाएं वो सोचो और उससे भी जादा है कि आप पूरा प्रोडुक्ट का लाइफ में कितना कमाऊंगे वो सोचो और एक साल में जैसे जी ओ कहते है कि अपना जी ओ को लांच होने के पहले वो एक लाक करोड उपया खर्च कर चुका था अपने बिजनस में इमेजिन वन लाक करोड वेर अल्रेडी इंवेस्टेड invested is as good as they have been incurred as a sunk cost and उसके बाद उसने उसको launch किया उसके बाद भी पहला दो से तीन साल वो loss में ही था अभी भी loss में ही है बस वो valuation का game में आ गए पूरा तो यह है पूरा life cycle planning और यह planning जो आज आज आपको execute होता हुआ दिख रहा है ऐसा नहीं है कि वो आज ही सोचा गया था lockdown period में जो आपने देखा कि G.O. ने कितना रुपया market से उठा लिया तो यह जो planning आपको दिख रहे है वो उनका आज का होगा ऐसा नहीं है यह planning हो सकता है वो day one का था कि जब company में इतना customers आ जाएगा तो हम इसका valuation game चला देंगे और जैसे startup में रुपया मिल जाता है तो हम लोगों को रुपया नहीं मिलेगा ऐसा कैसे हो सकता है और करके उसको कहां से कहां ले जाएंगे इसको world का brand भी बना सकते है चाहे तो या फिर इंडिया पे तो एक हम लोग ऐसा एक अकेला कोई राज करने वाला company बनी सकते है जिसे दिखिए Reliance Industries में में काम है पेट्रोल का हाला कि पेट्रोल पे हम लोग पूरी तरीके से dependent है और अभी जो lockdown phase में जो oil companies का हालत है वो सब को अपने को पता है कि what they are facing okay oil का price some places में futures market में basically not in actual real market negative में भी चला गया because oil अभी produce तो हुए जा रहा है अब उसका consumption नहीं हो रहा because of lockdown and all correct अब थोड़ा थोड़ा वापस restart हुआ है तो हो रहा है तो इससे उनको भी तो बहुत जादा affect हुआ होगा ना but जब आपका you know Jio जैसा business है तो उनको लगता है कि चलो इसमें start-up वाले लोग जब कुछ loss करकर के कमा रहे है खाली reach के बेस पे तो हमारा भी तो reach है तो हम लोग भी कमा लेंगे so they have changed their theory and now still they are able to manage everything just because the entire you know game is not just to earn profit from every unit that we sell nor it is about earning profit every year it is a game of earning a profit over the life cycle okay so what is the importance of life cycle as a planning tool okay as a planning tool it helps you to identify the characteristics it characterize it कि यहां पर थोड़ा सा correction करना है as a planning tool it characterizes it characterizes the marketing challenges in each stage and poses major alternative marketing strategies okay मतलब इसके अंदर आपको characteristic दिख जाता है हर एक stage का क्या क्या है और उसके बाद वह आपको strategies भी बताता है control tool क्या है control मतलब होता है कि आपने जो सोचा वह बात में हुआ कि नहीं हुआ तो the launched product life cycle concept allows the company to measure product performance against similar products launched in the past होगा यहां पर similar product launched in the past अगर आपने पहले भी ऐसा कोई product launch किया है उसका अपके पास details है तो आप उससे compare भी करके अपना performance analysis कर सकते हो या फिर आपको similar products कोई ज़रूरी नहीं है आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो और as per the plans made for the same product ऐसे भी बोल सकते हो और as per the plans made for same product plans of same product आप life cycle costing जब करते हो ना तो product launch होने के पहले करते हो तो launch होने के पहले जो भी हमने planning किया हम check कर लेंगे कि हम actually उसको achieve कर वाए कि नहीं as a forecasting tool यह कैसे use होता है because यहां पर graph और हमें मालूम है कि हर stage में sales किस तरह से move करेगा तो जब हमें pattern predictable मालूम है predictable pattern हमें पता है तो उसके इसाब से कोई भी action वगरा भी ले सकते हैं so it is useful because sales histories exhibit diverse patterns and the stages diverse pattern and the stages vary in duration ठीक है तो forecasting करने में यह help करता है कि हमारा कोई stage कितना समय तक हम चलाएंगे okay और क्योंकि उसका pattern ऐसा है तो वो pattern आने वाला है तो हम लोग को क्या क्या action लेना चाहिए forecasting में उस तरह से वो help करता है next life cycle costing involves identifying the cost and revenue over a product's life that is from inception to decline it aims to maximize the profit generated from a product over its total life cycle तो यहां तक जो यह general बात है जो definition में ही पड़ाता हमने understanding this can be useful analysis tool that can help to suggest which strategy and organization needs to adopt in order to compete successfully यह repeat point है पूरा का पूरा जो मैं actually आप देखोगे न यही definition में use किया था in order to compete successfully एकदम exact वही चीज़ मैंने यह objective में use किया था ठीक है वहां से उठा के यहां पर use किया तो यह point मैंने क्यों रख दिया क्योंकि एक बार exam में ऐसा question आया बोला name for importance of product life cycle ऐसा बोल दिया जबकि हर institute के mat में तीन ही दिया वा था planning, controlling, forecasting तो institute ने जबरदस्ती एक और यहां पर यह point बना दिया by rewriting the definition and objective की एक analysis tool के तरह भी use हो सकता है which is quite close to planning tool तो चौता point जबरदस्ती बनाया हुआ है exam में उसमें मैं होता आपके जगा तो तीनी point लिखकर आ जाता मुझे कोई चार point समझ नहीं आता तो मैं जबरदस्ती create नहीं करता ठीक है तो clearly uses में प्लानिंग कंट्रोल और फोर्कास्टिंग आपको analysis tool जैसा बना के लिखना है तो आप इस तरह से बना सकते हो but I am not so happy with this point that has been given by the institute okay so यह हो गई आपकी product life cycle next आ रहा है question आता है life cycle costing में practical भी आता है तो जो practical question आते हैं उसमें simple आपको पूरा life cycle का profits निकालना होता है जो बहुत easy सा होता है उसमें कभी एक question में ऐसा आपको class में करया हो है learning curve का भी use होता है ध्यान रखना उसमें learning curve का भी थोड़ा सा usage रहता है तो वह सम आप जरूर से कर ले ना वैसे मैं learning curve आपको बात में पढ़ाऊंगा तो आपको recall हो जाएगा तब आप कर भी आप कर सकते है in general depreciation cost नहीं charge करते हैं जैसे एक machine लाया उसका life 5 साल है तो product का life देखते हैं कि वह life भी product का life भी 5 साल है तो machine का पूरा cost चार्ज कर देते हैं life cycle में machine का पूरा cost चार्ज जाएगा वह analyze cost नहीं किया जाएगा क्योंकि जो period है calculation में वह भी product का life का है अगर वह 5 साल का है तो machine cost भी पूरा 5 साल का एक साथ ही charge कर देना है अगर उस machine का scrap value मिलने वाला है 5 साल के बाद तो बस उसको less कर देना है उसको annualized depreciation cost में convert नहीं करना होता है बस यह ध्यान रखना है और एक उसके साथ theory question भी institute जोडता है जिसमें बोलता है कि बताओ अलग-अलग stages पर selling price और cost पर क्या असर होगा तो इसके उपर कई बार repetitive question आए वे हैं बोल कर मैं इसको अलग से ऐसे एक chart में बना दिया कि selling price introduction stage में सबसे ज़ादा होता है फिर high फिर moderate फिर low ठीक है और cost में क्या होता है कि सबसे पहले तो high है फिर low है फिर very low है फिर high हो जाता हैं तो हम skimming करेंगे हम esteem value के लिए goods को बेचेंगे rich class को target करेंगे growth में अग्यादी हम आते हैं तो हम क्यूँ price को थोड़ा सा कम करें क्योंकि हम चाहते हैं कि market share मिले maturity में competition intensify हो गया है तो price एकदम moderate पे color करना पड़ेगा बना customer दूसरा जगा divert हो जाएगा और decline में price एकदम low इसलिए हो जाता है कि customer का taste preference change हो चुका है वो दूसरे product में जा चुक है market में better products आ चुके है cost per unit introduction phase में एकदम high क्यों होता है because initially हम भी चाहते हैं कि हमारा product का initial जितना R&D cost लगा वो cost per unit में cover up कर लिया जाए जिससे कि बात में R&D cost recover करने का tension न रहे growth stage में cost थोड़ा सा low जाते हैं learning experience ले आते हैं economies of scale का benefit मिलता है maturity stage में cost और कम क्यों हो जाता है because अब हम लोग saturate हो गए होते हैं हम लोग जो बहुत जादा promotion नहीं कर रहे होते हैं जो कर लिया introduction और growth पे उसी का benefit रीप कर रहे होते हैं introduction और growth में cost per unit में promotion cost थोड़ा सा high होता है but maturity में हम बहुत जादा promotion पे consumer के level पे खर्च नहीं करते हैं बस partners के साथ incentives वगेरा का कुछ plan plan बनाते रहते हैं जो sometimes हो सकता है cost per unit पे लोकेट ना भी हो but customers को बहुत जादा offer offer देके नहीं टाना टोने करते हैं जो हो गया वही चलाते हैं और फिर भी अपने पास volume यती जादा आ रहा होता है तो economies of scale के कारण cost और कम हो जाता है और decline stage पे जाके cost बढ़ क्यों जाता है because economies of scale खतम हो गया और थोड़ा बहुत promotion ज्यादा करना पड़ता है because कोई खरीदी नहीं रहा है तो decline stage में cost बढ़ने के कारण selling price गटने के कारण बहुत नुकसान होता है ये पूरा आपको अच्छे से याद होना चाहिए exam में इसके उपर कई बार questions आए वे हैं चला के सिर्फ यही लिखने पर की impact on selling price and cost क्या होगा ये new syllabus में भी in fact आ चुका है ये चार और चार हाठ mark का question है कि चारों के लिए selling price के बारे में लिखना है एक एक mark और चारों के लिए cost के लिए लिखना है एक एक mark ठीक है आप tabulation में नहीं लिखोगे exam में exam में आप paragraph form में लिखोगे एक और concept है जस्ट मैं ऐसी लिखके छोड़ दिया customer life cycle भी एक नया concept आ रहा है इसके उपर as such अपने institute mat में कोई database नहीं है कभी आपको फुरसत मिले ता गूगल करके पढ़िएगा इसमें हम लोग ये सुचते हैं कि customer जो हमारे साथ जुड़ावा है हम उसका life कैसे बढ़ा है वो हमारे साथ और कैसे बना रहे हैं retention के उपर काम करते हैं पूरा जो startup का game है न वो customer life cycle के उपर है जिसमें हम लोग क्या करते हैं कि customer जो first time हमारे साथ sign up किया आप वो फिर हमारे साथ ही कैसे बना रहे retention हम उसका कैसा करें और वो कितने समय तक हमारे platform में कुछ ने कुछ बाय loyalty किसी ना किसी तरीके से loyalty scheme बनाते हैं कि आप हमारे पूराने customer है ये card ले लो points ले लो और उसके बाहने उनको लल्चा के वापस platform पहलाते हैं फिर कुछ card points दे देते हैं फिर ऐसा कोई ना कोई promo दे देते हैं कि जिस बहाने से वो हमारे साथ जुडा हुआ रहे कि एक बार आ it is just a growth stage maturity होता ना तो हम bad जाते हैं हमें उतना महनत करने का जरूरत नहीं होता growth stage में हर समय कुछ नहीं कुछ नया development दिखता है introduction नहीं है अभी growth phase चल रहा है maturity होता मतलब हमारे जैसे बहुत सारे होते students को भी फरक नहीं पढ़ता कोई differentiation नहीं दिख रहा होता सब एक समान दिख ठीक है तो दोस्तों इसके साथ मेरा life cycle costing खतम हुआ आप इसका sums देख लीजेगा बहुत easy है एक sum मैंने class में कराया हुआ है जिसमें न वो cumulative sales वाला concept है जिसमें आपको question में जैसे एक बर मैं उसका थुछा सा धाचा आपको लिख के बता देता हूं कि आपको कर पारे की नहीं कर पारे जैसे cumulative sales दिया हुए 0 to 2200 फिर 2201 to 7700 आपको याद आ रहा होगा ऐसा एक sum सरने कराया है आपको बहुत पुराने यदि आप हमारे student है तो आपने कुछ update class हमारा लिया ही होगा या DJB book वगरा लिया होगा तो वहां से आपको मिल गया होगा ठीक है नहीं भी किया हुआ है तो अभी एक बार ध्यान दे लिजिए यह आपको सीए के मैट मिक में मिलेगा अच्छा सीए का जो question है आपको ये भी बता देते हैं CMA में बेटा चुपा चुपा के वही सब question पूछ रहे आजकल तो आप यह मत सोचना कि सीए का चीज हम CMA वाले क्यों पड़े सबको सब चीज पड़ना परता है मैं हमेशा पूरता हूं यह सब CAC में बेहने हैं क्या होता ना एक बेहन के घर में जो होता है दूसरे बेहन के घर में भी यह होता है मा और मसी का Relationship आप जान लिजिए यह सी इसका question उदर उसका question उदर चलते ही रहता है नेक्स्ट, अब इससे आपको पता लगाना है कि कौन-कौन सा फेज है, जैसे एक और इसमें डिटेल है, weeks का एक और डिटेल है, इसमें तीन डिटेल दिया हुआ है, एक ये वाला डिटेल है, sales वालियूम का, फिर एक और डिटेल है, ये सोचो आपका number 1 है, number 2 टेबल है, weeks, 1 to 10 21 to 30 sorry 11 to 20 21 to 30 31 to 70 71 to 80 81 to 90 91 to 100 101 to 110 thereafter here 220 yes you can copy the question please you can copy the question if you have the question in your material whatever material you if you can recall the question you can just open that also those who don't have can copy 220 550 825 1100 880 660 440 220 or nil and there is another table record table a upper third table which is about cost first 2200 units per variable cost per unit a 375 then next 13 750 units per 300 next 22,000 units per 320 or 225 then next 22,000 units per 188 thereafter 225 3 table this question is being shared now in telegram group okay you know yeah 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 पॉजिटिव सेंस में भी और नेगेटिव सेंस में भी मैं बोल रहा हूँ पॉजिटिव में फाइदा उठाई है ग्रूप का तो ग्रूप का स्थित्व रहता है नेगेटिव सेंस में खाली कमिया निकालनी है तो ग्रूप से फिर मजा क्या जिन्दिगी का रूल हमेशा ध्यान रख लो भई कभी भी लोगों को साथ में चलाना है न अच्छाई हमेशा सामने सब के सामने बोलनी चाहिए और बुराई हमेशा केले में करनी चाहिए ये प्रिंसिपल यदि गांठ बान लेंगे न आपको हमेशा हमेशा तरक्की मिलेगे हमेशा कभी भी ब्लेम अपने उपर लेना चाहिए और अचीवमेंट दूसरों को दे देना चाहिए अचीवमेंट कुछ भी हुआ तो खुद पर नहीं लेना चाहिए और ब्लेम अगर लेना है कुछ भी मान लीजे गड़बड़ी हुआ जिम्हेदारी लेना है तो उतने उपर लेना चाहिए हम लोग पूरा उल्टा चलते हैं अच्छाई होता है तो कहीं कुछ बोलते हैं अकेले में भी नहीं बोलते हैं कोई अमेंडमेंट भी पॉसिबल नहीं है आगे जाकर सालों से यही रूल चलता है ठीक है ब्लेम हमेशा खुद पे ले लो कुछ भी गड़बड हुआ अगर आपको कुछ भी गड़बड दिखा कि कल को क्लास नहीं चला डेवलपर कोई मिस्टेक के कारण ठीक है जबकि मैंने थोड़ी Android अप लिखा है मैंने थोड़ी कोई Windows अप लिखा है तो ब्लेम मैं अपने सर पर लूँगा मैं उनको थोड़ी बोलूँगा आपको थोड और वैसी अच्छा काम करना अच्छी बात करनी हो तो ग्रूप में सब को बुलो वह फैल था पाजिटिव ऐसी क्या होतना थोड़ा कमजोर होता है नेगेटिव ऐसी पाउर्फिल होता है नेगेटिव एक पॉजिटिव सो सो पॉजिटिव का जो वजन है इक यास ह생ा झालन और मैं उसको apply करता हूँ, ठीक है, चलिए, तो आगे बढ़ते हैं, हम लोगों को करना क्या इस question में, हम लोगों को यह पूरा detail को चार phase में बातना है, this is the requirement of the question, कि there is introduction phase, there is growth phase, then there is maturity phase and then there will be decline phase, so what you have to do is, distribute all the details given here in 4 phase, okay, so how it will be done, how it will be done, that you have to understand now, जिनको किया हूआ है वो अपने आप कर दे फटा फट और जिनका नहीं किया हूआ है, वो मेरे साथ बने रहें, इसके लिए एक working लगता है, ये बाटने के लिए एक working मैंने class में सिखाया है, let us do that working note first आपको week wise है न थोड़ा सा पूरा demand अपना ascertain करना पड़ेगा proper कि weeks क्या है और उसका sales demand कितना था जो given है आपको per week यहाँ पे जो demand दिया हुआ है यहाँ पे आप लिख लिजे this is per week question में दिया हुआ था मैंने लिखा नहीं था छूड़ गया था मेरा sales demand in units this is per week तो इसको आप sales demand sales demand in per week basis लिखा हुआ है न तो वो copy करेंगे फिर total sales demand लिखेंगे ओके और फिर एक और हम लोग लिखेंगे cumulative sales demand फिर उसके against में selling price उसके against में variable cost और उसके last में stage कि कौन सा phase है ये life cycle का कौन सा phase है तो ये working की main इस सम का ये working की main इस सम का crux है तो weeks में आ जाई है आप लिखेंगे यहाँ पर 1 to 10 first is 1 to 10 sales demand per week is 220 तो total sales demand हो गया 2200 ठीक है cumulative पहला वाला 2200 ये तीन हम लोग बाद में लिख लेंगे फिर इसमें थोड़ा ध्यान दे के करने के ठीक है हरवडा के बस ये वाला copy मत कर देना थोड़ा अराम से चलेंगे इसमें आप चाहो तो एक एक करके लिखना भी शुरू करो तो और better ये होगा आपके लिए मतलब selling price इसका क्या होगा पहला एक से दस वीक का selling price आप खोचके बठाओ एक से दस वीक का selling price है बाइस सो यूनिट तक selling price है बाइस सो यूनिट तक ठीक है selling price है बाइस सो यूनिट तक कितना होगा साड़े साथ सो रुपया होगा variable cost per unit वो फर्स 2200 के लिए 375 है next 11 to 20 में चलिए उसमें demand पर भी कितना है 550 है ठीक है तो यह 10 हफता हुआ 11 से 20 तो इसका demand होगा 5500 cumulative कितना होगा 5500 प्लस 2200 इस 7700 so now selling price क्या होगी आप देखी selling price क्या बूल रहा है बाइस सो एक से सततर सो 7700 तक का 600 तो यहाँ पर हमने लिखा 600 बाइस सो एक से सततर सो दीखे यहाँ से यहाँ का और variable cost आपका कैसे दिया हुआ है बोल रहे next 13 750 तक 300 है तो next मेरा तो अभी 5500 ही हुआ है तो यहाँ पर मेरा variable cost 300 कर गयाएगा next 21 से दिया हुआ कितना है दीके 21 से 30 825 करके 825 का sales demand है 8250 cumulative sales demand होगा 7815 950 ठीक है और आपका selling price कैसे है बोल रहे है 5950 तक 500 पच्चेस है 7701 से 15 950 तक 525 है and then वो था न टोटल यहाँ पर next 22 का अलग है next 22 का अलग है यह दो का हमने working लिख दिया but next 22 next 22 दो पार्ट में divided है 44,000 सीधा लिखने से गड़बड हो जाएगा तो हम लोग break कर देंगे इसको 31 to 50 51 to 70 यह इस particular calculation का uniqueness था यहाँ पर किसको यहाँ पर break करना है अगर यह break नहीं किया तो पूरा गडबड हो जाता sales demand per week 1100 और यह भी यह 1100 टोटल sales demand है 22,000 यहाँ पर भी total sales demand है 22,000 so यहाँ पर cumulative हो गया आपका 37,950 यहाँ पर हो गया 59,950 और what is given there in selling price 59,950 तक 59,51 से 450 है 59,51 से यहाँ तक पूरा 450 दोनों में आ जाएगा और next 22, next 22 यहाँ पर जो आ रहा है उसके लिए cost है 225 और 188 next 71 से लेकर 80 तक next 71 से 80 जैसा दिया हो है हम लोग as it is copy कर सकते हैं 71 से 80 और actually अब thereafter ही है अगर आप देखें तो यहाँ पर भी thereafter है और यहाँ पर भी end hour भी है तो वहाँ पर आपका revenue और price का rate same ही होगा but demand level अलग-अलग है तो थोड़ा सा ease के लिए हम लोग सब अलग-अलग ही लिख लेते 880 तो यहाँ पर होगया 8,810 हफते का और यह 8,800 जोड़ दीजे तो कितना आ रहा है दीजे 68,750 आ रहा है फिर यह आपका 300 ही रहेगा और यहाँ पर 225 रहेगा ओके similarly आप बाकी का सब फटा-फट लिख दीजे 81 से 90,91 से 100 और 101 से 110 और demand है यहाँ पर 660, 440 और 220 तो 6600, 4400, 2200 तो यह add करके कितना आ रहा है 75, 350, 79, 750, 81, 950 300, 300, 300, 225, 225, 225, 225 सब में सेम ही आ गया now what we have to do is just identify stages so introduction stage कहां पर है और growth phase कहां पर है, maturity phase कहां पर है, decline phase कहां पर है so question में ही दिया हुआ है कि यह introduction है, ठीक है, question में दिया हुआ है, मैं तो पूरा question copy नहीं किया ना और question में ही दिया हुआ है कि 11 to 30 आपका growth phase है, यह question में दिया हुआ है मैंने पूरा question copy नहीं किया आपके लिए बाप की आप बताओ इस पूरा बचावा data में maturity कहां तक है 31 week से लेकर कब तक maturity रहेगा maturity कहां पर है maturity कहां पर है जी 31 से 70 क्योंकि वहाँ पर price stable है cost गिर रहा है जब cost गिर के बढ़ने लग जाए तो decline है एकदम सही बोला अपने ये maturity है और फिर cost जब बढ़ने लग गया तो आपका decline phase चुरूओ गया वहाँ पर rise भी गिर जाता है maturity में लोग stable रहते हैं कि जो हो रहा है चलने दो ठीक है इस question का main चीज यही था कि आपको maturity और decline identify करना है और अब इस दोनों के detail के base पर आपको income statement बनाना है यहाँ पर question में सब कुछ दे रखा था आपको question में यह दिया वा था तो मैं इसका कुछ नहीं लिख रहा हूँ maturity है 31 से 70 और decline है 71 से लेकर 110 तक right next आपका यहाँ पर volume कितना होगा वो निकाल लिजी यहाँ डैस डैस यहाँ पर volume निकाल लिजी 31 से 70 का total volume है 44,000 और यहाँ से यहाँ का total volume आप जोड लिजी यहाँ पर 44 है, decline का total volume बताईए, decline का total volume बताईए मुझे फिर selling price आएगा, less variable cost per unit होगा, फिर contribution होगा per unit फिर total contribution होगा यहाँ पर volume कितना आ रहा है, सब जोड के कितना आ रहा है बताईए यह चारों को जो नाट छे, 14, 14, 18, 20 और 2, 22,000 units है ओके, now 31 से 70 का working में आप देखो, selling price 450 है और variable cost दो अलग अलग है तो it's better कि हम इसको दो पार्ट में लिखें, यहाँ पर यदि हम दो पार्ट में लिखें तो जादा बेटर है कि आपका 22,000, 22,000 में divided है यह, selling price है 450, variable cost है 225 और यहाँ पर फिर 450 और 188 हो गया, आदा आदा divided है इसका मैं कुछ नहीं करूं कि question में दिया हुआ है, यह सब यहाँ पर अपका contribution आ रहे 225 और यहाँ पर आ रहा है 262 so you can write the contribution for 22,000 units, 225 into 22,000 यहाँ पर आ जाएगा और 262 into 22,000 यहाँ पर आ जाएगा यहाँ पर selling price है हमारा 300, variable cost है 225, यह है 75 तो 75 into 22,000 यहाँ पर आ जाएगा ठीक है, so this way you will get all the three answers I am not asking you the answer, एक बार छोड़ दीज़े आप बस अब रहने दीज़े इसको life cycle costing को यहीं पर close कर देते है life cycle costing को यहीं पर close कर दे रहे यहाँ पर question add होता है कि यहाँ पर कौन सा pricing strategy कमनी follow कर रहा है, यह penetration है कि skimming है growth stage is also in two parts, yes you are right Anuj, मैंने इसलिए कुछ किया नहीं उसका क्योंकि question में किया हुआ था यहाँ पर कौन सा pricing strategy follow किया जा रहा है यहाँ पर skimming हो रहा है कि penetration हो रहा है, थोड़ा सा answer बता सकते हैं किया which strategy are we following skimming very good, thank you so next हम लोग आ रहे है, छोटा सा एक topic है, जो मुझे maximum to maximum 8 minute लगना चाहिए, so सिर्फ अब आपका 8 minute मैं लोगा, परेटो analysis कवर कराऊंगा let us start, एकदम छोटा सा है, परेटो analysis एक topic है, जो actually मैंने एक heading bowl के अलग से डाल दिया, इसलिए कि इसके उपर questions आजकल बहुत आ रहे हैं, ठीक हैं, तो जोटा सा topic है, एकदम फटा फट देख लीजी परेटो analysis, इसका दूसरा नाम है 80-20 analysis, इसको Mr. Wilfred Pareto एक Italian economist है, उन्होंने लिखा था उन्होंने Italy में एक शहर है Milan, वहाँ पे एक study की थी कि population और wealth में distribution कैसा है, तो उन्होंने ये चेक किया कि population 80% hold करता है, पूरे Milan का 20% wealth, और rest 20% population hold करता है, 80% wealth, जब ये study popular हुआ तो पता चला कि ये खली Milan का ही हालत नहीं, तो पूरे दुनिया का हालत है, और फिर इस study को हम लोग अलग-अलग use में लेने लगें, सबसे पहले government इसको अपने application में लिया, कि जिनके पास ज़्यादा wealth है, उन्हीं से सबसे ज़्यादा tax वसूलना है, तो सारी policies जो बनेंगी government की, वो उन 20% को catch up करने के लिए बनेंगे ना कि इस 80% को जिनके पास कुछ है ही नहीं, right, in fact हमारा भी income tax law में जितना भी सब लिखा जाता है, वो provisions वगरा जितना भी आता है, यह जितने भी आप अपने technical पढ़ाई करते हैं, वो सब पढ़ाई हर जन के काम में नहीं आता, जैसे आप यह सब जो पढ़ाई मेरे साथ भी कर रहे हो, costing यह सब पढ़ाई हर जन के काम में नहीं है, यह सब पढ़ाई उन 20% companies के काम पे है, जिनका wealth 80% of the world है, correct, तो उनके उपर ही सारा focus होना च से चलाओ, okay, so 80% of something is accounted for 20% of something else, ऐसी हमारे syllabus में भी हमारे student ने पूछा कि सर कोई ऐसा chapters है, जो 20% level पे आता हो, और उससे 80% exam का question है, तो मैंने बोला बिलकुल है, और जो कौन से chapter है, जो हमारे class में सबसे छोटे-छोटे chapters होते हैं, वो ही आपके exam का सबसे बड़ा weightage बनता है, इसके लिए birds eye view मैंने हर book में आपको बना के दिया, आप उसको ज़रूर refer करिएगा, तो छोटे-छोटे chapter से सबसे ज़्यादा questions आता है, जैसे कि pareto से, life cycle से, target से, activity based costing से, JIT से, TQM से, सबसे ज़्यादा question आपको वहीं से मिलेगा, और बड़े-बड़े chapters है, उससे सबसे कम आते हैं, ऐसा आपको 80-20 analysis in fact अपने हर subject में कर लेना चाहिए, इसका application क्या है pareto analysis का, कि जैसे आप inventory analysis में इसको use करिए, कि आपका inventory में finished goods या raw material है, जिसमें 80% item आपका 20% of total cost है, rest 20% item 80% of total cost है, तो जिसमें quantity कम है, cost ज़्यादा है, वहाँ पर, वहाँ पर हम ज़्यादा control लग मतलब this is more important than previous one, वैसी product profitability में आप इसको use कर लीजे कि 80% product ऐसे होते हैं, जिससे profit नहीं आता, यानि profit का 20% ही आता, और 20% product ऐसे होते हैं, जिस पे हम लोग 80% profit कमाते हैं, तो उस product का pricing वगएरा, थोड़ा सा customer relationship वगएरा पर ज़्यादा ध्यान देना है, designing वगएरा, उसका cost समय खुन्चूसते हैं, और profit बोलकर कुछ भी नहीं देते, तो वैसे customer सबसे ज़्यादा होते हैं, जो profit बहुत कम देते हैं, और कुछ customer एक्दम शान्थ रहते हैं, piece में रहते हैं, कुछ भी परेशानी नहीं करते हैं, और profit भी भरके देके जाते हैं, तो 20% customer वो होते हैं, जो आपको 80% profit देखे जाते हैं, तो उस पे आपको ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, more important, quality control में उसको हम कैसे use कर सकते हैं, कि 80% defect का कारण, causes, वो 20% problems होते हैं, ठीक है, 20% issues होते हैं within the system, इसके कारण 80% defect आ रहा है, और rest 20% defect का कारण 80% of causes होते हैं, तो आपको यदि quality control लाना है, तो 80% defect जो 20% causes के कारण आ रहा है, तो उस 20% पे आप काम करिए कि 80% effect कम हो जाए, ना कि उस 80% causes पे काम करिए जो 20% defect ही लाते हैं, activity based cost में भी आप यूज़ कर सकते हैं कि activity based cost का 80% cost drivers ऐसे होते हैं, यानि cost driver वाला basis जैसे की number of inspections, number of receipts और machine hours, these are drivers, 80% drivers ऐसे होते हैं जो total cost का 20% ही comprise करते हैं, बर 20% driver इतना important होते हैं कि वो total cost का आपका 80% को constitute करते हैं, तो जो cost आपको ज़्यादा दे रहा हैं, उस 20% पे ज़्यादा ध्यादा देना हैं, जो आपको ज़्यादा परिशान कर रहा है, तो आपसे exam में ऐसे question पूछा जाएगा, what are the applications of Pareto analysis, आपको ये 5 point याद रखना होगा, application में inventory है, product profitability है, customer profitability है, quality है, और activity based cost है, और उसमें 80-20 आप ऐसे, ये क्या तो table बना किया ये, preferable है कि, या फिर table नहीं बना कि, para form में लिख किया ये, table तो मैं इसलिए बना दिया कि आपको याद रखना easy लगे, Pareto analysis का main का में selective control में help करना, it helps you to have selective control, selective control में main help करता है, जिसमें आपको ज़्यादा attention देना है, वही पर आप ज़्यादा ध्यान देते हो, ना कि हर एक जंग, हर एक को equal importance देते हो, जो ये आपको help करता है, plan करने पर, कि मैं जो मेरे लिए important नहीं है, उसके लिए क्या करूँ, और जो मेरे लिए ज़्यादा important है, उसके लिए क्या करूँ, इसका main utility क्या है, selective control पे, तो जो मेरे लिए less profitable है, उसके लिए मैं क्या करूँ, उसके लिए मैं pricing policy देखूँगा, delegate कर दूँगा, discontinue कर दूँगा, और जो मेरे लिए ज़्यादा profitable है, उसके लिए मैं क्या करूँ, allocate maximum resources, ठीक है, और limitation क्या है, कि इसमें जो less profitable आप उसको ignore कर द देते हो, और obviously ये costly affair हो सकता है, क्योंकि आपको ये सब analysis करना पड़ता है, अलग से, okay, अच्छा, इसको करने का कुछ steps होता है, pareto analysis करने का steps होता है, ये fifth number है, point बोल के आप लिख लीजिए, कि कैसे हम लोग analysis करेंगे, steps for pareto analysis, जैसे मैं एक छोटा सा data आपके सामने ले लेता हूँ, उससे बहुत easily काम हो जाएगा, सुचिए मेरे पास products हैं, P, Q, R, S, T, U, ऐसा करके, और मेरे पास उसका product का contribution है, contribution है, rupees में सब, यहाँ पे सुचिए 100 है, यहाँ 90 है, यहाँ 160 है, यहाँ पे 60 है, यहाँ पे 80 है, यहाँ पे 30 है, आपको pareto से पता लगाना है, कि कैसे, कौन सा product पे ज़्यादा ध्यान देना है, तो this is the question, now steps would be, solution steps would be, सबसे पहला step 1 होता है, कि आप ascending order में अपना, ascending भी बोल सकते हैं, descending भी बोल सकते हैं, descending ज़्यादा मैं prefer करता हूँ, descending order में arrange करो, अपना details को, descending order में arrange करो, तो वो मैं कैसे करूँगा, अब देखिए, वहाँ पे मैं steps लिख दूँगा, यहाँ पर आपका solution कर रहा हूँ, descending order में ज़्यादी से arrange करो तो, product और contribution, सबसे पहला है R, 160, देने P, 100, देने Q, 90, देने T, 80, देने S, 60, and lastly, it is U, which is 30, so this is your step 1, step number 2 is cumulative contribution निकालो, अब अब cumulative value निकालो, जिसके उपर आप Pareto करेो, जिसके कभी हो सकता exam में, ऐसा एक question आपके CA News Levels Institute मैट में है, और अभी latest हमारे सब मैट में भी है, वो है, उसमें एक ही सम्में ना sales पे भी करने बोल रहा है, और contribution पे भी करने बोल रहा है, तो ज़्यादा priority आप sales wise वाले products को दोगे कि contribution price वाले product को दोगे थोड़ा सोचेगा, ज़्यादा priority आप जिसका sales ज़्यादा उसको दोगे कि ज़्यादा priority जिसका contribution ज़्यादा है उसको दोगे, दोनों से आपको परिटो करना है तो 80-20 जब sales से कर रहे है तो अलग answer आ रहा है और 80-20 जब contribution से कर रहे है तो अलग answer आ रहा है अलग-अलग product आ रहे है 430, 490 and 520 नेक्स्ट आपको 520 का मतलब है कि सब मिला के total contribution 520 है फिर निकालना है percentage of cumulative contribution so this is our third step percentage of cumulative contribution कैसे आएगा 160 by 520 देखो कितना परसेंट आ रहे है 160 by 520 देखो कि अपको रहे हैं यूर क्टिज तो 60 by 520 देखो कितना है 50% 350 by 520 देखो कितना है दिस इस 67% 430 by 520 दिस इस 83% अप्रॉक्सम ही जा रहे है 83% आ रहे है दिन 490 by 520 ये आ रहे 94% ये हंद रहे ये 100% हो गई है तो पहला 80% किस-किस प्रॉडक्स से आ रहे 80 एक्जाक तो नहीं मिलेगा आपको हमेशा थोड़ा सा एक दो आगे जाना पड़ता है तो इन 4 प्रॉडक्स से आ रहे तो इस 4 प्रॉडक्स are comprising of first 80% is coming from 4 items which are R, P, Q and T so these 4 products are most important तो तीन स्टेप के बाद चौथा स्टेप पे select the items with first 80% items of first 80% as important items यह आपका ज्यादा ध्यान देने का चीज़े ठीक है इस mat का starting में ने एक bird's eye view दिया हुआ है bird's eye view दिया हुआ है na chapters का तो chapters और marks दिया हुआ है आप chapter और marks जैसे यहाँ पे product और contribution है वैसे chapter name और marks है आप उससे लेकर है न परेटो कर लेना अपना copy में परेटो करना descending order में arrange करके फिर परेटो करना और देखना पहला 80% में कौन आता है ठीक है पहला 80% में कौन सा chapter आता है और उस chapter को अच्छे से करना ही करना है लग एक होता है अंदाज में देख रहे हैं इस से ज़्यादा आता है यह गोता है calculation करके 80-20 analysis करें birds eye view का जो table है उसको देख कर ठीक है 80-20 लगा देना बट फसेंगे कहां पता है सबसे ज़्यादा हम फसते कब है इस सब calculation में जब बहुत सारा product का same ही contribution हो तो descending order में किसको उपर रखें किसको हटाएं अगर same होगा तो किसी को भी उपर रख सकते हैं किसी को बटा सकते हैं तो कोई भी product फिर किस कारण से हम हटाएं किस कारण से हम रखें वो judge करने के लिए हमें फिर कोई और तरीका सोचना पड़ेगा कि हम हो सकता है मेरे पास 3 product है जो same contribution दे रहे और Pareto भी बोल रहा है उसको उपर भी रख सकते हो तो नीचे भी रख सकते हो तो नीचे रख दिया ऐसा product हो जो बात में जाके ज़्यादा profitable होगा तो बड़ा नुकसान हो जाएगा ठीक anyways आज का class मेरा खतम हुआ Pareto analysis तक के साथ आज का जो मेरा planning था वो खतम हो गया अब आप revision करिए practice करिए और चालू रखिए अपने आपको अपने दोस्तों को भी संभालिए जैसे आप संभाल रहे हैं और benefit ले ज़्यादा से ज़्यादा मैं sincerely एकदम बताऊं तो बहुत मेनत करके आता हूं ये class को पढ़ाने के लिए बहुत planning करके आता हूं और अभी सिर्फ आपी को ही पढ़ा रहा हूं और किसी को पढ़ा भी नहीं रहा live में अभी और कुछ recording भी नहीं कर रहा अलग से सिर्फ आपी को attention दे रहा हूं तो आप उस पूरे attention का पूरा लुट्फ उठाएं और हर रोज live class में आएं discipline बनता है आप लोग convenience जादा खुछते हूं मैं जानता हूं आप लोगों को और आपके जगा मैं भी होता तो भी convenience ही जादा important होता जैसे यदि मेरे को option दिया जाता दिन में कभी भी कर लो लेकिन अगर ऐसा option मुझे दिया जाता तो शायद मैं recording करी नहीं पाता इतने दूर तक आपके साथ आ नहीं पाता जैसे आज जो भी day का class हो गया है इतने दूर तक पहुँच गया है वो सिर्फ एक discipline है वो live class की है क्योंकि आपको एक time commit किया हुआ है और वो time commit किया हुआ है इसलिए मैं ये कर पा रहा हूँ आपके साथ भी और आप भी मेरे साथ कर पा रहे हूँ यह अगर convenience जैसा आप चाहते वो मैं भी अपने लिए ले लेता तो फिर यह इतना दूर तक पहुँचता ही नहीं correct सिर्फ ए live class ही एक ऐसा चीज होता है जो आपको यह discipline दे देता है कि मुझे यह करना ही करना है और एक एक दिन हम लोग कुछ नो कुछ आगे बढ़ जाते है right so that's all for today thank you all and if you have any question you can put in chat okay तो फिर शुरू करते हैं चलिए बैठे बैठे क्या करें करना है कुछ काम शुरू करें नया चैप्टर लेके प्रभू का नाम learning curve theory इस चैप्टर में usually थोड़ा सा concept का problem हो जाता है कभी कभी बच्चे confused हो जाते हैं कि actually यह concept कैसे use करना है तो इस चैप्टर का notes बहुत beautifully designed आप follow करी आपको उगतम crystal clear हो जाएगा पहला तो आपको यह जानना है कि learning curve कहाँ applicable है कहाँ applicable नहीं है ठीक है so applicability of learning curve में जहाँ पर human effort से काम होता है जहाँ पर नया product और process है जहाँ पर repetitive काम होगा मतलब नया काम वापस repeat होगा जहाँ पर regular workers रहेंगे जहाँ पर regular workers रहेंगे जहाँ पर skilled और unskilled worker कुछ भी हो सकते हैं जहाँ पर on variable cost आप learning curve पर apply कर सकते हैं जहाँ पर variable cost होगा और fixed cost अगर absorption costing follow हो रहें तब allow होगा तो इसका मतलब कहाँ का apply नहीं होगा देखो पूर opposite सोचो human effort से काम होता है तो apply होगा learning बट automated यानि mechanical effort है पूरा तो काम learning का नहीं होगा new product पर apply होगा तो existing products पर learning अप्लाई नहीं होगा क्यों नहीं होगा because existing product हम already expert बन चुके होते हैं repetitive process repetitive process मतलब वो नया काम वापस करना है बार बार करना है तब learning का effect आएगा अगर non repetitive है तो learning effect नहीं आएगा regular workers मतलब casual workers हैं non permanent workers हैं जब चाओ बुलाते हैं जब चाओ छोड़ देते हैं routine में उनसे काम नहीं कराते तो learning apply नहीं होगा इसमे confusion आ जाते है skilled को लेकर skilled worker पर learning हमेशा apply होगा ठीक है ऐसा मत सुचना skilled मतलब apply नहीं होगा skilled और unskilled कोई भी हो दोनों सीखता है skilled को कई बार हम लोग expert के तरह relate कर लेते हैं अगर वो expert बन चुका expert मतलब वो इस काम को करकर के माहिर हो चुका है तो वहाँ पर learning apply नहीं होगा expert मतलब learning apply नहीं हो रहा है ठीक है otherwise learning apply हो रहा है next variable cost पर learning apply होगा तो fixed cost पर learning apply नहीं होगा और अगर fixed cost marginal costing वाला system चल रहा है तो fixed cost अंडर marginal costing में उसका volume से कोई लिना जिना नहीं होगा cause is always fixed तो वहाँ पर भी apply नहीं होगा तो यह applicability non applicability पर अप्लिकेविलीटी non applicability पर learning हमारा का apply होगा कि नहीं होगा यह आपका discussion हुआ तो फिर आईए हम लोग आगे पढ़ते हैं कि applicability non applicability यदि हम जान गए तो उसके बाद learning curve को use कैसे करेंगे learning curve theory को use करने के लिए एक basic बात यहीं आती है इसमें कि आपको यह समझना है कि इनसान सीखता है machine नहीं सीखता है और इनसान का भी सीखने का एक limit होता है वो हर समय नहीं सीखता है वो नए चीज़ों को सीखता है अगर नए चीज़ को वापस करेगा तो वो सीखेगा और उसको नए चीज़ को वापस करने का मौका देंगे तभी वो सीखेगा अगर उसको बार बार नया नया चीज़ देते रहेंगे तो वो नहीं सीख पाएगा और सीखने का एक limit होता है तो सिखने का limit से यह समझाना है पहले कि सिखने की गती क्या है सिखने की गती speed of learning क्या है speed of learning का नाम है learning rate यह concept learning of theory का actually right brothers ने लिखा था to make people understand कि अगर first airplane उन्होंने जो बनाया उसमें बहुत समय लगा तो दूसरा airplane बनाने के लिए उनको सबसे कम समय उससे कम समय लगेगा तीसरा बन आएंगे तो और कम लगेगा and so on तो वो जो सीखने की शक्ती है उसको predict किया जा सकता है उस सीखने की शक्ती का ही नाम है learning rate what is it? learning rate learning rate क्या कर रहा है learning rate क्या कर रहा है average time for first 2N units divided by average time or cost per unit of first N units where N is the lot size learning rate is average time or cost per unit of first 2N units divided by average time or cost per unit of first N units यह क्या होता है जैसे अगर हमारा worker लोग मान लिजे पहला lot में बनाया समझे 100 unit और उसमें उनका total time उस 100 unit का total time लगा 1000 घंटा तो average time per unit क्या हुआ? average time per unit हो गया उनका 100 घंटा now lot number 2 जब बनाया second lot जब बनाया तो total unit हो गया तब तक 200 और total time लगा मानिए उस समय 16,000 तो 6000 extra hour क्यों लगा? 6000 extra hour क्यों लगा? 6000 extra hour क्यों लगा? तो 6000 extra hour इसलिए लगा? क्योंकि हमने और 100 unit बनाया तो 16,000 भाई 200 करने से कितना आ रहे है 80 आ रहे है ठीक है 16,000 भाई 200 करने से 80 आ रहे है और फिर यहाँ पर आप जब इन दोनों टाइम को देख रहे हो तो ये टाइम घटता हुआ दिखता है तो सिखने का क्या है learning rate हमेशा relationship बताता है average between two values it is a relationship between average between two values it has got no relation with total time इन दोनों का relation देखके समझ में आएगा आपको की learning के कारण समय घट रहा है so average time और cost per unit for first two and units is 80 average time और cost per unit for first and units is 100 so the result is coming 80% now कभी यहाँ पर जैसे मैंने lot size one two दिया तो lot size के साब से होगा नहीं तो हो सकता है units ही one और two हो so learning rate यदी 80% है learning rate यदी 80% है तो इसी से पता चलता है improvement rate कितना होगा learning rate अगर 80% है तो improvement rate 20% है इसका मतलब 20% से time reduce हुआ है learning rate यदी 80% है तो improvement rate 20% है जितना ज़्यादा learning rate होगा उतना कम improvement rate होगा जैसे किसी का learning rate 90% है तो improvement rate 10% है ठीक है, जेनरली क्या लगता है, learning rate 90 है मतलब बहुत अच्छा सीख रहा है, नहीं, learning rate 80 मतलब अच्छा सीख रहा है, higher learning rate implies lower improvement rate, learning rate of highly experienced people or machine is 100%, 100% है मतलब they are not learning at all, they are not learning at all, okay, so मैंने एक बार continuous इतना चीच बोला, आप बताइए, सब कुछ ठीक है कि नहीं है, चल ये, तो आगे बढ़ते हैं, एक student ने मेरे से question पूछा कि, sir, आपका learning rate क्या है, मेरा learning rate मैंने भी estimate नहीं किया है, okay, वो depend करता है न, नया नया काम कितना आप करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है, learning curve theory को लेकर, learning curve theory कह रहा है, the average time और cost per unit, ये जो average time और cost per unit है न, ये वाला, ये continuously reduce होता है, ये learning curve theory कह रहा है, learning curve theory क्या कह रहा है, कि average time और cost per unit continuously reduce होता है, और reduce होने का एक constant speed है, constant rate है, जिसको learning rate बोलते है, okay, so average time और cost per unit decreases at a constant learning rate when production is doubled, अब ये doubled वैसे, जब पहली बार learning of theory लिखा गया था, तो doubled word के साब से लिखा गया था, but मैं generally double बोलके आपका mind को ब्लॉक नहीं करना चाहता, मैं हमेशा बोलता हूँ, जितना आगे जाएंगे उतना कम होगा, को जरूरी नहीं double से होगा, क्योंकि double बोलने से फिर mind restrict हो जाता explain की गई थी, first time theory लिखी गई थी, तो double से explain की गई थी, तो उस समय जब theory बनाई गई थी, तो one के बाद बोला गया था, कि जब आप double करोगे अपना production, तो learning दिखेगा, जब पहली बार learning लिखी गई तो बोला गया, कि two के बाद जब double करोगे, four करोगे, तो learning दिखेगा, four के बाद जब eight करोगे, तो learning दिखेगा, वहाँ पर ऐसे समझाया गया था, इसलिए वहाँ पर double word रह गया, but actually हम लोग जब अपना calculation करते हैं, तो हम one, two, three, four, five, six, सब पे कर सकते हैं, ठीक हैं, इसमें एक चीज़ सीखना है कि learning rate ऐसे तो लग रहा है कि हर समय decrease और at a constant learning rate, sorry, average time ह समय decrease और at a constant learning rate, तो ऐसा लगता है कि यदि हम production बढ़ाते ही चलें, one, two, उसके बाद माल लीजे, three, four, फिर four के बाद eight, ऐसे करते हैं, production का limit तो infinity तक जा सकता है, यह बहुत बड़ा volume हम लोग प्रोड्यूस कर सकता है, तो क्या learning rate अपलाई होते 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 होते, क्या time घड़ के घड़ के घड़ के घड़ के एक दिन zero आ जाएगा, ऐसा कभी नहीं होता, कहीं ना कहीं learning एक जगा जाके stop होता है, तो इसलिए लिखा हुआ learning rate may not be infinite, ठीक है, it may stop after certain volume, कई बार exam में question भी आते हैं इसको लेकर, कि company ने production चालो किया, उसको पता है कि उसका 400 unit के पास जाकर learning rate यहां पर stop हो जाएगा, उसके बाद अब वो जितना भी produce करेगा, उस पर क्या time लगेगा, तो यही मैंने लिखा है कि after that volume, the time or cost per unit of the latest unit, latest मतलब जैसे यह वाला unit हो सकता, अगर unit wise production होगा तो 399 से 400 का unit, अगर batch wise production हो रहा है तो last batch का time, जो latest time है, वही subsequently सब जगा अपल here, learning was continuing until here, learning continued till here, okay, but learning stopped here, 400 पर जाके learning stopped, अब learning जदी यहां पर stop हो जाएगा, तो आगे का time क्या होगा, इसके बाद का time क्या होगा, इसके बाद का time, मान लिजे कि latest, जो last unit का time था वो होगा, यही लाइन लिखा हुए यहां पर आप इसको पड़ो ध्यान से, learning rate may not be infinite, okay, learning rate may not be infinite, it may stop after certain volume and for the volume after that, the time or cost per unit of the latest unit or batch may only continue to remain applicable, ठीक है, तो यह एक बहुत important understanding होता है कि learning कभी भी infinitely apply नहीं होता, कही नहीं जाके रुख जाता है, तो जहां पर रुखता है, उसके बाद का time और cost क्या होगा, तो जो latest वोई time continue हो जाएगा, ठीक है, इसके उपर काभी sums भी आत होते हैं, next हम लोग आगे पढ़ रहे है, graphical presentation, graphical presentation में देखे, y-axis में average और x-axis में volume, ठीक है, average और volume को लेके relationship बनाया गया है, कि जैसे जैसे आप volume double करते हो, तो learning आपको दिखता है, तो पहले यदि time मान लीजिए 100 था, तो ये एक point आया, next time आगया 80, तो ये वाला point आया, जैस time आ रहा है, पहला 1 पे 100, 2 पे जाके 80 हो रहा है, और 4 पे जाके वो 64 हो रहा है, इससे आप compare करके learning rate निकाल सकते हो, learning rate इन दोनों का relationship पे 80 by 100, which is equal to 80%, learning rate में इन दोनों का भी relationship लिया जा सकता, answer वही आएगा, which will be equal to 64 by 80, that is equal to 80%, learning rate चाहे 80 by 100 से निकाल ये, या फिर आप अपना 64 by 80 से निकाल ये continuous है, तो उस तरह से आप learning rate 80% constant बना के चल रहे हैं, तो अगर points को join के जाए तो इस तरह से learning curve बन के आता है, ये curve ऐसे appear तो हो रहा है कि x-axis को touch कर जाएगा, बड़ी कभी touch नहीं करता, आगे जाके ये ऐसा flat हो जाता है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा volume बदाओंगे तो आपका कहीं न कहीं learning जाके stop हो गई होगा, so learning curve of machines और very experienced people शुरू से ही flat रहता है, इसका मतलब क्या हुआ, चाहे आप जो भी unit बना लो, average time वही रहेगा, चाहे double कर लो तो भी वही है, और quadruple कर लो, quadruple मतलब हिंदी में बोलेंगे chopple, quadruple कर लो, तो time वही ह है, so, जिसका time change ही नहीं हो रहा, वो सीख नहीं रहा, जिसका time change नहीं हो रहा, वो सीख नहीं रहा, इसलिए उसका learning curve फ्लैट हो जाता है, in fact, हर learning curve आगे जाके flat होता ही होता है, because learning कहीं न कहीं एक volume पर जाके stop हो जाएगा, ठीक है, next, learning curve का uses क्या है, कि actually learning curve का main use बना था, white brothers ने जब पहली बार airplane बनाये थे, तो उनको बड़ा criticism सहना पड़ा था, कि एक airplane बनाने में यदि इतना समय लगता है, तो आगे इतना सारा airplane बना के world का problem solve कैसे होगा, तो उन्होंने बताया कि पहला में समय लगा, बढ़ दूसरा में नहीं लगता, तीसरा में कम लगता, च initial orders price, then after that if you get further orders, you can plan further orders price, or if you have something called as product life cycle in mind, which we did yesterday, in previous session only, product life cycle में अगर आपको पता है कि आप कितना सारा units बना होगे, lifelong, okay, कितना सारा units बना होगे आप lifelong, product life cycle में, तो उस पूरे life cycle का units को लेकर आप अपना average time per unit जान सकते हो, या average cost पर जान सकते हो, और first day से आप चाहो तो उस average के base पर अपना life cycle का pricing कर सकते हो, so there are three things to remember, one is you can price initial order, यदि मान लिजे initial order 10 unit का आया, तो 10 unit का जो भी मेरा time लगेगा, उसका मुझे use करके pricing करना है, फिर उस 10 के बाद और 10 का order आया, तो next 10 का मेरा जो extra time लगेगा, उसका time estimate करके मुझे pricing करना है, या फिर मान लिजे मैं first day से ही plan कर रखाऊं कि मुझे 20 unit ही बेचना है market में, उसके बाद product को withdraw कर देना है, तो 20 unit का जो average time होगा, उसके ऊपर मेरा pricing आईगा, so basically learning curve का uses क्या देंभी कि main है pricing decisions over lifetime, और for a repeat order, ठीक है, lifetime मतलब जैसे product का life जैदी मान लिजे, एक से 100 unit का है, ये product life है, ठीक है, तो product का life, अगर 100 unit का है ता पूरा 100 unit का अपना estimation करके उसका pricing first unit से use कर सकते हो, और दूसरा case होता है कि आपका मान लिजे product का पहला order आया, पूरा 100 unit का तो नहीं आया आपके पास एक बार में order, अगर पहला order आपके पास आया, मान लिजे 40 units का, for example 40 units का first order है, तो first order में हम क्या क करेंगे, पहला 40 units का averaging करेंगे, first order में हम क्या करेंगे, पहला 40 units का हम averaging करेंगे, ठीक है, first order में हम क्या करेंगे, पहला 40 units का हम averaging करेंगे, और फिर उसके बाद मेरे पास next 60 order आया, next 60 order को हम लोग repeat order बुलाते है, next 60 order को हम लोग क्या बुलाते है, next 60 units का order को repeat order बुलाते है, तो इसके लिए हम लोग incremental time का इस्तमाल करते हैं तो मैं आपको यही सिखाऊंगा यहाँ पर कि incremental time कैसी use करते हैं और यह first order में हम लोग initial 48 का कैसे काम लेते हैं ठीक हैं? next number B यह लर्निंग से हम लोग क्या set कर सकते हैं? setting standards standards मतलब जैसे यह learning curve theory estimation करने में help कर रहा है actual में हो सकता है आपका time थोड़ा से ज्यादा ही लग जाए या कम भी लग जाए learning का theory एक तरह का standard setting exercise है या technique है it helps in setting standards to measure performance how it will measure performance because हमने अगर standard अपने learning rate के इसाब से target डाल दिया कितना समय में काम होना चाहिए तो फिर आपको actual में भी उसी इतना ही समय में काम करके दिखाना है and of course अगर आपको पता है कि product कितना देर में बनना चाहिए तो उसका cost मालूम है तो उसका price मालूम है तो product का profitability भी निकाल सकते हो based on learning calculation limitations क्या learning of theory का कि यह assume करता है stable condition in manufacturing environment like continuous availability of material, no downtime of machines learning apply करने के लिए learning को predict करने के लिए सबसे important चीज़ है कि there should be stable environment अगर environment में changes आ रहा है कभी material नहीं है तो कभी machine खराब हो गया तो ऐसा problems आ रहा है तो learning का rate estimate करना तो रहा सा difficult होता है next the break between repeat production should not be too long इसका मतलब क्या हुआ the break between repeat production should not be too long इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आप माल लिजे यह पहला 40 unit बनाए उसके बाद next और 60 unit बना रहे है उसमें gap ज़्यादा हो जाएगा तो क्या होगा हम लोग भूल जाएगे तो अगर हम लोग continuously बनाते रहेंगे continuously यदि हम बनाते रहेंगे तो फिर हमारा learning सही रहेगा continuously बनाते रहेंगे learning सही रहेगा इतना इंप्रूव करके होगा हमें क्या फाइदा मिलेगा में लिए उनके लिए इंसेंटिव सिस्टम आपको प्लान करना चाहिए learning eventually ceases learning कहीं न कहीं जाके एक समय पर रूख जाता है because of limitation in machines efficiency worker efficiency और raw material का yield capacity कहीं न कहीं learning जाके stop होगा next step basis of determination of learning rate may not be reliable मतलब आपके इस average के भी इस पर तो यह sometimes learning rate यह वाला जो 80% आप निकालते हो वह हमेशा reliable नहीं भी हो सकता है so these are the basic limitations okay okay so limitations भी हमने जान लिया आगे बढ़ते हैं prediction by double of production volume okay तो सबसे easy होता है double करकर के predict करना जहां पर अपने मान लेते हैं learning rate constant है तो अगर मान लीजिए अपना cumulative output यहां पर one और two और four और eight दिया हो है यह units होगा यह फिर और lots बोल सकते हैं तो यह unit होगा कि lot होगा यह question decide करेगा कभी unit wise question दिया होता है तो unit wise चलेगा कभी lot wise दिया होता है वो lot wise चलेगा मेरा एक idea होता है sum करने का how to determine whether we should do by unit or by lot check always check always की question में हमेशा देता है कि फास्ट बार जैंक फ्रोर्कर काम कियाक फार्स हरे स्वास्त में गया परिमिया उअका और फजो अएक व्रोर्यकर काम किया तो उसका यह वाला cost लगा यह वाला टाइमिशल डिटिएल्स question में दिया होता है फर्स्ट और इनिशियल प्रोडक्शन जब किया उसका जो कॉस्ट या फिर टाइम दिया हुआ है इस फॉर यूनिट से तो यूनिट वाइस सम होता है और लॉट्स दिया हुआ है तो लॉट वाइस सम होता है जैसे कभी कभी question में देगा कि first lot बनाया तो उसका इतना time लगा तो lot wise sum होता है first unit बनाया तो उसका इतना time लगा तो फिर unit wise sum होगा तो sum को पकड़ना पड़ता है we need to catch up the question कि हमारा जो question है उसमें ये lot wise sum होगा कि unit wise होगा तो first production का जो details है question को टिक से पड़ोगे तो catch up हो जाएगा so one two four rate है मान लोग 90% learning rate है तो हम लोग कैसे काम करते देखना ये 50 आपका given है okay ये 50 given है 50 given है मतलब example में यहनी की question में given है तो first time यदि 50 है और 90% learning rate लागू हो रहे है तो second को जाएगा 45 अभी तक क्या कर रहे थे उपर में उपर में मैं क्या बता रहा था देखो कि अगर मुझे first और second का details मालूम है तो इन दोनों को use करके इन दोनों को use करके हम लोग learning rate निकाल ले रहे हैं है ना पर्स्ट और सेकेंड का यदि हमें डिटेल्स मालूम है तो इन दोनों को यूज करके हम लर्निंग रेट निकाल रहा है मानलेज़े मुझे लर्निंग रेटी पहले से मालूम 80 परजेंट और यह 100 मालूम है तो 100 और 80 परजेंट से मैं 80 भी तो निकाल सकता हूं और वैसे 80 और 80 परजेंट से मैं 64 भी निकाल सकता हूं तो वही हो रहा है कि अभी करेंट सेनारियो में हम लों के पास लर्निंग रेट है 90 परजेंट तो यह 50 है तो 50 का 90 परजेंट हुआ 45 45 का 90 परजेंट हुआ 40.5 40.5 का 90 परजेंट हुआ 36.45 ठीक है टन्यू नचेश को प्हुए 12.5 का 90 परजेंट है so I say if say the question is for preparing a quotation for first eight units for example if the question is for preparing a quotation for first eight units you will be taking this value to calculate the total cost or this value to calculate the cost per unit if the question is for first find first finding the quotation for initial four units if say question is for finding quotation for first four units if say question is for finding cost for initial four units then you will use this total detail and this per unit detail now aisa होता है कि question में लिखा हुआ है कि पहला customer अपना चार unit order किया है फिर वो वापस से चार unit और order कर विया है वापस जब चार unit order किया तो टोटल हमारा 8 unit हो गया ना तो पहला चार का sense हम quotation दे चुके हैं तो इस पर देंगे अब next चार का quotation हम चार से आठ का जो incremental value है वो यह उस पर देंगे बस यही सिखाना था this is for say initial say initial order is of four units say initial order is of four units say initial order is of four units okay और यहां पर यहां पर say this is repeat order of four units say this is repeat order of four units so initial order is of four units and repeat order is of four units तो initial का quotation होगा इसके उपर और repeat का quotation होगा इसके उपर okay this is for repeat order incremental time हम लोग use करते हैं repeat orders के लिए 129.6 कैसे है यह बताने का ज़रत नहीं लगर आपको यह इन दोनों को difference करके 40 है इन दोनों का difference करके 72 है इन दोनों का difference करके 129.6 है तो पस जब आप class का sums करोगे न तो बस यह ध्यान रखना है initial का quotation कर रहा हूं कि repeat का कर रहा हूं तो यहां पर क्या लिखा हुआ है we use average time per unit to estimate the cost of an order comprising of all cumulative units and we use incremental time to estimate the cost for a repeat order okay मतलब basically average time use करते है per unit for initial orders and incremental time use करते हैं for repeat order ठीक है तो यही सम्मझना था इसमें question में देख लेना कि initial का जो volume है वो कितना का है question में देख लेना initial का जो volume है वो कितना units का है ठीक है question में देख लेना कि initial का जो volume है वो कितने units का है और फिर आप देखना कि यह double करके हो रहा है कि नहीं हो रहा है आपका जो required question है वो double करके solve हो रहा है कि नहीं हो रहा है जैसे for instance सोचे question में लिखा हुआ है कि initial units से सोचे 100 units for example initial units 100 units okay और these are produced in these are produced in not in lots these are produced unit wise unit wise production a lot wise नहीं because आपको first unit का time दिया हुए first unit was produced in 50 hours okay और initial order 100 units का तो अगर आप देखेंगे अब initial order का quotation आप से पूचा जाए ध्यान से सुनो initial order का यदि quotation आप से पूचा जाए first unit का time दिया हुए 50 hours initial order is of 100 units okay और unit wise production होता है batch wise नहीं होता so आपको 100 units बनाना है तो क्या आप double करकर कर जा सकते हो यहां यहां पर मैंने बनाना से इनिशल order is of four units यहां पर देखो से इनिशल order is of four units तो four तो मैं डबल करके आगे न वन टू फॉर यहां पर मैं क्या बोल रहा हूं first unit यदि मेरा एक ही unit है first में एक ही unit बनाया और वो 4 गंटे में बना अब इसके बाद मुझे क्या करना है 100 unit को और पूरा करना है तो डबल करके आएगा जब इनिशियल को डबल करके हम नहीं पहुचा पा रहे हैं तो हमें next point मैंना पढ़ता है that is point no.8 prediction at any volume using learning curve equation फिर से देखो मैं क्या बोलना चाहरा हूं एक होता है काम अपना double करके हो जाता है double of production volume से हो जाता है जिसे सुचे यहां पर order आया होता 32 units का तो मेरा first unit है 50 50 hours में बना है अब मुझे 32 units का order fulfill करना है तो डबल करके चल जाओंगा 1248 1632 हो गया तो मैं ऐसा table बनाऊंगा 1248 1632 और उससे अपना average करते करते 50 को लेकर learning rate लेकर average करते करते 32 तक पहुँच जाओंगा बट यदी initial में 100 units हुआ तो डबल करके हो रहा है क्या 1248 1632 64 128 100 नहीं आया बीच में तो जब डबल करके ना हो तो आप यह वाला process में आते हो जिसको हम लोग बोलते prediction at any volume using learning curve equation y is equal to k into x to the power s y is equal to यहां पर होगा k into x to the power s k क्या होता है k is the time for the first unit which is 50 k is the time for the first unit जैसे मैं class में कराता हूं total time लेकर आप यहां पर average भी लेके करो के तो भी answer same ही आता है अगर average लोगे तो सीधा answer average कई आ जाएगा ध्यान रखना है इसको average भी लेके किया जा सकता है k is equal to time for first unit x is जिसका आपको answer चाहिए आपको चाहिए hundred का और power में s होगा s क्या है s एक फंडा है learning curve index बोलकर जिसका calculation होता है log learning curve ratio by log 2 log learning curve ratio divided by log 2 log learning curve ratio learning curve ratio is basically the learning rate say learning rate is 0.8 तो log 0.8 divided by log 2 okay in general इसका values question में दिया वा होता है in general इसका values question में दिया वा होता है but फिर भी मैं suggest करता हूं कि s का value for 80% learning rate आप याद रखो आपको ये काम आता है which is minus 0.322 and for 90% learning rate 90% का इसका होता है minus 0.1518 ठीक है ये दो value यदि आप याद रखते हो ना तो question में कभी कभी कोई लूप ओल हुआ तो भी आपका sum हो जाएगा ये s का value आप याद रख लो दोडो 80 और 90 का ही हमेशा समाता एक्जाम में तो 80% का value है 0.322 और 90% का value है 0.1518 जनरली एक्जाम में ये value दिया वा होना चाहिए जिससे कि आप easily निकाल पाएं या फिर direct आपको s का value दिया होना चाहिए इसको आप यहाँ पर यदि बैठा देंगे 80% learning rate या 90% learning rate के हिसाब से तो फिर equation dirty power से भी solve हो सकता है या फिर equation को solve करने के लिए हम लोग log antilog का सहरा लेते हैं अगर आपको यादो अपने class में इसका sum किये वे हैं 50 into 100 to the power सोची अगर 80% learning rate है तो minus 0.322 होगा and based on this दोनों तरफ log y is equal to log 50 into who कर लेंगे फिर log y का एक answer आजाएगा reduce होके फिर log हटाने के लिए antilog of log y करेंगे तो y आग जाएगा और उदर उस तरफ का expression उसका antilog करेंगे इसका calculation एक बार आप class में देख लीजेगा मैं भी log antilog में नहीं गुसना चाहता ये question solve करेंगे तो एक average time आएगा व तो एक बार बस application पर ध्यान देना कि learning rate में जो question है वो question initial order का है ठीक है तो initial order का है तो आपका ये वाला time काम आता है अब ये वाला time double करके आ सकता है या फिर ये वाला time आपका equation से आएगा double करके कब लाओगे जब आप देखोगे कि initial first है और मेरा requirement 100 का है तो double करके आप जा पा use कर सकता है ऐसा नहीं कि double करके जाना है जरूरी equation can be used at any time double वाला case में भी equation आप use कर सकते हो there is no problem but equation को solve करने के लिए condition है कि s का value आपको पता होना चाहिए अगर s नहीं पता तो equation solve नहीं होगा इसलिए s याद रख लो तो भी चलेगा so exam कभी यह नहीं बोलता है कि double है तो double से हो रहा तो ऐसे table बना की करना आप चाहो तो कभी भी equation से कर सकते हो अगर आपको values याद रहते है तो और अगर आपका पता चल रहा है कि double करके यहाँ पर काम नहीं हो रहा तो क्या होगा double करके काम यदि नहीं हो रहा है तो क्या होगा में आके ऐसे बैठा के अपना average find out करना है ये average आपका initial हो जाएगा देखो सिंस ये 50 मैंने लिया तो ये first का time है ये average है यदि तो ये भी average है अगर ये total आया तो ये total for that आया उसको फिर divide करके average में करना पड़ेगा वो सब आप sum में देख लिजेगा कैसे होता है एक बार खुद से करना पड़ेगा इसका एक sum at least minimum one sum जिसमें equation बगरा मैंने अप्लाई करा है वो आप जरूर से देखिएगा ओके next आ रहा है learning rate sensitivity analysis इसमें क्या concept होता है अच्छा एक question ऐसा भी आता है जिसमें exam में learning rate back calculation में calculate करने बोलता है इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा learning rate back calculation में calculate करना पड़ता है back calculation भी पूछ लेता है question में learning rate यहां पर क्या रहा होगा okay so learning rate क्या रहा होगा इस चीज़ का some events ये news levels में भी आपको पूछा है अभी health लल में question आया था last to last time में आप उसको जरूर से देख लिजेगा learning rate back calculation back calculation में क्या होगा कि question आपको बोल देगा कि हमारा present में तो अभी ये cost structure है आप बताईए ये cost मेरा इतना से यदी बढ़ सकता है मलाव कर सकता है बढ़ाना तो नया learning rate क्या होगा so back calculation करना पड़ेगा मैं भी उस पर कुछ भी नहीं example उठा रहा आपको just idea दे रहा हूं कि ये भी एक तरह का समय और दूसरा तरह का समय learning rate sensitivity analysis sensitivity analysis का मतलब होता है change in one variable with respect to change in another variable what is sensitivity analysis sensitivity का मतलब होता ह है change in one variable with respect to change in another variable change in one variable with respect to change in another variable this is sensitivity in the form of percentage इसका हम लोग elasticity of demand के भी तरह भी पड़े है which is percentage change in quantity demanded by percentage change in price उसी तरह से हम लोग operating leverage financial leverage beta SFM में इसा पढ़ते है न तो वो सब भी sensitivity है तो अभी भी हम लोग sensitivity पढ़ रहे बट यहां पर एक variable learning rate होगा any one variable will be learning rate any one variable will be learning rate or another variable will be another variable can be anything it can be say profit can be anything it can be profit it can be total cost okay it can be sales also depend करते है कि के सरा रजे बनाया गाया गाया it can be any variable okay profit cost sales something like this so what we are going to measure in sensitivity analysis change in the value of learning rate with respect to change in profit something like that change in value of learning rate with respect to change in profit तो मेरा profit मान लेजे change हो जाए तो learning rate कितना से change होगा जैसे question बताया वाई कि company का current में learning rate एक example सोचो visualize करो company का learning rate company का learning rate हमारा यदी मान लेजे 80% है ओके और उस 80% से आपको question में और भी cost structure देगा और बोलेगा कि उसमे profit आ रहे है company का 75,000 for example उससे profit आ रहे 75,000 at a volume at a volume say volume is 256 units volume is 256 units ऐसा ही question कुछ class में भी हमने कराया है आपको तो यह आपको detail में दिया हुआ है now question कह रहा है कि what is the sensitivity of learning rate तो sensitivity के लिए मुझे profit को change करना है question का trick क्या था जो हमने class में किया था उसमे profit कितना से change करना यह नहीं बोला वैसे CMA वाले अपने SFMA sensitivity analysis पोल के topic पढ़ते हैं और उधर हम लोग सिखाते है शॉक अप्रोच शॉक अप्रोच मतलब अब अपना मन से कोई भी percent से change कर लो बड़ हम लोग यहां पर क्या मानते कि change करना ही है तो इसको 100% से गिरा दो मतलब 75,000 को 0 बना दो अब 75,000 को यदि आप 0 बना ओगे profit यदि 0 होगा तो cost बढ़ेगा profit यदि 0 होगा तो क्या होगा cost बढ़ गया इसका मतलब sales अगर सब कुछ सेम है तो profit 0 होने से cost पे impact आगा cost बढ़ गया इसका मतलब learning rate बढ़ेगा कि घटेगा क्या बुलते हैं Cost पे यदि impact आएगा तो learning rate बढ़ेगा कि घटेगा cost पे यदि impact आएगा तो learning rate बढ़ेगा कि घटेगा मतलब मैं बूल रहाँ 75,000 से 0 हो गया तो मेरा cost बढ़ गया तो learning rate 80 से थोड़ा बढ़ेगा कि 80 से कम हो जाएगा लर्निंग रेट का वैल्यू 80 से 85 हो जाएगा तो कॉस्स मेरा बढ़ेगा कि घटेगा जल्दी आंसर करिए कि बढ़ेगा है कि बढ़ेगा अंसर सही आ रहे है आप लोग सही बोले है लर्निंग रेट बढ़ता है इसका मतलब मतलब हमारा कोस्ट बढ़ता है learning rate ऐसे sound करता है पता है इसका learning rate 90% है मेरा learning rate 80% है sound करता है कि 90% वाला ज्यादा सीख रहा है नहीं 90% वाला कम सीख रहा है so obviously यह अगर 0 होगा इसका मतलब क्या हुआ 100% से decrease हुआ तो आपको पता लगाना होगा back calculation करके कि जब मेरा profit 0 हो जाएगा तो नया learning rate क्या आ रहा है और फिर आपको देखना होगा कि इसमें कितना percent change आ रहा है ठीक है यह percentage change आपको पता करना है और इन दोनो percentage का relationship ये वाला percent और ये वाला percent का relationship को sensitivity analysis बोलते है what is sensitivity analysis इन दोनो percent का relationship जो दो variable आपने पता किया उसमें एक variable learning rate होगा और दूसरा variable सोचिए profit है तो profit यदि मेरा घट के 0 हो जाए सोचिए 100% में question में ये नहीं लिखा होगा कि profit इतना percent से घटाना है हो सकता exam का question में ऐसे लिखावा जाएगे 75,000 से profit यदि हमारा 30,000 हो जाए तो क्या होगा percentage change का मतलब क्या होता है जैसे 75,000 से 0 हुआ तो 100% decrease हुआ तो यहाँ पर 80 से 85 हुआ तो कितना percent से change आया इत विल भी 85 minus 80 divided by 80 नया value minus पुराना value divided by पुराना value don't just say यहाँ पर 5% आया यह सब सम एक्जाम के समय mistake हो जाता है ध्यान से उसको एक बार आज देख लिजेगा तो आपको clear हो जाएगा खाली जाके class में कराया हुआ है learning rate sensitivity वाला question उसको आप review कर लिजेगा क्या करना है 85 minus 80 divided by 80 you cannot write 85 minus 80 5% लिखो के wrong हो जाएगा आपको क्या करना 85 minus 80 divided by 80 करना है और फिर इन दोनो percent का relationship को sensitivity analysis भोलते हैं पर लिजे इसी को बोलते हैं शौक शौक बाइंडिट परसेंट अगर कुछ नहीं बोला तो आप अपना जो variable के अगेंस में लर्निंग का sensitivity देख रहे हो उसको 100% से घटा दो यही मेरा या आपको कहने का मतलब था जो मैं यहां पर आपको गोला करके भी लिखके दिया हूँ ठीक है learning rate back calculation का sums important होता है जिसमें आपको question बोलेगा कि यह company का total cost का limit है और इसके हिसाब से आपको बताना है कि इसका learning rate क्या होगा back calculation करके एक और तरह का sum होता है जिसको आपको बोलते है learning rate से जो average आया वो average आपको variance analysis में भी use करना पड़ सकता है इस तरह का sum भी class में करा देते है learning rate से जो भी आपका estimated time per unit आ रहा है ठीक है that is equal to standard time ओके now use this standard time to find the variance for variance analysis भी यह काम आता है for variance analysis standard आपको नहीं दिया वरहेगा actual सारा question में दिया वरहेगा but standard आपका नहीं दिया वा होगा actual सारा का सारा दिया है standard नहीं दिया है learning rate estimated time per unit learning rate से जो estimated time per unit आया वो आपका standard time बन जाएगा आपको actual all will be given actuals detail will be given उसके लिए कुछ करना नहीं है actuals detail will be given and okay standard will not be given standard हो सकता आपको दिया होगा कि first batch का ये है और आप अपना variance निकाल रहे हो सोचिए 25th batch का तो actual of 25th batch दिया होगा है अब standard of 25th batch निकालना है standard of 25th batch कैसे आएगा इसमें एक और concept होता है इसमें standard of 25th batch अलग है और standard of first 25 batches अलग है इस चीज का ध्यान दिजेगा इसमें बहुत mistake होता है students का एक बर मैं फिर से समझा देता हूँ learning का chapter में question में खली गुमरा आपको ऐसे करता है कि आप पकड़ पारे कि निक किस चीज का learning rate से answer निकालना है जैसे मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ सोची आपको variance analysis करने बोला 25th batch का तो actual of 25th batch दिया हुआ है और standard नहीं दिया हुआ है तो standard आपको first batch का दिया हुआ है first batch से 25th batch का detail हम कैसे निकालेंगे first से 25th batch का detail कैसे निकालेंगे this is my question तो in general बच्चे क्या करते हैं equation में बठा देते हैं 2, 4, 8, 16, 32, 25 तो आया नहीं तो वो यहां पर बस y is equal to k into x to the power s को use करते हैं k का value first का जो time दिया हुआ वो x का value 25 बटा के power में s करके answer निकाल लेते हैं तो वो जो answer आया वो 1 से 25 का आया 25th batch का नहीं है 25th batch का answer निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा पहले 1 से 25 फिर 1 से 24 का निकालना होगा दो बार करना पड़ेगा 1 से 25 का फिर 1 से 24 का फिर दोनों का average जो आया उससे total में जाना होगा 25 का जो average आया into 25 करके total of 25, 24 का जो answer आया उससे into 24 करके total of 24 दोनों total को minus करोगे तो आपका 25th batch का answer आएगा exam में चला के करी बार ऐसा भी हुआ है सिर्फ यही working पूछा कि 25th batch का quotation दो सिर्फ 25th batch का खली time बता दो आपसे उसका पूरा और detail पूछा ही नहीं 25th batch का quotation दो है 25th batch का खली time बता दो तो इस चीज़ पे खली आपको ध्यान देना है 25th कैसे आएगा ठीक है तो मैं एक बार फिर से बता देता हूँ say for 25th batch आप कैसे calculation करोगे for 25th batch time अगर यदि आपको निकालना है तो आप कैसे निकालोगे it will be equal to step number one will be average of first 25 batches which can be only done by equation then you will do average of first 24 batches ठीक है थेन आफ्टर बार आपको नमबर 3 वोड़ बी time of 25th batch and that will be equal to जो भी आपका first में average आया average of first 25 into 25 minus average of first 24 into 24 so basically इसका मतलब क्या हो रहे this is total of 24 and इसका मतलब क्या हो रहे total of 25 25 का total minus 24 का total इसमें भी mistake क्या होता है ना बता है आप जस्ट इन दोनों को minus कर दे तो दोनों average को minus कर दे तो no, दो average कभी minus नहीं होते है total minus हो सकता है average of average of first 25 ठीक है average of first 25 into 25 करके total of 25 आगया fine and then average of first 24 into 24 करके total of 24 आगया so this is the process say for 25th batch time अब ये standard costing में भी यूज हो सकता है 25th batch का actual दे देगा standard ये वाला बनेगा और फिर आपका ये quotation में भी यूज हो सकता है ये कोई life cycle costing का calculation में भी यूज कर सकता है लोग target costing में भी target cost से पता कर सकते है कहीं पर भी concept कोई यूज कर सकते है आपको sums में understanding चाहिए थी कि double करके काम होता है और या फिर double से नहीं होगा तो equation से होगा initial order का अगर calculation करना है तो first से initial का volume तक आना है repeat order का करना है तो initial के बाद next to incremental उससे repeat order होगा ठीक है और यदि आपको किसी एक batch का answer निकालना है या किसी एक unit का निकालना है तो वो इस तरह से निकलेगा पहले जैसे 25 बैच का निकालना है तो first 25 फिर first 24 फिर 24 और 25 का incremental ठीक है silky droly is saying please explain sensitivity one more time तो sensitivity का मतलब है पहले basic में ध्यान दे लिजे कि it is meaning percentage change in one variable खाली change लिखा है मैंने वैसे यह सब percent है percent change in one variable divided by percentage change in another variable ठीक है change in one by change in another रखने से दिमाग मैं गर्वर हो जाएगा sensitivity is always in percentage form तो percentage change in one variable divided by percentage change in another variable and if in any of these two numerator or denominator one variable is learning rate it is learning rate sensitivity analysis so if one variable is learning rate what will be the other variable it will be profit or cost or sales whatever the question decides so question will be what question कैसा होता है वो मैं आपको समझा रहा हूँ कि question में given होगा यह वाला detail left side में जो मैंने लिखाया कि learning rate हमारे 80% है तो profit 75,000 है और उसका volume दिया हुआ है और कुछ रह question बता learning rate sensitivity यहां पर क्या है कि एक certain learning rate पर मैं इतना profit कमार हो at this volume to learning rate की sensitivity का है कि learning rate change होने से मुझे कितना फरक पढ़सकता है that is sensitivity learning rate change होने से मुझे कितना फर्क पड़ सकता है learning rate उपर भी जा सकता है नीचे भी आ सकता है तो मुझे कुछ नहीं कुछ तो अपने profit पर फर्क पड़ेगा तो अब इसमें question में लिखा नहीं कि profit कितना से change करके आपको sensitivity बताना है तो हम लोग के question में कुछ नहीं लिखता है तो हम मान लेते हैं चलो उसको zero कर दो 75,000 को zero कर दो तो 100% decrease हुआ तो अगर 75,000 को मैं zero करूँगा तो मेरा profit zero हुआ यानि cost बड़ा cost बड़ा तो learning rate बड़ेगा तो मुझे नया learning rate back calculation से पता करना है learning rate by back calculation वो question का detail से आपको समझ में आएगा learning rate by back calculation करके मैं वो नया learning rate पता करूँगा और फिर 80 और 85% देखकर मैं इन दोनों का percentage चेज निकालूँगा which will be 85 minus 80 divided by 80 करके जो answer आएगा वही मेरा sensitivity rate है ठीक है so this is fine and with this learning curve chapter is over from my side CA का old syllabus में specifically मैं बता दू एक अच्छा question आया था just previous November 19 exam में CA old syllabus में November 19 exam में बहुत अच्छा learning rate का question आया था उसमें बहुत understanding का ज़रत था सजाने का ज़रत था उसको एक बार यदि आप सब कोई कर सके तो ज़रूर करिएगा अगर सब कोई कर सके मतलब CMA वाले भी और CA new वाले भी बहुत अच्छा question था standard question था उसमें combination लगाना था कि किस तरह से हम customer का order fulfill करेंगे ठीक है कि customer का order कैसे fulfill करेंगे उसमें combination सजाना था जिससे अलगला combination में फिर cost निकाल के देखना था तो मैं अभी उस sum को pick up नहीं कर रहा हूं ठीक है बढ़ एक question बहुत अच्छा question था उसका please मैं request करूँगा CA old syllabus वाले आप number 19 paper का वो वाला question सब के साथ share कर लें CA में वाले भी आप ICA website में जाके उसको ला सकते हैं और CA new syllabus वाले भी आप भी वो sum को जरूर करके जाए क्या पता वैसा कुछ combination आपके exam में भी set कर दिया जाए ठीक है चलिए तो learning curve मेरे तरफ से खतम हुआ मैं आगे का chapter में भढ़ रहा हूँ next chapter आज का है pricing यह रहा pricing strategies में चले आओ so एक question आ रहा है maximum learning rate can be 50% is statement correct नहीं maximum learning rate can be 100% अगर learning rate 100% है जो machines का होता है या very experienced people का होता है अगर learning rate आपका machines का या very experienced people का 100% होता है तो improvement rate 0 होता है प्रीविएस टर्म का बात कर रहा हूँ मैं learning curve theory का question प्रीविएस टर्म में CA old syllabus में आया था तो चली आईए दोस्तों शुरू करें नेक्स चैप्टर विच इस प्राइजिंग strategies तो प्राइजिंग में क्या concept है the technique और strategies of determination of price में इस चैप्टर का यह होता है कि इन जनरल हम लोग सोसते है कॉस में प्रॉफिट जोड़ो तो प्राइज आएगा बट ऐसा जरूरी नहीं है कि कॉस में प्रॉफिट जोड़के हमेशा price निकाला जाता है price sometimes हम लोगों के long-term strategy पर depend करता है sometimes ये market का pay करने का ability पर भी depend करता है the theme of pricing is that it may be independent of costing cost से independent भी हो सकता है a company may fix a price irrespective of its cost that is based on what customers are willing to pay or it can be based on what our long-term plans are it's not necessary that it's always what customers are willing to pay or based on our based on long-term profit motive या long-term profit plans के long-term में आप कैसे कमाना चाहतों उसके उपर भी ये depend करता है next next आ रहा है price what is price price is the consideration of goods or services transferred from the seller to buyer different forms of price transfer price हम लोग एक परदे अलग chapter में which is for internal transfer that is goods will be transferred from one company to another company within the group company market price is a concept where we are saying that this is the average price prevailing in the market that is the prevailing price market price is the prevailing price fair price is the price at which a willing buyer and a willing seller are negotiating for sale of goods or services by free consent so fair price is arms length price भी बुलाते हैं हम लोग इसको कि यहां पर willingness अगर आप कोई transaction कर रहे हो तो कि इस price पर करो which can be more than market price which can be less than market price as well willing है मैंने आपको एक बेचने का कोई उता बर्दस्ती भी नहीं थी तो fair है और लास्ट है selling price जिस पर transaction actually होता है for transferring the goods to external customer so 4 concept है हमारा focus अभी selling price पर है इस chapter का focus अभी selling price के ऊपर है so next concept आता है price और value क्या है what is the difference between price and value so price is what company takes for transfer of goods or services and value is what company gives okay or you can say value is what customers understand that they will get from it okay whatever goods or services that we are giving so that should have some benefit correct so whatever customer is understanding whatever benefit the customer is able to quantify that is able that is we call as value हम जो ले रहे है और आप जो उमीद कर रहे है दोनों में अगर दोनों में अगर difference है तो वो बहुत ही logical है जैसे मैं आपसे revision class का कितना रुपए ले रहा हूं जी आपको पता है so that is the price but उसके बदले में आपको जो benefit मिल रहा है उस benefit को यदि आप quantify करे और उसके अगेंस में आपसे जो लिया जा रहा है अगर आप वो देखें तो what you are getting is called as value what I am taking as a consideration is price what you are getting okay as the benefit that is called as value so price is the amount that a company charges from its customers for its goods or services and value is what the customer willingly demand and is ready to pay because इसमे ये term में हमेशा लिखता हूं कि value is something to be thought of only when customers are ready to pay for it if customers are not ready to pay then don't consider it as a value customer को बहुत चीच चाहिए बट आप उनसे ये भी जाने है क्या आप उस चीच के लिए pay करने ready है वो बोलेंगे नहीं बस मुझे चाहिए तो फिर उस value के उपर दिमाग में लगाना है value के उपर दिमाग तबी लगाइए जब customer उसके लिए payment करने ready हैं मैं वापस बोलूं value के उपर दिमाग तबी लगाइए जब customer उसके लिए pay करने ready हैं ठीक है next pricing strategies में आ रहे है pricing strategies क्या है basically हम long term goal को ध्यान में रखते हुए यदि अपना product का price fix कर रहे है तो that is called as pricing strategies अब यदि हम long term goal को ध्यान में रखते हुए अपना price fix कर रहे हैं तो that is called as pricing strategies अब यदि हम long term goal को ध्यान में रखते हुए अपना price fix कर रहे हैं तो that is called as pricing strategies जैसे आप देखें यह सब Amazon वगएरा Paytm वगएरा हमेशा discounted काम कराते रहते हैं तो इनका goal हर एक transaction से कमाने का ही नहीं इनका कुछ और long term goal है company में valuation का game खेलेंगे अगर हम valuation का game खेल रहे हैं तो मेरा long term goal कुछ और है तो उसके हिसाफ से pricing होगा जिसे जीओ ने कभी अपना pricing अपने cost के इसाफ से किया ही नहीं क्योंकि उसका long term goal valuation game है जो भी वो खेल रहे हैं इसलिए हमें ध्यान क्या देना है कि हमें price को calculate करते हैं वक्त many times अपने cost पे ध्यान देना का जरूरत नहीं होता तो broad plan of action to make a product marketable such that it maximizes the organization profit broad plan of action to make a product marketable यह इसलिए मैं लिखा definition पता है एक बार exam में CA का old syllabus में question है what is what do you understand by pricing strategies इवन यह CA का new syllabus में भी कभी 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 हर एक practical question के साथ है एक छोटा सा theory question भी होता है आप ध्यान रखिएगा अपने syllabus में question paper का pattern अभी आप last में देखेंगे न तो हर एक practical question के साथ भी छोटा सा theory question है तो उसमें भी ऐसे पूछ सकता है दो माक के लिए what do you mean by what do you understand by pricing strategies तो what are pricing strategies they refer to broad plan of action to make a product marketable such that it maximizes the organization profit next pricing under different market conditions pricing under different market conditions monopoly होगा अगर market में यानि हम ही हम है बाकी सपानी कम है तो वी आप्राइस सेटर हम जैसा चाहेंगे वैसा price हम सेट कर देते हैं ठीक है obviously हमारा profit super normal profit होगा cost में super normal profit add करके हम अपना price set करते हैं so they can fix any price monopolistic competition है यदि market का type क्या है monopolistic competition what is monopolistic competition under monopolistic competition consumers may buy more at a lower price than at higher price the profit can be maximized जैसे monopolistic competition में competition है बट फिर भी ये तो ये player लोग इत्ते बड़े बड़े हैं कि ये लोग अपना product को different बना रखे हैं जैसे मैं ये example देता हूँ in general सुचे कोई ऐसी companies हैं इंडिया में 2-4 जो railway के लिए wagon बनाती है और railway को supply करती है इंडिया में एक ही कमनी नहीं ऐसे 2-4 कमनी है तो एक तरह से इत्ती बड़ी capital investment से बनी हुई कमनी है जिसके पास railway के सारे contracts आते हैं ठीक है तो एक तरह से अब मैं उन दोनों कमनी का relation समझा रहा हूँ आपको कि वो monopolist हैं बट आपस में फिर भी competition है ऐसे और सोचो BMW बनाने वाली कमनी और मर्सीडीज कार बनाने वाली कमनी यह दोनों BMW और मर्सीडीज ध्यान से सोचो BMW और मर्सीडीज दोनों एक तरह से लग्शरी कारे बनाती हैं बट competition है और दोनों का कोई यह दोनों अपना प्राइज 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 which is having lower price so what is monopolistic competition आपको बता दिया मैंने monopolistic competition में consumer tend to buy more at lower price and it can be from other companies also so monopolistic competition में how they fix the price it is done by equating mc with mr you see by equating mr with mc जो calculus का pricing आप लोगो सिखाया जाता है transfer pricing में भी सिखाता है pricing chapter में भी एक बार सिखाया जाता है कि आपको करना क्या इसमें पहले total revenue निकालना है ठीक है उससे फिर आपको marginal revenue निकालना है second step marginal revenue, marginal revenue is what derivative of total revenue equation marginal revenue is what derivative of total revenue equation with respect to quantity then third step है आपको marginal cost यानि की variable cost पर नेट पता होना चाहिए और फिर आप MR और MC को equate कर दो MR MC को equate करोगे तो you will get the value of quantity solve for solve for Q इससे क्या होता है Q का एक value आता है solve for Q and use that Q to find the price use Q to find price price का कोई equation question में दिया होगा उसको follow करना पढ़ेगा आपको use Q to find the price use the value of Q to find the price use the value of Q to find the price okay use the value of Q to find the price so इसको पर sums भी आता है इसको ध्यान रखना है MR is equal to MC से equate करके next आ रहा है oligopoly oligopoly में क्या है कि product सबका same है monopoly में क्या होता है product सबका differentiated है और oligopoly में बहुत सारी companies है जिनका product same ही है और ये company भी बड़े बड़े player है जिसे example हो सकता है airlines example हो सकता है इसमें आपका telecom वाले oligopoly में operate करते है हर कोई नहीं telecom business चला सकता बट सबका product और service same ही है ठीक है जब ऐसा हो तो वो oligopoly market है तो oligopoly अपना कैसे pricing करते है पहला होता है predatory pricing जो जीओ ने किया predatory क्या होता है intentionally price इतना low कर दो कि दूसरों का market खतम हो जाए ऐसे बहुत सारी companies countries में competition act के मताबिक predatory pricing illegal भी है बट इंडिया में इंडिया में भी illegal है वैसे तो competition act में predatory pricing बट इंडिया में क्या न जो देश चला रहा है वो कहीं न कहीं अमबानी जी पर dependent है तो जो गवर्मेंट को fuel प्रदान कर रहा है for example वो कैसे उसकी कर्टूतों को illegal बोल सकता है तो जीओ के उपर भी बहुत सरे actions लिए गए competitors द्वारा कि आप predatory pricing कर रहे हो हमें बरबाद कर रहे हो तो फिर वो सब केस अपने मुकेश भाई सलटवा दिये और सब को अपने हिसाब से terms and conditions अजवा दिये वो अलग चीज़ है मैं यह समझा रहा हूँ predatory pricing oligopolist करते हैं in order to you can say put a barrier to entry for someone else और in order to grab market share of their competitors next limit pricing strategy limit pricing में हम एक limit बना देते हैं कि इस से उपर हम लेके नहीं जाएंगे okay it is a low pricing strategy very low pricing strategy जिसमें new entrants को हम discourage करते हैं predatory pricing में main agenda होता है यहां पर aim होता है to take away market share ठीक है to take away market share but limit pricing is like predatory only but the agenda there is to avoid new entrants to discourage new entrants next आ रहा है colluded pricing और uniform pricing colluded और uniform pricing मतलब मिल के साथ मिल लए है बही चलो एक साथ एक joint meeting कर लेते हैं सारे computer सब मिलके एक price fix कर दो जिससे healthy competition रहे price work न हो that is colluded जिससे इसका best example है petrol में petrol का price चाहे Indian oil हो चाहे भारत petroleum हो चाहे अंदुस्वान petroleum हो सबको एक ही रखते हैं they don't differentiate upon the price okay so how they will get more market share then it will depend on their you know reach जितना ज्यादा distribution network होगा उनका उतना ज्यादा उनको market share मिलेगा cost plus pricing क्या होता है cost plus pricing में average production cost plus a fixed markup to achieve a desired profit level जिसमें cost में एक markup जोड़ दिया जाएगा cost plus pricing ज्यादा तर use करते हैं हम लोग in general where you know quality is very important कोई ऐसा काम हो रहा है जिसमें quality is important तो cost plus pricing पे हम लोग चले जाते हैं सामने वाले को ग्राप को बोलते हैं जैसा आप बोलेंगे वैसा बना देंगे आप मुझे cost दे दीजेगा आप मुझे क्या दे दीजेगा cost सारा का सारा दे दीजेगा प्लस उस पर मेरा margin दे दीजेगा जैसे construction companies में सबसे जादा use होता है construction companies में यदि बड़े बड़े players हैं जो आपस में compete भी कर रहे हैं तो वो लोग अपने customers को cost plus pricing offer कर दे थे हैं जिससे की customer ये सुसता है कि चलो ठीक है मेरा जितना cost लगेगा वो देना है प्लस उनको एक percent of profit देना है अच्छा colluded pricing का एक risk क्या होता है कि अगर मान लिजे तीन company मिलके आपस में collude करके कठा होके एक price fix कर दिया तो चौथा एक नया intent आ सकता है वो देख सकता है कि तीनों मिलके हमेशा अपना तिगड़ी चलाते है मान लिजे तीन company मिलके तिगड़ी चलाते है तो मैं ऐसा price छोड़ूँगा जिससे की ये तीनों का तिगड़ी तूड़ जाएगा customer सब मेरे पास जिया जएगा जिससे जी ओ ने किया था colluded pricing को break कर दिया था जिससे airtel voda phone का जो भी अपना अपस में collusion था सब को break कर दिया next oligopolis generally suggested रहता है इन लोगों के लिए ये colluded मे ही जाएं जिससे की market में practice अच्छा रहे consumer behavior खराब ना हो ठीक है consumer का मतलब spend करने का behavior का बात हो रहा है वो खराब ना हो तो आप non pricing strategies में ये सब जरूर follow करें कि quality बढ़ाएं after sales service बढ़ाएं advertising करें sponsorship करें sales promotion product placement in market कहां कहां पर product आपका भीगेगा loyalty schemes ये सब आप जदी चलाएं और इस से market में customers को टाने तो ज्यादा better होता है ना कि just price war पे और last case है market में यदि perfect competition है मतलब large number of buyers large number of sellers है तो आपको price अपना कोई set करने का allowed ही नहीं है price ticker हो आप price setter नहीं हो price उससे में होगा that is equal to market price market price मतलब average price जो prevailing है वही आपको accept करना पड़ेगा price will be determined by the market not by you मतलब everyone whatever is going on वही आपको accept करना होगा उसमें आप 50% उपर 50% नीचे ऐसा कुछ कर सकते हो जैसे example food grains है माल लिजी चीनी लेने जा रहे है ठीक है चीनी लेने जा रहे है rice लेने जा रहे है तो हर दुकान में एक जैसे ही मिलता है जहां आपको ज्यादा भरूसा आप वहां से ले लिजी सबका दाम एक जैसे है कहीं एक रुपए उपर एक रुपए नीचे कोई अपने इसाब से करता है और चलाता है ठीक है next आ रहा है skimming the cream pricing skimming the cream pricing skimming the cream pricing skimming the cream pricing क्या concept है जिसे यदी मैंने अपने कोई नए कंपनी में कोई नया product research करके innovation करके बनाया if I have made a new product research product है पूरा मान लिजे एकदम अलग product एकदम new product यदी मैंने बनाया तो मैं चाहूंगा ना कि उसका premium मैं market में लूँ क्योंकि मैंने ऐसा product कभी किसी और को तो बेचते दिखा नहीं और मेरा भी बहुत R&D बगएरा हुआ है इसके उपर तो वो premium जब मैं market से लेना चाहता हूं तो मैं पहले instance में अपने product को highest price पे offer करता हूं और मैं चाहता हूं कि उस highest price के तुरू मेरा जितना भी R&D cost बगएरा लगा हुआ वो सब recover हो जाए और उससे highest profit कमा कर सब कुछ अपना balance कर लेना चाहता हूं फिर जब product का response सही आने लगेगा हम reviews हो गएरा भी लेंगे और upgrade भी करेंगे product को तो फिर हम अपना cost को थोड़ा सा कम कर लेंगे by economies of scale और learning effect और price भी थोड़ा कम करके थोड़ा ज़्यादा market share capture करेंगे फिर आगे जाके और ज़्यादा market share capture करेंगे और फिर एक दिन product को withdraw भी कर लेंगे market से आपको सुनते सुनते कुछ यादार होगा life cycle costing जो आपको समझाया था वही चार phase introduction, growth, maturity and decline उसी phase को लेते हुए यदि हम अपना pricing कर रहे है for a new exclusive product तो हम skimming करें skim करना मतलब होता है जैसे दूद को जब skim करते हैं यानि बिलोते हैं तो cream यानि मखण निकलता है तो सारा मखण एक बार में skim करके नहीं निकलता in general वो multiple layers में निकलता है यानि पहली बार skim करोगे तो थोड़ा आएगा फिर skim करोगे तो फिर और आएगा फिर skim करोगे तो और आएगा वैसी आप market को भी layer by layer टैप करो पहले एकदम ऐसे customer को टैप करो जो esteem value के लिए आपका goods को खरीदेंगे युनिक चीज़ है बोलकर फिर next आप ऐसे customer को tap करो जो आपके साथ जूडेंगे बाद में आकर जो मान लीजिए rich class के बाद middle class आएंगे फिर lower class आएंगे ऐसा करके आप class by class customer को tap करो आपका इच्छा है आप lower class पर जाना चाहते हो कि नहीं जाना चाहते हो तो middle class तक की बेचो और उसके बाद अपना प्रोड़क को बंद कर दो वो आपका चोईस है रोके सो इनोवेटिव प्रोड़क के लिए हम लोग इसको यूज करते हैं यहां पर ध्यान रखना इनोवेटिव प्रोड़क में जनरली प्राइजिंग बहुत हाई होता है इसलिए उसका डिमांड इनलस्टिक मतलब अगर उसका प्राइज पांश्बस परसंट कम भी कर दिया जाए तो डिमांड बहुत ज्यादा नहीं बढ़ेगा इनलस्टिक डिमांड होता है उसका क्योंकि अगर कल को 95 लग कर दिया ठीक है कुछ परसेंट घटा दिया तो उसके कारण क्या लोग तूट पड़ेंगे उसके पर्चेस के विलिए कि ते को एक रो का 95 लग कर दिया प्राइस घटने से डिमांड बहुत ज़ादा बढ़ता है ऐसा नहीं तो उसका डिमांड कैसा होता है इनिलास्टि पता नहीं है क्योंकि innovative product है we don't know what will be the long term demand so we cannot risk कि अगर मैं low price कर दूँगा for example अभी low price कर दूँगा तो मेरा तो obviously कुछ profit आने का नहीं है cost जो लगाव वह लगाव है plus जो लगेगा लगेगा और price भी low है और future में demand ही certain नहीं है तो मेरा कभी भी वो पुराना cost उठे गई नहीं demand आए उससे profit आए जिब demand मुझे पता है कि long term में बहुत बिकने वाला है तो फिर आज मैं नुकसान करके भविश्य में कमाने का scope सोचूँगा but अगर demand ही मेरा uncertain है तो मैं नुकसान शुरू दिन से नहीं सह सकता मेरे को profit कमाना है और फिर यदि आपका शुरुआती cost of capital बहु ठीक है so just याद रखो यह innovative product के लिए है ठीक है exclusive product के लिए है जो बाजार में generally सब कोई नहीं बेच पाते हैं उनके लिए इस product में initial R&D cost ज्यादा होता है for high initial R&D cost इस product में initial R&D cost बहुत ज्यादा होता है financing high cost of capital okay next penetration pricing में यदि हम आ जाए penetration pricing में किया है कि first day से market में गुसेंगे और एकदम low price लेके गुसेंगे which can be equal to variable cost और lower than the variable cost also but for penetration you should be sure that the market is huge there is a huge demand long term demand okay and penetration तब करना चाहिए जब आपको लग रहा है कि competition है competition भी है तो आपको preference चाहिए न आपका product में कि मेरा product लोग क्यों खरिदेंगे तो competition है इसलिए आप price पे game खेलते हो okay demand is highly elastic to price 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 घटा देने से demand बहुत जादा भड़ सकता है और large scale में जाना है long term demand के ले जाना है competition है market में तो आप penetration जरूर करिए देगे long term demand में penetration वाइबल है why because today when you are doing penetration it will be a loss making exercise and if demand is also not there in long term then you will always end up in losses so demand has to be there in long term because after certain period of time we will regularize the things penetration में ध्यान दखना कि बाद में जाके सब कुछ रगुलराइज हो जाता है after gaining a market share okay next are competitive pricing you may get questions directly write about competitive pricing CA new syllabus वाले आप लोग बहुत ध्यान जे सुनो CMA वाले आप लोग यह भी ध्यान जे सुनो कि यह questions जो आपको पढ़ा रहे हैं भी यह paper आपका जो SPM वाला उसमें भी आता है तो दोनों तरफ इसमें काम होता है ध्यान रखना competitive pricing competitive pricing ऐसे लिखने आ जाएगा right what are different ways of pricing in competition or competitive pricing competition का मतलब वही perfect competition large number of buyers large number of sellers and the firm is a price taker not a price setter they will have to sell at market price so what are the different ways of pricing in competition one is going rate or market pricing जो market में चल रहा है वही price going rate pricing का मतलब market price prevailing market price second is sealed bid sealed bid मतलब क्या होता है जैसे tender बरते है न तो आपको low tender में क्या होता है there is one buyer and there are large number of sellers so large number of sellers उने से competition बहुत हाई हो गया अब किसको काम मिलेगा इन जनरली काम उसी को मिलता है जो low cost offer करेगा right आजकल वैसे tender का norms अलग हो गया कि सिर्फ low cost नहीं देखेंगे other non financial factors भी देखेंगे बट अभी भी बहुत जगा low cost वालाई चीछ चलता है जहां पर non financial factor का उतना relevancy नहीं होता है वहाँ पर low cost parameter लगाते हैं वो लोग तो आपको compete करना है और compete करने के लिए जो pricing कर देना है offer करना है वो आपको tender में seal करके bid करना पड़ता है bid मतला basically आप अपना एक offer price देते हो तो वो tenders में होता है और cost plus pricing जैसे मैं हम लोग जब बहुत ज्यादा competition होता है तो customer को convince करें कैसे तो उसको यही बोलते है आप cost दे देना सारा जो मेरा लगे मैं आपको सबूत दे दूंगा plus आप मेरे को spec percent दे देना right तो that is cost plus pricing next is loss leader आपको तीनों याद रखना होगा seed bid, going rate और cost plus next is loss leader यह एक strategy है जिसमें हम लोग अपने main product को loss में बेज देते हैं और उसके फिर accessories को हम लोग थोड़ा सा high price पे बेजते हों थोड़ा क्या बहुत high price पे बेजते हैं जो हमारा main product का loss को cover up कर जाएगा जिलेट ने यह strategy शुरू किया था तो उसने अपना blade blade को accessory बताया और main जो razor है उसको main product बोला तो razor को बोलते हैं लॉस में बेज देते हैं लॉस बिसिकली क्या बोलने का मतलब है कि cost to cost बेज देते हैं या फिर उसमें जो मेरा average gross margin हम वो नहीं कमाते है बहुत कम margin कमाते है something like that can also be understood और फिर जो मेरा main margin आता है वो उसका replaceable blades है उसको बना क्या था और वो blade उसमें ऐसे technology से वो razor बनाया है patent करके कि उसमें किसी और company का blade fit भी नहीं होता है तो उसी से वो blade से ही उसका main कमाई है चोटा सा एक blade का दाम कई बार अपने razor के दाम से जादा अधा कर देते हैं razor तो 100 रुपय में भी मिल जाता है कभी कभी offer निकालते रहते रहते हैं और blade लेने जाओ तो 200 रुपय अलग जाता है so main वो कमाता है blade में ऐसे बहुत सारी और भी companies कमाती है जिसे aeroplane बेचने वाली company है वो अपना main aeroplane को कम दाम पे बेज देगी वो loss में भ product life cycle एक learning effects से cost निकाल लेती है और फिर उसी cost to cost पे भी दे रहेती है उसका profit नहीं कमाती है बोलते ही main profit मेरा आएगा जब आप maintenance contract मेरे साथ करोगे तो obviously आपका maintenance तो हम ही करेंगे और कुछिस आप maintain करा होगे aeroplane तो उड़ेगा कि नहीं बीच में बंद हो जाएगा उसकर इसक strategy नेक्स आर है price discrimination और customization मतलब हम लोग किस basis पर price discriminate करते हैं मतलब अलग-अलग price का अलग-अलग customer के लिए offer करते हैं तो वो क्या-क्या base हो सकता है जैसे कभी-कभी product में variation होते है product line variation जैसे for instance smart phones आप खरीते हो solar GB का अलग price होता है 32 GB का अलग price होता है 64 GB का अलग price होता है तो that is based on product line अगर product में variation डाल दिया तो obviously उसका price आप discriminate कर लोगे फिर होता है based on customers behavior अगर किसी customer का payment record अच्छा है ठीक है customer returns नहीं करता अपने अंदर ही absorb कर लेता है customer ज्यादा आना कानी नहीं करता बहुत जादा आपक करता margin देता आपको तो आप उसके लिए कभी-कभी अलग price और अलग तरह का scheme बना सकते हो based on demographics demographic मतलब होता है basically जो अपना population का demography होता है अलग-अलग age classification तो demography के हिसाब से कि children के लिए free है handicapped के लिए यह है senior citizen के लिए ऐसा rate होगा something like that then based on time differential इसका मतलब हो गया based on time differential का मतलब हो कि जैसे आप यदी मेरे को monthly plan में जाओगे तो आपका 1000 रुपय मैना लगेगा बट अगर आप एक साथ एक साल का subscription ले लोगे तो आपका 10,000 ही लगेगा तो साल का वैसे तो होना ची 1000 इंटू 12,000 बारह 12,000 बट एक साथ payment आ रहा है ना मेरे पास एक साल का तो मैं दो मैने का discount दे दिया, so based on time differential is something like that, okay, next hour है geographic pricing, geographic pricing भी इक तरह से differential ही है, आप चाहो तो geographic pricing को भी यहाँ पर एक point बना के लिख सकते हो, but standard way में answers में नहीं लिखा हुआ है, but आप चाहो तो geographic pricing को भी अपना discrimination में डाल सकते हो, कि अलग-अलग geographical area में अगर आप मेरे से delivery चाहोगे, तो मेरा cost change ह जाएगा, तो मैं आपको obviously price अलग charge करूँगा, तो discriminate कर रहा हूँ, मतलब अलग चार्ज कर रहा हूँ, geographic pricing का मतलब है कि अगर मैं अलग-अलग जगा पर location पर goods को deliver कर रहा हूँ, या बेच रहा हूँ, तो वहाँ पर अलग-अलग price ले रहा हूँ, तो उसमें क्या हो था, point of production pricing मतलब मेरे factory पर आके ले जाओ, तो obviously मेरे को freight नहीं लेना, वराइस वैसा होगा, uniform delivered pricing मतलब जहां पर भी जाओगे, यह की price मिलेगा, uniformly, किसी भी area में आप चले जाओ, यही price पर मिलेगा, एक होता है, फिर freight absorption pricing मतलब हमारे price में हमेशा freight included रहेगा, आपको अलग से freight नहीं दे freight, so you are coming to my factory and taking, so you are getting a debt discount, then a psychological pricing, psychological pricing में हम लोग क्या हो रहा है, psychological pricing में क्या हो रहा है, इसमें इनसान का psychology के साथ खेल रहा है, हमेशा बाटा ने इसको यूज किया, कि अपना product आज भी वो बेचता है, 9.99 पर, अब बोलते है, हजार ही ले लो भई, 9.99 क्यों, तो वो बोलता है हजार बोलने से आदमी का दिमाग में चड़ जाता है, यह हजार का है, और जब 9.99 बोलते हैं, तो उसको लगता है, नहीं, हजार से कम का है, तो हजार से कम का है, तो मेरा product ज्यादा अट्रक्टिव लगता है, अगर हम हजार बोलते हैं, तो हजार उसको दुख देता है, मत package pricing package pricing में बहुत सारा range of products को मिलाके ने assorted goods बना देते हैं package बना देते हैं और बोलते हैं यदि आप यह लोग है तो इसके साथ यह भी यह भी यह भी यह मिलेगा तो उतना सारा चीज आपको इतना attractive लगता है कि आपको लगता है कि चलो यह ले लेना चाहिए to sell several products or services as a package at a price lower than the sum of their individual prices यसे कि hotel package हो गया hospital का package हो गया these are bundle or package pricing then pricing are based on products also new type of products are can be classified product मतलब new product का बात हो रहा है in the market में अगर कोई नया product का बात हो रहा है तो उसके लिए हम लोग classification कर रहे है new products में होता है revolutionary product दूसरा होता है evolutionary product और तीसरा होता है me too product revolutionary मतलब market ने ऐसा product कभी नहीं देखा it is exclusive product evolutionary मतलब यह existing product का ही upgradation है और me too मतलब same to same में कोई upgradation भी नहीं है so revolutionary product जैसे कि for example किसी company ने सुचे pen जैसा यह pen है ना pen जैसा कोई CPU बना दिया लिए CPU है किसी में बटन दबाओ तो monitor का भी ज़रुरत नहीं है बटन दबाओ projection होगा projection कर लो वही monitor है और उस monitor में आप जा के कोई भी button टच कर दो तो वहां पे आपका कीबोर्ड का भी ज़रुरत नहीं है सोचो ऐसा को revolution ला दिया revolutionary product is pen like CPU तो उसका हम pricing कैसे करेंगे अगर मार्केट में acceptable होगा तो premium pricing होता है अब product acceptable नहीं हुआ तो fail हो जाएगा बट प्रोडक्ट अगर acceptable है तो premium pricing next revolutionary product के बाद evolutionary product आ रहा है evolutionary का मतलब है कि ऐसा existing product पहले था अब upgrade होके आता है ठीक है जैसे for instance आपका smart phones आने लगया instead of mobile phone normal mobile phone के जगह smartphone आ गया तो उसमें हम लोग pricing कैसे लग करते है प्राइस टेकिंग cost benefit ओके competitor and demand for the product into account कि competitor कैसा price कर रहा है demand कैसा है इसे हो सकता है इसमें को penetrate भी करना पड़ जाए तो हो सकता है मेरे smartphone में कुछ exclusive features है जो बाकियों के में नहीं है तो मैं थोड़ा बहुत skimming भी कर सकता हूं ठीक है cost benefit analysis competitor का reaction भी देखूंगा और मैं क्या cost दे रहा हूं और बदले में क्या benefit आ रहा हूं उसके base पर भी मैं price set कर सकता हूं ठीक है तो इसके लिए को standard pricing technique नहीं है इसमें company अपना competitor के base पर market study के base पर customer का behavior के base पर एक price set करता है ठीक है जैसे आप देखिए MI ने जब अपना pricing चालू किया था तो वो जानता था कि मैं जो phone लेकर आ रहा हूं वैसा phone market में exist करता है तो उसने flash sale का concept निकाला कि flash sale मतलब हफते में इस तारिक को इस डे को इतना बजे ही इतना देर के लिए मेरा phone online आपको खरीदना पड़ेगा line लगा कर और कोई तरीका नहीं फोन बेचने का और फिर उसके बाद धीरे धीरे जब market पगड़ में आ गई तो फिर उन्होंने प्राइस पर उफर किया और उसको उफर करने का तरीका उन्होंने खुद लगाया कि दिखना पड़ता है उस समय के विलूशनरी चीज है सिंस एग्जिस्टिंग चीज जैसा ही है न तो लोगों को समझ नहीं आता कि यह मैं लूँ कि ने लूँ तो उसमें कभी कि प्राइस को कम भी करना पड़ता है कभी पेनिट्रेशन भी करना पड़ता है तो कभी कभी आप स्किमिंग भी कर सकते हो नेक्स्ट आ रहे मीटू प्रोड़क्ट मतलब एक दम भी अलग कुछ नहीं है जैसे फूड आइटम हो गया को चेर हो गया को टेबल हो गया ऐसा प अगर आपके पास समझरे गुड्स पड़ेव रहे है तो आप कैसे प्राइजिंग करोग ltdDR ऊंह और रहेगा लेगा- अनल्हीभ तुदल कॉस्ट मदयेडल कोस्ट अबेंव ढ़रागको सी त्व लेटर देन marginal cost ओके तो marginal cost से थोड़ा सा जादा और total cost से कम fix cost मतलब माफ कर रहे हैं लोग basically थोड़ा सा contribution कमा के अपना recession का काम चला रहे है थोड़ा सा fix cost कमा के लिए यानि थोड़ा सा contribution कमाना या जरूरी यह बना recession में अपने आपको sustain कैसे कर रहा होगे ठीक है pricing below marginal cost कब आप marginal cost से भी कम पर प्राइसिंग कर देते हो जैसे अगर perishable good है एक्दम खड़ा भी हो रहा है वो अब marginal cost भी उसमें उठने का संभावना नहीं है तो आप उससे नीचे दे दो perishable nature का goods है stock have been accumulated in large quantities and market price have fallen drastically so you should immediately get rid of those stock then popularize a new product में आप less than marginal cost में दे सकतो then enables the form to boost ऐसा कारण से आप marginal cost से नीचे पर दे रहे एक product को कि वो product से दूसरा product जो आपको ज्यादा profit लाकर देगा वो भी बिग जाता है एक बेचते ना वो bundling करके दूसरा बिग जाता है तो फिर आप उसको less than marginal cost पर दे रहे हो मतलब यह दो आपका एक strategy है और यह दो आपका situation है यह दो situation है कि आप situation के victim बने हुए इसलिए आप कर रहे हैं और यह दो आपका अपना choice है this is you can say compulsion है ना मतलब मजबूरियां है और यह हमारी इच्छा है choice है कि we are doing this by ourselves for long term motive next concept value based pricing यह सिर्स यह new syllabus के mat में दिया हुआ है बाकी लोग एक minute लगेगा सुनने में कोई बुरा ही नहीं है जान लीजे इसमें हम लोग दो चीज निकाल रहे हैं एक है true economic value और दूसरा है perceived value now true economic value मतलब क्या होता है जैसे कोई goods यदी मैं launch कर रहा हूं तो market में और भी computer में दे रहा हूं तो market में और भी computer मिलते हैं there are several other computers available as well so now how should I price my computer how should I price my computer so obviously one approach is your cost and your profit but I don't want to take internal data for pricing so what I can do is my next best product next best market में वो देखूंगा उसका price क्या है that I will first take my next best computer मानलेजे Dell का एक computer है वो एक model का आता है वो एकड़ मेसीज के जैसा है उसका price मानलेजे 75,000 है so obviously मेरा minimum price का cutoff हो गया 75,000 now I will also see that how my product is superior than the products available in the market तो मेरे product से यदि अब मेरे customer को कुछ extra benefit मिलता है maybe lower maintenance, maybe lower electricity consumption तो वो benefits मैं पहले calculate करूंगा और वो भी अपने 75,000 में जोड दूंगा which we call as value of performance differential जब इन दोनों को जोड कर हम लोग price पता कर रहे हैं उस price का नाम है true economic value true economic value is what price of next best alternative plus net benefits from performance of the product price of next best alternative plus net benefits from performance of the product ध्यान पढ़ रहा है price of next best alternative plus net benefits from performance of the product so performance मतलब हमारा product का performance यानी benefits पर्फोर्मेंस से उसका क्या benefits मेलेगा वो plus सामने वाला जो चार्ज कर रहा है वो customer का minimum customer को हम you can say customer को हम जो price offer कर सकते हैं वो इससे जादा नहीं हो सकता है मतलब इससे जादा हम चार्ज कैसे कर सकता है customer अपने अंगल से सुचेगा तो बायार से दूसरा से जो next best alternative वो उतना मेले लेगा और मेरे कारण यदि उसको कुछ फाइदा हो रहा है तो फाइदा मेरे को दे सकता है उससे जादा हो नहीं दे सकता है that is the maximum price true economic value is the maximum price that I can charge true economic value is the maximum price that I can charge from my customers now there is a chance that whatever communication I am doing to my customers customers are not understanding that value exactly what I am communicating मैं जो value बता रहा हूं कि दूसरे का यह दाम पर है प्लस मेरे कारण प्लस मेरे कारण यूनो आपको इसमें इतना benefit होगा तो customer नहीं समझ पा रहा है वो perceived कर रहा है थोड़ा सा lower general बात है वही हम जब बेचते हैं तो हम थोड़ा इग्जाजरेट करके बेच बोलेंगे और जब लेने वाला बूलेगा अच्छा इतना भी क्या benefit है इतना भी क्या वो थोड़ा सा कम करके सोचेगा तो perceived value usually थोड़ा सा कम होता है true economic value से तो perceived value is the price of product that a customer is willing to spend to have that product वो उससे जादा देना नहीं चाहरा मैं सोच रहा हूँ 75,000 में 10,000 का benefit भी होगा power consumption के base पे 85,000 तो मेरा price होना चाहिए customer बोल रहा है हम तो इसका 80,000 से जादा नहीं दे सकता है उसको नहीं समझ मेरा आप जो benefit बोल रहा है वो थोड़ा कम perceived कर रहा है तो win-win situation कब होता है बता है दोनों के लिए win-win, win-win दोनों के लिए तब होगा जब मैं अपना इस product का जो मैं बेचने जा रहा हूँ इसका cost of goods sold पहले देखूँगा cost of goods sold है मेरा 60,000 सोचे 60,000 ही है तो आपका perceived value क्या है 80,000 है customer perceived कर रहा है 80,000 मेरे लिए cost of goods sold है 60,000 तो win-win situation अब है जब price मेरा fix किया जाए मेरा cost of goods sold और आपका perceived value के बीच में मैंने फिर समझ लिए 70,000 ले लिया तो मैंने भी 10,000 कमाया और आपका भी 80 देने का मन था आपने 70 ही offer किया तो आपने भी 10,000 कमाया तो at the time of fixing price it is to be kept in mind that any price which is set below the perceived value but above the cost of goods sold gives incentives to both buyer and the seller तो बोद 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 फिर से बता देता हूँ true economic value यदी मेरा 75,000 plus 10,000 85,000 है कैसे सोचा मैंने 75,000 में तो दूसरे लोग भी बेच रहे प्लस 10,000 मैं extra इसले जुड़ा कुई कि मेरे कारण 10,000 का फायदा है और फिर perceived value आपने सोचा customer ने सोचा कि नहीं नहीं मैं क्या चीज का 85 दूँगा मैं तो इस इस प्रोड़ा का cost of goods sold मैंने अपना internally जब चेक कर रहा है तो 60,000 है तो मेरा जब pricing का अगर calculation है तो कह रहे हैं कि it should be the best prices between this two बड़ी ये last paragraph इस प्राग्राफ इस प्राइस विच इस सेट बिलोव द परसीव वैल्यू बट अब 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 इनसेंटिव जाए तो आप सका दाम होना चाहिए और उसका यदी आप 70 दे रहो तो आपने भी 10 कमाया राइट जाए जो इस सेखना है कि मॉन पलिस्टिक ओंप अब अगार करके तो इसमें एक चीज सीखना है कि मॉन पलिस्टिक कोंपेशन में कभी बोलता नियेंगी कम नी इस है ऑपर रहेगा तो आपको वहां पे पकड़ना पड़ता है कि question में जदी लिखा हुआ है एक language कि यहां पर demand law of demand operate कर रहा है यानि कि जैसे जैसे हम लोग price बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे quantity sold घट रहे है गर ऐसा एक language question में लिखा हुआ है कि with every increase in price by 20 rupees the demand will fall by 100 rupees यह एक language को याद रखेगा रूपीज demand will fall by 100 rupees एंड वाईसी वर्सा ऐसा एक language question में दिया तब आपका यह वाला concept सम होता है यह law of demand operate कर रहे है इस चीज़ पर सबसे ज्यादा ध्यान देना है और फिर आपको पता करना पड़ेगा question में लिखा हुआ होगा कि find करो ऐसा price जहां पर profit maximum होगा इसको आम लोग price profit maximizing selling price में हम लोग काम कैसे करते सबसे पहले question में आपको price equation set करना पड़ेगा पहला step है price equation set करो first step is to set the price equation the price equation is written as a minus bq a minus bq यहां पर minus क्यों होता है normal equation में दो सबसे हम लोग सिखें a plus bq जैसा या mx plus c जैसा यहां पर minus क्यों होता है because यहां पर price equation is the relationship between price and quantity sold और दोनों में inverse relationship चलता है इसलिए a minus bq where a is what the price where demand is zero and b is what b is the slope that is change in change in price divided by change in demand जैसे क्या हो रहा है जो मैंने आपको example बोला न कि example में अगर for every for every rupees 10 decrease in price decrease in price quantity demanded quantity demanded will increase by quantity demanded will increase by hundred units ठीक है so यह language आपको पकड़ में आया question में तो समझ जाना एक calculus का समय है और obviously नीचे में करें लिखावा होगा find करो profit maximizing selling price और फिर question में यह भी दियावा होगा एक और line कि current में जब price हमारा current price is rupees जब 150 है तो current में हमारा demand current में हमारा demand मान लीजे 800 unit है 800 unit है तो मैं working करा रहा हूँ कि A और B हमें कैसे निकालना है तो इसमें A क्या होगा A means price where demand is zero I am waiting for your answer A बताइए A का value क्या होना चाहिए A का मतलब है A ऐसा प्राइज बताओ जहां पर demand zero होगा ऐसा प्राइज बताओ जहां पर demand zero होगा तो 800 को zero करना है question बोल रहा है 10 रुपया decrease करोगे 10 रुपया decrease करोगे तो demand 100 से बढ़ जाएगा मुझे demand को घटाना है तो opposite भी तो होगा न law of demand तो opposite भी चलता है अगर मैं price बढ़ाऊंगा 10 रुपया से तो 100 रुपया से demand 100 रुपया से demand घट चाहेगा तो 800 से घटाना है तो 8 बर price बढ़ो तो 8 बर price बढ़ो यह नहीं 150 प्लस 10 इंटू 8 आंसर होगा 230 लिए इसमें कुछ लोगोंने 70 बोल दिया वो minus plus में घबरा गए आपको law of demand operate कराना है डिमांड को घटाना है तो price को बढ़ाना पड़ेगा और B होगा आपका slope which is change in price which is you can say 10 divided by change in demand which is 100 so this is coming 0.1 so A और B निकाल के फिर इस equation में बढ़ा देना है P will be equal to A is 230 plus 0.1 into Q sorry not plus minus 0.1 into Q so this is the first step that is we call as price equation then from this price equation we tend to find total revenue इससे आपका next step होता है total revenue निकालो which is P into Q then from total revenue find MR marginal revenue which is equal to derivative of ddq of P into Q ये तरीका होता है बट इसका एक shortcut है shortcut ये वाला है अगर आप याद रख सकोता हो P is equal to A minus 2BQ ये हमेशा rule लागो होता है मतलब पहले P से TR निकालो, TR से MR ऐसे derivative करके आओ, अब derivative अगर हमें नहीं जाना है तो इस shortcut लगा दो कि MR is equal to P MR is equal to A minus 2BQ, यहाँ पहर P हटा दीजे ज्यादा बेटर रहेगा समझना MR is equal to A minus 2BQ MR is equal to A minus 2BQ तो इस particular scenario का MR का आएगा, A is our 230 minus 2BQ is 0.2 into Q so this will be my MR next third step is MC निकालो, question में दिया होगा MC यानि marginal cost per unit और MR MC को equate करके आपको solve for X करना है MR MC को equate करके solve for X यानि solve for quantity, quantity का value निकाल कर फिर वापस price equation में बठा दीजे इस price equation में Q का value यह वाला बठा दीजे तो आपका answer आजाएगा इस price equation में यह वाला Q का value बठा दीजे तो आपका profit maximizing price आजाएगा ठीक है तो यह हम लोग transfer pricing में भी करते हैं ध्यान रखना और यहां pricing में भी करते हैं और इससे question exam में कई बार आता है तो इसको एक बार आप class का notes को देख लिजेगा shortcut भी बता दिया आपको a-2bq याद रख लो या फिर आप long cut क्या है p से पहले to tr निकालो tr मतलब आप देख लिजे न यह सब आपको कराया हुए 230 minus point q into q हो जाएगा 230 q minus point 1 into q square 230 q minus point 1 into q square यदि हम derivative लेंगे तो क्या होगा 230 minus point 2 q okay फिर mrmc को आप equate करेंगे mrmc को equate करेंगे तो quantity आएगा quantity को price equation बढ़ाओगे तो required price आजाएगा last है pricing techniques pricing techniques में यह सब पर calculation आजाता है practical sums आजाता है यह सब के उपर practical sums वैसे calculus पे भी आता है practical sums of course calculus पे भी आएगा यह भी practical वाला part है इससे भी practical sums आएगा आपका और उससे भी practical sums आएगा इसमें absorption costing है absorption costing कभ यूस करोगे जैसे कभी किसी question में बोला what should be the price for the product which is well established in the market अगर well established product absorption costing that means we will charge all our variable costs all our fixed costs as well as profit from our customers so when do we recover our fixed costs fully from our customers when our product market is well established and we are easily able to sell our products when we our product is new we tend to just recover the variable cost or sometimes less than variable cost like Jio has done then when do we charge our customers using relevant costing that is for special offers non-repetitive jobs where we just want to help our customer one time चलुति कर दिया relevant costing that is cost to be incurred at contribution lost and lastly it is return on capital employed based pricing which is a new form of adding profit to your cost where you take total cost plus profit but profit is not coming as a percent of your cost or sales profit is coming as a percent of capital employed here the capital employed can be of two parts one can be your fixed capital employed that is fixed assets plus working capital plus working capital so आपको ध्यान से देख लेना है इसके उपर class में सबसे ज़्यादा सम्सम लोग करते हैं in general pricing strategies में सबसे ज़्यादा सम्सम लोग इसी पे करते हैं और कभी कभी question में बोल देता है well established product है तो pricing कैसे होगा absorption costing होगा और उसमें well established product का minimum price यह दोनों होता है ध्यान रखना this two मिलाके minimum price है well established product का new product का minimum price खाली variable cost है new product का minimum price खाली variable cost है special offer है minimum price cost to be incurred plus contribution lost है यह minimum price ही है और return on capital employee based pricing में minimum pricing नहीं है उसमें तो बोली रहा company को क्या price लेना चाहिए जिसे को इतना percent on return on capital employed कमा सके एक बार exam में ऐसा भी question आया था कि जिसमें price is equal to बोला था कि return on capital employed इतना percent चे but that return on capital employed is contribution question में ऐसा बोलता है कि what should be the price the company should charge to earn a profit of 20% of return on capital employed और एक होता है what price company should charge to earn and a contribution of say 30% of return on capital employed तो अगर contribution से करना है तो variable cost के साथ contribution को भी as a percent of capital employed पूछा जा सकता है एक बार ऐसा question exam में past में पहले आया हुआ है ठीक है उसका sum में generally class में भी कराता हूँ price is equal to variable cost plus contribution as a percent of capital employed ध्यान रखना उसमें यहाँ पर variable cost रहेगा question को पढ़ना होगा question में लिखा होगा कि company को क्या desired margin जाए if companies desired margin is say 30% companies desired margin बोल रहा हूँ desired contribution is 30% return on capital employed तो capital employed पहले जानो फिर उसका 30% करो और उसको contribution बना के उसपे variable cost जोड के price बनाओ ठीक है और एक इसमें सम्जब करते है न तो tax rate दिया वह होता है when tax rate is given एक और चीज़ है बस when tax rate is given when tax rate is given इस पर ध्यान दिजेगा when tax rate is given तो उस समें मैंने आपको मेशा सिखाया है कि आपका जो price equation है price equation में total cost plus profit before tax है याल रहेंगा plus profit before tax है और given desired profit जबी भी दिया वह था उसमें given desired profit which is say 20% return on capital employed दिया हुआ है सोचो तो this is the amount after tax यह हिंट मैंने आपको बता दिया मेरा class का first sum ही यह होता है कि आप यहां पर कहीं mistake न कर रहे हो इसलिए first sum मैं यह वाला कराता हूँ इसे question ने बोला मुझे 20% ROCE चाहिए और tax rate question में दिया हुआ है तो आप समझोगे कि यह जो desired profit है यह profit after tax है profit after tax is capital employed सोचे मेरा 10 लाक है ठीक है है सोचे capital employed is equal to 10 लाक तो therefore मेरा PAT होगा PAT होगा 20% of capital employed 2,00,00 और tax rate यह 40% है सोचो given है तो मैं PBT निकालूंगा PBT क्या होगा 2,00,00 divided by 40% sorry not 40% divided by 1-0.4 so this PBT will be used in your equation this PBT will be used in your equation to find the price ठीक है यही समझाना था जब tax rate दिया हो तो whatever desired profit is there that is profit after tax then you should compute profit before tax and then put in this case never use the shortcut never use shortcut कौन ज़ा shortcut एक अपने यूस करते है 20% on selling price is equal to 25% on cost यह सब जो conversion अपने करया करते थे हैं वो सब नहीं कर सकते आप जिसे question में बोला my desired profit is 20% on selling price तो 20% on selling price बोला तो is equal to 25% on cost नहीं मान सकते यह सब्सक्राइब करते हैं कितना बयानक तरीका से आता है बहुत एजी सा चैप्टर बहुत चोटा सा चैप्टर है और एक्जाम में आता ही आता है आप इसको अच्छे से एकड़म कंठस्ट करके जाएगा और C.A. Old syllabus में एक question आप मान लीजिए छोटा सा कोई objective type का question रहता है और CMA में भी इसका practical question का बहुत weightage है दो paper है SPM और SEM दोनों में आ सकता है Okay Difference between pricing strategy and pricing techniques techniques basically calculation है techniques is mostly calculation and strategy is something which we are thinking okay which we have in mind it's not a calculation usually strategy is a broad term okay within a strategy we can have technique for technique one for certain time period technique two for another time period strategy is a broad concept chapter का नम pricing technique नही रखा strategy रखा strategy is a broad concept उसके अंदर बहुत सरे छोटे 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 techniques होते है जो techniques हम लोग time to time बदलते भी रहते है okay कौन सा वाला question new syllabus का वो आप देख लीजे past paper को पकड़िए new syllabus का past paper को आप पकड़िए आपका काम बन जाएगा new syllabus का past paper को आप देखिए ठीक है तो आज की class यहीं पर समाप्त होती है okay तो मैं इसको यहाँ पर stop कर रहा हूँ आप अपने जो भी questions आप उनसे फूट सकते हैं very good चलो जी ठीक है start कर रहे activity based cost management just be focused exam के लिए important chapter में आता activity based cost management CA old में भी CMA में भी और CA new में भी okay पहले इसका नाम जब मैं class में पढ़ाता था इसका नाम रखा था activity based costing अभी हाल में इस chapter का नाम change गया मैंने activity based cost management क्यों किया because CA का inter का syllabus में अब activity based costing को डाल दिया है तो final में क्या हुआ activity based costing नहीं हुआ activity based cost management हो गया तो मैं यह assume नहीं कर रहा हूँ activity based costing सीखते हुए activity based cost management भी सीखना है इसको खो जा था Dr. Robert Kaplan ने ठीक है Robert Kaplan आपका भी Google करके इनके बारे में देख सकते हो इन्होंने इसको खो जा था तो first thing is traditional versus modern business environment first thing is traditional versus modern business environment okay point यह है इसको discuss करने का कि activity based costing जब अपने first time सोचे थे तो इसलिए सोचे कि जमाना बदल चुका है business करने का तरीका बदल चुका है business की need बदल चुकी है customer बदल चुका है customer की need बदल चुकी है तो आप पूराना costing technique से अपना business को चलाओगे तो बहुत बड़ा loss कर जाओगे तो नए costing technique की need लग रही थी जो cost को accurately measure करे और हमें profitability का mark वर ले जाए ना कि पता चला कि काम भी करे और last में profit नहीं बच रहा ठीक है first comparison आ रहा है कि पूराना business कैसे होता था और नया business कैसे हो रहा है तो पुराने environment में business में एक ही product बनते थे अब multiple product बन रहे है पुराने जमाने में narrow range of products था multiple product में भी range बहुत कम था तो अभी जमाना है कि wide range of variety of products बन रहे है पहले labor intensive थे फिर अब machine intensive हो गए पहले competition नहीं था पहले competition नहीं था और अब क्या हो रहा है कि competition ही competition आ रहा है पहले क्या था competition नहीं था और अब क्या हो रहा है competition ही competition आ रहा है ठीक है पहले competition नहीं था और अब क्या हो रहा है competition ही competition आ रहा है पहले उतनी जादी कोई facilities नहीं होती थी, पहले क्या होता था, उतना जादा कोई facilities नहीं होता था, यानि कि facilities as in production facilities की बात हो रही है, बट अभी क्या हो रहा है, production facilities बहुत जादा चाहिए, because machinery को चलाने के लिए, you need lot of production facilities, otherwise machine कभी कभी अटक सकता है, performance उसका कम हो सकता है, machine का performance को continuous रखने के लिए, we need to have production facilities, पहले direct is to indirect cost, पहले direct is to indirect cost, 100 is to 20 का ratio maintain कर रहा है, इसका मतलब है कि over rate cost product में बहुत कम होते थे, अब product में over rate cost 100 is to 800 चले गए, यानि कि 1 direct है तो 8 गुना उसका indirect है, पहले production is to service department 3 is to 1 था, तो आप 3 is to 8 हो गया, तो वही service department 8 गुना हो गया, so as a consequence, over rate cost बहुत ज़ादा बढ़ने लगा, मतलब product के cost में, total cost में over rate का proportion ज़ादा आने लग गया, इसलिए आपका पूराना costing technique कहीं न कहीं आपको profit कमाने नहीं देगा, आपको नया costing technique चाहिए, ध्यान रखो यह सब keywords हैं, single product पहले बनता था, तो अब multiple product बन रहें, तो multiple product में पूराना costing technique नहीं चलेगा, क्यों नहीं चलेगा? अच्छा देखो, ध्यान देखो, ध्यान देखो, पूराना costing technique का नाम है absorption costing, absorption costing का दूसरा नाम traditional costing भी है, volume based costing भी है, absorption costing का दूसरा नाम volume based costing है, traditional costing है, traditional महला पुराने जमाने से जो चला रहा है, absorption costing क्या करता है? पूरा concept को द्यान से सीख लीजेगा total overhead of organization को लेकर total volume total volume बोलीजे या total में organization का time बोलीजे total time total overhead को total time से relate करके rate per hour निकाल कर हर product में वो rate per hour charge कर देता है ठीक है every product is bearing an average rate of overhead it doesn't matter whether that product actually consume that much resource or not so that was the limitation ठीक है पुराने समाने में averaging बहुत हो रहा था वो चलता था उस समय क्यों क्योंकि उस समय हमारा range scale उतना बड़ा नहीं था complexity नहीं था production में ओके इन जेनरल पुराने समाने में क्या होता है absorption costing का देको disadvantage बताया वाज़ जा रहा है आपको वो क्या करता है उसका characteristic बता रहे हैं in fact disadvantage नहीं characteristic बता रहे हैं वो बता रहे हैं कि आप high volume products में जिसमें का volume जादा बन रहा है उसमें जादा over rate डाल देते हैं जबकि high volume product usually बहुत जादा resources आपका consume नहीं करता ठीक हैं high volume product आपका बहुत जादा resources consume नहीं करता जिसे for example जिसे मान लीजे मैं आपको भी setup लेके पढ़ा रहा हूँ ये setup मेरा cost लगवा रहा है अब मेरे class में यदि 1000 जन पढ़ रहे हैं तो high volume हो गए तो per student cost तो बहुत कम आया तो high volume products जादा resources यूज नहीं करता है मतलब cost per unit is very very low but absorption costing क्या करेगा चाहे volume जादा होना तो cost उस पे जादा allocate कर देगा मतलब rate मेरा per student यदि fixed है मान लीजे 100 rupees per student तो अगर 1000 पढ़ रहे तो 1000 into 100 वो charge करेगा ठीक अगर 2000 पढ़ रहे तो 2000 into 100 charge करेगा but point is अगर जादा volume हो रहा है आपके यहां पर तो cost तो same रहता है बहुत बार तो per unit cost तो कम हो जाना चाहे but absorption costing वो नहीं करता है absorption costing बोलता है जादा volume तो जादा cost ठीक है volume होगा तो उसके लिए setup तो सारा ही लग रहा है तो उसका तो cost per unit higher होना चाहिए कम volume पे cost per unit high होना चाहिए ठीक है जादा volume पे cost per unit low होना चाहिए but absorption costing क्या करता है सबको एक समान treat करके averaging कर देता है तो यह पुराना जमाना का costing technique है जिसके कारण यदि आप product statement बनाते है तो वो इस तरह का दिखता आप एक बार ये पढ़ लिजे इसको ये एक नया मैंने line जोड़ा है ये मैंने नया line आपके लिए जोड़ा है तो great a proportion of overheads to high volume products which cause little diversity and hence use fewer support services जादा volume of product में आप ज़्यादा overheads डाल देते हो जबकि वो कम आपका resource use करता है to small a proportion of overheads to low volume products which cause greater diversity and therefore use more support services ठीक है तो ज़्यादा resource consume use करता है resource consume करता है उसको आप उसको आप कम overheads देते हो ज़्यादा services use करता है costing करने जाएंगे तो कैसे आएगा direct material, direct labor दोनों जोड के आगे, prime cost factory overheads absorb लेना है और उसको आप department wise भी दिखा सकते हो, department wise rate निकाल लो, into actual basis कर लो तो department wise absorbed निकाल के आपने total cost कर लिया ठीक है, overhead absorption rate कैसे आएगा separate for each department budgeted overhead by budget basis basis आपका इन 6 में से कोई एक हो सकता है budgeted basis आपका इन 6 में से कोई एक हो सकता है and how will it be done budgeted basis इन 6 में से कोई एक आपका हो सकता है इसमें quantity produced होता है, labor hour machine hour, direct labor cost, direct material cost, prime cost कब कौन से यूज़ करना चाहिए, quantity produced यूज़ करना चाहिए, जब single product companies है labor hour यूज़ करना चाहिए, जब multi product company है और सारा काम labor cost को कब यूज़ करना चाहिए, जब आपके यह आपर बहुत सारे worker काम करते है, सबका rate लेकिन सेम ही है, तो actually ये इन दोनों का, actually सेम ही चीज़ है, rule आप धियान रखना multiple product for labor intensive और labor cost में एकदम सेम ही होता है, just labor cost एक shortcut है calculation करने का, आप labor hours के जगा labor cost कभ यूज़ कर सकते हो जब आपने देखा कि हर एक worker हमारा same rate of pay लेता है, तो जो answer labor hours से आएगा, फिर वही answer labor cost से भी आएगा, फिर direct material cost, अगर आपके production overhead में, जो substantial amount है, वो material का जो nature है, उसके कारण है, जिसे मैं example देता हूँ, usually सूचे कोई mattress factory है, तो उसमें सबसे बड़ा cost हो सकता है rent, because वहाँ पे space बहुत चाहिए, उसका raw material को रखने के लिए, cotton है न, cotton को रखने के लिए space ज़्यादा लगता है, तो rent का cost बहुत ज़्यादा हो सकता है, ठीक है, तो अब rent का cost यदी ज़्यादा है rent का cost यदी ज़्यादा है, तो उसका कारण क्या है, उसका nature of material तो nature of material अगर overhead का substantial amount को control कर रहा है तो direct material cost को base बना सकता है, और एक prime cost को base बनाते हैं, जब आप standard product बनाते हैं, जैसे कोई, मान लिजे, ready-made diet food packet है, debiscuits है, जिसमें material और labor कभी change नहीं होता, तो वहाँ पर आप prime cost को base बना के use कर सकते हैं, इस पर इतना बुद्धी लगाने कभी question ने आज तक बोला नहीं है, just understanding के लिए हम लोग सिखाए हैं, इसमें जैसा question में details दिया होता है, उसके इसाब से आपको में, the principle that we are following here is, ABC is based on principle that the support activities tend to vary in the long term, according to the range and complexity of the products rather than the volume of output, यह कह रहा है कि जो भी आपके overheads cost हैं, वो volume of output पे निर्भर नहीं करते हैं, वो depend करते हैं कि product को बनाने का process कितना complex है, तो product में यदि complexity ज़्यादा है, तो उसका overhead cost ज़्यादा होगा, उससे उसका volume से कोई लिना देना नहीं है, ठीक हैं, तो यह कैसे करता है, activity based costing, basically product का बनाने का जो process है, complexities है, उसको identify करता है, उसके हिसाब से उस पर overhead डालता है, इसका मतलब high volume product होगा, तो general chances है कि उसका complexity कम हो जाता है, तो उसका cost हो कम कर देता है और low volume product है, तो उसमें complexity ज़्यादा है, steps अभी भी ज़्यादा है volume भी कम है, तो उसका वो cost को high कर देता है, ठीक है? So, what is activity based costing? It is a process of it is a process of identifying the cost of support activities, it is a process of identifying the cost of support activities ठीक है? Cost of support activities, यानि basically सारे overheads, जो पहले हम लोग department wise ascertain करते थे, अब हम department wise ascertain ने करके activity बना देंगे, उसमें department में कितने activities होते हैं और उस activity का cost को ascertain करेंगे, ठीक है? और उस activity का cost को एक नाम दिया गया है, आपर cost pool cost pool is basically accumulation of cost of a specific activity, what is a cost pool? accumulation of cost of a specific activity and then it is saying that you have to also identify on what parameters, on what parameters these cost will vary, like in our absorption costing we were having department wise overheads okay, then that department wise overheads were related with some basis there were list of six names okay, now in activity based costing also there will be a total cost of each activity and those activity will be also having different drivers or basis that will drive the cost that means उसके कारण cost बढ़ सकता है, अघड सकता है जिसे for instance machining एक activity है, उसका cost है यदी तो वो cost आपका machine के running time से जुड़ा हुआ है, तो running time जादा होगा तो cost जादा हो जाएगा machine running time कम होगा तो cost कम हो जाएगा इन जेनरल अगर आप ऐसे सोचे machining activity को लेकर सोचे तो machining activity आपका कुछ cost रखता है जिसमें machine time उसका driver है, ठीक है तो machine time बढ़ाएंगे तो cost बढ़ेगा machine time घटाएंगे तो cost घटेगा तो एक question आता है, इसमें क्या machine time कम zero कर देंगे तो क्या cost जीरो हो जाएगा the answer is no, तो activity based cost क्या पूरा तरीके से variable cost होता है the answer is no activity based cost पूरा तरीके से variable नहीं होता है बट ऐसा माना गया activity based costing में कि long term में short term में नहीं long run में सारे के activity based cost variable ही होते हैं long run में, अच्छा variable में और इंटर्पेशन निकाला जाता है कि अपने जेनरली बोलते है the cost that varies with the cost that varies with cost of the cost that varies with the volume is called as variable cost, volume of output बढ़ेगा तो उसको variable cost बोलते दिया normal definition of variable cost is the cost that varies with volume of output now हम लोग जब activity based cost की बात करें जैसे machining cost तो machining cost को हम finished goods का output से link नहीं कर रहे हैं हम machining cost को link करें उसका एक अलग driver से जिसका नाम है machine running time हर एक cost का यहाँ पे अलग driver है जैसे receiving करके एक activity है तो उसका cost driver अलग होगा से number of purchase orders so is it related to volume everything is indirectly related to volume but not directly related to volume activity में direct relation volume के साथ स्थापित नहीं किया गया है ठीक है और कहने का मतलब यह कि यह सारे cost long run में अपने driver के साथ पूरे पूरे ऐसे गुल मिल जाते है कि यह है तो यह है यह बढ़ रहा है तो बढ़ रहे घट रहे तो घट रहे नहीं है तो नहीं है long run में शॉर्ट रन में ऐसा संभव नहीं होता है next support over rates are charged to products by absorbing cost on the basis of product usage of cost drivers आप किस तरह से support cost को charge करोगे फिर जो product जितना cost driver को use किया उसके साथ से उस product में वो cost charge हो जाएगा तो material labor का same figure रहता है factory over rate जब आप charge कर रहे हो तो आप देखो वो activity wise चलाया instead of department wise तो it will come what way activity wise rate होगा आपका और multiply करना होगा आपको actual usage से multiply करना होगा actual usage से activity wise rate into actual usage okay so total cost इस तरह से आपका आ जाएगा activity wise rate into actual usage next आ रहा है steps of implementing ABC implementing कैसे करेंगे हैं steps ABC का जैसे question case study में भी आपको पूछा जा सकता है how this organization can implement activity based costing system तो obviously organization के context में आपको एक किक लाइन लिखना पड़ेगा but steps आपको मालूम होना चाहिए सबसे पहले आपको अपना organization में जितना activities उसको identify करना है पहले activity identify करना है फिर उसका cost pool cost pool मतलब उस activity का total cost फिर हर activity का driver होगा जो उस activity का cost को बढ़ाएगा या घटाएगा फिर हर activity का अपना absorption rate होगा which will be cost pool divided by total cost drivers volume दोनों को divide करोगे तो rate आएगा फिर आप overhead cost chargeable to products निकालोगे और basically sums करेंगे न तो sums में activity based costing में यही आपको steps मिलता है जिसमें से usually यह वाला चीज हमेशा question में दिया वहता है बट अगर practically implement करेंगे तो हम लोगों को अपने यहां पर activities पहले identify करना है और फिर cost pool फिर cost drivers फिर absorption rate फिर overhead cost to products okay generally यह सब concept large scale organization के लिए small scale organization अभी भी departmentalized way में ही चलता है वैसे large scale भी departmentalized चलता है but large scale में हर एक department में भी multiple activities होती है जो specific set of people ही handle करते हैं तो Robert Kaplan का कहना है कि आप वो department का cost इतना बड़ा जो कठा करते हो it's better that you identify the activity and its cost so that will ultimately lead to accurate estimation of cost of your final product so when we are identifying activities you can identify activities based on its some categories one is unit level activity which is we say jitna jyada units हम बनाएंगे उतना जादा हम units बनाएंगे उतना जादा वो cost आएगा जैसे कि जरुरी नहीं कि overhead cost के हम बात करें जैसे कि direct material cost जादा unit बनाओंगे तो जादा cost आएगा ठीक है ऐसे unit related जो activities होते हैं या खर्चे होते हैं unit level activity cost में आ जाते हैं second है आपका unit level से थोड़ा सा उपर उठी है batch level batch level में क्या हो रहा है कि एक batch में आप जितना units भी बना लो कोई problem नहीं है बट number of batches जादा होंगे तो cost बढ़ जाएगा जिसे machine का setup for example machine setup तो setup एक बार एक batch के लिए करना पड़ता है dice wise बदलो पूरा configuration करो तो अब उस batch में आप 1000 बनाओ 5000 बनाओ 10,000 बनाओ वो आपका choice है बट setup cost आपका एक बार तो लगी जाएगा third level पर माँ जाते हैं machine setup के बाद batch level के बाद product level मतलब अगर आपके organization में पहले दो product बन देते हैं तीन बनेंगे चार बनेंगे जितना products आप add करोगे उतना ज्यादा आपका cost जोड़ता जाएगा जैसे product का कोई mold है को design है current cost है या product का कोई specific branding है प्रोमोशन है packaging cost है product specific तो वो cost आपके बढ़ने लग जाते हैं और fourth है जो common होते facility level जिससे में कोई product से correlation है को unit से correlation नहीं है वो सुविधा के लिए बनाई गई है जैसे canteen हो गया जैसे power department हो गया जो सबको support कर सकता है one और many किसी को भी वो support कर सकता है that is facility level okay so यहाँ पर वैसे नन लिखा हुआ है नन मतलब actually as per situation होगा यहाँ पर situation मतलब building rent है तो उसका driver आपका floor space होगा organizational advertisement है तो उसका driver unit sold हो सकता है सबका अलग-अलग driver होगा not just normal driver one driver for all जैसे absorption costing क्या कर रहा था सारे over rates को जोड़कर फिर product में hours के base पे सारा cost को एक ही base पे charge कर देता था हलाकि हम लोग जब absorption costing करते थे तो पहले याद आता है primary distribution secondary distribution में rent को area wise department में बाढ़ते थे electricity को kilowatt hours में बाढ़ते थे supervision cost को number of supervisors के इसाफ से बाढ़ते थे ऐसे हम लोग हर एक cost का you know driver अलग-अलग रखते थे basis अलग-अलग रखते थे बट फिर total करके जब वो product में जा रहा होता था तो product में सारा cost hour के base पे चल जाता था तो यहाँ पर रॉबर्ट कैपलन इसी को challenge कर रहे है वो बहुत आप उपर में तो ठीकी कर रहे थे department wise तो सही बाटा बट फिर product में सीधा hour पे क्यों गुसा दिया product में भी वही theory को follow करना चाहिए था product में भी जो product जितना area occupy कर रहा है उसके साब सास में rent जाना चाहिए product में भी जो product जितना electricity consume कर रहा है उसके साब से उसमें electricity cost जाना चाहिए आप department में सही बाटते हो और फिर product में जाते समय आप सीधा quantity produce का rate बना कर एक साथ डाल दिया सीधा आपने you know rate क्या कहते है labor hour का rate बना के सब में डाल दिया वो सही नहीं है types of cost driver types of cost driver में चार नाम आता है एक आता है resource cost driver दूस जैसे मेरा यहां पर सुची rent का एक cost है तो पहले rent का cost हम लोग क्या करते थे primary secondary distribution करते थे ना इंटर की पढ़ाही में तो rent का cost को हम लोग डालते थे departments में rent का cost को departments में डालते थे और department का cost को फिर product में डालते अभी क्या होगा activity based costing में आपका जो rent का cost है वो activities में जाएगा और activity क प्रोडक्ट में जाएगा. उसका नाम है activity cost driver देखिए simple सा यहाँ पर chart है इससे आपको समझ में आ जाएगा overhead overhead जो आपका item of cost overhead मतलब item of cost word overhead का मतलब है item of cost तो items of cost पहले जाएगा activities में using resource cost driver activities का cost फिर जाएगा products में using activity cost driver तो अब example आ रहा है जैसे rent में फ्लोर एरिया के बेस पे activities में डाल दिया अब activity में एक activity आया मालेजे machining तो machining में machining related rent आ गया machining related insurance आ गया machining related staff cost आ गया activity एक cost pool होता है उस activity में cost pool क्यों बोलता है उस में machining related जितना खर्चा है सब इकठा कर लिए पहले डिपार्टमेंट में करते हैं तब activity में करें वैसे डिपार्टमेंट का cost को भी आप cost pool बोल सकते हैं बट अभी activity में cost pool किया और फिर उस activity का driver को locate किया जिससे कि हम इस activity का cost को product में डाल सकेंगे तो वो activity का driver हो सकता है जैसे मशीनिंग का machine running time तो एक product को बनाने के लिए कितना machine run किया गया वो time estimate करके सारा machining related cost product में डाल दिया जाएगा तो activity cost driver हो गया machine running time now follow this notes in traditional costing the cost driver used to allocate overhead cost to cost object related to quantity of output पहले क्या होता था सबकुछ quantity of output से जुड़ावादा allocate overheads to cost object related to quantity of output with changes in business structure technology and related cost structure output quantity is not the only cost driver पहले होता था आप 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 तो यह सब चीज़ डिल कर ले ते अब output पे नहीं कर सकते in general cost driver for short term overhead cost may be the volume of output or activity तो यहाँ पे एक चीज़ हम बोल रहे हैं कि अगर short run की बात करे short period की बात करे तो उस समय आज भी हम accept करते हैं कि कोई भी cost का cost driver volume हो सकता है but long run में जैसे से complexity बढ़ता है variety of products बढ़ता है उस समय आपको output लेना उचित नहीं है for long term overhead cost the cost drivers will not be related to volume of output or activity आपका सारा का सारा volume of output से जुड़ावा नहीं होगा short term में हो सकता है बट long term में नहीं होगा तो resource cost driver का काम क्या है it is used to assign the cost of a resource to an activity cost of resource को activity में ले जाने के लिए आपका जो driver आप यूज करते एक्जामपल electricity cost resource cost driver is machine hours या kilowatt hours या फिर जैसे rent के लिए rent के लिए cost है उसका resource क्या हो सकता है आपका floor space तो floor space जितना एक activity में use हो रहा है उसके साथ से आप अपना rent activity में ले आईए फिर activity cost driver का है it is used to assign activity cost to products जिसे अगर activity का नाम है ordering and receiving material cost तो उसका driver होगा number of purchase order setting up machining तो number of setups, machining cost, machine hours, assembling cost, number of parts, inspection and testing cost, number of inspection, packaging cost, number of containers, dispatch cost, number of deliveries, dispatch cost, number of deliveries, तो first आपको ये सब का cost pool पता करना है by bringing your item of cost to here related all items would be first brought here and then these costs will be allocated to the products using the drivers from here activity cost driver product में बटवाने में help कर रहा है then to understand drivers more precisely Michael Porter ने actually a classification दिया था structural cost driver or executional cost driver structural cost driver are those drivers that arises in your organization due to your organization structure or due to the nature of the product that you are producing in the organization which are not possible to change frequently which once arising cannot be altered you have to continue with that driver for a long period of time say आपने building का construction ही किसी ऐसा तरीका से कर दिया किसी ऐसा तरीका का प्लांट ही लिया आया जैसे इतना जो प्लांट और मिशिनरी आपने बनाया सब रोबोटिक बना दिया तो आपका machine maintenance और machine related जितना cost है वो जादा होगा power related consumption आपका जादा होगा तो अब आप उसको बदल नी सकते इस ना पॉसिबल नी सकते इस ना पॉसिबल नी सकते इस ना पॉसिबल तो जादा होगा once incurred you have to bear it with for a long period that those drivers are structural cost drivers it is related to business strategic choices about an organization's underlying economic structure such as scale and scope of operations then use of technology and complexity of products आप underlying structure को कहीं पर भी change नहीं कर सकते ये चीज़ का ध्यान रखना है so whatever you have you have to continue with that whatever you have created you have to continue with that okay so that is structural cost driver example ये जैसे plant construction हुआ तो number of plants plant construction का cost है for example आप cost सोची activity cost है plants construction cost so those are dependent on number of plants, degree of work centralization, scale मैंने volume then multiple products यदि आप कहां बन रहा है तो number of products scheduling कितना product schedule होगा scheduling का मतलब होता है sequence होता है कि पहले ये product बनेगा फिर ये बनेगा फिर ये बनेगा लाइक तो उसी machinery में multiple product के इसाफ से यदि आपने machinery को alter कर लिया है तो number of product scheduling उसका driver हो सकता है जो आप बदल नहीं सकता है आप उसको omit नहीं कर सकता है multiple product बनाना है तो scheduling को करना ही पड़ेगा नहीं तो हर एक product के लिए अलग factory थोड़ी कोलेंगे हैं लोग so okay sometimes it may happen that one activity is also being controlled by multiple cost drivers so that scenario we usually don't deal with in our calculations but in theoretical aspect or understanding aspect in real world aspect we can have a situation where one activity is being controlled by multiple cost drivers okay executional cost drivers are those that are dependent on management choices your style of management style of business those are dependent on style of your business okay so it is related to execution of business activities such as utilization of employees provision of quality service product design manufacturing such a testing naam का एक कॉस्ट है तो यह आपका चोईस है कि आप कितना testing पर समय देना चाहते हो that may be number of testing steps or may be testing time per of allotted to a product that is your choice how many times you want to test that is your style of doing business okay वैसी लेबर का कोई incentive है तो that is dependent on your choice labor incentive is an item of cost but it is dependent on your choice of doing business okay ऐसी material movement है for example material movement मतला फार्टरी का एक जगा से दूसरा जगा material move कर रहाते है तो उसका भी cost was लगता है तो material movement is on your choice why because you can restructure the layout internally where you can place connected machines together यादे आपको cellular manufacturing से खाया था यूशिप में उसे material movement कम हो जाते है तो आप वैसा layout अपने आपसे सेट कर सकतो but it is not so easy sometimes that you can change all the layout all over again and again but some part of it cost of its cost can be reduced by thinking intelligently so executional cost drivers are those which you can change structural cost drivers are those which you cannot change in the short run you have to continue with that for long term so इसलिए बोलता है कि factory का setup करते से में structure पे planning करना पड़ता है कि कुछ cost में हम बंद जाएंगे तो फिर हम उससे बाहर नहीं आ पाएंगे कुछ cost executional way में execute करते समय हम फिर उसको control कर सकेंगे नेक्स्ट आ रहा है merits of ABC merits of ABC में क्या-क्या merit है आप उस पर ध्यान दीजे ABC facilitates ABC facilitates understanding of what over it what drives overhead cost okay ABC facilitates understanding of what drives overhead cost overhead cost क्या-क्या आपका कारण से भढ़ रहा है यसी का understanding clear cut देता है ABC ABC is concerned with all overhead costs not just factory overheads इसलिए activity based costing का जब हम sums करते है न तो factory admin selling सब कुछ आ जाता है third है ABC provides accurate and reliable cost information ABC provides accurate and reliable cost information okay accurate or reliable cost information आपको दे रहा है ABC provides cost data which may be used to evaluate different ways of delivering business ABC is determining product profitability its analyzing customer profitability इस दो पर हम लोग सम्स करते हैं अपने strategic analysis of operating income chapter में जोगला chapter होगा इसके उपर हम लोग सम्स भी exam का करते हैं कि product का profitability निकालना है customer का profitability निकालना है okay main purpose के ABC का वो overage को और ज्यादा बारीकी से analyze कर रहा है और हर एक product में कितना overage जा रहा है उसको और अच्छे से trace करके दे रहा है तो it also helps in deciding promoting or discontinuing products or parts of the business it helps in pricing of complex products and it gives you some opportunities for cost reduction actually मैं आपको ट्रूली बता हूं तो EFGHI यह जो points है ना EFGHI यह ही आपका activity based management के लाता है ठीक है activity based management जो मैंने उपर में नाम चेंज़े गाना activity based cost management वो यह activity wise आएगा हर activity का total cost होगा उसका एक अपना basis होगा उसका से divide करके rate निकलेगा फिर वो rate के साबसे आपको product का costing करना है that is activity based costing which is helping you to identify the relationship of different items of cost and how does it impact the product cost तो यह ABCD का costing का advantage के बारे में बात बता रहे है QT is giving you accurate and reliable cost information it provides cost data which can be helpful in different ways of delivering business but now ABM क्या करता है product profitability में help करता है customer profitability में help कर रहा है आपको decide करने में help कर रहा है कि product continue करना है कि discontinue करना है pricing में help कर रहा है cost reduction में help कर रहा है activity based costing का मैं example generally आपको ऐसे देता हूं देखो बड़े-बड़े organization में जब भी देखोगे आप तो आपको सब चीज रियल रियलिस्टिकली देखेगा जैसे आपको example में यह बता हूं कि banks है for example banks में आप देखे आपके पास bank account खुलाते हैं तो उन लोग को चार्ज नहीं लेते हैं आपसे वट उसके बाद वो लोग हर इक चीज का आपको चार्ज लिस्ट दे रहे थे लिस्ट चार्ज बोलते हैं लोग लोग लिस्ट उफ चार्जेज में नया चिक बुक चाहिए यह चार्ज bank statement मंगवाना यह चार्ज debit card यूज करना यह चार्ज ATM विड्रॉल इतना free और उसके बाद यह वाला ट्रॉम नया रिजिस खरना यह चार्ज तो क्या यह हर एक एक आशक्तिवीटि मॉइथ उन्होंने पराइस अपना आपको बताया हूए तो होआ कितना यूप transaction होए कितना credit card में transaction होए कितना debit card में करते हैं और फिर देखते हैं कि उससे जुड़ाइवा कॉस्ट छोचे थे वह उतना ही हुआ कि नहीं मतलब वह एक्टिविटी बेज मैनेजमेंट करते हैं अगर वह यह नहीं करेंगे तो उनका और्गनेशन चले गई नहीं ठीके क्रिटिसिजम्स क्या activity based costing के ये भी जाना जरूरी है कि सबसे बड़ा problem तो देखो activities ही खोजने को नहीं मिलता difficulties होती है identify करने में activities को फिर activities मिल जाता है तो उसका cost pool identify नहीं होता है कि उस activity में हम क्या क्या cost को डाले फिर cost pool मिल जाता है तो उसका driver नहीं मिलता कि वो किस basis पे change होगा अगर एक activity multiple driver से influence हो रहा है तो situation को और complex कर देता है फिर driver का भी volume होता है वो volume कैसे ascertain करे कि जैसे मान लीजे number of setup का पूरा record बनाओ या machine running time का पूरा record बनाओ अगर जो भी driver है उसका भी पूरा recording आपको बनाना पड़ेगा तो process और complex होता जा रहा है फिर यह costly phenomenon है इसके लिए experts हायर करने पड़ेंगे फिर इसका benefit short term में नहीं मिलेगा इसका benefit आपको long term में मिलेगा अगर आप short term का profitability सोच कर इसको में चले गए तो जो आ रहा हो भी चला जाएगा because एक costly phenomenon है जिसको implement करने में समय जाता है cost जाता है फिर इसमें अपना भी problem है कि यह small range of products में कहीं पर भी beneficial नहीं है फिर यहां पर एक और चीजे की activity रहने से ना हम लोगों का बहुत सारा और भी costing का जो concepts है वो कहीं नहीं use नहीं हो पाता है जैसे कि बॉटलनेक कहां पर है बॉटलनेक activity में पगड़ना बहुत मुश्किल होता है पर बॉटलनेक department पगड़ना easy होता है अब बॉटलनेक मिल भी जाए तो उस बॉटलनेक को लेकर optimize करते हैं हम लोग ranking करके allocation करते हैं तो ranking allocation of activity wise resource पर करना पड़ेगा तो और complex हो सकता है प प्रोसे से बी में गया तो entry पता है बट activity wise में कभी कर जरूरी नहीं सब में sequence मिलेगा कोई parallel activities होंगे को sequential activities होंगे तो पूरा accounting system में हिल जाएगा so there are so many limitations as well as benefits of activity based costing तो लोगों ने ऐसा सोचा कि हम लोग activity based costing एधी implement करेंगे तो कभी भी हम traditional को पूरा हटाएंगे नहीं eliminate नहीं करेंगे traditional भी चलेगा plus activity भी चलेगा traditional क्यों चलेगा because उसका और भी other applications है और activity based costing भी साथ में चलाएंगे कि अगर हमारा प्रोड़क का costing में कोई issues है तो तो दोनों compliment करते एक दुसरे को ऐसा नहीं है कि ABC traditional को replace करने आ गया है traditional भी चलाएंगे और साथ साथ activity based costing भी आप अपना चलाएंगे तो आपने marking कर लिया होगा criticisms में activity में problem है उसका cost में उसका drivers में फिर उसका consumption of driver in each product में problem हो जाता है single cost driver may not explain sometimes all the items फिर cost may exceed its benefit not for short term decisions not for single or small range of products management may have purpose of using must have purpose of using extra information must have a purpose of using extra information provided by ABC ABC से जो इतना information मिलेगा उससे कुछ purpose होना चाहिए आपको cost reduction करना है या कोई बड़ा market acquire करना है कोई ऐसा customer base है जिसको अलग-अलग cost के base पर price करेंगा तो जल्दी market आएगा कोई एक long term plan होना चाहिए basically must have a purpose means we mean to say कि आपका कोई long term objective होना चाहिए plan होना चाहिए जिससे आप इसका पूरा benefit उठा पहेंगे फिर पूछा जा रहा है is activity based cost of variable cost और relevant cost तो हम लोग बोलते हैं दोनों ही नहीं है variable क्योंकि मैंने बोला ना variable का core definition बोलता है variable cost और वाल्यूम आफ और पूर्पूर्ट से रिलेटर नहीं भी हो सकता है उसका तो अपना ही कोई cost driver होता है क्योंकि सारे के सारे activity cost avoidable nature के नहीं होता है मैंने बोला था ना जैसे machining का अगर एक driver है machine time machine time zero हो जाएगा तो क्या machining cost भी zero हो जाएगा नो तो it is not a relevant cost as overheads are not avoidable आपको overheads भीरतो करने ही पड़ेंगे next आ रहा है activity based budgeting activity based budgeting का understanding बहुत simple सा है यह कह रहा है कि आप जो activity identify किये उसका cost अभी तक जो पता कर रहे थे जिसको अपने cost pool बोलते हैं वो क्या था जो past में incurred cost था उसी को आप allocate कर करके यह तयार कर रहे थे past items का जो cost है उसी को ही आप apportion करके activity wise cost pool बना रहे थे ठीक है activity wise cost pool बना रहे थे आप उसी के according now उसको फिर लेके cost apportionment वगरा करके आप product में लेके जा रहे थे बट अब activity wise budgeting का कहना है कि इस pool का एक budget होना चाहिए there should be a budget amount for this which we can compare with actual at the end of the period so अगर आपका पास budget है फिर actual at the end of the period आप ascertain करोगे तो compare करके आप variances निकाल सकते हो और देख सकते हो कि आपका यह variance favorable है कि adverse है and accordingly you can conclude whether you should like whether you should continue with that activity or not or you can make decisions of how to reduce cost of that activity budget बनाने का फाइदा क्या होता है what is the main benefit of preparing budget you know सबसे बड़ा फाइदा क्या होता है budget बनाने का एक बार आप सोचो एक minute लो और सोचो budget बनाने का सबसे बड़ा फाइदा क्या होता है आप जो काम करना चारें उसमें रुकाओ बनाने का फ्रेंड बनाने का सबसे बड़ा फाइदा होता है कि आप जो काम करना चारें उसमें रुकाओट नहीं आती है नहीं cost control नहीं बोलते हैं हम लोग सबसे बड़ा फाइदा होता है कि जो काम हम करना चारें उसमें कोई भी तरह का रुकाओट नहीं आता है जैसे for instance सुचिए आपको अपना घर का interior कराना है for example तो अगर का interior का यदी आप एक budget बना लेते हैं कि मेरे को 20 लाक रुपया खर्चा करना है और मेर मेरे सम् तमले है ब्युजलाक रुटा नहीं है और दियुजला इना जाएव को और दिखेटन साथ 2लाक रुए ने सम्राइम चैना जी आपको इण इने को इना the हो तो हमेशा अगर उसके लिए रिसोर्स के ज़रत हो तो पहले उसका बजट बनाए और उसके बाद आप उस काम का बजट के हिसाब से अरेंजमेंट करें रिसोर्स का फिर एक्चुली स्टार्ट करेंगे ना तो काम कभी रुपता नहीं है हम लोग क्या करते हैं बस शुरू कर लेते हैं शुरू कर लेते हैं तो वीजवीच में पहुत सारे बेरियर्स आते हैं फिर उसको ओवर्कम करते हुए चलते हैं यही आप बजट बनाके चलोगे तो जो अल्टिमेटली एंटिसिपेटेड चैलेंजेस हैं वो सब आप इजली कर जाते हो तो मेन अक्टिविटी बेस बजेटिंग का यूज यही होता है कि इट प्रोवाइड रेमवर्क फॉर एस्टिमेटिंग अमांट अव रिसोर्स इस रिक्वाइड फॉर इन अक्टिविटी में कभी भी कोई रुकावर्ट है हर्डल्स अननिसेसरी तो हम एक्टि अच्टिविटी बजट बनाया रिसोर्स तियार किया काम के फिर एक्ट्रोल एक्ट्रोल एक्सराइज भी कर लेंगे कि अगर एक्स्ट्रा लगा तो क्यों लगा एनलिस करके रिक्टिफाइगे सब्सक्राम सेकर दिखाइगे उसको बनाय रखने के लिए हम लोग अपना ये वेरियंज का इस्तमाल करेंगे फिर एग एग्श्ट्री की अलिमेंट आम्ट्रोल एपको एक्टिविटी बजेटिउस सीच्ट्विटिवनेट इस्ट्री वीटिवेस बजेटिं आरत ये आप कॉन सा काम कितना करना है और क्या कॉस्ट पर करना है यह तीन सवाल का जवाब खुजने में आपको help करता है जबी भी एक्टिविटी बेस बजेटिंग पर अंसर लिखने आएगा इत्री के अलिमेंट्स आपके अंसर में आना ही चाहिए और फॉर्स वाला पॉइंट आपको अंसर इसे भी आद रहता है एक्टिविटी बेस मेनेजमेंटन में आ जाहिये है एक्टिविटी बेस म далее यह कॉस्टिंगत सब्सक्राइब बतंपार कर दीया जिसमें आपकर से को स्टिंग कर दिया है निढनेक्स'क को यह कईशन चे बथ लिद been क्ल शीद बनाय एक मागी कामे, activity-based management where you have to actually use all the information that comes from activity-based costing to reduce your cost, to make your organization more sustainable, more competitive as compared to others. So this you do by say one step can be when you are seeing the cost coming to you, you are understanding the activity that is completely non-value-adding activity, we are incurring so much of resources on this activity, you will get to know that whether that value is value-adding or non-value-adding, whether that activity is value-adding or non-value-adding, you will get to know that non-value-adding is cost reduction, secondly you can price your product more accurately as per the complexity involved in the product, sometimes we tend to do average pricing of all the product, if some products have more demand of resources you can price it accordingly, right? Next, third step, you help you to help you that if you have a design change, it will reduce the cost reduction, if you have a value-adding activity, there will be a value-adding activity that will decrease the value-adding activity, it helps you to, you know, again, sometimes if you are a member of some organization, you can get some details from how other organizations are performing their activities and at what cost they are doing it, if say you get to know about those information, then you can use that benchmark to basically control your cost, and again, you can see whether activities are correctly related to correct cost driver or not, so all those management exercises are activity-based management, it helps you to again do performance analysis of activity managers, every activity manager can be a performance analysis, you can do it, there are two main parts of ABM, one is operational ABM and another is strategic ABM, operational ABM is, what is happening, what can you do in it, which means that you can improve in activities, value-adding, and remove non-value-adding. And strategic, strategic means that based on the information coming to you, you can make a long-term decision, that let's close the product or make a new product in this way. So you can have something like make or buy decision, something like outsourcing करता है, या फिर outsourcing नहीं करना है, कुछ से बनाना है, something like that, can click if you are following ABC continuously. So, आप देखिए, operational में क्या है, improving value-added and removing non-value-added, ठीक है, without distorting product value, मतलब ये day-to-day जैसा हो गया, day-to-day रोज का काम में हो गया, और strategic क्या हो गया, long-term plan हो गया, long-term action plan, कि आप कुछ ऐसा कर रहे हो, जिससे आपको long-term में benefit होगा, जैसे which products to be manufactured, कभी customer profitability निकाला तो, which customer should be retained, which customer should be left forever, benefits के cost reduction, activity analysis, design, cost driver analysis, continuous improvement, performance evaluation, benchmarking, so these are some of the benefits of activity-based costing, limitation क्या है, ये सिर्फ नंबर्स पे खेल रहा है, non-financial चीजों पे ध्यान नहीं दे रहा, organization खाली numbers पे नहीं चलता है, there are several non-financial aspects जिसको measure भी नहीं कर रहा और उसके उपर ध्यान नहीं दे रहा, ठीक है, तो इसलिए maybe Robert Kaplan को ये चीज समझ में आया बाद में, तो उन्होंने एक नया concept इजाज किया, जिसका नाम है balance scorecard, जो हम लोग बाद में पढ़ेंगे भी, balance scorecard financial non-financial को आके balance करता है, but उसके पहले activity-based costing आ चुका था ना, तो उससे में वो non-financial को उतना ध्यान नहीं दिये थे, limitation पर बाद में काम किया गया, but limitations ये है कि activity-based management, numbers पर ही सारा ध्यान दे रहा, quantitative चीजों पर ध्यान दे रहा है, non-quantitative चीजों पर ध्यान नहीं देता है, ठीक है, difference क्या ABC versus ABM, देखे, ABM का एक हिस्सा ABC, ABM broader concept है, ABC is a technique to distribute overhead cost logically, ABM is a broader concept that focuses on management and rationalization of activities, ABM decide करता है कि कौन सा activity रखना है, कौन सा activity नहीं रखना है, ABC supplies the information, whereas ABM uses the information in various analysis to yield continuous improvement, ABC information provider है, junior है, ABM senior है, जो उस information को use करके decision लेता है कि organization को और ज्यादा efficient कैसे बनाया जाए, फिर एक point आ रहा है, ABC in advanced manufacturing environment, advanced manufacturing environment में ABC हम कैसे use करेंगे, देखे, advanced manufacturing environment का मतलब होगया, high automation है, complex production process है, तो actually ABC वहीं के लिए बनाए, there are a large number of support activities, ABC will provide more realistic and accurate product costing, as traditional volume होगा पर फेल कर जाएगा, does not take up into account the impact of each overhead cost separately on the products, such as setup, inspection, etc. traditional costing क्या करेगा, सब को इकठा करके एक साथ डाल देगा, but ABC क्या करेगा, हर एक activity wise जा लेगा, जैसे इसको यान रखने के लिए, generally मैं बहुत अच्छा है कि relate कर पाता हूं, मेरी एक अच्छी quality है, कि मैं चीजों को realistically बहुत relate कर पाता हूं, एक बार सरसती पूजा थी हमारे आपर, मारे institute में हर साल होती है, तो एक बार ऐसे पंडी जी आएं, पुजारी जी, जो सरसती पूजा करा रहें, सरसती देवी की पूजा करा रहें, तो इन जेनरल पूजा के कुछ rules होते हैं, जैसे आप लोगों को जदी पता है, इंदू दर्में पूजा जैसे होती है, तो activities होती है उसमें, पहले मान लिजे गनेश जी को बुलाया जाएगा, और फिर उनको नस्ता पानी, बोजन, फूल, कपड़े, परशाद चड़ाये जाएगे, फिर उनको दक्षिना चड़ाये जाएगा, फिर उनकी बंदना की जाएगी, उसी तरह से वरुन देवता, उसी तरह से सोड़श मात्रिका, उसी तरह से नवगरत देवता, सब को बुलाया जाएगा, ठीक है, तो उस सरसदी पूजा में पंडी जी लोगा ऐसी डिमांड बहुत जादा होता है मिलते नहीं और उनको काम बहुत मिल रहा होता है उस सब जगह जाना चाते हैं उनकी कमाई हो रही होती हो इस दिन तो एक पंडी जी हमारे हाथ में ऐसे वो पूजा कराने बैठे बोले सर्फ टाइम बहुत कम है जल्दी पूजा कराएंगा और दूसरा जगह भी बहुत जगह जाना है और सब कोई खास है हमारे हम कईसी को ना नहीं बूल सकते हैं मुले ठीक है जैसा आपको ठीक लगे तो सब चीज़ तैयार है तो उन्होंने क्या किया 15 मिनट तक एक दमा दम मंत्र पढ़ा सारा उसी में गनेज जी का आवान हो गया उसी में सोड़ा समात्र venet hadoo समें अभॉग देव था और उसी में वरुंद देवता तो यह देवता सो देवता सब एक ही मंत्रो में आ गए सारा अप्रशाद ले के आए एक साथ या रखिये सारा दक्षिना लेकिए एक सा पोकेट में मेरा ही पोकेट में न तुम मेरे पास आज अज समय कम है मैंने आपको पहले ही बोल दिया पहले मैं खुद अलग-अलग चड़वा हूँ और फिर जाते समय सब अलग-अलग निकल आपके लेकर जाओ इतना आज समय नहीं है साहब आज समय कम है माफ करेए इकठा चड़ाईए मैं भी कठा ले जाऊंगा आपका भी मंत्र ही कठा हो गया सब देवी देवता एक ही है यह सब जगा कृष्ण भगवान बोलते ही आप यही बात को मान लीजी वो चला रहे traditional हम बोल रहे चाहिए activity based causing ऐसी आपको एक entertainment के लिए मैंने बताया बट एडवांस manufacturing environment में traditional कभी भी सूट नहीं करेगा activity बेस्डी सूट करेगा अच्छा दो और important concept है break-even analysis और variance analysis अंडर ABC CA new syllabus की मैट में variance analysis अंडर ABC standard costing chapter में है और break-even analysis अंडर ABC decision making में रहे है specifically कोई जरूरी नहीं है वो activity based costing में ही मिलेगा बट मैं इन दोनों को भी activity based costing में ही पढ़ाता हूं ठीक है तो break-even analysis अंडर ABC क्या है basically आपका in general break-even point आता है total fixed cost divided by contribution per unit कैसे आता है total fixed cost divided by contribution per unit now in ABC क्या होता है न यह fix cost अलग-अलग जगत तूट जाता है जैसे एक हो जाता है समझ लो कोई fix cost का कोई नाम हो गया for instance कोई setup cost बन गया अलग-अलग activities में तूट जाएगा न कोई setup cost हो गया कोई inspection cost बन गया कोई मान लीजे आपका machine running cost हो गया या packaging cost हो गया आसी कुछ भी नाम दे दे रहा हूं है है ऐसे कुछ नाम हो गया packaging cost हो गया कोई जरूरी नहीं है कि वह सिर्फ operation related to activity-based costing can analyze it in any way as it wishes to and sometimes some fixed costs may still remain yet to be unanalyzed याद रखना कोई जरूरी नहीं है कि आप activity-based में आगए तो सारे fixed costs आपके break हो जाएंगे अलग-अलग activities में तीक्स time lot of time many times we just try to highlight important activities and follow those only as activity-based costing बाकी fixed costs unanalyzed रह गए तो activity-based costing में break-even निकालने के लिए पहला step यह है कि total fixed cost जानो and that will be sum of all activity-wise cost as well as don't forget to take unanalyzed fixed cost if you forget to take unanalyzed fixed cost you will be in trouble ठीक है sums wrong हो जाएगा हो सकता है कि question में दिया हो कि company का before ABC total fixed cost 50,000 था and after ABC भी इन चारों को जोड़के 50,000 यहार है कोई problem नहीं है आने दीजे ज़रूरी थोड़ी कि activity-based costing आते ही cost reduce हो जाएगा या cost बढ़ जाएगा कोई ज़रूरी नहीं है अगर भढ रहा है तो भढ ने दीजे घट रहा है तो घट ने दीजे जैसा दिया वह वैसा ही आप ले लीजे हो सकता है same आ रहा है तो same रखे और फिर उसको contribution point से divide करें पहले इन चारों को जोड़कर fix cost जानी और फिर आप contribution से divide करें तो break-even आएगा total fixed cost is equal to activity wise fixed cost जो अलग-अलग है plus unanalyzed fixed cost यह unanalyzed fixed cost हम लोग जोड़ना भूल जाते है इसलिए मैं emphasis दे रहा हूं फिर break-even जैसे निकालना है वैसे निकालना है इसमें आपको मैंने minimum break-even का concept सिखाया था या दो check for minimum break-even point with slab fixed cost with slab fixed cost CVP में सिखाया था उसका sums actually activity based costing में आता है आप उसको देख जरूर लीजेगा आपका regular class में यदि किया हुआ है मेरे साथ तो नहीं किया हुआ है तो regular class वाले student आप नहीं है तो तो वही group में अपने दोस्तों से उसका snapshot मंगवा लेना है और उस सम को जरूर से अच्छे से देख लेना है ठीक है activity based costing आने से एक सवाल उठता है कि क्या fixed cost हमेशा के लिए कम हो जाएगा the answer is जरूरी नहीं है activity based costing कभी-कभी fix cost ले क्या आदा है implementation का fixed cost अदमी रखना पड़ा उसका fixed cost और आकर वो fixed cost को analyze करेगा तोड़ेगा और फिर एक-एक fixed cost पे जो activity बन चुका है उस पे काम करेगा उसमें value adding को रखेगा non-value adding को रटाएगा long term process है तो एक बार exam में question आता है जहाँ पे पूछता है कि unanalyze fixed cost unanalyze fixed cost आपका unanalyze fixed cost ध्यान से सुनो unanalyze fixed cost यदि आपका comprise करता है majorly depreciation को तो क्या वहाँ पर activity based costing आपको फाइदा देगा मेरा question सुनना एक question exam में आदा कि कमनी है जिसका unanalyze fixed cost majorly comprise करता है depreciation को तो क्या उस कमनी को further activity based costing करके अपने unanalyze fixed cost को break करना चाहिए the answer to that is no why because depreciation is something which is as a result of your past sunk cost past में जो cost incur कर दिया उसके कारण depreciation हो रहा है अगर उसमें majority depreciation cost है तो और further analyze करके कोई खास benefit नहीं आने वाला है so if unanalyze cost comprises of majorly depreciation ये line आपके लिख लिजे if it comprises of majorly depreciation then there is no further benefit of further analyzing it why because you cannot at any point of time reduce the depreciation cost depreciation is kind of a structural driver structural cost है वो आपका अपना machinery इसको हटा तो नहीं सकता है depreciation नहीं हो सकता अगर उसमें कोई cash component वाला fix cost है तब तो उसको analyze करके हम कुछ benefit ला सकता है because analysis का भी time है cost है right और एक question और आता है variance analysis को लेकर variance analysis under ABC में एक चीज़ याद रखना कि इसमें कभी-कभी mistake हो जाता है ABC वे generally हमने क्या बोला कि जो भी आपके overheads है वो fixed nature के है अभी break-even में भी है जिसको आप अलग-अलग way analyze कर रहे हूँ बट जब variance analysis के लिए activity-based cost को पढ़ रहे है तो variance analysis assume कर रहा है कि हर activity का cost variable है जिसका variable का parameter है उसका cost driver पुरा उल्टा हो गया अभी marginal costing कर रहे है उसमें तो activity-wise cost सारा fixed cost में घुसाया जा रहा है ठीक है बट जब अपने variance analysis कर रहे हैं तो variance analysis assume कर रहा है कि all activity-wise costs are variable cost with variable parameter being their cost driver so when you are analyzing its variance calculate it like variable overhead variances see new syllabus वाले कान खोल के सुन लिजए आप लोगे लिए सबसे hot topic है हो सकता है इसका question exam में छपाओ आपके लिए variance analysis आप past में देखेंगे ना under ABC आपका कई बार आ चुका है चाहिए वो standard costing में घुसा के मैंने वर्ट आई व्यू में डाल दिया होगा या फिर मैंने आपका ABC में बोलके डाला होगा आप उसको जुरूर रेफर कर लीजेगा और यह बहुत important है आपके लिए यहाँ पे variable overhead variance के तरह आपको इसका analysis करना है और variance analysis अभी नहीं घुसुंगा वो अपने जो standard costing करते है वो cost card बनाते variable overhead cost card standard cost for actual output actual cost standard cost for actual output में होता था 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 quantity rate amount अभी quantity के जगा total volume of cost driver rate per unit of cost driver और amount देखिए यहाँ पर standard drivers फ़र रेट per unit of driver और amount फिर actual drivers rate per unit और amount और फिर team variance आता था था cost variance expenditure variance efficiency variance वही चीज़ा है cost variance total minus total इन दोनों को minus करेंगे rate variance में दोनों का rate minus करके actual driver volume से multiply और efficiency variance में दोनों का driver का volume को minus करके standard rate से multiply ठीक है तो इसके sums हम लोग क्लास में भी करते है और यह VVIP category का question है CA new syllabus में और आपको इसका जितना भी sum अभी तक past paper में आया हुआ है आज ही बैठके इसके सारे sum को solve कर लेने चाहिए जो बहुत easy होते हैं उसमें कोई complexity भी नहीं है और इसको miss नहीं करना है मतलब यह आ गया तो एक्जाम में paper देखते ही अगर एक question मिल गया तो जोड से चिलाद हो गई yes क्या yes पुल दोग एक दम तुरंट समझ में आ जाएक अगल पगल वाले को ये भी करके आया हुआ है कुछ इसमें दम है ठीक है तो चलिए आज मेरे तरफ से activity based costing खतम हो गया and हम आज की कक्षा यहीं पर समाप्त करते हैं अगला दिन फिर जारी रखेंगे ओके अगला दिन हम फिर continue रखेंगे नए chapter strategic analysis के discussion के साथ अगर आपकी कोई query हो variance analysis related मैं आज ही आपको एक home task दे रहा हूँ कि आप variance analysis का sums जरूर से कर लिए और कोई भी query हो तो अगला दिन मेरे से पूछ भी सकते हैं यही तो live class का फाइदा है न कि पूछ सकते हैं सर से मिल सकते हैं नहीं तो बैटे रहे recording में और दोस्तों में कपड़ कपड़ करते रही जैसी आपकी इच्छा ठीक है जी चलिए कोई और query हो तो मैं wait कर रहा हूँ live class का फाइदा उठाइए और बाकी आज की class यही रोकते हैं okay okay friends we are starting with our new chapter today strategic analysis of operating income now this chapter has got lot of connection with activity based costing and also there is a new concept here that we learn called as profit reconciliation इसका दूसरा नाम मैं बोलता हूँ profit reconciliation which is basically a concept called as strategic profitability analysis here what we do is we reconcile last year profit with current year profit by breaking it into three factors one is growth factor second is price factor and third is productivity factor तो आपको क्या करना है अपना last year profit को current year profit से match कराना है by breaking it into three parameters which is growth factor, price factor and productivity factor सो इसका एक format होता है सम करने का इसमें दो तरह के सम होते हैं एक है growth price recovery और productivity को लेकि exact पूछा जाता है और एक दूसरा होता है मैं थोड़ी दिर बात बताता हूं पहले आप first type को सीखिए इसमें हम लोग करेंगे क्या समस में आपको last year और current year का पूरा detail दिया हुआ होगा सब्सक्राइब को भी फिक्स मान के हम लोग profit पहले last year का निकालेंगे जैसे यह होगा आपका step number one ठीक है यह working होगा step one फिर दूसरा working होगा step number two current year profit आपको step number two में निकाल लेना है ठीक है नेक्स्ट इसके बाद आपको यह note one two note three का ऐससे जरुवत नहीं है यहाँ पर note three नहीं होगा note number one sales volume variance note number two excess cost note number three sales margin variance ठीक है note number दिया आप एक पर छोड़िये फिर आपको करना क्या है मैं आपको यह बता रहा हूं कि आपको यह निकालना है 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 और यह निकालना ह इसमें काल नोट 3 लिखा हुए बैट कुछ करना नहीं होता आपको फिर यह तीन तो टोटल करके आ जाएगा अपरोच समय लीजे स्टेप वन में लास्ट ये प्रॉफिट स्टेप नंबर टू में करेंट ये प्रॉफिट और स्टेप नंबर थ्री में आपको यह सब नोट व बना के आपको समझा देता हूँ एक बार और मैं आपको एक बार फ्रेश चाट बना के दिखा देता हूँ आपको बनाने का जुरुत नहीं है विकॉस आपका बना हुगा आप फॉलो कर लिजे काली जिसे पहला स्टेप में क्या होगा पर्टिकुलर्स लास्ट येर करेंट बंटार का हम लोग ऐसे ढाचा बनाएंगे स्ट्रक्चर बनाएंगे एंद देन विए फिल अप रेवेन्यू दिन हिल डिदाक फ्रम दिस कॉस्त अस मटीरियल कॉस्त देन विल आप कशन से इंड और फिक्स कॉस्त अजियूम और लेते इसको और फिर और सेलिंग एंड तो step number one में last year profit step number two में current year profit next इसके बाद आपका तीन parameter है which we are calling as growth effect then it is price effect then it is productivity effect growth price and productivity ठीक है so growth effect में सबसे पहले note number one यह है and this is what what is this note one growth का मतलब होता है change in volume ठीक है growth का मतलब है change in volume so last year और current year में जो output grow किया उसके कारण क्या revenue में फायदा हुआ इसको आप समझके चलो यह आपका standard है और यह आपका actual है यह आपका budget है और यह आपका actual है ऐसा समझके चलो ठीक है so note number one में जो working होगा वो होता है growth effect on sales growth effect on sales growth effect on sales का मतलब क्या है it is equal to AO minus BO जितना output grow किया into standard selling price standard मतलब last year और actual मतलब current year ठीक है similarly you will have to fill up everything say note number two में आप यहाँ पर काम कर ली जही की बात है पज़रूरी निये note two नीचे ही जाना है note two is price effect on sales price effect on sales means sales price variance which is actual price minus standard price okay multiplied by actual output sold actual means all current year and standard means previous year then sales में productivity नियोता productivity is associated with cost productivity with is associated with cost next two ka note number three note number three is related to growth effect on material cost and this is I always say the khalnayak of the entire sum इसी में सबसे जादा mistake होता है what is this actually this is we say growth effect on material cost growth effect on material cost now what is this growth effect on material cost जिसे अगर हम grow करेंगे यनि volume हमारा बढ़ेगा तो material cost बढ़ेगा so it is basically the extra cost of material due to growth due to change in volume growth मतलब change in volume extra cost of material due to change in volume so now here we write BO minus AO because it is a cost thing the more the volume the more would be the cost and ज्यादा cost होने से adverse variance आता है तो adverse दिखाने के लिए BO minus AO the more the volume the more would be the cost so the variance will become adverse इस लिए BO minus AO एक्स्ट्रा वाल्यूम होगा तो minus मैना चाहिए multiplied by standard material cost per unit of output standard material cost per unit of output यह output है BO minus AO is what output multiplied by standard material cost per unit of output remember this now इदर mistake क्या होता है आप लोग जब सम करते है न तो you take here standard rate per unit of input you take here standard rate per unit of input तो just I wanted to say कि यहाँ पर आप standard rate per unit of input मत ले लेना यह growth effect on material cost जब निकाल रहे है तो standard rate per unit of input मत ले लेना आपको output पर जाना है ठीक है so growth effect on material cost is equal to extra cost of material due to change in volume and that is BO minus AO into standard material cost per unit of output okay so यहाँ पर खली ध्यान देने का चीज़े उसके बाद बाकी सब आगे simple है यह होगा आपका note number four price effect note number five होगा productivity effect of material price effect of material is material price variance price effect of material is equal to material price variance note number five productivity effect of material productivity effect of material is equal to material usage variance यह सब लिखा हुआ है मैं आपको time नहीं दे रहा क्यों क्योंकि यहाँ पर सब लिखा हुआ फॉलो करिए यहाँ पर ठीक है productivity effect of material is nothing but material usage variance अब आप बोलेंगे सब हमको MUV नहीं आता तो मैं अभी कुछ नहीं help कर सकता आपकी next conversion cost में इसको fix माना गया है और fix में यह ध्यान रखना हम लोग marginal costing अप्रोच फॉलो कर लेते इस तरह के sums में जब marginal costing approach फॉलो कर रहे हैं तो volume change होने से conversion cost पे कोई असर नहीं आएगा और उस प्रोडक्टिविटी का भी कोई असर नहीं होगा just price effect आएगा which is nothing but fixed overhead expenditure variance so note no.6 में ठाली price effect आएगा आपका price effect on fixed cost is equal to fixed cost expenditure variance fixed cost expenditure variance ठीक है तो expenditure variance is nothing but the budgeted amount minus actual amount it is just the difference between these two growth आ नहीं रहे प्रोडक्टिविटी आ नहीं रहे और selling and admin को भी यदी हम fixed demand लेते हैं generally some hours तक जो आया है उसमें यह दोनों को fixed बना के दिया है तो उसमें भी marginal costing ले ले लेंगे और यहां पे भी growth और productivity cancel हो जाएगा सिर्फ price effect आएगा और price effect विल भी दोनों का difference रहे तो step two का profit आ जा रहे तो basically this is also kind of profit reconciliation statement what you are doing is reconciling your last year profit last year profit ठीक है reconciliation statement you are reconciling your last year profit with current year profit broken up into three different parameters growth price and productivity effect so this is type one now type two में क्या होता है type two is further development over type one whereby यह change in volume आने का question में reason बताता है question में बताता है कि change in volume कैसे आया मैंने last year 10,000 बेचा और इस year मैंने 15,000 बेचा तो 5,000 बेचा उसका reason क्या है उसका reason दो part में classify होता है क्या तो industry size grow किया या फिर market share हमने दूसरों का चीना क्या तो industry size grow किया उसके कारण मेरे को extra मिल गया या फिर मैंने market share चीना सो यहां पर यहां पर जब हम लोग आते हैं तो यह growth effect का 2 part हो सकता है एक हो सकता है इंडस्ट्री का size का effect और दूसरा part हो सकता है इंडस्ट्री का share का effect एक हो सकता है इंडस्ट्री size का effect और दूसरा part हो सकता है इंडस्ट्री का share का effect size और share ठीक है और वो कब होता है जब आपका पूरा type 1 हो जाएगा तब आप इस amount को खाली break करते हो तो break कैसे करेंगे question में बोल देगा जिसे 10,000 से 15,000 हुआ तो extra growth कितना आया 50% आया ना तो question बोल देगा कि 30% size के कारण है 20% share के कारण है it will be written in the question so accordingly what you will do is you will break this into two parts growth effect को तो पार्ट में तोड़ोगे ठीक है तोड़ने के बाद क्या होता है उपर आ जाईए type 1 हो गया ना type 2 का यहाँ पर information missing हो गया है तो type 2 का मैं आपको बता देता हूँ type 2 आपको note करना पड़ेगा type 2 में यदि हम आ जाए तो type 2 का reconciliation है तीन पार्ट में एक पार्ट आपको दिखेगा product differentiation दूसरा पार्ट आपको दिखेगा market size और तीसरा पार्ट आपको दिखेगा cost leadership ठीक है तीसरा पार्ट आपको दिखेगा cost leadership तो यह तीन पार्ट में कैसे आएगा जैसे आपका सुचो last year का profit है उसमें आपने growth effect निकाल लिया growth effect आल्रेडी आ गया price effect भी आ गया और productivity effect भी आ गया और current year का profit आपने इससे match करा लिया और मैंने क्या बता है growth को आपने दो पार्ट में तोड़ लिया यह कै size और यह कै share तो size is market size यह ready made हो गया यह break करने के बाद यह वाला market size आ गया share और price को मिला देते हैं तो बन जाता है product differentiation इसका नाम हो जाता है product differentiation मतलब कहने का मतलब यह है कि हमने अपने product में कुछ अच्छा फीचर डाला जिसके कारण हो सकता है हमने price बढ़ाया या घटाया जो भी और फिर market share उससे चीन लिया मतलब दूसरों का market share ले लिया तो product differentiation का cause है price और effect है share and productivity का मतलब हो गया cost leadership productivity का मतलब हो गया cost leadership मलब उसमें कुछ करना नहीं है just productivity का नाम ही cost leadership बढ़ा देना है फिर आप add कर देंगे market size effect market size का effect फिर उसके बाद आप add कर देंगे product differentiation effect product differentiation में दो पाड़ आजेगा इसके अंदर आप share और price effect को जोड़ लेंगे और फिर third पाड़ आजेगा cost leadership which is nothing but productivity effect only cost leadership and productivity effect are same okay so इन तीनों को यदि हम add कर दें तो result आजेगा current year profit इन तीनों को यदि हम add कर दे तो result आजेगा current year profit ठीक है so यह presentation है type 2 का in general exam में direct इसको कम पूछता है type 1 के साथ type 2 add करके पूछता है so question आ रहा है कि क्या sir formula लिखना जरूरी है the answer is no formula लिखना जरूरी नहीं है formula आप अपने सहुलियत के लिखते हैं खाली formula का भी कोई marks नहीं है सही calculation का ही marks है ठीक है तो formula लिखना है सच कुछ जरूरी नहीं है okay so यह आपका पहला type of sums हो गया इसका एक बार practice आपको करना चाहिए या फिर आपको surety है कि मैं note 1,2,3 वगरे आराम से बना लेता हूं तो उधर आपको खली देख लेना चाहिए चलिए आगे बढ़ते हैं next इसमें strategic analysis में direct product profitability जिसको हम लोग बोलते DPP direct product profitability यह एक तरह से product का profit निकालने का तरीका है ज्यादा तर यूज होता है retail organization में जहां पर हजारों products बेचे जाते हैं तो उनको पता नहीं चलता कि हम लोगों का जो product हम store में रखे वे उससे actually profit हो रहा है कि नहीं हो रहा है एक नॉर्मल सूपर मार्केट का concept यदि आप रिकॉल करें जहां पर retail में बहुत सारे goods बेचे जाते हैं उनका जो store होता है वो chain store जैसा होता है बहुत सारा store वो लोग city में एक साथ खोलते हैं और फिर उस store का जो भी items है वो items को वो लोग store करते अपने एक warehouse में supplier से जब procure करते हैं तो warehouse में रखते हैं और warehouse से फिर जिस जिस store में जो जो request आता रहता है वहां वहां dispatch करते रहते हैं तो basically एक एक item उसका दो जगा store किया जाता है वहां जहां पर store है वहां पर और दूसरा है जहां पर warehouse है वहां पर तो warehouse में भी store कर रहे हैं और main store में भी store कर रहे हैं correct तो one item is being stored at two places and when we are actually calculating our profit the convention used to be selling price minus purchase price that is only supposed to be the profit of each product which we also call as GP margin so if we are buying one bottle say in 20 rupees and in our retail store we are selling it at 30 rupees our gross margin is 10 rupees per unit so that is only we we are calling the profit of a product conventionally now our new concept is saying that आपको क्या करना है इस प्रोडक्त में इस से रिलेटेट जितना भी cost आप इंटिफाई कर सको be it in your own main stores रहे हैं की retail store जो आपका customer के लिए उपन है as well as the warehouse and the cost of transportation of those items from warehouse to stores जितना आप cost उसमें इंटिफाई करके डाल सकें उसके बाद आप यदी profit देखें तो वो आपको real picture दिखाएगा because many times some items sell very fast so their profitability is very high and many times some item has very slow selling if their selling is slow that means they are in your stores for long time so they might be also there in your warehouse for a long time so you are incurring cost against them but you are not actually allocating those costs to those products so what we are suggesting is you should charge all the identifiable cost to all the products as well how cost identify कैसे होगा उसके लिए बने बुल activity based costing अब help लीजे अपने stores का activities देखिए अपने वेराउस का activities देखिए और अपना transportation बेग activity वेराउस टू स्टोर्स का इसमें बस यह ध्यान रखेंगे कि product profitability निकालते हैं वक्त HO cost head office कहीं और हो सकता है सुचो वेराउस कहीं और है retail store कहीं और head office कहीं हो रहे है HO का जो भी cost है वो कभी भी कोई product में नहीं आएगा product related cost ही सिर्फ आपको उसमें charge करना है ठीक है so what is the usefulness of this kind of analysis it helps you to correctly identify whether to continue with a product or not it helps you to identify whether your storage space in retail or warehouse is properly utilized or not it again gives you a better clarity of your profitability of your organization so you can accordingly price your products well also if any product is having a higher storage cost then you should accordingly you know price it also so kya हो रहा है यहाँ पर देखे क्या लिखा हुआ पर देखे क्या लिखा है profit नहीं आता था product wise जो profit आता था उसको gross profit बोलते थे conventional accounting में net profit सिधा कमनी का आता है प्रोड़क का नहीं आता बट यहां पे net profit each product का आ रहा है by attributing other product related support cost by attributing other product related support cost along with the purchase cost it is primarily used in retail sector benefits का cost analysis अच्छा हो गया pricing हो गया better management of store and warehouse space and rationalization of product range का मतलब है कि कि किसको continue करना है किसको discontinue करना कुछ-कुछ product हम लो discontinue कर दिना चाहते हैं I will tell you one very interesting fact यह वाला चीज आप तो ऐसे सूच रहे कि यह retail store है तो ठीक है समझ में आ रहा है बट नाओदे इस बिग companies like Alibaba और Amazon they are started doing analysis of this DPP based on their web space एक प्रोड़क को host करने के लिए जो web space consume होता है ठीक है और कौन सा page में कितना position वो ले रहा है correct उससे भी वो लोग उसका profitability देख रहे फिर एक एक प्रोड़क को वो लोग digital marketing के तुरू प्रोड़ भी करते हैं तो एक एक प्रोड़क का वो प्रोमोशन का जो कॉस्स लग रहा है वो भी वो उसमें चार्ज करके अपना net profitability देख रहे हैं एनिवेस डीपीप स्टेटमेंट कैसे बनता है यह जेनरल याद रखना रूपीज पर उनिट होता है एक बार एक्जाम में क्वेशन आया था यह ओल्ड सलेवस में डीपी का तो बच्चों ने क्या किया था ना पर उनिट नहीं निकाला टोटल निकाल दिया आंसर साही था बट मांग जीरो दे दिया क्योंकि क्वेश्चन में भी लिखावा नही बेसिकली प्रोड़क्ट रिलेटेड जितना आप कॉस इडेंटिफाई कर सकते हैं इसका उपर एक सम हम लोग करते हैं वह बटर जेली आई सी कूल फूटेंड नट्स वाला उसको एक बार आप जरूर देख लिजेगा नेक्स्ट आग noir कस्टमर प्रोफिटेबिलिटिए आलेसिस में आ रहें 한नि कास्टमर बीटेबिटि में लोग बैस्ट मरें सब्सक्राइब को कॉलम बना रहें अफ मालीकित्ट श मरेश की मुझार सकता है जैसे कि small scale customers या retail customer wholesale customer small customer large customer ऐसा कुछ आप channel बोलते हो उसको group of customer को वो channel wise profitability निकाल सकते हो okay so करना क्या basically आपको particular अपना column बनाना है customer का customer channel का फिर customer से जो sale price आपने charge किया इसको total में ले जाते हैं इसमें पर यूनिट पर नहीं काम करते हैं इसमें total में काम करते हैं तो इसमें total sales आ जाएगा फिर उसको अगर अपने कोई trade discount दिया तो माइनस हो जाएगा ठीक है फिर sales return हुआ तो माइनस हो जाएगा तो फिर आपका उससे variable cost माइनस होगा contribution आएगा fix cost माइनस होगा profit आएगा दिया बहुत है sales less variable cost sales less discount किया net sales आया less variable cost किया तो contribution आया फिर fix cost के नाम पे question में customer support cost दिया हुआ है जैसे कि customer को visit करने का cost customer को delivery पहुंचाने का cost customer का order processing cost ऐसा करके आपको customer का related बहुत सारा support cost दिया हुआ वह सब आपको माइनस करते वे चलकर सबका net profit निकालना और वह एक्टिविटी बेस costing का फंडा है इन जेनरल question में बहुत सिंपल डिटेल्स दिया वा रहता है आपको रेट ऑफ हर एक्टिविटी दिया वा margin आया जैसे वेरिबल कॉस्ट दिया वह तो contribution बोलोगे लेस्ट फिर customer specific allocated cost using ABC तो कौन कौन सा कॉस्ट हो को क्वेशन में पाच्छे आइटम होते हैं customer visit cost delivery cost order processing cost ऐसा ही कुछ वह सारा cost आपको यहां पे बनाना है और column बनाना हर एक customer का तो हर एक customer का कितना कितना driver consume हो रहा है उसके सबसे आपको multiply करके rates से cost उसका लिख देना है और net margin निकालना है नॉर्मली इस type of question में चैलेंज होता है comments लिखने बोलता है कि आपको कैसे situation में company को advice देना चाहिए कि company और ज्यादा profit कमा सके तो इन जेनरल customer profitability analysis का aim होता है कि हम यह जाने कि कौन सा customer हमें ज्यादा profit दे रहा है कौन सा customer हमें कम profit दे रहा है उसके बाद हम जो ज्यादा profit दे रहा है उसको साथ अच्छा relation बनाएंगे उसके उपर ज्यादा resources देंगे ज्यादा focus करेंगे और जो कम profit दे रहा है क्या तो उसको eliminate करेंगे या फिर देखेंगे कि किस कारण से कम profit दे रहा है उसके एक support cost पर काम करेंगे हो सकता है हम लोग उसको support बहुत ज्यादा ही दे रहे हैं तो वो क्यों दे रहे है उसके उपर rationalization करेंगे और फिर उससे profit बढ़ाने की कोशिश करेंगे तो customer profitability analysis का एक एम क्या होता है कि आप जज कर पाएं कि कौन सा customer आपको फाइदा दे रहा है कौन सा customer आपको नुक्सान दे रहा है accordingly आप ज़्यादा फाइदा वाला customer है उसके लिए ज़्यादा resources allocate करेंगे so customer profitability analysis में it is the analysis of revenue and cost associated with specific customer or customer groups it is aimed at retaining the most profitable customers and re-engineering or eliminating the loss yielding customers okay we don't usually tend to analyze all these and we try to give equal time to all the customers so sometimes what happens is we tend to lose we tend to lose lot of benefit we cannot use this kind of analysis in each and every business what we generally say my observation in this particular study is what I generally say is कोई भी customer को कमजोर नहीं समझना चाहिए आज हो loss दे रहा है कल हो क्या profit देगा पता नहीं है तो आपको अपना resources जो है वो थोड़ा अलग-अलग तरह से allocate करना चाहिए for example मैं आपको बताता हूं Google है Google से अपने Gmail use करते है Gmail का आप लोग क्या charge देते हो कुछ नहीं देते हो Gmail is free service for you so Google is clear that I have made some services which are free for everyone so I get lot of customers for that okay so you are if you are opened one Gmail account okay that means you are a customer of Google and you have not paid them anything so they are not interested in giving you any kind of personalized service okay so whenever you are in trouble what you have to do is you have to search on YouTube and all and or you can help search help topics in there in their website and you get your query result don't they are not saying that you know I will give you a personalized salesman or customer support service nothing now the moment we give them some subscription of the our email account like in our SJC we have our paid email accounts from Google okay so we pay for one Google Google mail account approximately eight to ten thousand rupees a year so when we are paying them so what they have given us is 24 7 customer support service on call or on chat so they are giving us a personalized service why because we are giving them some profits in your case when save a free user is having an account they are not giving any support why because you are not giving them any kind of profit so idea is a customer eliminate minute karo yeh thhodha sa logical nahi hai hai yeh business sense meh aata nahi hai we say ắp tik dao जो customer जो customer आपको profit नहीं दे रहा है आप उसको जार्फिस time द़न कररो जैसे एक यह ने क्लासिफिकेशन ब civ करें कि जसे बहूबब अच्छे पढ़ा था तो मैंने नोस में pleas कि अगर हम classification करें कि cost to supply to customer और price customer willing to pay ठीक है price customer willing to pay और cost to supply to customer को अगर हम एक matrix में डालें जो customer एक ऐसा होता है जो price नहीं देना चाहता है price customer नहीं देना चाहता बट वो अपना demand हमेशा बहुत ज्यादा रखता है इसलिए उसको serve करने का cost ज्यादा है तो ऐसे customer को हम बुलाते demanding customers जिसे पिछले दिन कुछ लोग कमेंट करें थे नहीं सर फ्री में ही पढ़ाना चाहिए आपको फ्री में पढ़ाना चाहिए तो मतलब कौन सा है category of customer हो गया कि price customer willing to pay नहीं है बट उसको इतना हमसे service चाहिए कि उसको serve करने का cost ज्यादा है तो वो कौन से customer है demanding customers है ठीक है demanding customers कभी भी विजनेस को आगे जाके फाइदा नहीं दे सकते है तो demanding customers को हम लोग कर दम clearly बोलते हैं कि आप general resources पे चलिए हमारे जैसे YouTube चैनल में जो जो वीडियोज है उसको follow करते रहे और हम आपके लिए कुछ नहीं कर सकते आप हमें call मत करिए आप हमें मेल मत करें कुछ भी मत करें हम आपको support नहीं दे सकते इस सम्धिंग लाग देस ओक डिमांडिंग customer का मतलब next आ रहा है price customer willing to pay is low और cost भी लो है तो यह तो ठीक है कि का price भी नहीं देना चाहता और उनको serve करने के लिए हम लोगों का कोई cost भी नहीं है तो कौन सा customer है price conscious customer है तो उस customer के लिए इस particular customer के लिए हम लोगों को क्या करना है हम लोगों को कुछ भी नहीं करना है मतलब they are not actually willing to give you profits why because they are price sensitive so आपको जैसा चल रहा है वैसा ही चलाना चाहिए अगर यह customer आपके साथ है तो मतलब in customer को तो नहीं बोल रहा है resources नहीं देना चाहिए cost को कम करना चाहिए और इसके साथ price conscious customer के साथ आपको कुछ भी नहीं करना चाहिए you don't have to do anything you just let them come with you as it is आ रहे तो आने दो okay but don't try to give them much of the resources again because that will increase your cost then there are some customers whose willingness to pay is also high but the cost of serving those customers is also very high they are service conscious customers okay so यह जो customer होते है न यह जैसे हम लोग है for example मैं अपने vendors लोगों का यह वाला customer हूँ ठीक है जैसे यदि मैं अपने यह software लेता हूँ मैं अपने यह website develop कराता हूँ मैं अपने cameras लेता हूँ मैं अपने book binding कराता हूँ so what kind of customer I am to them is I am a service conscious customer I am giving them high price also but at the same time when I am giving the price I just don't let it go I demand high service as well so for serving me they have high cost but they recover high price from me also okay so those are service conscious okay some business are doing this kind of business service conscious customer को लेके चलते है so they are happy okay cost भी है तो मेरा price भी है तो I am able to set off but again there is a risk in the organization if I am having such customers because these customers if they default at any point of time I will be at high risk because their cost of serving is very high the most popular of all is this kind of customer where willingness to pay is also high and cost of serving those customers is very low you will find this kind of clients in your CA firm who come once in a year and there is a very less load of serving them less resources required very less resources required and they pay handsome fees so इस तरह का कस्टमर ही हम लोगो को खोज के ज्यादा से ज्यादा एक्सेप करना है the aim is to attract as many accepting customers as possible okay but many organization fall into the demanding category that is the biggest challenge steps in CPA क्या है कि आप CPA कैसे करतो सबसे पहले तो अपने customer group को split कर लो segments में कि वो large scale है wholesale है small scale है retail है फिर उन सबका annual revenue जानो फिर उनका cost of serving the segment जानो फिर आप revenue cost जानगे तो profit भी आगया फिर देखो किसको किसको retain करना है और फिर किसको किसको re-engineer या eliminate करना है ठीक है eliminate is never never to be given an option in unless you have you know reached sky heights something like that every customer is very very important so re-engineering कर सकते हैं आप resources generalize कर सकते हैं जैसे गूगल ने देखे अपना जो इतना बड़ा इंपायर बनाया वो पहले free वाले customers को ही ले लेके बनाया पेटीम ने भी इतना कुछ बनाया ओबर ने इतना कुछ बनाया है तो यह सब यह लोग क्या कि free customers को ले लेकर फिर धिरे-धिरे-धिरे सब को convert किया तो जो free वाले हैं वो भी important customers होते हैं उनके साथ आप generalize resources में play करिए नेक्स्ट आ रहा है आपको हमने बोला है कि एक नया concept है customer lifetime value सिये में और सिये ओल्ड में एक theory concept है सिये नियू सिलेबस के लिए इसमें एक practical concept भी है यह अपने डीजेवी बुक में आपको मिल जाएगा अगर आप लेटेस बैच में class लिए तो आपको उसमें अपडेटेडी मिलेगा customer lifetime value यह क्या concept है इसमें हम लोग हर एक customer का net benefit निकालते हैं net profit निकालते हैं और फिर देखते कि वह कितना साल तक हमारे साथ ऐसा profitability हमें देता रहेगा जैसे फर इंस्टेंस एक समझे एक एक example हम लोग जो class में कराते हैं इसको लेकर वो कराते हैं आपका एक मान लीजिए उनिवर्सिटी के एरिया में एक city में उनिवर्सिटी बहुत बड़ा एक है उसके एरिया में multiplex theater चलता है तो वो theater वाला का major जो customer है वो university के students है तो एक-एक student यदि उनिवर्सिटी में आते है तो चार साल पड़ते हैं तो उसके customer का life है चार साल तो उसको जो भी कमाई मिलेगा वो उस चार साल से ही मिलेगा तो एक-एक customer वो calculate करता है कि पहला year आएगा तो हमें कितना देगा दूसरा year आएगा तो हमें कितना देगा तीसरा year आएगा तो हमें कितना देगा चौता year profits from a customer आपने निकाला, that is called as customer lifetime value, ठीक है, जिसे हम लोग भी आपके लिए सोच सकते हैं, करते नहीं है, सोच सकते हैं, जिसे इंटर में यदि आप हमारे पास आते हो, पढ़ने के लिए cost, fm, tax, जो भी हमारे आपे subjects होते हैं, तो आप इंटर में आते हो न, तो आपका हम लोग क lifetime value निकाल सकते हैं, कि आप इंटर में आए, तो इतना समय आप इंटर में रहोगे, तो इंटर में इतना मुझे revenue दोगे, तो final में इतना revenue दोगे, और उसके बाद, actually हमारा कोई as such अभी right now service नहीं है, कि हम उसके बाद भी आप से कुछ revenue ले पाएं, हाला कि we are planning to do something for qualified students also, later on in some point of time, so अगर हम वह अभी नहीं करते हैं, तो हमारे customers का, यानि students का, जो life है हमारे साथ, वो inter से उसका final का journey तक है, जो maximum मुझे लगता है, दो साल होता है, तो मेरे case में first year में मैं देखता हूं, inter से क्या revenue है, और second year में मैं देखता हूं, उससी student का final से क्या revenue है, तो वो revenue के बाद मैं उसका cost minus कर दूँ और support cost भी minus कर दूँ तो जो profit है, उसका present value लूँगा, तो आ गया student lifetime value, वैसे customer lifetime value, सबसे easy होता है, यह वाला analysis का सबसे easy काम होता है, जहां पर जैसे university का ही समझो, for example, या school का समझो, एक बच्चा जदी class 1 में admission लिया, तो वो class 10 तक continue करता है, तो हर एक decade 10 तक का, 10 साल का life है, school में वो 10 साल बिताएगा, तो हर एक साल उससे कितना हम लोग collection करेंगे, उस बच्चे के पीछे cost कितना है, और फिर उससे हम हर एक बच्चे का lifetime value निकाल सकते है, so in general ये concept ज़्यादा तर वहां use होना चाहिए, जहां पर consistency रहता है customer का, lifetime value आप ऐसे जग बच्चे कर लेते हैं, तो क्या हमारा lifetime value कुछ भी नहीं है, बट क्या हो रहा है, जिसे आपको एक और चुछ बताते है, Amazon, Paytm वगरा ये सब lifetime value खुद बखुद कर लेते हैं, by seeing your trend, मतलब इनका analytics इतना powerful है, बैकेंड में कि वो trend पकड़ लेते हैं, कि आप यह दी first time आज मेर आप कितनी बार हमारे पास आते हो, और overall हमारे साथ रहकर कितना हमें transactions देते हो, या कितना हमें revenue देते हो, benefit देते हो, उनका data analytics से वो लोग पता लेला लेते हैं, anyways, सब चीज में science involved है, data science involved है, तो आप कच भी कर सकते हो, but सबसे easier way में होता है, जैसे school में, university में, जहां पे customer fix र नहीं है, तो AMC में जहां बन जाते है, तो वहां पे, आपका customer का life determine करना easy हो जाता है, या gym का example भी ले सकते है, thank you Manisha, so there is a question here, list of service organization where CPA is suitable, that is important question for exam, especially for CNU syllabus, कहाँ कहाँ CPA लग सकता है, financial institution like bank, insurance companies, okay, वो लोग करते हैं, बैंक में, जो मान लीजिए, एक होता है, साधारन आदमी, जो account खुला है, savings account, उसको लोग उतना पता नहीं देते हैं, ठीक है, फिर जहां पता चलता है, corporate आ जाता है, company का account खुलता है, तो वहां पे लोग एक RM appointment कर देते हैं, relationship manager, वो अलग से support करता है, फिर जैसे जैसे account का scale बढ़ता है, वहां पर उनका, वहां पे bank में volume transactions उनको दिख रहा होता है, तो वो फिर उसमें और भी resources देना शुरू करते हैं, जितना ज्यादा, you know, उनको volume मिलता रहता है, उतना ज्यादा bank support देना शुरू करता है, ठीक है, hospitality services like hotel, travel agents, tour operators, professional services like accounts, audit firms, law firm, consultancy firm, logistic and freight companies that transport goods to various destinations, जहां पर basically service industries जो है, वही सारे नाम है, आप देख लिजे, सारे service industries में CPA बहुत पुपलर है, exam में ऐसे question आता है, name to organizations where CPA would be more suitable, so you have to write the names of the business industry, like bank, insurance company, hotel, ऐसा करके आपको लिखना होगा, even telecom भी, you can write, there also customer profitability analysis is possible, how, because there can be customer group for say retail, like we are retail users, अपने individual connection जब ले रहा है, then there are corporate users, so retail और corporate में लोग अपना service भी अलग रखते हैं, support system भी अलग रखते हैं, और accordingly उसका cost भी अलग होता है, तो profit भी अलग होता है, so what is the benefit of customer profitability analysis, which it helps you to identify which customers are eroding profitability and which are, and which are contributing, कौन profit बढ़ा रहा है, कौन घटा रहा है, it can help to provide a basis for constructive dialogue between the buyer and seller to improve margins, जैसे अगर आप analysis अच्छे से किये हैं, तो आपको पता चलता है, कि हम क्या आगे जाके बात करें, जिससे कि हम लोगों का win-win situation create हो, ठीक है, so ये तीनी part है strategic analysis में, एक तो वो type 1, type 2 वाला growth price और productivity effect हो गया, और दूसरा DPP हो गया, और तीसरा CPA हो गया, CPA में बस खाली आप ध्यान दे के आज का काम आपका home task ही रहेगा, कि एक CPA का कोई भी सम उठा के उसका जो comment part होता है, उसको एकदम ध्यान से सारा एक सम का पूरा comment अच्छे से पढ़ लेना, और marking कर लेना, exam में चाहे जो भी तरह का question आए ना, तो वो ही comment आपका काम आजाए के लिए बोल रहा हूं, CPA का सम में, जो comment वाला एक page लिखावा होता है, उसको एच्छे से एक को बहुत अच्छे से पढ़ना, और इतना अच्छे से पढ़ना कि इसी से ही हम exam में यदि मेरा same question आ गया, तो मैं इसी से ही points उठा उठा के लिख सकूँगा, ठीक है, so यह खतम ह हो गया जी, okay, so strategic analysis is over, चलिए हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, आप लोग तो बड़ा intelligent intelligent questions, examples दे रहे हो, ICI का example भी बहुत अच्छा, ICI में भी students में को लोग CL भी निकाल सकते हैं, very good, so guys next chapter for today is divisional transfer pricing, divisional transfer pricing में आजाओ, divisional transfer pricing में आजाओ, इस दिपेश जोसी, I have read your comment, please give more time in revision of chapters like transfer pricing and standard costing, जिस चीज में जितना ज़र्वत होगा उतना समय दे ही रहना, more और less कैसे define करें, आप बताईए, जिस में जितना ज़र्वत है समय उतना ही दे रहे हैं, कहीं compromise करता वाल दिख रहा हूं क्या मैं आपको, ठीक है, रेडी हैं आप लोग, चलिए, let's start divisional transfer pricing, यह chapter का question usually exam में हमेशा ही आता है, as you know, चाहे CA हो, चाहे CA में हो, चाहे old syllabus हो, चाहे new syllabus हो, ठीक है, तो CA में थोड़ा comment oriented भी आ रहा है, और बाकी जगा normal calculation आ रहा है, बाकी जगा normal calculation है, so let's focus, understand the theme of the chapter, okay, obviously it won't be possible for me to solve any kind of sum, if I am solving sum, then this doesn't remain the revision course, it becomes a crash course, I am not doing a crash course, I am just revising, the last moment revision, in last moment revision it is usually not possible to solve any kind of sums, okay, and we don't advise also students to solve any sums in last moment, okay, if you have forgotten any question or approach, then that is a different issue or otherwise we are supposed to just recall our concepts, okay, the aim of the course is to recall the concepts, not to solve the chapter, okay, so let's focus now, divisional transfer pricing, organization work culture, organization work culture, एक concept में आपको पढ़ाता हूं generally कि organization कैसे organize किया जाता है, to make it run smoothly, one it can be centralized which we also called as functional system, another it we call as decentralized which we call as divisional system, तो आपको सीखना क्या है, advantages और disadvantages of centralization and decentralization, ठीक है, centralized system में एक चीज़ याद रखो कि हमारे जितने divisions हैं, वो सारे divisions cost center कहलाते हैं, divisions are cost centers, under centralized system our divisions are cost centers, okay, and under decentralized system our divisions are profit centers, हमारे जो divisions होता है हम उनको profit center बुलाते हैं, क्या बुलाते हैं, division को हम profit centers बुलाते हैं, centralized में divisions are cost centers & decentralized में divisions are profit centers, centralized में हैच-ो होता है जो सबको kontrol कर रहा है, सारे डिविजन को control कर रहा है डिविजन के उपर खर्च कर रहा है डिविजन अपना जो काम बोला जा रहा है वो करके दे रहा है decentralized में क्या हो रहा है divisions अपना डिविजन अपना independently operate कर रहा है HO से guidance ले रहा है खुद कमा के लागे HO का profit का target पूरा कर रहा है तो उसमें क्या होता है सब कुछ centralized होती है तो individual division मालीजे इंडिया भर में division spread हो सकते हैं country wide वो spread हो सकते हैं तो individual division का operations cost कम हो जाता है because सब कुछ centralized जैना तो बहुत सारा resource common pool में procure कर लेते हैं centralizedization का फाइदा है common pool में procure हो जाता और फिर सब जगा बटवा दिया जाता है तो volume में procurement वगरा होगा तो economies of scale मिलता है फिर there is no diversion from overall strategy why because बुद्धी लगाने वाला है चोई है तो डाइवर्जन होने का chance नहीं होता disadvantage क्या है कि it involves top management in day-to-day activities top management को खिचिर खिचिर रोज का करना बढ़ेगा disadvantage के divisional manager कभी-कभी boss का बात को सुनते नहीं है चो का बात को समझते नहीं है restraint रहता है एक अंदर में to accept all the policies of the HO because they always feel that HO makes policies only to make them feel inferior but that may not be the case disadvantage एक और क्या है कि समझो किसी division के यहां पर कोई नीड कोई प्रॉबलम आया कुछ ऐसा situation है जिसमें डिसद्वान जिसमें वहां पर यूनो प्रॉबलम आ रहा है कि आर ना अबल तो solve a problem or they are needing some approval of HO so what will happen is if that happens centralized system अगर centralized system होगा ना तो what will happen is the decision would be delayed the decision would will delayed okay चलिये लेट्स कंटीनिव डिविजन जब कॉस्ट सेंटर के तरह organize किये वे होते हैं एक और चीज़ उसमें ध्यान रखना कि आप HO अग्यदी हो तो सारे division manager रहना सब duty वाले आदमी रहते ज्यादा तर ड्यूटी वाले मतलब मुझे इतना जाना है इतना जाना है low employee moral मतलब उनको वह नहीं रहता कि मुझे कुछ करना है कंपनी को कहीं ले जाना है example जैसे सरकारी दफ्तर सब हो सब controlled centralized system है decentralized कुछ है नहीं तो वहां पे कोई employee मोराल नहीं रहता कि हमें कुछ ऐसा कर देना है कि देश का नाम पूरे विश्व में हो जाए ऐसा कुछ नहीं बस अपना duty बजाना है उसमें भी कम समय देना है थोड़ा जितना मांगा उससे कम ही देना है कि वहां इतना bureaucracy develop हो जाता है चो के कारण कि वह employee का motivation नहीं रहता कि हमें life में कुछ आगे करना है जैसे मैं generally कई बर students को भी देखता हूं कि ऐसे तो UPSC वगरा इतना कड़ा exam है इतना tough exam है मेहनत करके पढ़के बनते भी हैं और फिर बनने के बाद motivation सारा ठंडा हो जाता है बिकाज वह bureaucracy जो है उसमें वह सारा moral वोराल जो शोर्ष सब एक दो साल तीन साल तक चलता है और बहुत कम लोगी होते हैं 1000 में या 10,000 में जो कुछ आगे कर पाते हैं उतना motivation वह रख नहीं पाते हैं long term के लिए so this is very common okay so divisions यहाँ पर बहुत low moral feel करते हैं उपर से group को भी कभी पता नहीं चलता उपर से एक और problem है group level पर हेचो level पर पता नहीं चलता इनको कि हमारे लिए कौन सा division अच्छा काम कर रहा है और कौन सा division काम नहीं कर पा रहा है so एक और problem क्या है यहाँ पर divisional profitability cannot be ascertained divisional profitability cannot be ascertained जो भी profit आता है वो group level का आता है तो group में total profit आ रहा है बस यह नहीं पता चलता है कि किसके कारण कितना profit आ रहा है so this is another disadvantage of centralized system तो कभी भी मुझे कभी किसी का behavior पसंद नहीं आया कभी किसी का रुतवा पसंद नहीं आया कोई गलती दिख गई तो मैं उसको निकाल भी सकता हूँ क्योंकि मेरे को तो पता नहीं न उसका importance क्या actually कमनी में overall profit में उसका contribution कितना है मेरे को कभी जमाने किसी कारण से तो मैं किसी division को बंद भी कर दूंगा तो कोई बड़ा बात नहीं क्योंकि मेरे पास कोई as such profit का data नहीं है कि मैं उसको फिर सोचू कि financially मेरे को क्या benefit दे रहा है बस non financial reasons पर non financial basis पर मैं decision लेता रहता हूँ सो दाट इस the limitation तो उसका advantage भी है तो limitation भी है वहें decentralized में में आते हैं तो decentralized में क्या होता है कि हर division manager को autonomous authority दे दिया जाता है कि आप अपना division को खुद चलाओ खुद resources procure करो खुद अपना मेरे से working capital ले लो और खुद अपना उस goods को बना कर बेचो service देना है service दो और profit लाके दिखाओ उस profit में आपका salary भी आ जाना चाहिए और उस profit से अगर मुझे जमा तो मैं आपको थोड़ा incentive भी दिया करूँगा तो वो incentive का लालच में हमारे division manager थोड़ा और जोश में काम करता है उसको यह लगता है कि मैं मेहनत करूँगा तो मेरा division grow करेगा और division grow करेगा तो मेरा profit भी बहुत बड़ा बड़ा amount आएगा तो मेरे को भी extra कुछ मिलेगा तो मैं अपने life का goals भी fulfill कर पाऊंगा ठीक है तो इसलिए आप देखो मुझे remuneration का concept में variable profit share का concept इसलिए डाला हुआ है कि यह इसलिए डाला हुआ है because बड़ी companies जब division managers appoint करती है तो वो उनको पूरा independent authority दे देती है समझदार आत्मे को चुन क्या point करो experience को या फिर हमारी company में जो कई साल काम कर चुका उसी को promote करो और फिर उसको पूरा independent authority दे दो ठीक है औ और उसके बाद उसको एक profit का share भी दे दो जिससे कि वो इतना owned feel करेगा company में कि वो अपना company समझ को चलाएगा फाइदा क्या रोज-रोज का अनाकानी से problem से हम लोगों का कोई लेना देना ही नहीं है ठीक है रोज-रोज का problem से हम लोगों का कोई लेना देना ही नहीं है So this is what I wanted to say रोज रोज का समस्या का हम लोगों का कुछ करने का ही नहीं है So that's the best part of decentralized system यदि आप देखे हैं जैसे Google का founder कौन था Google का founder था Mr. Larry Page बट नाम किसका आता है हर समय Google को संभालने वाला सुन्दर पिछाई तो सुन्दर पिछाई कौन है वो alphabet नाम का एक group है जिसका एक division है Google और Google का head है सुन्दर पिछाई तो सुन्दर पिछाई एक actually manager है जो Google को head करता है और अपने management का वो company से salary लेता है as well as company उसको Google का profit sharing भी देता है as well as बहुत सारा ESOP भी दे देता है जिससे कि वो अपना company समझ के उसको चलाए उसको उतना इज़्जत दे देता है उतना respect भी मिलता है चारो तरफ से वही face of the company बन जाता है इससे फाइदा क्या है ultimately owner तो Larry Page ही कहलाएंगे अब Larry Page को day to day affairs में involved होने का कोई जरूरत ही नहीं है ठीक है so the best advantage here is decision making quality अच्छा हो जाता है speed यानि की decision making के लिए approvals का ज़रत नहीं है motivational है delegation of decision making motivational for the managers उनको ऐसा लग रहा है कि हम कुछ बन सकते कर सकते delegation हो जाता है decision making का autonomy मतलब खुद से सब कुछ सोचो और करो allow top management to focus on strategic rather than operational top management क्या चीज़ में focus करना शुरू करेंगे और long term में हमें क्या क्या करना है यह ना कि दोज रोज एक एक operation पर दिमाग लगाना है reduce head office बुरियो के सी तो head office का involvement यहां पर कम है तो हर एक manager अपने आप में empowered feel करता है तो accordingly motivated भी रहता है moral भी हाई रहता है good training ground for juniors and middle management sometimes junior को है न कभी-कभी हम लोग ऐसा बोलते हैं खुद से सोच के देखो अपने आप autonomous decision लो तो एक तरह से वो training ground भी होती है जैसे बच्पन में जब अपने छोटे थे तो हमारे भमी पापा हमारे साथ centralize system चलाते देखी जो वो बोलते ते वहीं हमें करना होता था हमें भी कुछ करना होता था हम उनसे पूछ के करते थे वह हमें आतमे जो रुपए देते थे था हम उसी से सब को चलाते दे रैट वर देरे देरे जब हम बड़े होने लगे तो फिर उन्होंने हमारे साथ डिसेंट्रलाइजेशन शुरू किया ठीक है तो कई सारी चीजें हैं डिसेजन मेकिंग हम लोग अपने लेवल पर करते हैं वह बस हमें गाइड कर देते कि कैसे सोचना है वह एक्जैक्ली हमारे लिए डिसेजन नहीं लेते हैं राइट जैसे आपको अगर आप सीए के बाद क एक और प्रब्लम होता है अगर मैं सब सारा डिसेजन मेकिंग अपने जुनियर्स पर छोड़ दूँ तो क्या पता वो जुनियर्स मेरे को बरबाद करेंगे कि आबाद करेंगे पता नहीं रहे यह रिस्क हो जाता है और फिर वो अपने इंट्रेस्ट के लिए काम करेगा कि कंपनी के इंट्रेस्ट के लिए काम करेगा एक दूसरा रिसक हो जाता है आप कैसे जज़ कर सकते हो किस तरह से आप अग्रिमेंट लिखवा कर भी आप कैसे जज़ कर सकते हो कि कोई आपका फाइदा करेगा कि नहीं इसलिए ग्रूप लेवल पर सिस्टम क्या होता है यह डिसेंट्रलाइज सिस्टम का एडवांटेज को रखने के लिए को कंट्रोल करना चाहिए जैसे हंड़ेट परसेंट में खूझ सेने कर लेना चाहिए आप के लिए आपको बोलून है डिसेंट्रलाइजेशन काफी हद तक कर दिया गया आपके घरवालों से कि आप चलो अभी आपको रिविशन क्लास करना था उसके लिए सौ रूपया देना था तो hardly शायद आपको बहुत जादा अपूरूवल लेकर ये जॉइन करने का जुरुत नहीं पड़ा होगा ठीक है ऐसी आपको नास्ता में क्या खाना है तो अपने तरफ से बना के खाने की अगर इजाज़त है घर में तो अराम से आप खा सकते हो मतलब there are many decisions that you take independently but it's not that each and every decision of your life you can take independently right now at this age तो वो डिपेंड करता है आपकी maturity पर group का belief पर आपके उपर head office कैसा belief कर रहा है कल आप आज ही आज मालीजी decision ले लिए कि अप मेरे को तो इसी से शादी करना है और वो decision आप अपने आप ले लिया और आज ही शादी करके घर में बहू को ले आए अब अचानक इसा decision आप ले लोगे तो घर वाले थोड़ी accept करेंगे आपका आप बोलेंगे कि नहीं आप तो हम लोग मेरे को हर चीज में आप बोली रखे थे कि अपने से सोचो अपने से सोचो अपना भला खुच सोचो तो मैं जैसे revision class अपने से किया मैं pen करीदने जाता हूं अपने तर कर सकता हूं इसा नहीं होता degree of decentralization को हम लोग limit करते हैं कि हम 100% आपको decentralize कर देंगे कि हम 80% करेंगे कि हम 20% करेंगे यह हमारा choice है हम control करेंगे आपको कि कुछ particular decision अभी भी हम ही लेंगे आपके लिए आप अपने आप नहीं लेंगे ठीक हैं सो कुछ particular decision कौन कौन लेगा head office लेगा और बाकी सब decision autonomous हो जाता है तो decentralization का rule यह होता है कि don't decentralized fully otherwise you will lose 100% control so disadvantages क्या है dysfunctional decision making इसका दूसरा नाम होता है suboptimal decision making suboptimal decision making ठीक है suboptimal का मतलब क्या होता है कि group का फाइदा सोचे बिना division अपना फाइदा के लिए कुछ भी कर सकता है group को क्या चीज में benefit होगा वो सोचे बिना वो अपने फाइदे के लिए कुछ भी कर सकता है फॉर इंस्टेंस वो ऐसा भी कर सकता है कि जैसे एक machine है फॉर इंस्टेंस वो machine में पूरा वो absolute हो चुका है उसका एक बुक वैल्यू है जिसके कारण overall एक investment का वैल्यू है आपका group से एक target दिया हुआ है कि तुमारा return on investment इतना percent कम से कम आएगा तो तुमको incentive देंगे तो वो चाहेगा कि मेरा books में investment amount ज्यादा ना आए ठीक है investment amount ज्यादा ना आए क्यों क्योंकि उसका फिर return अगर एक समझो x amount है अगर investment amount बढ़ जाएगा तो फिर क्या होगा return on investment गिर जाएगा तो उसका target of incentive accomplish नहीं होगा तो वो क्या करेगा investment amount ज्यादा ना आए इसलिए पुराना outdated machine में अपना काम चलाना शुरू करेगा वो नया machine लाने का सुझाओ company को दे गए नहीं ग्रूप को दे गए नहीं quality यह होता है dysfunctional और suboptimal behavior when you delegate everything to your when you delegate everything to your managers again बहुत सारा delegation करने से सब को independent बना दी वो अपना independent वो अपना independent वो अपना independent वो अपना independent सब को हो सकता कभी-कभी common resources की जरूरत होती है बट सब independently अपने जरूरत के इसाफ से procure कर लेते हैं तो सब कोई थोड़ा-थोड़ा volume अगर buy करेंगे तो cost of procurement या cost of doing business कभी-कभी higher हो जाता है और यह centralized रहने से cost of doing business low cost पे आता है cost of activities that are common maybe greater दूसरा एक और लास्ट पॉइंट के है loss of control by top management इसका advantages में फाइदा में और भी points अब जोड सकते हो advantages में now division profitability can be known divisional profitability can be ascertained so you know whether division are financially profitable to you or not okay you get to know this that division are financially profitable to you or not so particularly centralized सही है कि decentralized सही है it is just like a glass of पानी है उसमें आधा भरा है और आधा खाली है कौन सा सही है कौन सा गलत है कोई नहीं बता सकता आधा भरा है तो भरा भी सही है आधा खाली है तो आधा भी सही है depends on what approach you want to follow in your organization particularly यह देखा गया कि जितने भी वर्ल्ड में large scale organization है वो large scale तभी बन बाए है जब उसका जो मालिक है जो visionary है वो relief हुआ है वो relief हुआ है मतलब day to day affairs से अपने आपको वो उपर ले गया है तब वो और दूर तक अपने organization को ले जा पाया है जेनरल रूल क्या होता है जो organization का मालिक होता है वही वही अपने organization का size को पूरा देख पाता है कि मैं कहां तक इसको ले जा पाऊंगा तो उसको वो vision को reality में convert करने के लिए अपने day to day affairs से free होना पड़ता है ठीक है अगर वो day to day affairs में लगा रहेगा तो अपना organization को कभी भी अपने सोचे वे milestone पर या destination पर नहीं ले जा पाथा तो उसके लिए organization का मालिक को founder को free होने के लिए आपको हमेशा decentralization में आना ही पड़ेगा अब decentralization में आते हैं तो हर एक का अपना समस्या है तो इसलिए हम लोग क्या बोलते degree of decentralization should be controlled मतलब 100% decentralized कभी नहीं करना चाहिए और उपर से फिर लगाता training वगरा होगी आपका review system तगड़ा होगा तो यह सब भी curve out हो सकते हैं जैसे cost of activities that are common to all आपको एक centralized procurement system जो मैंने आपको HP का example BPR के वक्त दिया था वैसा आप कुछ centralization system बना सकते हैं तो इसके उपर काम हो सकता है loss of control के उपर काम कैसे होगा control by limiting the degree of decentralization हर चीज सब को मत अपने आप करने दो कुछ चीज पर रोक लगाई दो वह सब possible होता है policies बना बना के सब कमनिया करती है और dysfunctional decision making को हम सर कैसे रोकेंगे इसके लिए आपको मैं अपने जो head है उसका selection process में बहुत ज्यादा ध्यान रखना पड़ेगा और इस head को लेकर ऐसे भी सोचना है कि लगातार आप इनसे मिलते रहे रिव्यू करते रहे इनका कुछ भी अगर लक्ष लक्षण बोलते हैं लोग लक्षण गरबर लगे तो आप तुरंत एक्षण लीजिए सीरियस रखे और अपने इंडिपेंडेंट ओडिटर्स को साथ लेके चलिए जो इनके कारणामों को रिव्यू करेगा इसलिए concept आता है management auditor का management auditor इसको अपने साथ रखिए जो इनके activities को review करते रहेगा और आपको report देता रहेगा correct so all those आप अगर वहाँ पर खर्चा करेंगे तो आपका रोज-्रोज का समय खराब नहीं होगा और आप अपना organization का size को और दूर-दूर तक ले जा पाओगे so these are some disadvantages though there are many advantages also preferred is always decentralized okay some of those in favor and against are linked in case of decentralization for example the ability of decentralized operational managers to make speedy decision अगर वो speedy decision लेगा ये वाला चीज पे linking के अगर वो decision speed में लेगा तो वो timely inform नहीं कर पाएगा group head को और inform नहीं करेगा तो group का control ही चला गया तो ये loss of control हो गई होगा so कहीना कहीं advantage आता है तो disadvantage भी वो साथ ले के आता है for example the ability of decentralized operations manager to make speedy decision will increase the lack of control in circumstances in which the head office cannot be informed of these decisions in a timely manner okay so इससे मैं ये समझाना चाहरा हूँ कि decentralization में हर एक disadvantage का solution है but long term growth के लिए decentralization ही preferable है ये पूरा जो chapter बन के आया है ये chapter जो हमने create किया है from the viewpoint that the companies will run in decentralized manner decentralized manner में यदी company अपना organize कर लिया division A बना लिया B बना लिया C बना लिया something like that has happened division A is there B is there C is there okay now सब अपने अपने चल रहे है तो अपने अपने चल रहे है तो ये अपना procure करता है अपना बेचता है ये बी भी अपना procure करता है अपना बेचता है तो सम्टाइम जिसा हो सकता है कि आपका division A का जो output है वो B के लिए input है अगर आप सब को independent बना दियें तो सब अपना अपना खरी देंगे अपना बेचेंगे पट A का output यदि B को दे दिया जाए तो A B में purchase sell relationship आ जाएगा और अगर ये लोग जो बाहर से transaction करते हैं वो घर में internally transaction करें तो उससे group का हिम्मत और confidence बना रहता है बिकॉस जितना जादा बाहर से procurement करते हो या सेल करते हो तो रिस्क भड़ता है और यही यदि मैं within the group सब कुछ एक transact करू तो इससे क्या होगा मेरा सेल कहीं न कहीं मेरा सेल कहीं न कहीं secured है purchase भी कहीं न कहीं secured है जैसे बी का सारा purchase यदि ए से होता है तो उसको quality issue नहीं है उसको delivery का time का issue नहीं है भागेगा नहीं supplier और यह भाहर से लेता है तो उसको risk face करना पड़ता है नहीं इदिया ताइम पे तो और ऐसी ए अपना output B को बेचता है तो बाहर में customer खोजने का tension नहीं है एक को payment नहीं मिला कहीं बाहर का customer से तो उसका tension नहीं है सब कुछ internally arrange हो जाता है अगर A और B में internal arrangement होगा तो A का question आ सकता है mind में कि मैं बाहर में बेचता हूँ तो एक price पे बेचता हूँ एक profit लाता हूँ उस profit पे मेरा incentive है अब आप बोल रहे है sir A सारा का सारा output यदि B खो दे दे अपना बाहर में ना बेचे तो फिर उसमें sale price क्या होगा उसमें भी profit आप मुझे recognize करके मेरा incentive दो गया एका concern खली अपना incentive के लिए ग्रूप आके ऐसा policy बनाता है उसमें भी आप सोचना कि आप जैसे बाजार में बेचते हो वैसी आप B को बेचो आप अपना books of account जो बना रहे हो ना division A है उसमें आप उसको sale के तरह ही लिखो और B को बोला कि आप उसको purchase के तरह ही note करो आप जैसे बाजार से खरीद तो वैस बोलेंगे A को payment कर दो A को बोलेंगे B से payment लो आप अपना जैसे revenue collect कर तो वैसे आप collect करो और internally जब आप में transaction हो रहा है तो उस समय हम अपना transaction का जो price है उसका नाम थोड़ा सा sale price के जगा transfer price रख देते है transfer price क्यों रखते है क्योंकि ultimately A से B में जड़ी जा रहा है तो owner उसका group का head है A से B में जा रहा है तो ownership transfer नहीं भी होता है तो group के control में सब कुछ है बोलकर owner उसका अभी भी group है तो इसलिए since यहाँ पर ownership change नहीं हो रहा तो यह transaction का नाम transfer रखेंगे sale नहीं रखेंगे और transfer के लिए जो price हमने सूचा उसका नाम transfer price है since यह within division हो रहा है तो divisional transfer pricing इसको भी ब बुला दिया तो division A जो बाजार में sale करता था उसको बूलेंगे आप B को कर दो B जो बाजार से purchase करता था उसको बूलेंगे आप इसे ले लो और एकदम जैसे natural transaction होते है सब वैसी करो अपने independent capacity पर ही करो बस आपस में ताल मिल जादा बैटा ओ अब कभी कभी यह होता है ना ज example ऐसा हो सकता है बी का आगे goods भी का ही नहीं बी ने payment कर दिया एको तो A का सारा चीज बी में चला गया था बी सारा A से ही buy किया और फिर B को बहुत loss हो गया उसका आगे कुछ भी का ही नहीं तो उसका profit negative जैसे ही आगया उसको कुछ incentive नहीं मिला बट A का सब कुछ भी गया था और कौन खरीद लिया था B खरीद लिया था तो A के यहां profit A profit आगया तो उसको incentive मिला जब group overall annual appraisal कर रहा था तो देखा कि यह को बहुत profit हो रहा है B को loss हो रहा है तो B को incentive नहीं मिला A को incentive मिला तो क्या problems होई उसको जाने बिना divisional managers आपस में वो jealousy feeling पैदा कर लेते हैं B यह incentive मिल गया तो वो आपस में jealousy feeling एक और आजाता है यह decentralization के कारण यह jealousy feeling के कारण अब भी क्या करता है na dysfunctional behavior करता है dysfunctional decision making करता है वो सुचता है अगली बार यह से लेंगे ही नहीं अगली बार हम मर जाएंगे लेंगे यह से नहीं लेंगे मेरे कारण उसको benefit मिला जा बेच के लोता है बाजार में बेचना है तो मैं तुमसे सारा ले लेता हूं तो इतना आज बड़ा बन रहा है अब अगली बार भी बोलता है मैं बाजार से ही लोंगा सारा का सारा बाजार से ही लोंगा भले फिर loss खा जाओं बट इसको तो incentive नहीं मिलेगा ना तो यह जो jealousy feeling का problem है decentralization में यह creeping करेगा तो इसी को solve करने के लिए group का involvement का हर समय जरूरत होता है group ऐसा नहीं बोल सकता कि आज से मैंने तुम लोगों को independent कर दिया आप से तुम लोग तुमारा सोचो और company को चलाओ ऐसा नहीं हो सकता यह पूरा का पूरा छोड़ देना ही सबसे बड़ा खत्रा है हमे आपको decide करना है कि is he allowed to switch to external customers, external buyers rather than buying from division A. So why is he switching? यह approval वो लेगा तभी वो कर सकता है ऐसा आपको control करना पड़ेगा और time to time दोनों manager को समझाना होगा कि तुम लोग overall group के angle से सोचो group को फाइदा कराओ तो फिर तुम लोग को incentive मिलेगा ना कि सिर्फ अपना फाइदा कराओ के books म incentive लेकर आओगे तो incentive मिलेगा ठीक है तो इसमें क्या होता था जब मान लीजे A और B cross country में मतलब अलग अलग country में सोचो एक इंडिया में दूसरा Netherlands में तो दोनों जब cross country में हैं तो group कई बार क्या करता था in disguise यह divisions के थुरू tax avoidance करने की कोशिश करता था tax avoidance क्या concept होता है tax avoidance का concept होता है जिसमें हम लोग law को follow कर रहे tax का पूरा provisions को follow कर रहे हैं और फिर उसके बाद भी हम लोग tax बचा रहे हैं मतलब कोई loophole खोज के हम लोग tax बचाने की कोशिश करें तो group क्या करता था जैसे इंडिया में यदि मान लीजे कोई ऐसा rule है कि Netherland का जो सेल होगा कोई treaty हुआ है Netherland में जो सेल होगा उसमें कोई tax नहीं लगेगा ठीक है ओके ऐसा कुछ होता है मान लीजे के example मैं बोल रहा हूं तो इंडिया में सारा goods बनाएंगे resources सारा का सारा यहां create करेंगे और फिर सारा सेल Netherland को दिखा देंगे तो कि इंडिया बला बोला हुआ है कि Netherland को सेल करोगे तो टैक्स नहीं लगेगा तो गवर्मेंट ने ऐसा बोल रहा है और उसका पूरा फायदा उठा रहे हैं ओके और दूसरा केस होता है कि गवर्मेंट ने बोला आपने फायदा उठाया तब ठीक है मैं बोल रहा हूं टैक्स अवाइडेंस से उसका टैक्स देना बढ़ेगा अब इंडियन काउंटर पार्ट क्या कर रहा है सारा गुड्स कॉस्ट रिसोर्स इंडिया से प्रोक्यार करके कॉस्ट पर बना रहा है और उसको कॉस्ट से लेसर पे नेधर लेंड में बेज दे रहा है इंडिया काउंटर पार्ट क्या कर loss book क्यों कर रहें क्योंकि head office ने क्या बुद्धी लगाया दिगड़म क्या लगाया कि इंडियन counterpart जब यहां पर profit कमाएगा ना तो profit का 30% tax देना पड़ेगा वही नेधर लेंड का government का rules क्या है कि वहां पर यदि कोई profit कमाएगा तो सिर्फ tax rate 15% है तो ओविसले हम चाहेंगे ज्यादा से ज्यादा profit हम नेधरलेंड में कमाएगे वहां पर tax मेरा 15% है और इंडिया में tax मेरा 30% लग जाएगा तो head office बुद्धी क्या चला है चलो यहां पर प्रॉफिट सारा नेधरलेंड में गुझ करते हैं तो यहां पर प्रॉफिट पर टेक्स कम लगेगा करेक्ट तो इक तरह से यह त्रू क्या किया अपने डिविजिन के त्रूव टैक्स आवयडेंज किया तो इसको उपर लगाने के लिए income tax law में भी आपके transfer pricing provisions बनाए गए कि अगर एक group उस controller है उसके ही division के अंदर transfers हो रहे हैं तो उस में जो transfer price होगा वो fair price होना चाहिए ना कि जो भी price पे वो लोग books में entry कर रहे हैं मतलब वो cost से below पे नेधर लैंड में भेज रहा है तो entry कर रहा है cost से lower पर तो income tax बोलता है आप जो दिखाना books में दिखाओ वो आपका मर्जी है ठीक है वो आप जाने आपके shareholders जाने बट income tax perspective के लिए आपको वो transaction को fair price यानि कि arms length price पर दिखाना पड़ेगा और वो arms length price यदि आप नहीं निकालना जानते हैं तो income tax law में पांच method बताये गए उन में से कोई भी method को आप follow करके उसका arms length price निकाल सकते हैं CMA में सिर्फ एक बार question आया हुआ है कि आप tax का methods cost के paper में theory के तरह लिख रहे हो बाकी कभी और कहीं पे भी ये question नहीं पूछा गया न पूछा जाएगा मैं general knowledge के लिए generally बता देता हूँ अभी मैं इसको नहीं पढ़ रहा हूँ ये methods को समझाने नहीं जा रहा हूँ या आप अपने direct tax से follow करिएगा okay so income tax angle मैंने आपको बता दिया कि वहाँ पे transfer pricing provision क्यों है हमारा जो agenda है is chapter को पढ़ने का our objective of studying this chapter is to understand how our divisions are performing division का performance हमें check करना है हम लोग आए as a management accountant to understand how our divisions are performing यह हमारा divisions कैसे perform कर रहा है कितना अच्छा perform कर रहा है तो performance measure करने का तीन golden rule है यहां पे ध्यान रखो तीन golden rule है पहला golden rule है यह performance में हमेशा याद रखना financial और non financial दोनों को involve करोगे खली financial view से performance evaluation करोगे तो यह सारे आपके managers dysfunctional behavior में लग जाएंगे financial as well as non financial दोनों हमेशा perspective को involve करोगे दूसरा performance measure करते वक्त divisions का जो जो चीज आप consider कर रहे हो जो जो incidents या events या transaction consider कर रहे हो वो सारा का सारा ऐसा ही होना चाहिए जो division के control में था अगर कोई ऐसा incident है जो division manager के control में नहीं है तो आप उसको performance evaluation में नहीं लेना जैसे for instance समझी आपका एक travel house है okay travel house travel agency आपका और आपके बहुत सारे city में travel divisions है आपके divisions बने वे तो समझी मेगालय में आपका मेगालया जो जो नौर्ट इसमें अपना state है वहाँ पर आपका एक travel travel division है जो मेगालया का पूरा catering करता है मतलब वहाँ पर सारा का सारा business करता है मेगालय में बहुत famous है वह state for rainfall correct चेरा पुंजी जो highest rainfall receive करता है हमेशा okay तो rainfall बहुत famous है तो कभी कभी rainfall अती हो जाता है कि exist हो जाता है जिसके कारण पूरा state disrupt हो जाता हुआ पर ऐसा भी होता है तो पूरा disturbance आ जाने के कारण business effect हो गया okay as a consequence वहाँ का performance financially घड़ गया नहुं आप बूल रहे है performance तो जो होना था वो नहीं हुआ तो मेगालय के division manager को bonus नहीं मिलना चाहिए इंसेंटिव नहीं मिलना चाहिए अगर आप ऐसा कर रहे है तो आप कहीं गलत कर रहे हैं गलत क्यों कर रहे हैं क्योंकि अकल को rainfall अगर अती हो जाए तो उसमें वह manager क्या करेगा आपको सोचने का अपना तरीका बदलना पड़ेगा कि आप सिर्फ उसी चीज के लिए managers को charge करेंगे जो चीज उसके हाथ में controllable है correct तो आपको अपना revise plans बनाना पड़ेगा उसके लिए target जो बनाए तो उसको revise करना चाहिए based on the circumstances that actually were controllable and then you should compare whether he performed well or not इसके उपर budgeting chapter में question is CNU syllabus का case study का जो मैंने आपको हलका सा समझा भी दिया ठीक है तो कैसे control करते मैं आपको वह बता दिया so controllable factors पर ही आप performance measurement करोगे financial non-financial दोनों देखोगे और ऐसा rules बनाना हमेशा कि division को तभी incentive मिलेगा जब वो group के hit में सोचेगा और अगर group के hit में सोचा तो incentive जरूर मिलना चाहिए एक तो ऐसे बोलना है कि division को तभी incentive मिलेगा जब वो group के हित में सोचेगा जब वो group का benefit कराएगा और दूसरा वो ध्यान से सुनना दूसरा वो जब जब group का हित में सोचेगा तब तब उसको incentive जरूर देना तब तो यह आपका system चलेगा तीम golden rule, controllable, group profit से incentive link करना है और financial non financial दोनों पर performance measurement करना है ना कि सिर्फ और सिर्फ financials पर ओके तो अब अपने आते अगर की चार्ट देखते हैं कि अगर हम division का performance measurement कर रहे हैं तो there are two parts one is financial and another is other measure financial में क्या क्या चीज़ हम देख सकते हैं मेरे पास अपाय है ROI वाला system follow कर सकते है राई residual income या EVA economic value added या shareholder value added इन general हम लोग बुलते है profit margin देखते हैं order measures मतलब non financials जो consider करते हैं वह है balance scorecard performance pyramid building block performance prism triple bottom line जिसमें CA old में और CMA में सिर्फ balance scorecard है बाकी सब CA new syllabus में हम लोग पढ़ते हैं CA old syllabus और CMA वालों के साथ हम लोग balance scorecard पढ़ते हैं जिसको मैं अलग chapter में पढ़ाऊंगा ठीक है मैं अभी इस chapter में इसको नहीं pick up करूंगा in this chapter I will only cover now the financial aspect financial aspect में हम लोग सारा चीज अभी discuss करेंगे ओके चलिए आगे बढ़ते हैं next आ रहा है ROI पे बात करते हैं दीगे यह जो ABC वाला point आ रहा है यह वो यह new syllabus में पूरा detail में जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं और बाकी CA old में और CMA में सिर्फ आपको first line आना चाहिए जाने की calculation यह वाला और यह वाला ठीक है first line जैसे सबका है वो calculation पता होना चाहिए बाकी detail आप general knowledge के लिए पढ़ रहा है exam orientation में नहीं पढ़ेंगे exam में उतना detail में जाने का CMA में और CA old में जरूरत नहीं है बट CA new वालों को पूरा कुछ पढ़ना है okay so ROI में आ रहे हैं ROI कैसे निकालते हैं it is basically return by investment to return कैसे निकलेगा return मतलब revenue minus all cost अब revenue minus all cost लेते वक्त यह याद रखना है कि वही cost charge करोगे जो उसके हाथ में controllable था कभी कभी uncontrollable situation से कूपप करने के लिए division manager ने कुछ cost incur कर दिया तो उसके हाथ में controllable नहीं है तो वह सब हटाकर आपको अपना profit लेना है controllable profit इसलिए नाम दिया मैंने controllable profit मैंने सिर्फ profit intentionally नहीं लिखा हुआ है controllable profit इसलिए लिखा हुआ है कि आपको uncontrollable items को eliminate करना है divide by investments in that division आपको लेना है ठीक है ROI का advantage क्या है कि ROI easy to comprehend है accounting से mix हो जाता है basic accounts से connect हो जाता है और यह division का पूरा performance आपको बता रहे थे पूरे division overall क्या return दे रहा है इसका disadvantage क्या यह percentage form में अब जैसे सुचो एक division है disadvantage को ठीक से समझो एक division A है जो आपका मान लीजे investment रखा हुआ है 100 लाग का और ROI आपको लाके देता है 10% तो आपके यह returns आता है यानि profit आता है 10 lakhs ओके और दूसरा division B है जिसका investment है सिर्फ 20 lakhs ROI लाके देता है वो 20% बट profit आता है उसमें 4 lakh तो आपको क्या चाहिए 4 lakh चाहिए कि 10 lakh चाहिए obviously हम लोग को 10 lakh चाहिए we don't want 4 lakh बट 10 lakh में तो 10% ही आ रहे है तो यह इसका limitation है percentage form में जो ascertain कर रहा है rather than absolute measure तो हम लोग को चाहिए हो तो absolute percent में कोई मजा नहीं है हम लोग को मजा चाहिए absolute amount का तो इसलिए इसका limitation आता है कि sometimes time से miss guide कर देता है हम लोगो कि हम लोगो लग रहा है division भी ज्यादा perform कर रहा है बट वो तो लाग के दिरे छोटा सा मौन ना चार लाग तो चार लाग का मैं करूँ क्या मेरे को दस लाग भी चाहिए है दूसरा है not for different activities मतलब क्या होता है यह पूरा division का as a whole performance चेक कर रहा है तो हर एक activity से division कितना कमा रहा है वो trace नहीं कर सकते हैं क्योंकि investment हर एक activity का नहीं पता चलता return फिर भी आप ABC से पता लगा लोगे activity based costing से बट investment पता लगाना तफ हो जाता है फिर encourages short term और सब optimal decision यह सबसे important है exam में चला के पूछ लेगा कि आपको बताना है कि इसका main limitation क्या है से main limitation है कि यह encourage करता है divisions को कि वो अपने हित में सोचे सब optimal decision मतलब वो अपने हित में सोचता है group के हित में नहीं सोचता जैसे अगर आपका organization में incentive system ROI based है अगर आपका organization में incentive system ROI based है तो क्या होगा एक division manager है सोचो जिसका ROI अभी 35% आता है ठीक है या सोचो 38% आता है सोचो division manager है जिसका ROI अभी 38% आता है उसके पास एक project आया नया project जिसमें ROI आएगा 25% एक example दे रहा हूँ 25% आएगा ROI कंपनी का cost of capital है 10% तो company का angle से सूचे तो 10% cost और 25% return है तो company को तो business करना चाहिए बट हमारा ये division manager ये proposal को reject कर देगा why because उसका current ROI 38 है ना अगर वो 25% वाला कोई भी project इसमें involved कर दिया तो उसका ROI घड़ जाएगा न overall तो उसका तो benchmark कम हो जाएगा अगला बार उसको जब group judge करेगा तो बोलेगा कि देखो तो 38 लाते थे अभी तुम कम ला रहे हो क्योंकि averaging हो जाएगा ना 38 और 25 मिक्स होने से तो ग्रूप का फाइदा था नया project में 10% ही ग्रूप का cost of capital हो ग्रूप को 25% मिल रहा था 25% मिल रहा था तो ग्रूप को फाइदा होने के बावजूद ये proposal reject हो गया इसी को हम बोल रहे सब optimal decision making a manager might reject a project with ROI of 20% as it cause its ROI to fall from 38% to 35% ठीक है so this problem can arise here this problem can arise here इसलिए ROI को हम लोग उतना ज्यादा preference नहीं देते हैं ठीक है exam में अभी CA news levels में भी last term में question आया था जहां पर वो लोग पूछे आप से कि बताओ ROI का एक disadvantage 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 में यही बताना था कि क्या ROI goal congruency के साथ चलता है नहीं चलता goal congruency के साथ क्यों नहीं चलता है because यहां पर division अपना फाइदा के इस आप से सोचने लग जाता है वो group का फाइदा नहीं सोचता तो इसका तोड क्या है इसका तोड है आ रही इसी का solution है residual income residual income मतलब होता है surplus income surplus income means surplus over what surplus over your cost of doing business जैसे अगर आपका controllable profit आया ठीक है profit आ गया उस profit को कमाने के लिए आपने investment किया हुआ है तो उस investment का cost of capital है जो group net off करते तो surplus को हम लोग बोलते है residual income तो residual income percent में नहीं आता है absolute amount थोड़ा सा clear understanding देता है absolute amount percent के तरह misguide नहीं करता ठीक है यह division manager को यह भी knowledge में डलवा रहा है कि आप जो business का return ला रहे हो उसका cost of doing business क्या है original manager थोड़ा सवर cautious हो जाता है यह मेरा एक एम है कभी मैं you know कोई drive चला हूँ मैं आपको ऐसे अपना अंदर का एक सपना बता रहा हूँ कि मैं drive चला हूँ something called as cost consciousness drive का नाम होगा cost consciousness ठीक है जिसे इस कौन के गुरू थे उन्होंने drive चला था क्रिश्ना consciousness कि क्रिश्न के बारे में सब कोई जाने और वैसे ही मैं भी सोचता हूँ कि मैं भी drive चला हूँ cost consciousness का drive जिसमें मैं बहुत लोगों को जोड़ू और सब को समझा हूँ कि cost सीखो तभी economy grow करेगा एकनोमिक हाली आप एक साइडेड revenue पर सोचोगे तो grow नहीं करेगा cost सब को जानना चाहिए एक organization में भी हर एक इंसान को मेरे नजर में हर एक इंसान जो business कर रहा है या business का part है जो भी रोल में उसको उसके role related उसका cost का ज्यान होना चाहिए वरना wastages होता ही होता है ठीक है जैसे अपने जिनरल थियोरी क्या होता है आप समझो अपने upbringing का यह इंडियन कल्चर का problem है अब आपको माल लीजिए एक laptop चाहिए ओके अब आपने अपने पापा को बोला पापा प्लीज एक laptop चाहिए बहुत प्रॉब्लम हो रहा है पढ़ाई करना है मुबाइल में जैसे ही पुझे पापा अच्छा तो है कितने का लाए तो पापा बोलते है अरे बेटा आम खाओ गुठलियां क्यों गिनते हो अरे तुमको क्या लेना कॉस से laptop आ गया ना कॉस से क्या मतलब अब कॉस से क्या मतलब तो बस ठीक है बच्चे की मौज हो गई अगले दिन खाब हो जाता है तो तब सारा कॉस्ट उसको याद लाते है अरे क्या किया तुमको मालूम कितने का आता है यह 50,000 रुपए का लाया था बेस्ट वाला लेके आया था तुम हरे लिए और तुम देखो क्या हलत किया जड़ा सा रिस्पेक्ट नहीं करता है चीजों का तो यह तब आएगा ना जब आप पहला दिन कॉस्ट बता दोगे गर यही पहला दिन ही बता दिये जाता कि बेटा यह 50,000 का आ रहा है तो आप उसको वैसे छोड़के नहीं जाते यह मेरा अंडरस्टेंडिंग है जी मैं ऐसे मान रहा हूं कॉस्ट कॉंशिसनेस ओके चलिए आगे बढ़ रहे हैं तो मैं आपको यही समझा रहा हूं कॉस्ट कॉंशिसनेस में यदि हम लोग अपने और्गनाईजिशन में एक ड्राइव चला दें कि हर एक जन को अपने अपने रोल के मुताबिक अपने काम के मुताबिक उस काम का कॉस्ट पता है तो वो कही ना कहीं efficiency में contribute करता है यह मेरा मानना है और यह मैंने experiment किया अपने organization में particularly चला कर जब-जब मैंने cost नहीं बताया है कोई भी काम को करने का तब तक मैंने बहुत losses देखें और जब-जब मैंने cost बताया है तब-तब मैंने बहुत efficiency देखिए बहुत savings देखिए ओके और sometimes उनका ऐसा भी हो जाता है कि वह बिचारे cost को लेकर super conscious हो जाते हैं कि वह काम को करने के पहले 10 बार सोचने लग जाते हैं तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है को super conscious हो जाता है तो हम उसको समझाते है कि आप इतना conscious मत हो गया हो गया आप आगे बढ़ो कोई बात नहीं है जैसे for instance कभी होई सकत रहें सो इतना books dispatch होता है किसी को क्या book चला गया किसी को क्या book चला गया reverse हो गया ऐसा हो जाता है कभी-कभी तो उनको पहले मैं बोलता था बस ध्यान से करो बट अब क्या बोलता हूं भाई साब ध्यान वान आपका इच्छा है यह जान लीजे एक consignment का shipping cost क्या है यह shipping cost आप लीजे और आप mistakes करिए मेरे को कोई problem नहीं है मैं यह shipping cost जो भी आप करेंगे गरबड उसका debit आपके नाम पर डालता जाओंगा costing तो करता हूं ना तो salary जो आपका आएगा ना cost पर debit हो के आएगा ठीक है और student से माफी मांगनी पड़ेगी गलती की वो मैं कर लूँगा आपके बिहाफ में आप मत चिनता करिये उसका आपके उपर जोर नहीं डालेंगे कभी मेरा mood खराब हुआ तो student को आपके पास ही पहुचा देंगे वो यदि mood सही रहा तो मैं आपके बिहाफ में student से माफी मांग लूँगा लेकिन cost आपके नाम पर debit करता जाओंगा बस जब जैसे यह बोल दिया ओ तेरी mistakes खतम mistakes मतलब जो 100 में मान लीजे 4 होते थे वह 500 में चार होने लग गए तो यह है cost consciousness का मज़ा इसमें एक challenge आता है कि सर यदि हम ऐसा करेंगे ना तो फिर हर आदमी हमें ऐसे challenge करेगा अपने organization में कि देखिए आपका इतना cost बचा दिया ना चलिए लाइए इतना दीजिए देखिए आपका इतना cost बचा दिया चलिए और दीजिए वह सर पे चड़ गया तांडव करने लगता है यह तो आपको culture बठाना पड़ेगा जब वह cost जानेगा तो वह कहीं न कहीं आपका savings भी calculate करेगा ठीक है तो आपको उस savings में से कुछ हिस्सा उसके साथ share करना शुरूक तो करना पड़ेगा वरना फिर यह cost consciousness drive successful नहीं होगा तो यह दोनों तरफ से मांगता है एक उसको भी efficient ब पिर कहीं न कहीं वो आगे उस पर contribute नहीं करेगा ठीक है चलिए आगे हम बढ़ रहे हैं आगे बढ़ते हैं residual income में residual income में मैं आपको क्या बता रहा था advantage क्या है कि expressed in absolute form दूसरा advantage क्या है can compare different activities performance जैसे आप पहले क्या था न मैंने बोला ROI पूरा division का performance असर्टेन कर रहा है बट residual income activities का performance असर्टेन कर सकता है और उसमें कैसे होता है by assigning different cost of capital to each हर एक activity का आप cost of capital assign करके वो कर सकते हो ओके disadvantage क्या है does not facilitate comparison between investment centers यह क्या है इसको अच्छे से समझना है यह इसका important disadvantage है actually यह दोनो connected है यह दो point अलग से लिखाव है बट यह दोनो connected ही है तो does not relate the size of centers income to the size of investment इसका मतलब क्या हुआ जैसे एक division A है मानो division A है और division B है इस division का size बड़ा है investment size मानो 1000 करोड का है और इसका investment size छोटा है 100 करोड का है okay तो अब माल लीजे आपका controllable profit आ गया okay controllable profit आ गया और यहां पर controllable profit आया 50 का और यहां पर controllable profit आया 10 का फिर यहां पर आपका cost of doing business आया cost of doing business 50 बहुत कम ऐसे मान लीजे यहां पर 120 आ गया सोचो cost of doing business और यहां पर हम 20 कर देते हैं cost of doing business आ गया आपका मान लीजे 8% के साब से लेते तो 80 और यहां पर आ गया 8 तो यह आ गया 40 और यह आ गया 12 तो technically यदि आप देखेंगे ना यह 12% कमा के दे रहे यह 20% कमा के दे रहे तो जादा कौन कमा रहे है B कमा रहे है technically आप देखेंगे तो जादा B कमा रहे है rate of return B में जादा है बट आप तो absolute amount में जा रहे हो ना absolute amount B में कम हो गया why कम हुआ absolute amount B में कम हो गया और A में जादा आया क्यों ज़्यादा आया पता है क्योंकि A का size scale बड़ा है तो जिसका capital size बड़ा होगा वो ज़्यादा आ रहा ही कमाएगा यह कमाएगा absolute amount उसका ज़्यादा ही होता है हलाक है absolute amount ज़्यादा ही चाहिए होता है जैसे यही एक्जामपल मैंने यहाँ पर drawback में डाला था कि मेरे को 10 चाहिए कि 4 चाहिए obviously 10 चाहिए तो यह 10 क्यों कमा पा रहा है इसका reason clear है न क्योंकि यहाँ पर investment size बड़ा है ज़्यादा investment size होगा तो ज़्यादा कमाएगा इना rate of return comparison उसका कम हो तो क्या होगा okay तो इसलिए A और B में comparison कहां से possible है A और B को आप compare करें तो गलत कर रहे हो because जो बड़ा मचली है वो ज़्यादा कमाएगा ही उसका scale बड़ा है उसका rate of return कम भी होगा तो भी amount छोटा के comparison में ज़्यादा ही आएगा ठीक है इसका example जैसे एक्दम simple सा example है कि सोचिए margin अगर हम देखें एक पुचका वाला है मूड़ गुप चुप समझगे ना गोलगप्पे वाला उसके आप इतना customer का line लगता है और वो पांच रुपय का चीज को 20 रुपय में बेशता है huge margin कमाता है ठीक है और हम लोग यहाँ पर मान लिजी 8000 का चीज आप आपको 10,000 में देते हैं मेरा 20% gross margin है मान लेते हैं तो 8000 का चीज आपको 10,000 में देते हैं तो लगता है ना यार इससे चाहतो पुचका बेजने के धंदा कर लेते हैं वही ठीक है पांच कमाल 20 में बिखता है और यहाँ पर 8 कमाल 10 पर बिखता है ऐसा लगता है कि margin वही बिजनेस में absolute amount वो ज्यादा नहीं ला पाता हूँ वो पूरा साल का भी 10,000 रुपया कमाले तो बहुत बड़ी बात है बहुत बड़ी बात है मतलब 10,000 रुपय साल का कमाले तो बहुत बड़ी बात है और यहाँ पे स्कोप इस 8 का 10 करके हम लोग जो scale पर ऑपरेट कर रहे ह तो साल का 10 करोड भी कर ले तो कोई बड़ी बात नहीं है तो बड़ा size of business हमेशा जादा कमाएगा भले उसका rate of margin कम हो तो आप कैसे इसको और उसको compare कर सकते हो you cannot compare the two so residual income is not helping you to compare the divisions which are in different size okay so how will you actually judge now which division is performing better in this case solution निकाला गया कि हम लोग इनका है न ये जो आ रही आया ये आ रही actual आ रही है इनका एक इनके size के हिसाफ से target आ रही set करेंगे और फिर target और actual को compare करके देखेंगे कि ये लोग perform कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है जिसका जैसा business condition होगा जिसका जैसा business में investment होगा उसके हिसाब से company का head उनके लिए targeted R.I. set करेंगा दिखें यहां पर क्या लिखा हुआ है this remedy can be removed by giving different targets to different division as per their size and market scenario अगर वो target को achieve कर लिया तो हम समझेंगे कि उसने अपना performance अच्छा किया वरना भी अच्छा करने के बावजूद छोटा investment में इतना return देने के बावजूद भी का कभी भी ranking नहीं आएगा तो भी का manager motivated फिल नहीं करेगा इसलिए यह targeted R.I. का concept से आप इसको evaluate करेंगे तो हमेशा भी भी motivated फिल कर सकता है anyways common issues with ROI and ROI there are common issues दोनों में कुछ common समस्या हैं यह सब ग्यान दिखे मैं आपको बता दू यह सब ग्यान कई सारा मैंने अभी latest batch में ही सिर्फ पढ़ाया है आपको बता दू और यह सब जो भी एक extra जो भी मैंने पढ़ाया to be very honest with you ऐसा नहीं था कि मैं आपके साथ jeopardize करना चाता मैं भी जैसे जैसे सीखता गया new syllabus में या नए books में मैं हर बार पढ़ते रहता हूं foreign authors के books पढ़ता हूं मैं जितना सीखता हूं मैं हर बार उसको relate करके कई नगे अपने course में involved कर देता हूं एक सच्चे teacher की पहचान यही होती है कि वो जितना जानता है अपने students को सिखा दे त तो मैं उनको क्या क्या कहूंगा तो इसलिए मैं आपको honestly बता देता हूं कि मैंने जितना भी extra कुछ भी पढ़ाया है जब से मुझे ऐसा है सास हुआ कि मैं थोड़ा थोड़ा extra दे रहा हूं तो वो extra के video clips cut करके हमने SJC के YouTube channel में और मेरे personal YouTube channel Satish Jalan उसमें सारा clip करके डाला हू मुझे पता नहीं चलता तो group में भी डलवा देता हूं और वरना YouTube में मैं हमेशा as a matter of regular policy वह extra जो भी पढ़ाता हूं वह अगर relevant भी exam के लिए तो मैं जरूर से जरूर उसको डाल देता हूं तो आप उसको follow कर लीजेगा आपको दिख जाएगा SCM concepts बोलकर आपको वहां पर द लीजेगा तो यह सब जो है कैसे मैंने सब compile किया है मैं आपको भी बता देता हूं यह सब मैंने compile कैसे किया जो जो case studies exam में आते गए अभी तक जितने भी case studies आज तक institute ने बनाए और जितने भी पास में you know CMA का paper CMA का paper आया उन सब का question का answer करकर के देख देख के कई सारे points में आये सजे कि यह भी बता देने से उन बच्चों का वो question हो सकता वो question हो सकता वो question हो सकता और उन सब का सार इस book में डाला हुआ है ठीक है इसमें जो जो points मैंने लिखा है या मैं आपको extra में बता रहा हूं वो सब उन सारे questions का निचोड है जो आपको कही न कहीं कोई न कोई question में link होता हुआ मिल जाएगा common issues क्या है ROI और ROI का ठीक से सीख लें यह आपको कहीं ऐसे कोई भी किताब में नहीं लिखा हुआ मिलेगा यह सर ने अपने मैट में अपने understanding से लिखा है ओके तो पहला क्या है investments investments जो अपने ROI में भ find निएगा investment ascertain कैसे होगा उसमें historical cost of asset लेना है कि replacement cost of asset लेना है historical cost मतलब actual cost और replacement cost मतलब जो market value होगा वो फिर I include include assets in control of HO or not include assets in control of HO or not मतलब आपको HO के पास जो asset आपका division का रखा हुआ है वो include करना है कि नहीं control उसको ही करता है फिर method of depreciation followed by HO or followed by your division can be different valuation of inventory policies can be different यह सब आप लोग भी अपने audit experience में भी देखे होंगे कि there can be some there can be some difference in accounting policy followed in the group as well as in the division so that difference needs to be reconciled so because of that investment का amount जब group सोच रहा तो कुछ और आ रहा है division सोच रहा तो कुछ और आ रहा है इससा problems आ सकते हैं next आ रहा है profits में भी problem है कि profit कैसे ascertain किया जाएगा वो profit before tax होगा कि profit before interest in tax होगा कि net operating profit after tax होगा profit होगा क्या उसका defined नहीं है कैसा profit होगा operating profit होगा कि net profit होगा should exclude or include extraordinary items non cash items और cost of HO HO अपना एंगल से जब profit देखे हैं तो सब कुछ डाल देगा but group division वाला अपना इसके लिए सजेशन रखे हैं कि आपको सिर्फ controllable items रखने है golden rule में मैंने आपको बता दिया है but otherwise defined नहीं है ROI और RI method ने define नहीं किया है फिर behavioral issues क्या आता है जिसे मैंने आपको बताया था उसमें dysfunctional decision making में कि आपके आप एक machine है जो obsolete जैसा ही हो गया है output भी अच्छा नहीं दे रहा division में but आप उसको change नहीं कर रहे हो नया लाने से क्या होगा investment amount बढ़ जाएगा investment बढ़ जाएगा ROI गिर जाएगा या ROI गिर जाएगा so आपका behavior है न इसको बोलते है sub optimal behavior dysfunctional behavior आप group के हित में नहीं सोच रहे हो कि long term में खराब machine का जो output है वो goodwill को कितना damage करेगा ठीक है ऐसी कभी-कभी investment amount को बढ़ाएगा रखने के लिए payables मान लीजे हम लोग जान बुच के delay करते रहते हैं हम लोग और जल्दी payment नहीं करते हैं ऐसा भी कर देते हैं हम लोग कुछ payables और receipts को accounting में बहुत सारा fallacies करते हैं आप लोग के सब धानली वगएर आप लोग को बताने का जुरुरत नहीं है there are lot of possibilities कि आप accounting process में कुछ ऐसा fallacies डाल दोगे कि पता नहीं चलेगा कि investment आपका इस बार हुआ है कि नहीं हुआ है आपको अदल मैं exactly आपको अभी loophole नहीं समझाना चाहरू आपको सोच सकते हुआ या फिर there are different ways by which this divisional managers will try to manipulate the amount of profit or investment calculated at their end so that is fatal to the company in the long run so those issues will creep in if you are following ROI and RI so these are some behavioral issues okay यहां पे एक लाइन लिखा हुए मैनुपलेशन आफ इंवेस्मेंट अमांट बै डिविजिंस बै नॉट या लिक्स लो डू नॉट स्क्राप इन उड्र मशीन डिलेशने से पूल देर ने ठांए रहे हैं कि उन्यांट नीन्सेक अगरे municipale को झालेशन मेरा वाइए थैसा नुक्सान की आगे ऐतेकर कैना सुछ रहा हूं ये नी जानते की इससकोफाइदा क्या होगा नुकसान क्या होगा बस वो घुमा रहे है supplier को अपना personal reason के करन उनको तंग कर रहे हैं ठीक है so next आ रहा है economic value added यह concept को बनाया Stern, Stewart and Company ने यह actually आ रहा ही ही है थोड़ा सा polished version है residual income का polished version है जिसमें define कर दिया गया है कि आपका profit कैसे निकालना है और investment कैसे निकालना है it has defined the amount of profit to be calculated how it is to be calculated and how investment needs to be calculated okay so EBA का concept में जो controllable profit है उसके जगा नाम आ गया NOPAT Net Operating Profit After Tax और जो cost of doing business है उसके जगा आ गया opening capital employed into के ओ opening capital employed मतलब year का जो opening capital employed है वही पूरा year रहता है तो opening capital employed into के ओ के ओ के ओ इस डवलुए सी सी वेटेड आवरेज कॉस्ट और यह concept SFM में भी पूछा जाता है इसलिए one plus one का काम हो जाएक अगर ध्यान से कर लेंगे तो CA new syllabus के लिए सबसे जादा important है costing paper में costing paper में CMA और CA old syllabus के लिए उतना important नहीं है ठीक है बाकी लोग के लिए सिर्फ इतना सही काम हो जाएगा जैसा मैंने आपको बोला यह details जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं यह सिर्फ CA new syllabus वाले गौर से समझेंगे no pat कैसे निकालना है this requires adjustment on the accounting profit as follows क्या क्या करना है इसको निकालने के लिए जो accounting profit आया हूँ है उसमें कुछ adjustment करना है adjustment में पहला कोई भी adjustment को पढ़ने के पहले मैं आपको पहले basic way में no pat कैसे निकालते हैं वो पहले समझा देता हूं जैसे in general no pat निकालने का यह सब के काम आएगा CA old में भी और EBIT into one minus T क्यों होता है PBIT मान लीजे profit before interest and tax मेरे यहां पे 100 है less मेरे यहां पे interest है मान लीजे 10 rupees तो मेरे यहां पे PBT हो गया 90 rupees less tax 30% के साब से 27 आया तो pat आया 63 तो देखो pat is different no pat is different pat और no pat में फर्क है pat आ रहा है after meeting the obligation of debt and government ठीक है debt holders और government का obligation दे दीजे उसके बाद आपके पास जो बचा pat is only to be meant for shareholders preferential holder और equity shareholder के लिए but no pat का जो amount होता है that is meaning कि यहां पे जो amount है वो debt वालों के लिए भी है वो shareholder वालों के लिए भी है no pat belongs to both debt and shareholder तो no pat में सिर्फ government का obligation हटाया गया है और pat में क्या किया गया government as well as interest यानि debt वालों का obligation दोनों हटा दिया गया है pat में government और debt दोनों का obligation अटाया है no pat में सिर्फ government का obligation अटाया है ठीक है कैसे आप समझो जैसे यदी हम यह सोचें कि government को देने के बाद मेरे पास कितना cash बच रहा है या profit बच रहा है यह मुझे मुझे जानना है तो आप ऐसे सोचो मेरा profit तो था 100 ठीक है मेरा profit था 100 उसमें 1-t यदी मैं करूंगा तो tax rate at 0.3 तो minus करके आ रहा है कितना 70 तो what is this indicating what is this indicating यह 70 is my no prat that means it belongs to debt holders as well as to my shareholders all investors will get their return from this 70 it's not just for our shareholders it's for both debt holders as well as shareholders ठीक है तो इसमें यह 70 कैसे आ रहा है यह 63 और 70 में फर्क क्यों आ रहा है फर्क किसले आ रहा है आप ऐसे देखेंगे देखेंगे आपका no pat निकालने का तरीका एक और होता है जिसमें आप pat में ध्यान दीजेगा pat में प्लस कर देंगे आप pat में प्लस कर सकते हैं आप आपका एक उपाई है जो भी आपका tax savings on interest tax shield on interest ठीक है यह आप बोल सकते interest tax shield on interest नाम नहीं देंगे हम लोग इसका नाम देंगे finance interest के उपर tax यदि आप देखेंगे net interest cost आप ऐसा बोलेंगे simple नाम बोलेंगे net interest cost जो interest के उपर tax minus कर के आएगा देखो कैसे आ रहा है पैट ए 63 प्लस इंट्रेस्ट है 10 उस पे टैक्स माइनस कर दो विच इस 0.3 of 10 तो यह हो गया 63 प्लस 7 करके 70 यह तरीका सीखो न आप पैट में क्या माइनस हो चुका है गवर्मेंट का ओफ्लिकेशन चला गया और आपको करना क्या है आपको ऐसा अमाउंट जाना है जिसमें मेरे का को सिर्फ गवर्मेंट को माइनस करना है डेट वाले को इंक्लूड करना है तो गवर्मेंट को अमाउंट देने के बाद बचा 63 तो फिर इंट्रेस्ट वाला अमा cable है तो उसका interest cost कम हो जाता है because interest brings tax savings so जो भी tax savings यानि कि tax shield on interest आपको मिला वो आप interest cost से adjust कर लो 10 minus 0.3 into 10 यानि 7 is your interest cost because this 10 interest cost is saving your 30% tax rate also so your net interest cost is 7 your net interest cost is 7 so 7 plus 63 70 so is 70 में आप ऐसा बोल सकते हो कि आपका interest के लिए cost कितना है 7 है और बाकी जो बच गया वो आपका shareholder के बास जाएगा तो यह एक तरीका है पैट में क्या करना है net interest cost add करना है और एक तरीका क्या है और एक तरीका क्या है यहाँ प एक और तरीका आप सीखो एक और तरीका है कि आप जब PBIT ले रहे हो PBIT में से आपको tax माइनस करना है सिर्फ मैंने क्या बोला interest माइनस नहीं करना है क्या माइनस करना है tax माइनस करना है what you have to subtract is tax तो PBIT आपका है 100 tax यदि आप देखेंगे तो आपको 27 दिख रहा है ठीक है 27 is the tax plus आपको इसमें add करना है एक और वो है interest का tax shield जो गा 10 का 30% खली interest का tax savings 30% तो 27 plus 33 which is equal to again 70 तो there are ways to calculate यह tax just आप जो यहाँ पर 27 निकाल तो वो tax नहीं है यह tax थोड़ा सा different है यह EVA ने define किया है कि हम लोग के यहाँ पर जो tax होगा वो tax should also incorporate the effect of tax savings on finance charges तो यह tax आपको minus करना है उसमें EVA ने और भी define किया है कि यह जो tax है कई बार होते एक provision for tax होता है और एक tax paid होता है तो अगर tax paid और provision for tax अलग-अलग amount आपके सामने हो तो आपको tax paid minus करना है ना कि provision minus करना है ठीक है तो इससे आप no pet निकाल रहे और capital employed जैसे निकलता है वही है इंटू के ओ यानि डब्लूए सी सी ओके तो के ओ में since देखो debt का cost आ जाता है ना के ओ में केडी केई केपी सब कुछ आ जाता है तो जब debt हम लोग को बाद में माइनस करना है तो इसमें से हम लोग debt का inclusion रखते है debt वालों को जो देना है return उसको include करके रखते हैं देखे न 100 में से मैंने सिर्फ tax minus कि interest minus नहीं किया तो no pet में interest income included है interest के लिए जो यानि debt वालों को जो देना है वो included है तो उसको यहां पर ko के फिर थू हम लोग subtract कर रहे हैं आप ऐसे analyze कर सकते हैं और फिर यह new syllabus वालों का specific sums है डीजे भी में इसके sums दिये वह आज ही आपको जाके करने वह performance evaluation chapter में आपको मिलेगा मैं वहां पर pick up नहीं करूंगा पर्फॉर्मेंस evaluation chapter में आप EVA का sums कोच के करिएगा जिसमें आपको बताया हुए expenses of capital nature are to be added back जैसे कि अगर कोई R&D cost हुआ कोई staff training cost है training cost को कोई capital nature नहीं मनता है बट EVA का concept उसको capital nature मानता है कोई बड़ा advertisement का cost हो गया जिसका benefits over the years आएगा तो वह advertisement campaign का cost भी आपका क्या माना जाएगा capital expenditure माना जाएगा तो अगर वह profit से less किया हुआ है तो उसको add back कर देना है फिर charge economic depreciation instead of accounting depreciation अगर कुछ नहीं बोला है तो depreciation same है accounting depreciation होता है जो as a matter of policy अपने हर साल चार्ज करते हैं maybe 20% WDV और economic depreciation होता है जो real asset का depreciation को reflect करता है accounts में जिसे impairment भी आप लोग पढ़ते है accounting standards में वैसे कुछ है कि अगर मेरा asset सोचिए 100 रुपया का purchase value था और आज उसका market price 60 हो गया है तो depreciation 40 हुआ है हो सकता accounts उसमें बस 20% WDV लगाया हो तो economic depreciation is the real depreciation जो आपको charge करना चाहिए तो अगर accounting depreciation charge किया हुआ है तो उसको add back कर दो और economic depreciation का amount question में है तो उसको minus कर दो अगर नहीं है depreciation तो economic और accounting same है interest charge यदि है तो उसको add back करो profit में interest charge Pat से अगर जा रहे हो तो add back करो यह देखो मैंने add किया था ना Pat से यदि जा रहे है न profit में यदि आप Pat से add back कर रहे हो तो 10 is the interest charge वो आपको add back करना है फिर tax to be reduced is the adjusted tax tax कौन सा होना चाहिए adjusted tax और वो adjusted tax में concept क्या है यह ध्यान से यह important point होता है tax charge as per PL which is basically the provision for tax minus increase in deferred tax provision अगर deferred tax भी है तो उसको भी adjust करना है plus tax shield on interest मैंने deferred tax example नहीं लिया था मैंने बस simple बता दिया tax charge जो है PL का plus interest आपका interest tax shield अगर tax के साथ adjust कर लिया तो फिर यहां पे नहीं adjust करेंगे दो दो बार नहीं करेंगे जैसे एक सम में मान लिजे पैट में interest भी आपको add करना है और उसके बाद आपको tax shield भी adjust करने करने का बात आ रहे हैं पर तो interest क का tax shield यदी यहां पे ले लिया ठीक है सब्सक्या नेट इंट्रेस्ट के साथ थो यहां पर interest qs. पिर से नहीं ले रहना ईक भार add back करना interest tag shield क्या दो टख के साथ include कर दो या थो interest cost से subtract कर दो और फिर यहां पर एक और चीज़े कि we consider tax paid पता दिया न कि economic depreciation can be taken इसमें क्या है इकनोमिक depreciation can be taken economic depreciation can be taken मतलब depreciation हटाक से eliminate नहीं करना इसमें concept क्या मैंने आपको बताया न कि अगर question में accounting depreciation और economic depreciation अलग-अलग नहीं दिया हुआ है कि आप मान लोगे मेरा accounting depreciation is equal to economic depreciation तो जो है वो रहने दोगे depreciation वाला चीज़ को लेकर थोड़ा सा confusion हो सकता है इसलिए मैंने यहां पर specifically लिख दिया आपके लिए tax में भी एक चीज़ याद रखोगे tax paid is taken tax paid is taken not tax what you charge in PL tax paid is taken okay the tax paid amount is important not the tax amount that we have debited to PL और opening capital employed में अगर मान लीजे last year का कुछ और detail दिया है ऐसा भी question होता है जिसमें last year का detail दिया हुए और last year का profit में कुछ ऐसा item था जो capitalize हुआ था जैसे की R&D expense जैसे की training expense जैसे की आपका advertising campaign expense तो last year अगर profit से capitalize वा था तो last year का capital employed mad होगा capitalize हो रहा है इसका मतलब क्या होगा वो profit से हट रहा है और capital employed में जूट रहा है तो opening capital employed will be adjusted for any kind of capital expenditure that were incurred in the previous year so adjust it with our item if previous year's profit are given with items for adjustment अगर previous year profit दिया हुआ उसमें adjustment है तो उसको करके फिर opening capital employed निकलेगा इस साल का profit में को capital item है तो आप बस उसको हटा दो उसको capital employed में अभी adjust मत करो क्योंकि आपका calculation में opening capital employed लिया जाता है तो मैंने theoretically EVA पूरा समझाया है इसको पूरा clear crystal clear करने के लिए आपको sum करना पड़ेगा मैंने sum में नहीं घुसा है क्यों क्योंकि मेरे को भी sum कराने के लिए फिर एक गंटा देना पड़ जाएगा आप अगर अपने आप देखेंगे तो आपको सारा ट्रिक समझ में आजएगा सर ने सारी बात आपको बता दिये lastly आता है shareholder value added which is nothing but present value of future cash flows in all the division which are available for distribution to shareholders okay जो भी present value आप future cash flows का ले पाते हूं that is shareholder value added of course those cash flow यह आपको लेना है जो distributable to shareholders है जैसे आप लोग SFM में पढ़ते हैं FCFF और FCFE वैसा ही concept है कि future cash flow जो shareholder के लिए distributable है उसका present value आप लोगे तो shareholder value added आता है इससे हम लोग कोई sums नहीं है ना new syllabus में ना old syllabus में खाली एक line जानना है EVA का concept में सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि मुझे old syllabus और CMA में first line से basic sum करना आना चाहिए बट CMA new syllabus में EVA से जितना adjustment आपको बताया उससे related आपको DJB book में performance evaluation chapter में कई सारे question मिलेंगे अगर DJB book नहीं है आपके पास तो आप IC mat कोल लिजे उसमें आप खोज लिजे सर्च मारगे EVA से related जो questions है उसको जरूर से कर लिजे मैंने जो जो बात बताई उद्दम खासम खास बताईए जिससे आपका sum का सारा trick solve हो जाएगा ओके सो आज हम लोग यहीं पर रख जाएंगे financial measurement का यह जो measures मैंने आपको बताया ROI और उसके common issues और फिर EVA और shareholder value added तक और उसके पहले मैंने transfer pricing का decentralization का difference आपको समझाए advantage disadvantage के साथ पांच मिनेट रुकिएगा बस class खतम होने के बाद इखबार है अपने mind में खुद से मैंने हूँ आप खुदी अपने आप सारे points को सजा लिजे mind में अभी क्या हुआ मैंने इतना सारा दिया आप कच्रा के तरह लेके रख लिए अभी इसको और्गनाइज नहीं हुआ उसको 5S system लगा के sorting करके set in order करके फिर shine करके उसको रखना पड़ेगा ना इसमें से कुछ extra ग्यान यदि मैंने दिया जो आपको लगता एक्जाम oriented नहीं है तो उसको हटा दीजिए जो बिना काम का चीज़ उसको हटा दीजिए जो necessary things है उसक को organize कर दीजिए mind में जिससे कि यह long term तक याद रहे okay यह सब points इतने common है कि आप इसमें अगर मेरा भात भी ध्यान से सुने न तो 4-5 points तो ऐसे ही आपको याद रहेगा overall structure तो याद रहेगे 4-5 points तो हमेशा याद रहेगा एक बार और दोहरा लेंगे तो और अच्छा से placement हो ज ओके फ्रेंड्स विए स्टार्टिंग विट ट्रांसर प्राइजिंग लेट टास कंटिनियो Divisional Profitability Statement Divisional Profitability Statement एक working होता है जो transfer pricing में हम लोगों को करने बोला जाता है जिसका format एक simple सा format है जो class में सिखाया हुआ है particulars, transferer division, transfery division and then total that is the column for the head office और group so what we write is sales revenue और यहां पर oblique देके एक और लिखना है आपको transfer revenue oblique देके लिखना है transfer revenue ओके यहां पर लिखिए TR you write here TR sales revenue के साथ साथ लिखिए TR sales revenue के साथ साथ लिखिए TR transfer revenue okay sales revenue के पास पास में लिख दीजिए transfer revenue less transferred input है transferred input के बाद own cost भी है transferred input के साथ साथ आपको लिखना पड़ेगा purchase cost transfer input के साथ साथ आपको लिखना पड़ेगा purchase cost okay तो आप लिखूए यहां पर oblique transfer revenue transfer input के साथ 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 लिखिए oblique purchase cost जैसे transferer division यदी होगा तो उसका purchase cost होगा यहां पर purchase cost आएगा transfer के यहां पर यह transferred input बन जाएगा ठीक है और यहां पर transfer revenue आएगा अगर fully transfer कर रहा है तो और यहां पर sales revenue आएगा तो इस आपर यहां पर profit and the total of the two profit is the group total just you got to remember that when any division is a cost center the transfer will be a total cost and when any division is profit center then they will transfer at cost plus price that means a margin will be added ठीक है एक चीज़ और याद रखना कि if transfer price changes यह transfer price अगर अलग अलग होता है due to changes in transfer price due to changes in transfer price the group profit does not get changed the group's profit does not get changed ठीक है if you are charging your division by different different ways the total profit of the group will remain same now total profit of the group will be affected only and only when this sales revenue gets affected if this sales revenue gets affected due to change in transfer revenue जैसे मानिए division A ने B को transfer किया अब B ने transfer revenue ज्यादा पे किया बोलकर अपना sales revenue बढ़ा दिया तो अगर उसने अपना sales revenue को बढ़ा लिया तो group में फाइदा होगा बट transfer price कुछ भी हो अलग-अलग method A में कुछ method B में कुछ method C में कुछ तो internally ये transfer revenue यहां का cost बनता है न तो इसका revenue उसका cost होने से group level पे वो set off हो जाता है इसलिए due to changes in transfer price the group's profit does not get changed लेकिन एक और चीज़ ध्यान रखो ऐसा भी होता है कि ये transferal division हो सकता है अपना output को transfer ही नहीं कर रहा है the transferal division is selling all its output to outsiders and transfery division is buying all its input from outsiders so if say I am saying transfer does not take place at all and divisions operate independently then group's profit में take place if there is no transfer then group's profit is affected group's profit में changes कब आएगा जब transfer नहीं होगा तो change हो सकता है transfer होगा और किस price पे transfer हो रहा है उससे मतलब नहीं है transfer नहीं होना और होना group के लिए important है but किस price पे transfer होगा वो price अगर आप change कर देते वालग अलग करते हो तो उससे group को affect नहीं होता until unless final sell revenue change होता है so एक और बात मैं यह लिख दूँगा group group is not affected from transfer price but affected from transfer but affected from transfer transfer नहीं होगा तो group को affect हो जाएगा उसका profit कम हो सकता है ठीक है यह बढ़ भी सकता है transfer नहीं होगा तो group का profit affect होगा transfer होगा और किस price पे होगा उससे group को मतलब नहीं है ठीक है तो यह बस basic आपको sums में भी देखने को मिलता है कि question पूछता है बताए in the best interest of group whether transfer should take place or not so we check if there is no transfer then what will be the profit of the group and if there is a transfer then what will be the profit of the group whatever be the transfer price transfer price से group को फरक नहीं पढ़ता है but transfer से फरक पढ़ता है सुनाक्षी सीना क्या बोलती है थपड से डर नहीं लगता साब प्यार से डर लगता है ऐसे बोलती है न तो हम लोग क्या बोलते है transfer price से डर नहीं लगता transfer से डर लगता है साब transfer price कुछ भी हो अपने को फरक नहीं पड़ता बट transfer से फरक पड़ जाता है ठीक है अगर आप transfer ही नहीं करोगे तो group का profit में असर आ सकता है तो यह basic बात आपको मैंने बता दिया चलिए हम आगे बढ़ रहें methods of transfer pricing methods of transfer pricing में first of all transfer pricing का मतलब हो रहा है कि division A अगर B को देगा तो किस rate पे देगा what would be the basis of determination of rate of transfer यह basis के लिए हम लोग का पढ़ाई है ठीक है जैसे मैंने पिछले दिन आपको समझाया था कि जैसे division A बाजार में बाहर में customers को बेच रहा है वैसी division B को बेचे तो मैंने दिन का knowledge के साब से चलो तो कैसे देना चाहिए market price पे देना चाहिए correct बट जरूरी नहीं कि हमेशा जो भी group के अंदर transfers होंगे वो market price पर ही हो तो क्या क्या तरीका से transfer price सोचा जा सकता है उसको हम लोग consider कर रहे हैं सर अभी तो आपने का group को फरक ही नहीं पढ़ता transfer price चाहिए जो भी हो तो फिर इतना बुद्धी क्यों लगाना है transfer price क्या हो देखो जी group को फरक नहीं पढ़ता बट divisional managers को बहुत फरक पढ़ता है कि transfer price क्या होगा क्योंकि divisional managers हम लोग जब यह chapter पढ़ रहे हैं सारे के सारे decentralized system में है और हर एक divisional manager को अपना division चलाने का responsibility दिया हुआ है और उनका incentive उनके divisional profits से tied up है सो भले group को फरक नहीं पढ़ता बट divisional managers को बहुत फरक पढ़ता है क्योंकि उनका पूरा incentive और remuneration system उसके division के performance पर या profitability पर टिका हुआ है तो वो नहीं चाहेगा कभी भी कि कुछ भी transfer price हो group को नहीं फरक पढ़ता बट divisional manager को जरूर फरक पढ़ता है तो अपने company को मुझे चलाना है यदि मैं group का मलिक हूँ तो मुझे अपने divisional managers को motivated रखना पढ़ेगा जिससे की वो लगातार एक दूसर के support में काम करें ठीक है so what should be the transfer price the answer is as given in the question whatever is given in the question you just follow that will be the transfer price and whatever be the answer in that that only you have to conclude so there is no buddhi here then second is another way can be return on capital employed approach now what is return on capital employed approach here the transfer price equation is this we already have talked about it in pricing strategies also okay the price is equal to total cost plus you will say capital employed into some rate of return that will be your profit total cost plus capital employed in that division multiplied by return on capital employed required by the division so return on capital employed becomes the replacement of profit and then total cost plus profit becomes transfer revenue and then divided by units to find out the transfer price so it will be what cost of transfer plus return on capital employed now cost means variable cost plus fixed cost both assuming that return is representing your profit I have already discussed with you sometimes question may say that the divisions desire a contribution of 20% on capital employed if say the question has written it like this division desires a contribution of 20% of return on capital employed then in that case you will be adding only variable cost plus desired contribution in general case return on capital employed represents your profit and if tax rate is given then this is supposed to be profit before tax okay if tax rate is given if you remember when do we use return on capital employed based pricing so they will get everything from the market right so they will get all market share now why don't they need to think about their pricing strategy then because they should also understand that if they don't set a fair price what will happen is competition will start coming in even government may regulate your business also monopolist practices act be a okay monopolist rights and trade practices act तो आपको आपको अपको अपना अपना pricing को अपना प्राइसिंग को फेरली अपना प्रेर्ली ही इटर्माइन करना पड़ता है तो मुझे अपना capital investment का एक एक टार्टे रिटर्टे रिटन सोच लिता है कि मुझे मान लिजे वो super normal rate of return हो सकता है मान लिजे 40% चाहिए so capital employed पे 40% annual return उसको चाहिए तो this is a huge target है साल का 40% किस business में आता है तो obviously it is a price setter तो 40% plus उसके बाद वहाँ पर वो अपना total cost जोड़ेगा ठीक है नो क्या होता है ध्यान से समझना concept total cost plus capital employed का एक amount है उसका आपका कुछ percent है return on capital employed जिसको वो profit बना के charge कर रहा है this is supposed to be divided by estimated demand और estimated sales unit जो हो करेगा correct तो उसका एक price आजाएगा per unit this way the price will be set now it may happen that demand for the product is increasing now when demand is increasing what will happen profit per unit जो यहां पर calculate हो रहा है वो दो बहुर बढ़े जा रहा है सोचे ना जब मैंने ऐसे सोचा एक पूरा illustration ध्यान से सोचे capital employed हमारा यदी 50 lakhs है मेरे को return on capital employed चाहिए 40% so मेरा profit है 20 lakhs okay मेरा estimated demand है 1 lakh तो मेरे को profit per unit कितना चाहिए 20 रूपीज ही चाहिए now total cost में मैं 20 रूपीज जोड़कर price set कर रहा हूँ यह मैं monopolist हूँ अभी क्या हो रहे demand जादा आ गया market में demand सोचे 1 lakh के जगा 2 lakh आ रहे हैं तो ideally 2 lakh अगर demand आ रहे है मेरा तो फिर 2 lakh into 20 करने से 2 lakh into 20 करने से total profit हो जाएगा 40 lakh तो return on capital employed हो जाएगा 80% in general कोई भी businessmen क्या करेगा भूलेगा ठीक आने तो 2 lakh आ रहे तो हम अपना दाम क्यों क्यों करें मेरे जासा और कोई है भी नहीं price setter है है हम monopolist है हम और कुछ करेंगे भी नहीं so मुझे पूरा का पूरा मजा लेने दीजे I will not किसी भी तरह से compromise and I will fix my price the same as it was so if they continue doing this when demand is at double the rate 1 lakh or 2 lakh so seeing this huge demand it may happen that some demand may get unsatisfied because of production capacity constraint and if so much of demand is coming the competition will start coming and competition when they will come they will always launch their product at a lower price and they will kill the monopoly so monopolist need to understand this कि आप अगर ज्यादा दिमांड में भी अगर वही मार्जिन कमा होगे है तो कहीं न कहीं आप अपने दुश्मनों को निमंत्रन इंविटेशन दे रहे है अपने बिसनस में आने का so what should they do what they start doing the sensible monopolist what they start doing is as soon as they see that the demand is more than their estimation and they are able to fulfill that then the desired profit will remain fixed at 20 lakhs only if say demand comes at 2 lakhs the profit per unit will become 10 rupees per unit so total cost plus profit will become something lesser than previous so when demand is growing monopolist tend to reduce their price a sensible monopolist will reduce their price so what will happen if they start reducing their price competitor will be demotivated to enter into the market why because competitor will have also huge establishment cost and when they will come they will have to come with a lower price and monopolist himself is lowering the price when demand is increasing so this way monopolist safeguards itself from competition another way if the case is opposite say demand is not 1 lakh if it is 50,000 to monopolist will try to recover its target profit by increasing the price now now monopolist is increasing the price when demand is lesser so when demand is lesser competition will never come by default okay competition kabhi aise bhi nai aega to some price bada bhi dega to consumer ko majbura nook so this is how i am just sharing with you this is how they think about the pricing in monopoly market if say any division is also monopolist where the situation is such that division b has to buy from division a there is no other option because division a is a monopolist of that particular component or part so division b when it has to buy from division a only in that case division a can charge this kind of transfer price okay so ayushi agarwal has a question sir fixed cost will be considered in return on capital employed yes i am saying total cost okay so total cost means all variable cost and fixed cost okay fixed cost ko change nahin karte hai generally demand level se fixed cost jaysa rata hai vaysa hi rata hai but profit profit kisat hum play karte hai is method me we play with the profit per unit amount next are raha di ki third method shared profit method now what is shared profit let me add one page here to discuss with this share profit प्रॉफिट आपका 40 आगया ग्रूप लेवल पर प्रॉफिट आगया 40 इस वह फॉस प्रॉफिट ग्रॉफिट प्रॉफिट वाई बिकाज इन्डिवीज्वरी हमने प्रॉफिट नहीं देखा एने सारा चीज अपना बी कोई दे दिया था नौ इससे ग्रॉफिट इस होगा यह भी क्लिर नहीं है तो माल लिजे शेयर प्रॉफिट मेथट फॉलो होता है शेयर प्रॉफिट मेथट इस लाइक पार्टनर्शिप बिट्विन ए एंड बी अगर ए और भी मिलके दो डिविजन है दोनों मिलके 40 कम है तो यह 40 रूपी किसका है ए भी दोनों का है त देटिए बहा टों पराइस बातना होगा तो ए टुबी व्क का स्ट धीवर का कर 50 एका प्लस उसका शेर ऑफ प्रॉफिट है 25 तो ट्रांसर प्रॉफिट को ब्रेक कर दो तीसरा स्टेप होगा इसमें एक और बात आप ध्यान से समझो कभी ऐसा हो सकता है कि question में लिखाओ shared contribution method instead of shared profit it is shared contribution तो approach will be what first find out groups contribution then find out the sharing ratio in variable cost ratio if it is contribution sharing अगर shared contribution है तो what will be the step first step will be groups contribution okay and then sharing will be in the ratio of variable cost sharing will be in total variable cost ratio right now when I am sharing it is in the ratio of total cost but abhi ये क्या है total variable cost ratio और third step में transfer price will be equal to total variable cost plus the share of contribution अभी क्या होगा total cost plus profit हुए आद में क्या होगा total variable cost plus contribution होगा ठीक है is everything fine at your end actually everything is fine let's discuss about one more case here what happens is if say there are three divisions if there are three divisions then a scenario will be little different in our calculation division A is 50 division B's cost is say 30 and division C's cost is 20 so तीनो मिला के 100 हो गए division A B C में तीनो मिला के सुच ये 100 हो गए नो तीनो मिला के हमने जब sales किया तो sales revenue आया सोची 150 और गंपनी का group का profit आया यहां पर 50 group profit आगया 50 what is the group profit say 50 rupees now we will have to this is our say step number one second step would be share of profit so let us find the share share of profit will be share of profit में A B C share of profit में आ जाए A B C so आप अगर distribute करेंगे amount को 50 rupees को in the ratio 532 तो 5 by 10 करने से 25 15 और यहां पर आरे 10 तीनों मिला के आगया 50 third number अब जब हम transfer price निकाल रहें transfer price जब हम निकाल रहें तो A to B में कैसे आएगा A to B में A का जो total cost है plus उसका share of profit तो A का जो total cost है वो है 50 plus A का share of profit है 25 answer is 75 now जब B to C करेंगे तो total cost कैसे आएगा यही एक question का trick है कि B to C में total cost कैसा आएगा what will be the total cost in case of B to C what will be the total cost in case of B to C जल्दी से बताओ आप type करो answer very good 75 plus 75 कैसा है 75 यह वाला जो A ने B को दिया वो इसका cost बना plus B का अपना cost है 30 ठीक है 105 बहुत लोगों ने बोला और अब B का profit होगा share of profit is 15 okay so answer is 120 105 plus 15 is 120 very good thank you so much clear है so यह हो गया shared profit method shared profit method को हम लोग usually negotiation में बहुत यूज करते हैं जैसे कि transferer transferi अगर conflict हो रहा है तो group आगया intervene करने की नहीं देखो transfer तो करना वड़ेगा जो भी profit आएगा group level में तुम दोनों में बाढ़ दूंगा transfer price का जब decision नहीं हो पा रहा है आपस में लोग resolve नहीं कर पा रहे हैं negotiation नहीं कर पा रहे तो group आके क्या बोलता है कि मैं जो कमाऊंगा वो तुम दोनों में बाढ़ दूंगा ठीक है तो इसमें एक और limitation भी है जब group आके बाढ़ेगा तो जिसका cost ज्यादा होगा उस उस रेशियो में बाढ़ देगा तो जिसका cost ज्यादा होगा उसको ज्यादा profit मिलेगा तो division क्या करेगा wastage करेगा ज्यादा cost जानबुचके इंकर करेगा कि ज्यादा profit मिले तो यह limitation भी इसका divisions would tend to do wastage इसलिए rule क्या बना हुआ है कि अगर share करो profit को तो standard cost का ratio में share करो ना कि actual cost का ratio में वरना divisions कैसे manipulate करेंगा गरूल बन गया group level पे की cost ratio में जो भी group में कमाया जाएगा वो पाट दी जाएगा तो division क्या करेगा ज्यादा से ज्यादा cost incur करने का पुछिश करेगा कि मेरे पास ज्यादा cost incur करोगा तो ज्यादा profit आएगा ज्यादा मरे को incentive मिलेगा तो उसको रोकने का तरीका क्या है कि group आके standard cost का ratio में profit को बढ़ देगा ठीक है तो यह से general knowledge के मैंने बताया exam में आस तक ऐसा कुछ पूछा नहीं है तो shared profit method के बारे में यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है find करना है पहले group profit फिर आपको step 2 में share करना है group profit को group profit फिर उसको share करो और फिर step 3 में आप transfer price calculate करो total cost plus share of profit if the transferring division has received the goods from another division अगर कोई transferring division ने जिसके पास goods another division से आया है तो देन इस total cost will be transferred input plus own cost तो यह भी मैंने वो division ABC वाला में समझा दिया आपको under shared contribution method total contribution of the group is shared among the divisions in their variable cost ratio and the transfer price will be variable cost plus share of contribution groups profit is not affected from transfer price but it is affected from transfer ये वहले ही point मेंने उपर में आपको बता दिया था कि transfer price से डर नहीं लगता साब transfer से लगता है कि transfer होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए उससे फरक पड़ता है but transfer price से फरक नहीं पड़ता next next concept आ रहे transfer price under goal congruency concept now what is this goal congruency goal congruency मतलब होगा वही जो group चाहता है करना वही पड़ेगा जो group चाहता है मैं ऐसी समझाता हूँ होगा वही जो उपर वाला चाहता है ना उपर वाला कौन है division manager के लिए हो group head office head office का best interest में ही divisions को act करना है ठीक है तो ऐसे scenario में पहला चीज क्या होता है सम करने के लिए कई बार हम लोग पहले check कर लेते हैं कि whether transfer करने से group को फाइदा हो रहे क्या मतलब इस को इस तरीके का सम को करने का एक तरीका होता है जिसमें हम लोग mentally भी चेक कर सकते calculation करके भी rough में कर सकते या fair presentation भी कभी कोशन में मांग लेता है मतलब you may check if transfer takes place then what will happen if transfer does not take place then what will happen to the group अगर division अपना output बना के बाजार में बेज दिया और दूसरे division बाजार से खरीद के अपना kाम कर रहा है तो उसका profits कि आ गुरूप का profit ःधी बढ़ रहा है तो ट्रांसवर होगा गुप का profit घट रहा है तो ट्रांसवर होगा और अगर ट्रांसफर होगा if say in the best interest of group transfer is viable you have to evaluate that you can also evaluate that in the relevant costing approach also you i will discuss with you later on कि relevant costing approach में evaluation कैसे होता है तो you can evaluate that in the relevant costing approach also कि transfer के यहां पे cost to be incurred at benefit loss क्या है और transfer के यहां पे savings क्या है तो net group का क्या benefit आ रहा है once that is proved viable then transfer has to take place this is called as goal congruency goal congruency means divisions need to act in the best interest of the group if the group profit is increasing by transfer then transfer has to take place now question is if transfer has to take place then what should be the transfer price so that's the heading transfer pricing under goal congruency concept transfer pricing under goal congruency concept is this heading transfer pricing under goal congruency concept is just this heading that what will be the transfer price now so in this scenario first the motivation given to the division is always that you need to help the divisional members you need to always treat them like your own brother and give them as many support as you can because if you don't support them they will lose something and if they will lose the group will lose so for the sake of best interest of the group you need to support the divisions okay so there are several situations in this kind of sum first situation is if say transferer yani say division a is having idle capacity if transferer is having idle capacity okay and it is possible easy easily for division a to transfer all the requirement to division b jitna division b ko zarurat hai wo aram se a apna idle capacity se karke de sakta hai in that case a should not take this as an opportunity to earn from b because a is having idle capacity b is coming to a for some requirement of transfer a is having idle capacity so a is able to sell whatever it is able to sell in market and now it has idle capacity so it was not earning anything from idle capacity since b has come to a for some requirement of transfer which a can do from his his own idle capacity that means a is not losing anything because of transfer so in this case a should never a should never take this as an opportunity to earn from b this is goal concurrency concept ki bhai bhai say sari se kamane ka na suchay a rishto me kamane ka na suchay a gar aap ke pas idle capacity है तो अगर आपके पास idle capacity है तो ठीक है एक बार की बात बताता हूं मैं अपने फूफा जी के साथ बैटा हुआ था फूफा जी हमारे फैमली में सबसे बड़े होते हैं तो कई सारी सिक्षा हैं उनसे मिलती रहती है तो उन्होंने कहा मैंने अपने इस पर्टिकुलर एक फ्र देते हैं हाँ तोड़ देते हैं जो मेरे principles किस से match होता वह इंसान मुझे नहीं मिलता मैं उनसे दोस्ती नहीं रखता मैं हमेशा के लिए ख़तम करके आ जाता हूं मूँपे बोल के आ जाता हूं मैं बोला अच्छा क्या कारण से अपने दोस्ती तोड़ी बोले कि यह जो मेरा दोस्त मिला ना इसके वेवार से बात मैं मुझे समझ में आया कि यह एक एईसा इनसान है जो अपने रिश्टेदारों में अपने रिष्टों में भी कमाने का बहाना खोजता है क्या समझे किसले दोस्ती तोड़ाई क्योंकि एक ऐसा इनसान है इसके वहवार से मुझे समझ में आया इसके बातों से इसके साथ रहे के मेरे इसको समझ में आया जो अपने रिष्टों में भी कमाने का सोचता है ठीक है एक होता है इनसान नुकसान हो रहा है तो बात करता है नहीं उसमें मौका खोजता है कि उनसे कैसे कमाया जाए ठीक है तो ऐसे इंसान से मेरे को जिन्दगी में कोई नाता नहीं रखना मैंने इससे दोस्ती तोड़ दी सुचिए प्रिंसिपली कितने वो लोग एडवांस चलते हैं इस बात से कितनी कुछ सीखने को मिलती है कि यही तो गोल कंगरुएंसी भी सिखा रहा है कि आपको अपने डिविज़न में कभी भी कमाने का मौका नहीं खोजना है आपको अपने division को जितना हो सके support करना है अपने ideal capacity से यदि काम करके दे रहे हो तो उसमें कमाने का क्या बात ठीक है अब क्या होता है division जो help लेने आया यानी transfery division वो यह सोच लेता है कि पूरा चीज़ free में करें तो free नहीं होता दुनिया में कुछ भी यह चीज़ जियान रखना होगा division A को क्या मैंने बोला कमाने का अधिकार नहीं है क्योंकि वो goal congruency principles चल रहे हैं कमाना का अधिकार नहीं है बट कमाने का अधिकार नहीं है इसका मतलब कुछ भी लेने का अधिकार्मी ऐसा नहीं है हम लों कहते हैं, जितना चला के transfer के कारण एका cost लगा बस cost recover करो कमाई recover कमाई मतलब क्या होता है हिंदी में हम लोग कमाई मतलब बोलते है profit profit नहीं कमाना है कमाना मतलब sales को कमाना नहीं बोलते है भाई कमाना मतलब हम लोग क्या बोलते है बनिया भुद्धी में हम लोग कमाना मतलब income internet income को कमाई बोलते है na sales story हुं महारा कमाई बोला जाता है आपका कर्चा लगा हूं अ उठा सकते हैं जो खर्चा लगा होई लिया बीकाल ऑद इसकते हैं o值 हरा डोटक्लिम और ऐसे लिए ही है इसमें बच्चे ध्यान रहान कोस्त्त नो वैरियाबल कोस्त नहीं it should be variable cost plus avoidable fixed cost whatever extra fixed cost is also incurred due to transfer that can be easily recovered as per goal concurrency principle but this में क्या होगा देखो transferer transferi को जब cost to cost देगा ना तो एक बार मदद करेगा हर बार अगर division भी लेने आएगा न ये से हर बार अगर ये चीज daily routine हो जाएगा तो फिर हमारा ये transferer transferi का relation में खटास आ जाएगा ये transferer transferi हमारे जो है ये आपस में कहीं न कहीं जगड़ पड़ेंगे क्योंकि मदद एक बार होती है बार बार मदद जैसे कभी अपने signal पर भी जाते हैं न कोई beggar है उसको कुछ देना है तो एक बार दे दिया तो मन से देने का मन करता है first time देखा दे दिया अब everyday अगर आप उस signal पर रुकते वार हर समय आता है तो कई बार irritation आ जाता है एक दिन help कर दिया दो दिन कर दिया तीन दिन कर दिया अब रोज रोज हम कहां से करेंगे हम नहीं करेंगे जाओ अब वह मांगता रहता आप खुछ देते भी नहीं हो ठीक है क्योंकि वह उसको पेशा बना लिया है correct तो मैं आपको यही समझा रहा हूं कि मदद अदम एक बार कर सकते हैं आम समय एक बार दे सकते हैं बार बार होगा ना तो फिर यह डिविजन में डी मोटिवेशन आई जाएगा तो इसलिए फिर ग्रूप का इंटर फिरेंस का ज़रत होता है कि कैसे इन दोनों को मोटिवेटेड रखे इवें दो गोल कॉन गुरेंसी principle is there तो उस समय थोड़ा सा मार्जिन दोनों को दिलवाना होगा तो मैं आपको यह जो सिखा रहा हूं वेरिबल क्लास पर सवाइबल फिक्सक्राइब यह वन टाइम वाला चीज है अब बात आता है इसमें कि डिविजिन अगर मान लिजे यहां पर आइडल नहीं है for example you said transfer division is not idle it is able to sell all its capacity to external market बट एक चेजहां को transfer division अपना सिर्फ ayakproduct बनाता है और सारा market में बेच लेता है now transfer division comes and ask for some requirement to divisiona to division a को थे आपको नुच्छा जो इसको transfere division को लगेगा तो इस टाइम वेन ट्रांसफर विल बी मेड तो कॉस्ट भी इंकर तो जो है वो तो दे नहीं है ऐस वेल एस इस बार अगर हम ट्रांसफर करेंगे तो हमें बाहर का कोई सेल को फुर्गो करना पड़ेगा तो जो सेल फुर्गो होगा उससे ऑग चारज कर सकते हैं अब इसमें यहान रखो मान लीजे मेरे यहां पे वेरियबल भास्ट विड और मेरेunde tuAS or में मार्केट में बेचा ना हम एटा कौन हो division A हुँ इस तरफ में division A है ये है transferer okay division A है transferer transferer क्या कर रहा है 50 rupees variable cost 30 rupees contribution so 80 rupees is its selling price now when this output only this product only will be transferred to division B the cost the variable cost will get reduced by 4 rupees 50 30 80 था तो ये variable cost 50 के जगा 46 हो जाएगा क्यों क्योंकि कुछ internally जब देना होता है तो थोड़ा सा काम कम करना होता है there will be some savings so in this case what would be the transfer price that I should charge it will be जो मेरा cost लगा transfer करने का जो मेरा cost लगा that is 46 now प्लस जो मेरा contribution एक unit का loss हो रहा है contribution एक unit का 30 है okay मेरा तो market में contribution 30 है तो 30 प्लस 46 answer will be 76 और you can take it this way जो market price है मेरा वो minus जो savings in cost हो credit मैं सामने वाले को दे सकता हूं अगर मेरे को मेरा internal transfer करने से कुछ savings हो रहा है तो market price में से वो savings में adjust करके वो prices को दे सकता हूं so when our transfer is fully busy with external sales then what would be the transfer price then the cost to be incurred due to transfer plus the contribution lost now say another scenario when our transferer is having very limited capacity and it is facing capacity constraint and it is not having capacity to fulfill its own external demand of different variety of products that it want to sell transferer के यहां पे variety of products बनाने का बात है बट उसके पस capacity constraint है तो जैसे capacity constraint होगा तो transferer क्या करता होगा ranking करके अपना capacity के base पर allocation करता होगा जो key factor chapter में आपको सिखाया आप रैंकिंग करके allocation करता है ठीक है अपना capacity को optimally use करता है so now in this scenario if transfer requirement कम अब अगर transfer ही आ रहा है जबकि हम अपना काम भी पूरा ठीक से नहीं कर पा रहे हैं तो भी हमारे goal concurrency principles बोल रहे हम यह नहीं बोल सकते कि मेरे पास अपना काम करने के लिए समय नहीं मैं आपका क्या काम करूं राइट तो हम लोगों को क्या बोलना पड़ेगा कि नहीं ठीक है भाई आप हमारे group के member हो तो हम आपका help करेंगे आप अपना requirement बताओ तो उस requirement के लिए जो समय लगेगा उसके लिए समय है नहीं capacity constant चल रहा है बट समय निकालेंगे कहां से निकालेंगे समय कहां से समय निकालेंगे हमारे पास ranking क्या है product से rank one two three तो जो least contribution yielding product है हमारा market में हम उसको sacrifice करके अपना घर का काम कर देंगे तो घर का काम करेंगे अब कुछ कुछ sacrifice करके तो cost to be incurred भी लेंगे प्लस जो contribution हमने फोर्गो किया from the least profitable product वो contribution फोर्गोन भी आपका transfer price में जोडेंगे अभी क्या होता है मैंने क्या बोला जो लेने वाला है ना वो सुसता है जब घर से लेने जा रहा है तो कॉस्ट भी क्यों का क्या मतलब उसको लगता है सब चीज़ फ्री में होना चाहिए वाइद इस तिंग फ्री इस बार आप लोगो क्लास में बताता हूं जैसे मेरे कोई कजिन है जो मेरे स यह टो है तो ट्रंसवर का केस हो गया हूं ठाट अ ऊब सेब擊 होने यह चाहता है तो time इतना आपको देना पड़ेगा तो सामने वाले का पारा चड़ जाता होगा कभी कभी कि देख भाई होने का क्या responsibility निवाया आज दाम मांग लिया विदा मांगा बट क्या मांगा वो तो देखो आप से तो कॉस्ट का भी क्या ज़रत है फ्री में करना चाहिए इतना तो भाई-भाई के लिए कोई भी करता है बट भाई-भाई को यह समझना जरूरी है दुनिया में resources free में नहीं आता मूल अदा करना सीखेगा नहीं तो चीजों का कीमत समझेगा नहीं अगर उसका कुछ भी कीमत नहीं दिया होगा ना तो कल से class में आएगा कि नहीं आएगा इसका guarantee नहीं को तो सब चीज़ फ्री में मिला हुआ है मूल अदा करना सीखो यही इस transfer price का खेले कमाउन नहीं वोलक बात है कमाई मदो अलग बात है बड बेसिक मूल अदा करना जरूर सीखो ठीक है हम लोग्य पर होता है कोई दरमशाला में जाते हैं अब और रहते हैं तो कई बार रिलेशन ऐसे निकल जाते हैं तो इतना तो उसका cost ही लग गया होगा तो वो cost उसको आदा जरूर कर देते हैं वहले ही वो हमसे कमाना न चाहे तो यही बस यहां का उसूल है cost to be incurred plus contribution lost आप देखो क्या क्या दिया हुए यहां पर cost to be incurred plus contribution loss और capacity shortage यह दी हो गया तो आपका क्या करना है cost to be incurred due to transfer plus contribution loss from release of time in order of least profitability ओके इन ओर अफ कौन सा profitability आप चेक करिए इन ओर अफ लीस्ट प्रोफिताबिलिटी इस फाइन नव पॉइंट is what should be the maximum transfer price that should be payable by the transferee what should be the maximum transfer price that should be payable by the transferee तो transferee क्या सुचता है कि जबी भी मैं कोई चीज ले रहा हूं transfer से तो वो मुझे बाजार में कितना में मिल जाएगा उसका सोचने का तरीका क्या है कि वो पहले सोचेगा कि वो मुझे बाजार में कितना रुपया में मिल जाएगा तो पहले वो ऐसे सोचेगा कि मुझे वो चीज बाजार में कितना रुपया में मिल जाएगा तो अफिसली उसके दिमाग में यही रहेगा कि मैं को कभी भी बाजार का कोई चीज चीज जगग यह मान लीजी अगर ट्रांसफरर उसको 100 रुपया में देने रेडी हुआ है तो ठ्रांसफरी खोज रहा है कि बाजार में मेरे को 80 में मिल जाएगा तो 80 से जाधा देगा ने तो उसके माइं मैं एक सीलिंग है कि बाजार का जो प्राइस से जाधा मैं नहीं द कितना कमा लूँगा मेरा own cost और revenue कितना है जिसको लोग कोलता है marginal revenue मेरा खुद का revenue और मेरा खुद का own cost मैं subtract करके देखूं तो मेरा कितना आ रहा है ठीक है जैसे एक example आप सोचिए think of this example एक example सोचिए आप कि division A है and then there is division B A B को transfer कर रहा है इसका transfer price है 40 rupees ये बोल रहा है मेरे को भी बाजार में कितना में मिलेगा वो पता नहीं है कितना भी पता नहीं है मान लो बट ये जब इसको लेगा तो इसका own cost लगेगा 15 rupees और इसका sale price है समझेगा 60 rupees तो इसका marginal revenue कितना है 45 इसका marginal revenue कितना है 45 rupees okay बाजार में कितना में मिलेगा भी पता नहीं है तो division A बोल रहा है मैं तो 40 चाहूंगा किसी भी तरीका से वह अपना 40 सोचा बट भी कितना दे सकता है भी बोलता है कि मेरे घर में तो maximum जो बचेगा 45 भी बचेगा आप जो देंगे उसके बाद मेरे को 15 करना है उसके बाद मैं 60 sell price ला सकता हूं तो maximum मैं 45 दे सकता हूं ठीक उससे जादा उसके बास cash flow ही नहीं है वो अपना घर से क्यों इन्वेस्ट करेगा घर से investment भी कर सकता है कोई division provided इससे कोई long term benefit हो कोई other factors decision को regulate कर रहा हूं वो भी मैं discuss नहीं कर रहा हूं वो भी मैं डिसकस नहीं कर रहा हूं और वेदर वी शूट कंसिडर non-financial factors also yes we should but right now I'm not discussing any non-financial situation here so 45 यह maximum cash flow लाया तो maximum transfer price 45 दे सकता है पर यही चीज़ यह उसको बाजार में 38 में मिल रहा होगा ना तो आप 48 पे करोगी 45 पे करोगी 38 पे करोगे you think yourself now you being the division B manager will you pay 38 और will you pay 45 obviously हम लोग चाहेंगे अपना profit बढ़ाने के लिए हम सस्ता वाला है तो 38 ही हम पे करेंगे सामने वाला जो मांग रहा है this is his offer division A's offer is मुझे 40 चाहिए बट मैरा question का discussion हो रहा है कि how much division B would be willing to pay तो answer to this is division B would be willing to pay lower off would be willing to pay lower off lower off 38 and 45 rule याद रखना higher off नहीं 38 and 45 का lower off कि वो 45 फिर क्यों देगा जब आजार में 38 में मिल रहा है वो बायर है न तो बायर विल ट्राइटो गिव मिनीमम अली अंड दिस इस काल्ड आज मैक्सिमुम ट्रांसर पैस देगो लोवर ले रहे हैं और फिर उसका नाम बोल रहे हैं इसमें कन्फूजन नहीं आना चाहे है वी अर कॉलिंग इसमें अज मैक्सिमुम और लिख रहे हैं लोग लोवर आप इसको नोट कर लीजिए जे इंपोर्टेंट एक्जामपल है तो अंडस्तांड देग्सिमुम ट्रांसर पैस आपने देर आप पर लिजे मैक्सिमुम ट्रांसर पैसे इस वर्ट लोवर आप लिख रहे हैं और rayकर लोवर एक्सरान सहानज लोवर फिथे शली हमिट कर लुचन ट्रांस्ट विट मुमग कर लोग लिख रहे हैं खर 75,000 है अुछ लोवर लोवर प्रैंट जेश ग Kings dual rate transfer pricing में first हम लोग transferr और transferr में एक relationship बैठाते हैं ऐसा सेनरियो में जब transferr सोची ऐसे एक market में operate कर रहा है जहां पर उसको price बहुत lower करना पड़ सकता है low fix करना पड़ सकता है अपने goods का in order to the market share market share को काप्चर करने के लिए इसको प्राइस फिक्सिंग के लिए फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए इसके मंद में यह भी है कि मैं कुछ ऐसा प्राइस फिक्स ना कर दो जिसे गुरूप को नुकसान हो जाए तो क्या होता है जैसे इस सिनेरियो में यहां पर टोटल कॉस्ट लग रहा है और फिथी के अपना ओन कास्टार एस थर्टी कर रहा है तो चाहते मación लुए सुरस्ट मार्केट विच हूँ हूं अगर वह प्राइस थर्टी फाइव लेकर क्रेंज दिया तो त्रांसवर यृदि अपना प्रइस 35 लेके बेज दिया तो 35 में उसको लग रहा है मेरा यह 30 है और 35 में बेज दिया तो उसको लगेगा हम तो profit करा रहे हैं ओके तो profit नहीं हो रहा है क्योंकि एक और चीज़ सूचो कि यह सारा का सारा यह इसका own cost है न तो यह सारा का सारा transfer भी हो रहा है तो ट्रांसफरी को पता होना चाहिए कि ये ट्रांसफर कितना में हो रहा है कि चैलेंज क्या है सोचे कॉस्ट टू कॉस्ट ट्रांसवर हुआ सोचे कॉस्ट टू कॉस्ट ट्रांसवर हुआ अगर कॉस्ट ट्रांसवर होगा तो ट्रांसफरर को कोई motivation ही नहीं है कि मेरे को क्या मिला मैंत करूं और सारा का सारा उसको transfer कर दूँँ. transfer ही आपका एक market बनाएगा, वो एक कमाएगा बात दोगे, तो इसको मोटिवेशन नहीं आ रहा. तो transfer को बोला जाता है कि चलो आप अपना profit भी कमा लो कोई दिक्कत नहीं है you earn your profit से उसका profit कमाना है 20 रूपीज तो transfer price हो गया 70 रूपीज अगर transfer को बताया जाए कि 70 तुमारा cost है तो transfer के लिए total cost क्या हो जाएगा own अगर 30 है तो इसमें 70 add हो तो टोटल cost of sales कितना आएगा इसके यहां पर 70 और 30 मिलाकर 100 आएगा 70 और 30 मिलाकर 100 आएगा ओके चलिए लेट्स फर्दर अंडर्स्टैंड एक बार और ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं डूवल ट्रांसफर राइजिंग में क्या होता है कि ट्रांसफरी ऐसा एक मार्केट में ऑपरेट कर रहा है जहां पर उसको flexibility चाहिए कि sir मेरा को अपने हिसाब से price fix करने का मौका दीजे फिर मैं या market बसा के दिखा दूँगा ठीक है अगर वो सिर्फ अपना cost को ध्यान में रख कर price fix करेगा तो वो fair नहीं है 30 का 35 रख देगा तो fair नहीं है क्यों क्योंकि assume करो कि उसको अपना input सारा का सारा यहां पर मिल रहा है उसको assume करो कि सारा का सारा यहां पर input मिल रहा है ठीक है तो अगर transfer हमेशा 50 रूपीज पर उसको करके दे दिया जाएगा और transfer अपना market set करेगा तो transfer यह market set करेगा तो उसका जो market का premium आएगा बाद में वो तो transfer यह अपने खाते में रखेगा transfer दुखी हो जाएगा कि आरे वो market set कर रहा है तो मेरे को कमाई नहीं दे रहा मैं क्यों उसको फिर help करूँ उसका incentive compromise हो रहा है ना transferer का right transferer का incentive compromise हो रहा है इसलिए transferer को बोला कि आप यहां पर अपना profit ले लिजे आप अपना 70 rupees पे transfer को record करें अपने लिए 20 rupees कमाई है कोई problem नहीं है but जब आप इसको 70 rupees पे transfer कर रहे हो तो transfery को साथ साथ बता देना कि आपका इसका cost कितना है तो transfery को बताना पड़ेगा cost कितना है ठीक है transfery को बताना पड़ेगा cost कितना है please ध्यान दीजिए go live button दबा के मेरे साथ आजाईए कुछ लोग पीछे चल रहे है go live button दबा के मेरे साथ आजाईए कुछ लोग मेरे से पीछे पीछे चल रहे है transfery will have knowledge of total cost of transfer also normally transfery को जब transfer किया जाएगा transfery gets to know just the price okay but in this system of transfer rising transfery will also get to know the total cost of transfer यही rule group से बनाया जाएगा ठीक है और transfery को बोला जाएगा कि तुम जब इस transfer को record करोगे तो you record this transfer at cost record this transfer at total cost किसका total cost of transferer तक है you can record this transfer at total cost of transferer okay so transfery now understands that its total cost is now 50 rupees plus 30 rupees which is nothing but the total cost of the group 50 plus 30 based on this 80 rupees it can fix its price so price can be 85 in this case also profit is there 5 rupees and this profit is actually group's profit not just the transfery's profit तो it can ensure transfery can then ensure कि चलो कम से कम मैंने ग्रूप का नुकसान तो नहीं कराया है न सुचो अगर ये cost 50 rupees transfery को नहीं बताया जाता तो transfery को cost मतलब 70 पता होता 70 plus 30 उसका total cost होता 100 अब transfer अगर 70 पे हो रहा है और total cost अपना खुद का 30 लग रहा है तो मेरा own cost plus transfer का cost मिला क्योंगे 100 तो वो 100 के नीचे तो मैं price fix करी नहीं पाता तो मेरे को market capture करने में दिक्कत होता मैं कौन transfery transfery को market capture करने में दिक्कत हो सकता था transfery को market capture करने में क्या हो सकता था दिक्कते आ सकती थी understood the concept तो वो दिक्कत को कम करने के लिए कि transfery और ज़्यादा flexible way में price fix कर सके हमने transfery को transferer का cost बता दिया जिससे उसको group का cost का knowledge हो गया, कि group का cost अभी तक 80 है, तो वो price जब fix करता है, तो उसके लिए एक barrier लगाया हुआ है, कि इससे नीचे नहीं जाना, 80 से नीचे नहीं जाना, जितना भी flexibility रखो, बट घर से रुपया तो मत लगवा हो, वरना तो sustainability questionable हो जाएगा, ठीक है, तो 80 से नी आँचे नहीं जाना, आब वो 81 भी fix कर सकता है, 82 भी fix कर सकता है, 85 भी fix कर सकता है, तो इससे पता चला कि group को profit कितना मिल रहा है, 5 रुपीज मिल रहा है, अब इसमें dual rate क्यों बोला जा रहा है, dual rate इसलिए बोल रहा है, because transferer अपना transfer को record कर रहा है, at the rate 70 और transfer ही अपना transfer same transfer को record कर रहा है at the rate 50 दिखें record at total cost of transferer transferer record कर रहा है 70 पे और transfer ही record कर रहा है कितना पे 50 पे so since the same transaction is being recorded at two different prices in the books of transferer and transfer the method has been named as dual rate transfer pricing अब इसमें यदि हम group level पे consolidation करते हैं तो consolidation में आपको कैसे सिखाया जाता है बस दोनों का amount को जोड़ दो consolidation में कैसे सिखते हैं दोनों का amount को add कर दो दोनों का amount को आप add कर दो तो इसका profit यदि 20 रूपीज है और उसका profit 5 रूपीज है तो group का profit का 25 है इसका profit आपको दिखाया जारा न 20 रूपीज है और इसका profit यह दिखाया 5 रूपीज अगर consolidation करें तो क्या group का profit 25 है answer is no group का profit 5 ही है तो 25 क्यों दिख रहा है है because there's a difference between the recording of transfer यह record किया 70 पर transfer रिकॉर्ड किया 70 पर वो रिकॉर्ड किया 50 पर तो उसमें 20 का difference है वो 20 का difference आपको profit inflate होके दिख रहा है अगर आप profit खली consolidate करके निकालोगे 20 प्लस 5 करके निकालोगे 25 is not the group's profit what is group's profit is 5 only तो अगर 25 दिख रहा है तो उसको 20 से कम करना पड़ेगा 20 मतलब जो difference in the transfer price recorded है अब आप पढ़ो यहां पर dual rate क्या लिखा हुआ है transferor charges transfery at its cost plus price transfer बोलता है transfery के uncertainty है मैं क्या करूँ मेरे को मेरा cost plus price दे दो मैं तो motivated फिल करूँगा transfery records the transfer at variable cost of the transfer है वो variable cost होगा कि total cost होगा that is dependent on group's choice ठीक है generally variable cost ही होता है जिससे की और ज्यादा flexibility से price fix कर सके ठीक है तो यह दो difference होने के कारण इसका नाम dual rate हो गया dual rate इसलिए बोलते है क्योंकि transferor अलग तरह से record कर रहा है अगर सीधा consolidation कर रहे हो जैसे 20 plus 5 को लेके consolidation कर रहे हो तो HO needs to do adjustment to the extent of difference in amount of transfer recorded to find its net consolidated profit adjustment क्या करना पड़ेगा to the extent of difference in amount of transfer recorded तो amount of transfer recorded एक 70 पर record गया दूसरा 50 पर record गया तो 20 रूपीज का difference है उसको आपको group profit में 20 plus 5 20 plus 5 25 अगर करके निकाला तो 25 में से वो difference in transfer price recorded को minus करना पड़ेगा तो net आएगा 5 ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं इसका advantage क्या है transfer makes optimal decision to sell its good if it is facing uncertainties अगर transfer के यहाँ पे कुछ uncertainty चल रहा है तो it helps transfer to take optimum decision about the final price dual rate theory के लिए ज्यादा popular है इससे को practical question अभी तक तो नहीं आया नेक्स्ट आ रहे दिए कि टू पार transfer pricing यह final case study वालों के लिए बहुत important है new syllabus में इसके उपर question भी a case study में two part को लेकर तो two part transfer pricing में क्या होता है दोस्तों ध्यान से सुनों इसमें जैसे ट्रांसफरर और ट्रांसफरी में एक relationship बढ़ा देते हैं कि ट्रांसफरी विल पे ट्रांसफरी विल पे एक lump sum amount ठीक है एक lump sum दे देता है ट्रांसफरर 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 ठीक है lump sum क्या चीछ के लिए कि बस आप मेरे हो गए ऐसा समझो कॉंट्रैक्ट हो गया एक lump sum दे दिया कि आप मेरे हो गए यूर माइन ठीक है ट्रांसफरी एक lump sum amount दे देता है उस lump sum amount से ट्रांसफरर अपना fixed cost पे कर पाएगा और profit earn कर पाएगा इन जेनरल एक ट्रांसफरर को ट्रांसफरी से क्या क्या चाहिए variable cost चाहिए fixed cost चाहिए और profit चाहिए तो lump sum से fixed cost और profit का ज़रुवर पूरा कर दिया जाओ fixed cost और profit का amount lump sum में ले लो ठीक है अब जितना मैं मांगू ट्रांसफरी बोल रहा है जितना मैं मांगू मुझे देते र चाहिए ना okay plus variable cost per unit as and when units would be transferred to fix cost और profit दे दिया lump sum मेरा एक cost लगया उसका एक income हो गया now variable cost per unit जब जब आपका incur होगा मेरे कारण एक unit का भी इंकर होगा तो एक unit का और ले लीजेगा ठीक है so that is two-part transfer pricing transferer charges transferring a fixed lump sum over a period to recover its fixed cost and profit and standard variable cost per unit for every unit transfer देखो यहां पे standard use करते हैं actual use नहीं करते हैं इसका भी कारण है मैं थोड़ी दिर में बताऊंगा आपको जैसे कि मैंने आपको उपर में बताया थे standard cost ratio क्यों लेते है actual cost ratio क्यों नहीं लेते है फिर actual में वो control नहीं करेगा ना transfer अपना cost वो लेगा जितना लगा छोड़ो उनसे charge करना है क्योंकि वो तो सारा cost देगा इसलिए standard cost का system बनाया हुआ हुआ है महीने का या साल का जिसको अपने रिटेनर्शिप फीज बोलते हैं ओके वो fix cost और profit को cover कर देता है और फिर अगर उस client के काम में हमारा कुछ चला के अलग से खर्चा लगता है ना तो उसका reimbursement ले लेते हैं अलग से चला के जो खर्च लगा उसका reimbursement भी मांग लेते हैं और ब के बाद कभी कभी जैसे होता ना कि कुछ हमें poster print out चाहिए या cards चाहिए वो print करके भी देते हैं तो printing का खाली हमसे cost ले लेते हैं वेरीबल कॉस लेते हैं प्रिंटिंग का हमसे कोई margin margin लेते हैं जो printing का cost होता है वो ले लेते हैं plus fix cost or profit के बर ले लेते हैं two part transfer pricing ऐसा है तो इस से फाइदा क्या होता है transfer is able to get its assured profit and transfer is receiving units at variable cost of the transfer which will be far lesser than the external price to transfer एक बार लंसम दे दिया तो उसको लेकर वो अपना सुचेगा मेरा ये fix cost लग गया और अगर अगे जाके उसको transfer को हर समय units चाहिए तो variable cost पे मिलेगा which is far lesser than external purchase price so due to fix lump sum payment transfer and transfer are bound to honor each other commitments तो इन दोनों में relationship भी continued period के लिए रह जाता है ठीक है तो two part transfer pricing में इस चीज़ का ध्यान देना है कि variable cost standard वाला लेना चाहिए ना कि सिर्फ actual वाला in fact ये general rule है कि transfer price में कभी भी actual cost होना ही नहीं चाहिए हमेशा standard cost ही होना चाहिए ये general rule है इस सब को discuss करने के लिए मैंने एक नया point आपके साथ बनाया transfer pricing under different market conditions मेरे से एक student ने कल कुछ पूछा था कहां पूछा था या यहां पर पूछा था कि मेरे से मैं YouTube में live गया था तो वहां पर पूछा था तो उन्होंने कहा कि सर आपका जो saviour mat है उसमें कई सारे चीज मुझे नए दिख रहे हैं जो मेरे पुराने mat में जब मैंने आपसे class लिया था तब नहीं था तो मुझे वो पूराना वाला पढ़ना है कि सिर्फ नया वाला पढ़ना है कि मुझे नया वाला पर क्या ध्यान देना है कैसे ध्यान देना थोड़ा सा बताएं तो मैंने यही बताया देखो एक सही teacher की पैचान यही है कि व वो सारा का सारा जितना आज तक सीखा वो ग्यान अपने बच्चों में बाट दें किसी ने किसी तरीके से तो मैं ऐसा बोलता हूं जिस समय आपने मुझसे उस क्लास ली थी तब मैं जितना जानता था जितना पढ़ा था उतना आपको पढ़ा दिया था अब मैं जादा जान ग करा दिया कोई knowledge को इसका मतलब वो आपके लिए relevant है तो इसलिए ये classes हो रही हैं कि आप अपने आपको और upgrade कर लें जिसे आपका knowledge और up to date हो जाए और हो सकता है ये upgraded knowledge से आपका exam में direct questions भी बन जाए okay so ये revision classes का मकसद ही यही है कि आपका जो gap है वो gap of knowledge जो आज के current batch के students को मिल रहा है और आपको जब मिला वो gap fulfill हो जाए तो जो extra यहां पर आपको knowledge दिये जा रहे हैं उसको आप recall करो कि यह आपका पहले नहीं पढ़ा होगा जैसे यह वाला point मैं जो पढ़ा रहा हूँ है पहले नहीं पढ़ाया हूँ मैंने यह अभी के latest batch में मैंने पढ़ाया है तो इस batch में मैंने आपके लिए डाल दिया तो यह जो नया मैंने आपको पढ़ाया यह आपको सीखना है के लिए तो खासम खास सीखना है क्योंकि इन सब से कुछ भी आ सकता है और बाकी लोग को भी सीखना है तभी आपको बता है और कोई भी चीज मैं एक्स्ट्रा पढ़ा रहा हूं यदि इसमें जो CMA के लिए नहीं है तो मैं तो बोल दे रहा हूं कि न यह CMA के लिए उतना important न market अगर transfer के यहां पर market एक्स perfect market है externally उसको जितना बेचना चाहे वो बेच पाता है तो उस समय transfer price हो क्या charge करेगा उस समय वो अपना market price charge करेगा assuming उसके पास कोई idle capacity नहीं है अगर कोई transfer के कारण savings हुआ variable cost में cost में reduction हो रहा है तो savings हम credit दे देंगे okay उसके नीचे यदि अगर वो charge किया तो क्या होगा any lower price will demotivate the transfer because transfer अपना already market में externally कमा पा रहा है उससे नीचे वो charge करेगा तो group के बुलने से शायद वो कर भी दे बट क्या होगा कि it will actually bring demotivation next imperfect external market का मतलब है कि transfer के यहाँ पर उतना अच्छा market नहीं regular basis में तो उस समय transfer price क्या-क्या हो सकता है imperfect मतलब बहुत ज्यादा regular market नहीं है उसका externally उसको हर समय market नहीं मिलता तो transfer price क्या-क्या हो सकता है वो चाहे तो cost to cost पर transfer कर सकता है अब cost to cost यदि transfer करेगा तो एक है standard cost standard cost पर transfer कर रहा है सोचो cost to cost यदि transfer कर रहा है तो कौन सा cost standard cost है ठीक है तो standard cost in general हम लोग मानते हैं कि यह fair है यह क्या करता है transferer को efficient बनाता है transferer unnecessary wastages नहीं करता cost पर लगाम रखता है अपने क्योंकि उसको पता है अगर मेरा actual cost ज्यादा हो जाएगा तो मुझे वो सामने वाले से नहीं मिलेगा अब वो cost variable cost भी हो सकता है total cost भी हो सकता है that is a different look out but I am just saying standard cost का क्या importance है it makes the transferer more cautious of becoming more efficient then second case हो सकता actual cost actual cost है to transferer के लिए बड़ा easy है कि चलो जो लगना है वो सामने वाले से लेना है ज्यादा लगा तो भी उसका कम लगा तो भी उसका तो यह कहिना कि transferer को unfair बना देता है it is unfair as the transfer transferer will have no incentive to control its cost ठीक है यह standard cost वाला fair है फिर यदि आप बोलते हैं नहीं हाली variable cost लो अब वो variable cost में standard variable cost होगा actual होगा वो अल्रेडी discuss होगा कि standard figure लेना है कि actual लेना है उसका impact क्या हो अल्रेडी discuss होगा अगर अपना transfer के लिए सिर्फ variable cost चार्ज करेगा तो क्या होगा तो फिर वो उसको fixed cost recover नहीं हो रहा उसका profit भी नहीं आ रहा अगेन वो motivate हो जाएगा थोड़े जिन में एक बार मदद कर देगा regular मदद नहीं करेगा because वो कमा नहीं पारा कमा नहीं पारा तुसको incentive नहीं मिल रहा है उसको books में profit नहीं दिख रहा है तो इसका solution हो सकता है dual tariff से इसका solution हो सकता है two part transfer rising से ठीक है next are full cost full cost still better for transfer still better than variable cost because अभी transfer अपना fixed cost recover कर पा रहा है जैसे यदि transfer के घर में idle capacity है ठीक है हमेशा continuous idle capacity है और हर समय transfer ही कुछ न कुछ उसससे लेने आता है तो first time तो variable cost पर दे दिया हर बार लेने आएगा तो सिर्फ variable cost यदि मांगेगा ना तो transfer देना नहीं चाहेगा वो लेंगे इतना कौन मैनत करेगा तुम्हारे लिए हर बार idle है तो हम idle का भी तो मज़ा लेंगे हम आपके लिए क्यों मैनत करें तो फिर अगर उस समय transfer ही variable cost प् idle capacity है transferer के यहां पर तो वो motivated feel करेगा बट idle capacity नहीं है वो external market में कुछ नो कुछ कर लेता है ठीक है तो transferer थोड़ा सा demotivated हो जाएगा but still लालच तो होता ही न हर एक के मन में transferer division makes no profit but still better but still better as it is able to as it is able to cover up its fixed cost at least अगर उसके यहां पर idle capacity है तो और full cost plus यदि वो ले रहा है plus मतलब plus margin तो पूरा सब कुछ normal market price के दर ही चल रहा है तो transferer के लिए ठीक है सब कुछ but transfer ही थोड़ा सा खफा हो सकता है कि देखो मैं इसका market में बिकने रहा फिर भी ले रहा हूं तो मेरे से market जैसा ही treat कर रहा है तो इसमें एक fair price होना चीए जैस के मन में कि ये मेरे कारण इतना कमा रहा है इसलिए थोड़ा सा दूनों को negotiate कर लेना चाहिए deciding fair margin एक fair margin decide करना चाहिए but it is a difficult thing to do because there is no perfect market of the transferer so I am just trying to give you analysis of certain scenarios कि standard cost पर transfer होगा तो क्या होगा तो क्या होगा फिर variable cost पर होगा तो क्या होगा फिर एक बार तो मदद कर देंगे बट मेरे को fix cost profit नहीं मिल रहा तो बार बार मदद नहीं करेंगे तो उसका solution dual rate या two parts से कर सकते हो अगर full cost पर transfer हुआ तो ठीक है बेटर है variable cost है तो better है fix cost का कुस तो आया बट profit नहीं आ रहा है तो दुख हो रह चाहिए मतलब थोड़ा सा वो कम दे transfer और transfer थोड़ा सा कम charge करें full cost plus से जिसे transfer को भी benefit और इसको भी variable cost से उपर तो मिली रहा ना जो थोड़ा benefit हो जाए अगर transfer के यहाँ पर सोचो कोई external market ही नहीं है if there is no external market अगर transfer के यहाँ पर there is no external market then उस समय क्या होना चाहिए greater than variable cost of transfer but less than net marginal revenue of the transfer what is this actually एक range होता है न हम लोग समस में निकालते है minimum transfer price and maximum transfer price minimum and maximum transfer price का range होता है उसके बीच में transfer price decide होना चाहिए which is greater than variable cost of transfer transfer variable cost of transfer is supposed to be the minimum transfer price but less than net marginal revenue of the transferi ठीक है net marginal revenue of the transferi मतलब transferi जादा से जादा जितना जो कमाया उससे जादा हो देगा नहीं हम लोगों ने यह सिखा था न है यहाँ पे lower of अभी आपको सिखा था था ना maximum transfer price वो कितना देना चाहिए lower of external purchase price और net in marginal revenue यह इसका दूसरा नाम है net incremental profit का दूसरा नाम है net marginal revenue तो external purchase price वाल option अभी मैं क्यों नहीं ले रहाँ because मेरा भी situation ही यह है कि there is no external market अगर को external market ही नहीं है तो transfer भी पाजार से खरीद नहीं पा रहा है तो transfer जितना net कमाएगा वो ही दे पाएगा और transfer का variable cost लगी रहा है तो in between जो range बन रहा है उस range के अंदर transfer होना चाहिए it is the best suited transfer pricing methodology next changing price or demand is sensitive to selling price अगर transfer के यहाँ पर market ऐसा है transfer का जो market है वो ऐसा है जहाँ पर law of demand operate करता है कि जैसे इसे वो price change करेगा वैसे वहाँ पर quantity sold उसका change हो जाएगा तो उस समय वो क्या transfer price charge करेगा तो उस समय हम लोग calculus का application करते हैं आपको pricing strategy में भी मैंने समझाया था जब जब price sensitive हो demand is sensitive to price जब जब demand is sensitive to price law of demand operates तो उस समय हम लोगों को क्या करना है calculus की approach से ऐसा price fix करना है जहाँ पर हम सबसे ज़्यादा profit कमाएंगे तो transfer क्या कर सकता है उस समय अपना external market का ध्यान से सुनना ऐसा भी हो सकता है या फिर ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर जो माल लीजे यहाँ पर जो माल लीजे ट्रांसवर है वो वेरियबल कॉस्पे करेगा क्योंकि ग्रूप का policy है तो यहाँ पर हमारा जो transfer है वो transfer है कैसा price fix करेगा जिससे group को सबसे जादा फाइदा होगा इसमें दो तरह का scenario generate होता है कि आप जो price निकाल रहे हो वो price कौन सा निकाल रहे हो वो price कौन सा निकाल रहे हो वो price एक होता है ग्रूप के angle से निकाल रहे हो क्या फरक पड़ता है ग्रूप को ट्रांसवर से फरक पड़ता है ट्रांसवर हो रहा है ग्रूप को मतलब नहीं तो question आपको बोल रहा है find करो ऐसा price जो ग्रूप का profit को maximize करेगा तो उस समय आप group profit maximization पर जब जाओगे तो मैं बात कर रहा हूं यहां पर transfer है उसका अपने external market है जहां पर वो पहले खुछ सोचेगा कि मेरा external market में मैं ऐसा क्या price fix करूँ जिससे मेरा profit maximum हो तो मैं उसी price का जो demand आएगा उस पर operate करूँगा अब यदि इस case में उस price को मैं fix कर चुका हूँ और transfer आ रहा है मेरे से कुछ लेने के लिए तो मैं transfer को किस price पर दूँगा जो बाजार का price है वही अपसे लूँगा तब transfer price from A to B is not relevant ग्रूप का profit maximize करना है तो आपको transfer का transfer price यानि कि sell price देखना है अब सोचिए transfer के यहाँ पर capacity constraint चल रहा है तो यह मैंने already decide कर दिया आपको बता दिया था ऊपर में कि capacity constraint चल रहा है तो cost to be incurred तो लेना ही है प्लस capacity constraint है तो अपना capacity में भी कहीं न कहीं ranking करके allocation कर रहा होगा अपना market demand fulfill नहीं कर पा रहे है transfer तो अब transfer के लिए को सा product को हमें sacrifice करना पड़ेगा कौन सा product को हम sacrifice करेंगे कौन सा product को हम sacrifice करेंगे यह हम sure नहीं है ठीक है तो उसके लिए हम लोग को rule क्या सिखाया गया है कि आप हमेशा लीस्ट प्रॉफिटेबल कंपनी को लीस्ट प्रॉफिटेबल प्रॉड़क को sacrifice करें लीस्ट प्रॉफिटेबल प्रॉड़क को sacrifice करेंगे और उससे जो capacity release हुआ उससे transfer का काम करेंगे और transfer से variable cost तो ले नहीं है प्लस जो contribution sacrifice हुआ फ्रॉफिट प्रॉफिटेबल प्रॉड़क उसको भी recover करिए तो क्या है cost to be incurred plus contribution loss in order of least preferred product या फिर कभी कभी यहां पर group भी dictate कर सकता है कि आपको यही price charge करना है sometimes ऐसा भी हो सकता है group can always dictate मैंने यहां पर लिखा है but group can always dictate its own transfer price फिर market condition of transferi is uncertain सोचो transferer अपना एक certain market का sacrifice करके transferi को पेच रहा है और transferi का market uncertain है transferi का market uncertain है तो मैंने आपको पता है ना transferi needs flexibility to fix the price if group agrees then dual rate transfer pricing system can be followed और in that case whenever transferi's market is uncertain but transferer's market is certain then the rule is even in dual rate transfer pricing the rule is transferer should not suffer because of uncertainty with transferi transferer should get all its due credit transferer should get all its due credit so transfer price in this case would be the normal transfer price that is cost to be incurred plus contribution loss by transferer transferi का market uncertain है तो transferer का क्या गलती है transferer को अपना compensation पूरा मिलना चाहिए ठीक है transfer price charge by transferer is not affected due to it okay the contribution loss by transferer is certain transferer का contribution loss तो certain है ना जैसे इसका example मैं class में हमेशा ऐसे बताता हूँ सोचो आप मेरे भाई बैन हूँ और मैं आपका बड़ा भाई हूँ हूँ समझ लो situation अब मैं आपको अपना service दे रहा हूँ मानो हम लोग सब एक ही माता पिता के बच्चे हैं ठीक है तो मैं आपको अपना service दे रहा हूँ तो it is as good as transfer correct अब जब मैं आपको service दे रहा हूँ तो मेरा cost लग रहा है मेरा contribution lost हो रहा है right अब वो लेकर मेरा service लेकर आप अपना final exam दोगे और उसके बाद आपका job job लगेगा ठीक and job लगना और exam में पास होना दोनों ही बहुत uncertain है correct दोनों ही बहुत ही uncertain है तो आपके uncertainty के कारण ठीक है आप जो uncertainty face कर रहे हो उसके कारण मेरे को कितना transfer price आप से charge करना चाहिए should it be nil why because you are facing uncertainty or it should be the usual transfer price जो goal congruency के लिए suit करेगा that is cost to be incurred plus contribution lost of course it has to be cost to be incurred plus contribution lost because here whatever we are incurring for you is certain so that you have to pay if you are having uncertainty ठीक है जैसे for instance सोचिये न मैंने अपना ये software बनवाया go live classes करने का live streaming आप से बात कर रहा हूं है चैट वेट में आपका answers देख रहा हूं कितना बड़ियां आपके घर में बैटे बैटे लाइफ क्लास हो रही है schedule time पर now मैंने जिस supplier से software लिया उसका तो cost वगएरा incur हुआ time waste हुआ तो उसका contribution lost हुआ वो सब cost लगा अब मैं जब इस software को use करके SJC में काम कर रहा हूं तो it is very uncertain for me that whether I will get my desired results or not students का acceptability live classes को लेकर कितना आएगा it is too much uncertain maybe they will try to stick to recorded classes very few will switch to live classes for the sake of discipline others want their own convenience only they want to study at their own pleasure time okay so they don't want to get disciplined कि मेरे को इतना बजे उतना बजे बैट जाना है पढ़ना है पढ़ना है के लिए सरके साथ साथ कातम करना है so there is lot of uncertainty we are facing so that does this mean that software vendor should not charge us anything it should charge the usual cost and contribution lost it must charge that is the rule तो यही आपको यहां पर हमने सिखाया हुआ है ठीक है next आ जाईए transfer pricing using calculus आपकी queries मैं भी देख रहा हूं मैं last में बताता हूं एक बार खतम करने का मौका दीजे मुझे ठीक है transfer pricing using calculus calculus वाला अभी अभी discuss हुआ कि जब जब transfer के यहां पर demand मान लिजी sensitive है price के लिए वापस से repeat कर रहा हूं आप ठीक से समय लिजेगा demand sensitive है price से price जैसे change करोगे वापर demand change होगा तो transfer अपना profit को maximize करने के लिए क्या price fix करेगा तो उसका answer है वो अपना MR और MC निकाल के equate करके transfer price fix कर सकता है जहां पर उसका profit maximum होगा वही price हो fix करेगा तो यह type 1 सम होता है type 2 सम होता है कि question बोल रहा है कि आपको बताना है कि क्या price transfer को fix करना है जिसे group का profit maximum हो तो उस समें transfer क्या rate प्रांसवर group को फरक ही नहीं पड़ तक क्या rate पर transfer होगा ठीक है तो गुरूप का profit maximize करना यदि ग्रूप का profit यदि मुझे maximize करना है तो मैं क्या करूँगा ध्यान से सुनना तो मैं cost to cost transfer करा दूँगा फिर यहां पर ट्रांसफरी के यहां पर total cost निकल वाँगा उससे marginal cost और फिर marginal revenue लेकर equate कराऊँगा तो यहां पर जो price आएगा वो group का profit maximize करेगा और एक case बनता इसमें कि दोनों division चाते है अपना profit maximize करना तो क्या होगा transferer अपना market का situation के इसाफ से MRMC quit करके price fix करेगा उस price पर वो transfer को देगा फिर ट्रांसफरी उससे अपना cost मानेगा और फिर वो भी चाहेगा कि मैं भी अब अपना profit maximize करूँ MRMC के मदद से ऐसा ही सम हम लोग के class में किया हुआ है तीन scenario आता है एक scenario में एक scenario में हम लोग divisional profits को maximize करें मैं एक scenario में लोग group profit maximize कर रहा है मैं अब फिर से समझा रहा हूं अब फिर से देखो कैसना बोगी का sum था ठीक है एक wagon division है एक बोगी डिविजन है, वैगन डिविजन और बोगी डिविजन, कैसना बोगी, ओके बोगी डिविजन और वैगन डिविजन, ये ट्रांसफरर है और ये ट्रांसफरी है, फिर्स्ट केस में ट्रांसफरर चा रहा है, कि मैं अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइज करूं, और ये price पे इसको transfer कर देगा तो इसका अपना transferred input का cost होगा transferred input का cost होगा इसका अपना own cost होगा ठीक है, दोनों मिला के इसका total cost आएगा, marginal cost आएगा फिर इसका अपना revenue से marginal revenue आएगा, फिर ये अपना price निकालेगा, तो जब दोनों अपना-पना profit maximize करेंगे, तो दो अलग-अलग price आपको answer में बताना है ये वाला और ये को वाला और एक case बनता है जिसमें इन लोग को अपना-पना profit maximize नहीं करना है, ग्रूप का profit maximize करना है जब ग्रूप का profit maximize करने का बात आएगा, तो transferer, transferrie को cost to cost दे देगा marginal cost पर, variable cost पर दे देगा transferer, transferrie को variable cost पर दे देगा ठीक है, transferer, transferrie को variable cost पर दे दिया और फिर transferrie सिर्फ अपना ये variable cost यहाँ पर change हो जाएगा, ये variable cost पर दे दिया अपना own cost है उसका लेके total cost आया, फिर उससे marginal cost आया, ठीक है, फिर marginal प्राइश को दर्शार है यह प्राइस ग्रूप का प्रॉफित मैक्सिमेश को दर्शार है और इंडि वीज्विज्वडी निकालना है इडि अपना-पना के लिए तो दो प्राइस निकलेगा तो वह सम को आप एक भर देख लिए अपको समझ में आ जाएगा अब इसका अप्रोच एकदम वैसा ही है जैसा मैंने पहले आपको pricing strategy में बता दिया था ठीक है वैसा ही है same to same एक बार पढ़ लेते हैं used when external demand is price sensitive at the division division optimizes by charging a price that will yield maximum profits to it be careful whether it is required to maximize the group profit or the divisional profit किस तरह का sum है दो तरह का sum होता है type 1 sum होता है group profit के लिए और type 2 sum होता है divisional profit के लिए जैसे मैंने क्या समझाया अगर divisional profit के लिए होगा तो पहले अपना ये price निकालेगा फिर इसको input बना के ये अपना price निकालेगा तो ये answer होगा दो अलग अलग answer और group profit का बात होगा तो transfer cost to cost पे हो जाएगा और फिर सीधा transfer का ही price निकाला जाएगा group को transfer price से कोई मतलब नहीं होता है steps में price equation पहले चाहिए a-bq where a is price where demand is 0 b is the slope which is change in price by change in quantity फिर tr will be price into quantity a-bq into q mr will be derivative of tr which is a-2bq और मैंने एक shortcut बताया था आपको कि आप direct a-2bq यार रखकर mr पे ही आ सकते हो आपको tr equation बनाने का जरूरत भी नहीं अगर आप a-2bq यार रखक लेते हैं तो फिर marginal cost is nothing but the variable cost per unit variable cost per unit can include the transfer input cost also then equate mr with mc to solve for q and then find the price okay then lastly you have to find the price using the value for q the price obtained above might be used by the divisions as transfer price जो भी यहाँ पे price obtained हुआ जैसे मैंने बताया नहीं यह price जो अप्टेन हुआ यह division चाहे तो इसको transfer price use करके भी transfer कर सकता है उसके बेस पर calculation होता है तो I am just asking you to go through the question of wagon division and कैसना बोगी division इसमें एक और आपको बता देते हैं MR और MC का एक question ऐसा भी मैंने class में कराया हुआ है कि MR और MC आपका table में दिया हुआ है ठीक है 180 तक और question में बोल रहा है MC is 150 question में बोल रहा है MC is 150 so बताओ इसमें से where the profit will be maximum profit कहां पर maximum होगा where the profit will be maximum please tell me the answer profit maximum कहां पर होगा अपने बोलते हैं generally profit maximum होगा वहां पर जहां MR और MC equal है बट आपका यहां पर मैंने scenario ऐसा बना दिया जिसमें MR MC से equal मिले गई नहीं तो कोई साथ एक volume चूज करना पड़ेगा ना तो profit maximum कहां पर होगा कौन सा volume पर आप operate करेंगे जल्दी से answer बताईए यह दूसरा type है इसमें MR MC के लिए कोई कि आपको equation बना के solve नहीं करना है ए माइनस 2bq में नहीं जाना है MR दिया हुआ है MC भी question में दिया हुआ है आपसे बस पूछा जा रहा है कि बताओ profit कहां पर maximum होगा ठीक है एक चली इसका question है न गलत बन गया इसका answer होगा ऐसे 180 160 140 120 और 100 अब आप बताओ question को twist कर दिया मैंने sorry 100 नहीं 80 I am so sorry नहीं यह 150 है ठीक है ठीक है अब आप answer बताओ MR मैंने उल्टा कर दिया अब आप answer बताइए कौन सा unit पर profit maximum होगा correct अभी answer होगा आपका two units तो rule क्या बोलता है आपको MR हमेशा ज़्यादा रखना mc से equal कर सकते हो but MR कभी mc से कम नहीं होना चाहिए यहाँ पर MR mc से जादा है यहाँ पर जादा है यहाँ पर आके MR कम हो गया mc से इसलिए आपको अपना answer भूलना होगा two units अगर previous example में जाता है न तो MR बढ़ते ही जा रहा था तो last वल answer था previous example में fifth वल answer था बट वो मेरे actually जो background में मैं सोच रहा था उससे match नहीं कर रहा था यह data actual match कर रहा है जो मैं सोच रहा था इसलिए मैं आपको सिखाना चाह रहा था कि आपको हमेशा क्या ध्यान रखना है क्या तो MRmc से equal हो जाए या फिर MR थोड़ासा greater रहें या फिर MR थोड़ासा greater है MR कभी भी MC से कम नहीं होना चाहिए तो profit maximum के लिए हम लोग बोलते हैं where MR is equal to MC और MR is close to MC MR MC के बराबर हो ठीक है MR MC के बराबर हो कम नहीं हो MR MC से कम होगा तो loss हो जाएगा आपको loss situation में नहीं जाना है इसका answer है two units okay very good Prerna Gattani MR is nearest to MC in second option you are correct okay so next RIG हमारे पास international transfer rising इसका sums में हम लोग basic पहले ध्यान रखते हैं कि आपको करना क्या है evaluation of transfer बोलेगा question में ज़्यादा तर evaluation of transfer तो एक evaluation of transfer कैसे करते हैं मैं यहाँ पे आपको बता देता हूं लिखकर आप भी यह note कर सकते हो evaluation of transfer for group evaluation of transfer for group यह हम कैसे करते हैं यह आपको हम बता देते हैं evaluation of transfer for group इसमें particulars होता है और amount होता है then transferor division का पहले working करते हैं transferor division का हम पहले working करते हैं जो होगा cost to be incurred add contribution lost जो होगा cost to be incurred add contribution lost चीक है इसी को हम लोग बुलाते हैं minimum transfer price also minimum हमेशा इतना हमें चाहिए होता है फिर आता है transferor division फे रधर आतना है transferory division savings in purchase cost savings in purchase cost less कोई ऐसा cost है additional cost incurred on transferred input जैसे होता है कभी कभी सम में कि जो transferred input आ रहे है न उसके उपर कुछ और modification cost incurred करना पड़ेगा तब जाकर वह हमारे काम आएगा हम division A से जो लेके आएंगे वह हमारे as it is काम नहीं आएगा हमको थोड़ा सा और खर्च करना पड़ेगा savings in purchase cost क्यों लिख रहे है क्योंकि अगर हम transfer में ले लिए transfer division में transferor से ले लिए तो मेरे को बाजार से नहीं खरीदना पड़ा तो यह net करके आ रहा है maximum transfer price ऐसे maximum transfer price का funda में एक और आ जाता है जो मैंने आपको बताया lower of this value and net marginal revenue तो net marginal revenue हम लोग evaluation में usually नहीं लेते हैं but maximum transfer price करने में उसको consider कर सकते हैं इन दोनों को जब net करते हैं तो net benefit जो आ रहा है यह जैसे आपका cost है और यह आपका savings होता है तो net benefit is savings minus cost savings minus cost so if this is positive then transfer should take place positive होगा तो transfer करना है if it is positive then transfer should take place it is like this if it is positive then transfer should take place evaluation of transfer for group यह generally ऐसे हम लोग evaluate लें आपने class का sums वगरा देखा है इसी तरह से हम लोग evaluate करते हैं इसमें मैंने एक और चीज आपको सिखाया है कि कॉंड अगर मान लीजे transfer के यहां पर जगा नहीं है transfer करनेगा capacity नहीं है transfer करनेगा तो तो transfer को capacity release करना पड़ेगा अब वो capacity release कर रहा है ideal capacity था उसके पास थोड़ा सा वो दे दिया और थोड़ा सा अपना बाहर का जो एक external product था जो least profitable था उसको भी वो sacrifice करके आपका काम कर दिया तो उस समय मैंने बताया columnar presentation follow करो make separate columns कब separate columns follow करेंगे आप if capacity is released if capacity is released from different sources by the transfer transferer transferer यदी माल लिजे idle capacity से release करके transfer कर रहा है तो column होगा idle capacity का working को दिखाने के लिए कि उससे कितना unit transfer हो रहा है उसका net benefit क्या है फिर माल लिजे transferer यदी कोई product को sacrifice कर रहा है अपना transfer करने के लिए तो उस product का working हम लोग अलग column में करके देखेंगे कि उस product को sacrifice करके transfer करना वर्ट ही नहीं है ठीक है सीधा total column avoid करते हैं अगर multiple जगा से capacity release होके transfer हो रहा है तो अगर capacity release सिर्फ idle से ही हो रहा है तो यहीं से यही वाला column से हो जाएगा अगर capacity release सिर्फ एक ही product का कर रहे हैं तो इस columns हो जाएगा अगर multiple जगह से capacity release कर रहे हैं तो columnar approach यह class में कराया हुआ इसमें मेरे को कुछ बोलने का ज़रूरत नहीं है you will follow columnar approach, you will make two columns one for showing ideal capacity working and another for showing working for the capacity release from different product इसका YouTube में video भी है transfer pricing under goal congruency concept आप देख के उसको watch कर सकते हैं यदि आपका मेरे साथ regular course नहीं किया हुआ है तो you can check a video in our YouTube channel ठीक है so यह मैंने general बताया है अब international transaction का effect क्या होता है उसके उपर बात कर रहा हूँ international transfer pricing में transferr, transferry and group company may be located in different nations with different tax rates generally different tax rate के कारण international transfer pricing का importance आता है तो मैंने एक बार आपको पिछले session में बताया था ना कैसे हम लोग tax avoidance वगरा कर लेते हैं अगर country नहीं allow किया हुआ है कि आप मेरे को मेरे income पे यह tax दो दूसरा country बोल रहा है तो हम लोग उसका benefit लेना चाहते हैं by routing our transactions to different countries so चलो law को follow करते वही कर रहे है law खाली एक ही जगा restrict करता है वह बोलता है कि tax देते वक्त transfer price should be fair price आप अपना books में चाहे जो दिखाऊ real world में वो possible नहीं होता क्योंकि there are certain reporting standards also in financial accounting so real world में आपको सब कुछ fair में ही करना पड़ता है but फिर भी हम मान लेते हैं वो सब standards हमारे उपर लागू नहीं है सिर्फ transfer price के angle से हम सोच रहे है तो tax बोल रहा है कि आपका transfer price should be fair price question में transfer price अलग दियावा हो सकता और fair price अलग दियावा हो सकता है तो fair price की मदद से आपको tax का amount निकलना पड़ेगा or tax will become a cost now tax will become a cost ठीक है जैसे tax जैसे transferer अगर कोई goods transfer को बेच रहा है transferer यदि कोई goods transfer को बेच रहा है भली वो cost to cost बेच रहा हो but transferer अगर country A में है तो country A का government छोड़ेगा नहीं transferer को तुम ऐसे कैसे cost to cost दे सकता है तुमको इस पर tax देना पड़ेगा transfer needs to pay the tax भली वो cost to cost अपना books में दे रहा हो तो government इसको छोड़ेगा नहीं transferer को वो बूलेगा इस पर tax दो tax कैसे निकालेंगे बूलेंगे आपका जो cost है और fair price space को sale पर दिखाओ और उसे taxable income निकालकर tax pay करो transferer के घर में cost incurred for transfer में variable cost तो आया ही जो fixed cost लगना है avoidable वो भी आया प्लस एक extra cost आगया विच इस the tax liability which will be calculated on the fair price now if in question they have not given you any fair price but still it is a cross country transaction then you assume the given transfer price as the fair price ठीक है so to optimize the group will try to generate maximum profitability in the nation where tax rate is lowest obviously group अपना manipulation करेगा income tax और indirect tax authority considers the fair price as the transfer price if transfer price among the division is different than the fair price the tax amount shall be calculated based on fair price अगर transfer price कुछ और दिया हुए और fair price कुछ और है तो tax का calculation आपको working note में जाके करना पड़ेगा और उससे जो tax का amount आएगा वो fair price से ही related होगा ठीक है tax amount will be related to fair price not the given transfer price और वो working note में आप करके आ जाहिए now the group's profit is affected due to transfer price as it determines the tax amount ये मैं इसलिए एक और यहां पर लिख देना चाहता हूँ एक line if fair price is not given अगर fair price दिया वा नहीं आपके सम में तो क्या करेंगे assume assume transfer price is equal to fair price जो transfer price दिया वह है वही fair price है ठीक है if fair price is not given assume transfer price is equal to fair price तो पहले क्या होता था group level पे transfer price से फर्क नहीं पड़ता था अब transfer price से फर्क पड़ेगा क्योंकि वही transfer price को fair price मान लिया जाएगा तो उससे tax liability निकलेगी so now the group's profit is affected due to transfer price as it determines the tax amount so we need to be cautious about what transfer price also the transferor is charging to transferi because transfer is in different country transferor is in different country so transferor needs to pay tax on its disclosed transfer price avoid any kind of DTA provision double tax avoidance agreement जो आप लोग अपने international taxation में पड़तो उसको नहीं याँ पे involve करना minimum transfer price अब क्या होगा cost incurred जो था वो है contribution loss जो था वो है plus एक नया चीज क्या आगया tax payable due to transfer now tax will be calculated using fair price tax will be calculated using fair price tax authority will assume that you have done this transfer to an unrelated party and that should have been incorporated into your books at fair price if you are not incorporating in your books that is not my concern but you have to give me tax as if the sale has been done at fair price और maximum transfer price क्या होगा maximum transfer price में वही savings in purchase cost जो मैंने आपको दिखाया था format में minus any kind of cost incurred due to transfer अब cost incurred में modification cost होता था जैसे कि सामने हैं से जब लेके आ रहे हैं तो हमारे as it is काम नहीं आ रहे हैं हम लोगको को modify करके use करना पड़ेगा तो मेरा cost incurred हो रहे है तो savings कम हो जाएगा और अगर अब हम दूसरे country से हमारा transfer दूसरे country में वहाँ से अपने पास लेके आ रहे हैं तो यहाँ पर import duty वगरा लग सकता है और import duty भी आपका fair price पे लगेगा not on actual transfer price तो अगर ऐसा कुछ है तो उसको भी आप include कर लोगे नया चीज क्या आ गया savings and purchase cost minus cost incurred on transfer including import duties at fair price because वहाँ से यहाँ जब receive कर रहे हो तो कुछ और आपका forwarding cost या फिर shipping cost आपका लग सकता है या फिर यहाँ पर जैसे और हो सकता है shipping cost कौन भीयर करेगा transferor भीयर करेगा जैसा question में बोले उसको follow करके आपको यहाँ पर अपना amount में include करना है so यहाँ पर changes में क्या आ रहा है contribution loss के साथ साथ tax add हो जा रहा है और यहाँ पर additional cost के साथ साथ import duty add हो जा रहा है फिर आप अपना net evaluation कर लीजे बाकी सब पढ़ाई as it is है बस international taxation से आपका tax effect का एक cost भढ़ जाता है transferor के यहाँ पर भी और transferi के यहाँ पर भी lastly the last concept is negotiated transfer price it is basically a case study oriented question usually it comes in case of CA new syllabus only वैसे CA old syllabus में भी आया हुआ है और CMA का exam में भी आ रहा है negotiation usually आपके पास एक तरगा question आता है exam में आप best strategy determine करो या फिर ऐसा question आता है exam में जहाँ पर आपसे पूछता है कि आपको बताना है कि कैसे इन दोनों में negotiate करा है तो negotiation का एक simple funda होता है जो सब को जानना चाहिए वो है कि आप transferor का minimum transfer price निकालिए और transferi का maximum transfer price निकालिए और दोनों में एक range of bargain set कर दीजे minimum और maximum is the first way of negotiation कि पहले इसका minimum price बता दो उसका maximum price बता दो maximum निकालने का rules आपको बता है minimum का rules आपको बता है और एक range of bargain set कर दो तो negotiation का first rule यही है second rule है कि अगर उससे settle नहीं हो रहा है तो shared profit करा दो profit को तुकडो में बटवा दो third rule है आपका dual rate fourth rule है two part ठीक है अब इस बर CA final news labels का एक paper आया था जिसमें आपका question में transfer pricing पूछा था उदर पूछ रहा था how should the group intervene to negotiate between the divisions negotiate कराने के लिए group को intervene कैसे करना चाहिए तो बच्चे क्या कि यह dual rate और two part लिखा है उनको marks नहीं मिला क्योंकि पहला rule negotiation का minimum और maximum price set करने का है तो minimum और maximum set नहीं किये ना सीधा dual rate two part के बारे में लिख दिए इसलिए उनको marks नहीं मिला आपको पहले minimum maximum का range बताना है अगर वो नहीं निकल रहा है question में ऐसा को detail ही नहीं है तो आप theoretically लिख दीजे so head office intervention is required usually इसमें आपको चार method है setting a range of bargain is basically meaning that there should be a range between minimum transfer price and maximum transfer price minimum और maximum में आपको set करना है minimum और maximum का range आपको set करना है setting a range of bargain आप इसी को बोलते है ठीक है and this is the first priority बाले ये मेरे last में लिखा हुआ है तो आपको करना का है first priority हमेशा minimum और maximum में जाना है बाकी सब question के अनुसार आपको बताना है जैसे question मैं class में कराता हूँ class में आता है एक sum जिसमें division a का मान लिजे सारा output बोला गया है group से कि b को दे दो group ने बोल दिया कि b को दे ना ही देना है बाहर से हम कुछ भी b जब उसको बाजार में बेच रहा तो profit आ रहा है तो a बोलेगा कि मेरे को क्या मिलेगा तो group बोल रहा है कि मेरा जो profit आएगा total में मैं तुम दोनों में allocate करवा दूँगा ठीक है so this way जब group intervene कर रहा है transfer करना के लिए तो उस समय आप group के level से share profit करवा सकते हो two part और dual rate suggestion के लिए दे सकते हो scenario oriented और shared profit मैंने बताई दिया और सबसे calculation oriented होता है minimum और maximum transfer price तो negotiation पे मैं भी sum आप तो नहीं कर रहा है मैं just general आपको बता दिया और मेरे तरफ से एक बार transfer price का knowledge खतम हुआ अगर आपको कुछ भी लगता है कि और transfer price में जानना है आपको मेरे से आपके queries हैं तो आप कृपया मेरे जो Q&A session होते हैं भी right now अभी तो वो जिस time पे हो रहा है वो आपको मैंने बताया हुआ है class के बाद मैं एक बज़े से दो बज़े तक रहता हूँ फिलाल के लिए एक बड़ transfer pricing को मैं यहीं पे रोक रहा हूँ ठीक है transfer pricing का grossly revision में आपको centralized decentralized का advantages disadvantages पता होना चाहिए फिर आपको ROI-RI का difference अच्छे से पता होना चाहिए ROI और ROI का difference बहुत अच्छे से मालूम होना चाहिए उनका advantage disadvantage मालूम होना चाहिए फिर आपको यह पता होना चाहिए कि performance measurement के golden rules होते हैं जिसमें financial non-financial को हम दोनों देखते हैं controllable factors पर देखते हैं और group को जिसमें फाइदा हो उस पर incentive देना चाहिए तो यह golden rules भी हो गए फिर आपको divisional profit statement बनाना आना चाहिए division profit statement में कैसे बनता वो मैंने आपको दिखाया है कि transferor का column है, transferring का column है, total column है किसी सम्में contribution भी निकाल के छोड़ देते हैं किसी सम्में profit निकालते हैं इस चीच का ध्यान रखिएगा जब fixed cost दोनों का मालूम हो तो profit निकाल देते हैं फिक्स कास दोनों division का मालूम नहीं होता प्रॉपरली तो हम लोग contribution ही निकाल देते हैं तो किसी सम्में contribution निकाल के decision ले लेते हैं किसी सम्में profit निकाल के decision लेते हैं तो यह हो गया फिर आपको transfer pricing किस तरह से करना है उसके उपर है कि as given in question है पहला case है दूसरा case है आपका कि question मैं नहीं देगे return on capital employed बोलके desired return बता दिया तो उससे कर लेंगे तीसरा case हो सकता है आपका कि shared profit method है जिसमें मैंने दो case सिखा है आपको दो division है और तीन division है तो कैसे working होगा उसमें shared profit है तो total cost के ratio में और shared contribution है तो total variable cost के ratio में ग्रूप का profit को divide करके transfer price निकलेगा shared profit के बाद यदि हम आगे जाते हैं तो हमारे पास आ रहा है dual rate method है फिर आपका two part method है जो मैंने आपको सिखा है dual rate में transfer अपना सारा profit as it is लेगा और अपना normal transfer price पर record करेगा बढ़ ट्रांसफरी उसको record कर रहा है cost of transfer तो consolidation करते हैं वक्त group profit inflated हो सकता है by the difference in the amount of transfer तो उसको आपको accordingly adjust कर लेना है two part में एक lump sum है और एक variable cost पर सौधा हो जाता है फिर वो variable cost देते रहेगा जब जब आगे आगे काम होगा lump sum एक दे दिया जाता है transfer को जिससे वो अपना fixed cost profit recover करता है इसके बाद मैंने बताया transfer pricing under goal congruency concept है जिसमें हम लोग यह बोलते है कि मदद का भावना रखो अगर खाली समय है तो variable cost पर देदो यानि cost to be incurred for transfer पर देदो busy हो तो cost to be incurred plus contribution loss लेलो बहुत सारे product में busy हो capacity constant चल रहे तो भी मदद करो contribution sacrifice करो from least profitable product और उसको recover कर लो तो maximum transfer price वो क्या दे सकता है lower of या रखना बाजार का purchase price और net marginal revenue और एक आपको मैंने बताया कि आप transfer price जब निकाल रहे तो अलग-अलग market conditions हो सकता है हमारे transfer के यहां पर उसके इसाब से perfect external market है तो market price अगर कोई savings हो रहा है तो वो reduce कर देंगे imperfect है तो standard or actual हो सकता है actual में थोड़ा motivation नहीं रहता the cost control करने का standard में उसके उपर जिम्हेधारी रहेगी cost control करने की para予li были cost पर transfer हो सकता है तो फिर उसको profit नहीं मिलदा है ज्यादा दिन करेगा नहीं, total cost पर हो सकता है तो फिर profit नहीं मलेगा ज्यादा दिन करेगा नहीं, but still better है, total cost plus profit पर ले रहे तो बार बार transfer के मन्द में खिच जा जाएगा कि मेरे कारण हो कितना कमा रहे है, तो एक win-win bargain situation हम लोग को create करना पड़ता है, transferer के यहां market price sensitive है, तो वो MR equal to MC करके अपना price निकाल के वो price पर transfer करेगा, ठीक है, और फिर अगर transfer करें यहां पर capacity constant है, तो वो अपना capacity release करके transfer करेगा, हम कभी enable रहे हैं कि transfer कोई कभी नहीं करेगा, ठीक है, और transfer होगा कि नहीं होगा, उसके लिए कि evaluation होता है for the group, जिसका यह presentation है, cost to be incurred at contribution loss से minimum, और savings in purchase cost less additional cost से maximum, तो minimum maximum को compare करके हम net benefit निकालते हैं, और net benefits से हमें पता चलता है कि transfer होना चाहिए नहीं, फिर transfer pricing using calculus का sum मैंने आपको यह समझाया, कि calculus वाले sum में आपको ध्यान रखना है कि question दो तरह से पूछा जाता है, या तो question बोल रहा है कि group का profit को बढ़ाना है, ऐसा price बताओ, त तो A, B को कितना में दे रहा है, वो खाली cost to cost पर ही देगा, A, B का transfer price से group को कोई मतलब नहीं है, तो A, B को cost to cost पर दे देगा, और B उसको receive करके फिर total cost निकाला, और फिर total cost से marginal cost, फिर marginal revenue equate करके quantity निकालेगा, उससे price निकालेगा, वो group का profit maximize कर रहा है, irrespective of transfer price, और एक question होता ह जिसमें divisionals, अपना profit maximize करते है, जिसमें division A क्या करेगा, अपना profit maximize करने के लिए, अपना total cost, अपना MC, अपना MR देखेगा, और उससे एक price निकाल कर market में बेचा करेगा, तो वही price वो transfer price में charge कर लेगा, और अगर division B को मान लिजे, सामने वाले से मिला, वो external market price पे, तो फिर वो अपना उस price को base लेकर, अपना transferred inputs plus own cost को लेकर total cost MC, फिर MR निकाल कर अपना एक price निकालेगा, तो यह वाला जो मैंने diagram बना है न, इसमें individual profit maximize हो रहा है, और group profit इसमें maximize हो रहा है, variable cost plus own cost जो ले रहा है, मान लिजे, variable cost of transferer, okay, plus own cost लेकर, प्लस own cost लेकर, आपका total cost से marginal cost MR और price निकाला जाएगा, यह group angle से हो गया, और group angle से नहीं करके, divisional angle से अगर हम सोचे, division angle से, तो वो अपना transferred input में जब cost पकड़ेगा CB, यानि दूसरा वाला division, वो division का जो market price है, वो ही अपना cost पकड़ेगा, और फिर एक और तरह का सम होता है, जिसमें MR, MC, equate नहीं हो रहा है, MR का table दिया हुए question में, तो MR जहां पर MC से थोड़ा सा greater है, हम उसको select कर लेते हैं, international transfer pricing के sum में country अलग है, तो उसमें एक और चीज़ ध्यान रखना कि question में, कौन सा currency में sum solve करना है, इस पे भी ध्यान रखना होता है, एक point आप यहां पे note कर ल कुछ नहीं बोले, तो क्या सक करोगे, कुछ नहीं बोला, तो जिस division का जो जो currency है, उस उस currency में solve करोगे, respective currency में, okay, अगर group profit निकालने बोला, तो group का currency में आएगा, अगर minimum transfer price निकालने बोला, वो जिस country में है, उसका currency में answer बता होगे, ठीक है, check which currency to be used in solution, अगर question में बोल दि currency को use करता है, उस currency में answer बताएंगे, okay, तो इसमें क्या होता है, कि transfer price आपका अलग से दिया हो सकता है, और fair price अलग से दिया हो सकता है, तो fair price से tax का liability निकाल कर आपको अपको अपना cost में जोड़ना है, अगर fair price अलग से नहीं दिया, तो जो transfer price है, वही fair price है, उस से आपको tax liability निकाल कर अपना cost में include करना जरूरी है, ठीक है, तो एक नया cost जूड़ जाता है, जिसको हम लोग बोलते है, tax का cost, इसलिए minimum transfer price में एक नया amount आगया, tax payable, और maximum transfer price में भी इस कारण से यदि import वगरा कर रहा हो, तो उसके यहां पर import duty लग रहा होगा, वो import duty बोलकर एक additional cost उ उसका presentation में मैंने जब class में सिखाया है, international taxation वाला में, तो हम लोग उस समय presentation में एक और चीज एड करते हैं, वो मैं आपको याद दिला दूँ, कि यहां पर हम उस समय cost पे नहीं जाते, हम फिर वहां पे transfer revenue भी दिखाते हैं, फिर हम PBT निकालते हैं, फिर हम उसका tax भी लेते है फिर हम PAT लेते हैं, यह ऐसे ही आपको याद दिला रहा हूँ, कि अगर हम international taxation वाला sum कर रहे हैं, और group का evaluation कर रहे हैं, तो cost लिया मैंने, ठीक है, tax मेरे को यहां पे अलग से लेना हो, तो वो भी चलेगा, वो एक तरीका है, बट वो थोड़ा lengthy होता है, जैसे अगर खाली shortcut का question है, तो आप tax ले लो, tax सामने सामने, easily calculate हो रहा है, तो अगर बड़ा question है, तो क्या करते हैं, हम लोग transfer revenue लेते हैं, transfer revenue और cost को minus करके, cost और transfer revenue को minus करके PBT आता है, फिर PBT से tax ले लेते हैं, फिर tax minus करके PAT आता है, तो ऐसे ही, फिर इसका भी transfer division का भी हम लोग, इसको इसको बुला है, for example, this is my PBT, for instance, यह मारा PBT है, फिर इसमें से भी tax minus करते हैं, तो यहां पे भी PAT आता है, तो दोनों PAT को compare करके net PAT निकालते हैं, एक positive, negative हो सकता है, दोनों positive हो सकते हैं, वो sum आपको करके देखना पड़ेगा, आप आज ही उसका sum कोल के देख लीजी, international transaction में जब हम evaluation करते हैं तो यह statement में भी मेरा लिखवाया है आपको कि यहां पे आप transfer revenue ले लेते हो, ठीक है, transfer revenue, PBT, tax, से PAT आता है, और यह वाला मान लीजी, मेरे नजर में अगर PBT है, तो फिर आपको इस country का tax, इसका PAT निकालकर, दोनों PAT को net करके आपको net benefit निकालना पड़ेगा, normally हम लोग, normally हम ल statement में transfer revenue नहीं लेते हैं, why, because जो revenue यहां पे लेते है, वो वहां पे जाके cost में कड़ जाता है, normally हम लोग transfer revenue नहीं लेते हैं, और अभी के case में transfer revenue यदि लिया आपने, तो इसका cost में भी additional cost incurred के साथ साथ, आपको cost में भी transferred input भी लेना पड़ेगा, इसका cost में भी transferred input लेना तो इसके उपर निर्भर कर रहा है ध्यान से दिखो कि tax का amount एक जो यहाँ पे और यहाँ पे आपको मैंने दिखाया नया वो tax का amount आपका निर्भर कर रहा है आपका transfer revenue और transferred input पे इसलिए transfer revenue रहेगा तो transferred input लेके cancel out भी करना है ध्यान रखना और अगर tax नहीं है तो revenue भी मत लिख हो और नीचे input भी मत लिखो अपने आप cancel out हो गया net benefit निकलते हैं हो cancel out हो गया but अभी revenue भी लिखना है और input भी लिखना है why because इनके उपर dependent है इसका tax amount यह वाला मैंने जो extra red में लिख दिया यह international transaction effect में काम आएगा और अगर international transaction नहीं तो यह red वाला जितना effect लिखा उसका कोई का का नहीं है आप सिर्फ blue वाला से ही काम चला लेंगे cost to be incurred plus contribution loss से ही काम हो जाएगा transfer revenue लिखने का जरूरत नहीं है और नीचे transfer input लिखने का जरूरत नहीं कोई को cancel out हो और अगर आपका international transaction है तो आपको revenue भी लिखना है और उसके कारण उसका tax भी आएगा तो नीचे भी input लिखो जब देखा सम में कोई numbers ही नहीं है को calculation ही संभव नहीं हो रहा है तो फिर आप अपना dual rate और two part को लेके comment लिखे आ सकते हो example के लिए new syllabus वाले आप करिपया करके अपना latest paper को जरूर से देख लिजेगा उसमें transfer pricing का दो-दो sum आया हुआ है आप उसको जरूर से देख लिजेगा और यह में वाले भी ध्यान सुन लो आपके यह भी transfer pricing का बहुत अच्छा questions आता है आज कल मैं देख रहा हूं standard questions आ रहा है जो इतना easy to do नहीं होता है तो आपको मैं request करूंगा कि past five terms के जितने भी transfer pricing के questions आये हैं उसको जरूर से करें और अच्छा-च्छा question है वो इतना easy to do question नही आएगा ओके standard questions आ रहे हैं इस चीच में ध्यान रखेगा इसके साथ मेरे तरफ से transfer pricing का काम खतम हो गया आपका यदि अप कोई सवाल है तो आप जरूर पूछे मैं wait कर रहा हूं कि ओके